हलो फ्रेंड्स शानु हीर दोस्तो आज मैं आपको सुनाऊंगी थ्रिलर मिस्ट्री सस्पेंस से भरपूर कहानी अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें सो देट जैसे ही चैनल पर न्यू स्चोरी अप्लोड हो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल चाए क्यूंकि मैं आपके लिए लाती हूँ एक ही बार में कम्प्लीट स्चोरी ताकि आप इंजोई कर सके विदाउट इंटरप्शन सीमलेस लिसनिंग एक्सपिरियंस चलिए शुर पिलती इतनी थी कि चेफ मिनिस्टर तक करता वही था जो वो चाहता इस बात को सब जानते थे इसलिए उसके दरबार में फर्यादियों की भेड रहा करती थी परन्तु उस दिन सुबह के पांच बजे से मुसलाधार बारिश पढ़ रही थी शायद इसलिए दरबार खाली था हर्शरन कुर्सी पर पसरा पड़ा था करीब दस बजे हर्शरन की तंद्रा भंग हुई और आंखे खुलते ही तर हो गई एक युवक युफती ने अभी अभी ड्राइंग रूम में प्रवेश किया था संभल कर बैठ गया वो आंखे युवक पर नहीं युफती पर बल जिस्म से चिपक गई थी जिस्म का एक एक कटाव साफ नजर आ रहा था सफेद लिबास में संगे मरमर की नहाई प्रतिमा नजर आ रही थी वो बलाउस जीना था भीगा हुआ युफती ने पलू दुरुस किया मगर हर शरन की नजरें उफ जैसे चेर डालना चाहती थी पल खलूब और बलाउस को लाट टपक गई उसकी मदमस्त हो उठा बोला आईए आईए दोनों हाथ जोड़कर प्रनाम किया हर शरन की नजरें युफती के जिस्म की चटानों पर थी युफती भाप गई लाज और झेम की सुर्खी दोड़ गई चेहरे पर सीप सी पलके जुक हर शरन को उसकी बड़ी बड़ी आँखे नजरानी बंध हो गई बड़ी मुश्किल से खुद को नियंतरित किया उसने संभल कर बोला बैठिये वो सामने कुर्सी में से दो पर बैठ गई कहिए कौन है आप कैसे पधारे युफत ने कहा मेरा नाम अजीत अवस्ती है 95 बैच का आईए एस हूँ ओ गुड कई साल से ऐसी जगा पड़ा सड़ रहा हूं सर कि खेले खाये हर शरन शास्त्री ने उसके पूरी बात होने से पहले कहा डीम बनना चाहते हो क्या शर शास्त्री जी यही इलतेजा लेकर आया हूँ आपकी क्रिपा हो जाए तो मैं हर कीमत देने को तयार हूँ हर शरन के होंटों पर अर्थ पूर्ण मुस्कुरान उभरी हर कीमत जी हाँ जो आप चाहें हर शरन ने युफती की तरफ इशारा करके पूछा ये कौन है मेरी धर्म पतनी ओ हर शरन की तवज्जो पहली बार उसके मस्तक पर लगी चौड़ी सुर्क बिंदि अजीत ने कहा हर शरन ने तपाक से पूछा क्या ये बोल नहीं सकती जजजी निशा अवस्ती युफती ने कहा ठैंक गॉड हर शरन ने मानों बहुत देर से रुकी हुई सांस चोड़ी मैं तो समझा गूंगी है इतने सुन्दर लड़की और गूंगी दुख की बात थी न अजीत केवल मुस्कुरा कर रह किया जबकि निशा खिल खिला कर हस पड़ी थी सच्चे मोतियों से नजर आने वाली दांतों को देखता रह किया हर शरन संबल कर अजीत से कहा मिस्चर अवस्ती बहुत भाग्यशाली है आप जो इतने सुन्दर पत्नी मिली सच मुच परियो से कहीं ज्यादा सुन्दर है निशा जी अजीत ने कहा मेरा काम हो जाएगा ना सर जिला बोलो जजजजी स्टेट में अनेक जिले हैं कौन सा चाहिए चाहे जो मिल जाए सर अजीत गिड़ गिड़ाया बस जिला होना चाहिए या तो हम करते नहीं है लिकिन जब करते हैं तो काम पूरा करते हैं हर शरण ने काम पूरा शब्दों पर जरूरत से ज्यादा जोर दिया बहरहाल काम करने के लिए ही बैठे हैं जिला बोलो सर राशनगर मिल जाए तो ओके दो दिन बाद तुम राशनगर के डी-म होगे थैंक यू थैंक यू सर सुखे थैंक यू से काम नहीं चलेगा दोस्त जजजी नियुक्ती होने पर मिठाई का डिबब पहुँचाना होगा ओ अच्छा जरूर सर मारे खुशी के अजीद का बुरा हाल था दूसरे निताओं की तरह मुझे गड़ियों की नहीं लोगों के विश्वास प्यार और दोस्ती की जरूरत है मिस्चर अवस्ती बोलो क्या दोस्ती करोगे मुझसे ककक कैसी बात कर रहे है सर कहां आप कहां मैं क्यूं भाई ऐसा कौन सा लंबा चोड़ा फर्क है हम में और तुम में दोनों ही दो टांगों पर चलने वाले जानवर है ठहा का लगा कर हस पड़ा अजीद बोला सर बहुत अच्छे हैं आप खुश हो ना बहुत सर बहुत और तुम हर शरन ने अपनी आँखों में नशा भर कर निशा को देखा निशा इतना ही कैस सकी खुश हो एसान के बोश धले दबे दोनोंने हर शरन को बार बार नमन किया और चले गए हर शरन को निशा के मटकते नितम उसके चले जाने के बाद भी नसर आते रहे अजीत मिठाई का डिबा लेकर आया वो अकेला था निशा को ना देखकर हर शरन को खिट सी हुई गुसा भी आया मगर जाहिर नहीं किया अजीत ने पैट चुए मिठाई पेश की हर शरन ने पूछा भावी नहीं आई वो काम में व्यस थी हर शरन ने टोली तुमने टोका नहीं होगा कई बार कहा सर लेकिन बोली मुझे पैकिंग करनी है ओ अच्छा हर शरन हसा यानि सुखे डिब्बे में टरकाने का इरादा है ऐसी बात नहीं है सर आप कहकर तो देखिए मैं आपकी हर सेवा करने को तयार हूँ तो फिर डिनर हो जाए आज का पका सर पका कहा लेना पसंद करेंगे तुम्हारे घर जटका सा खाया अजीत ने मुझे निकला घर क्या कोई एतरास नहीं सर मुझे क्या एतरास हो सकता है एक शर्ट तार है शर्शर्ट बनाने वनाने के चकर में भावी को नहीं डालोगे तुम खाना किसी होटेल से मंगवा लेना यदि होटेल का ही खाना है सर तो समझा करू यार हर्शर्ट ने आँख मारने के साथ अजीत के कंदे पर हाथ रखा नेता आदमी हो होटेल या बार में बैट कर खुलम खुला तो नहीं पी सकता न ओ समझ गया समझ गया सर कौन सी लेते हैं ठर्रा शुद देशी हर्शर्ट ने कहा मेरे समझ में आज तक ये बात नहीं आई कि जब अपने मुल्क में देशी घी को सबसे शुद और बहत्रीन माना जाता है तो मदीरा विदेशी कैसी अच्छी हो सकती है अजीद का मुख खुला का खुला रह किया उसी रात हर्शर्ट करीब नौ बजे उनके घर पहुँचा दोनोंने गर्म जोशी से स्वागत किया निशा हलके गुलाबी रंग की शिफॉन की साड़ी पहने हुए थी मुखडे पर पूरा मेकप वो दमक रहा था मगर हर्शर्ट की आँकों के लिए चुम्बक का काम कर रहे थे निशा के वक्ष निशा और शायद अजीद भी ताड़ गया कि वो क्या देख रहा है तबी तो उसका ध्यान वहां से हटाने के लिए अजीद ने कहा आईए सर अंदर आईए अंदर कदम रखता हर शरन बोला एक सला दू भाबी जी कहिए काला टीका लगा लिया कीजिए एक क्यूं निशा के होंटों पर चंचल मुस्कान खेली नजर से बचने के लिए जरूरी है छोड़िये भी भाई साहब क्यूं बना रहे है मुझे बना रहा हूं क्या मतलब ऐसा क्या है मुझे में जो नजर लगेगी हीरे की चमक से हीरे की नहीं जोहरी की आँखे चका चौन्द होती है आप हीरा है हम जोहरी इसलिए हमसे पूछिए गुलाबी साड़ी में गुलाब का फूल लग रही है आप जरूर योगा करती होंगी जो जस्म को इतना नपातुला बना रखा है और ये मेक अप सच कहूं भाबी आपको किसी मेक अप की जरूरत नहीं है उस दिन बारिश में धुला-धुला मुकडा देखा था ऐसा लगा था जैसे गुलाब उस में नहा कर चला आया हो निशा खिल खिला ही आप तो ताड के पेड़ पर पूरा ही चड़ा कर मानेंगे मुझे तुम हो ही इस लायक जानती हो तुम्हारे मुकडे पर सबसे आकरशक क्या है क्या है ये आँखे और होंट दो चीजे निशा हसी दोनों इनका कॉंबिनेशन मैं फैसला नहीं कर पा रहा दोनों में ज्यादा आकरशक क्या है सीप सी खास चमक वाली आँखे या प्यासे नजर आते अधर अजीत को हर शरण के मुझे अपनी पत्नी की तारिफ अच्छी नहीं लग रही थी शायद इसे लिए इस बार वो निशा से पहले बोल पड़ा पहले क्या लेंगे सर हर शरण उसके मनो भाफ समझ कर मुस्कुराया बोला वही जो खाने से पहले लेते है उसके बाद पीने पिलाने का दौट चला हर शरण तो खैर टैंकर था अजीत जरूर होश कोने लगा और अंत में बगैर खाना खाई लुड़क किया अब गर में सिर्फ निशा और हर शरण थे अजीत होकर भी नहीं था निशा ने कहा इन्हें इतनी पीने की आदत नहीं है भाई साहब सौरी भाबी हर शरण ने नकली पश्चा ताब दर्शाया क्या आप इन्हें बेडरूम तक पांचाने में मेरी मदद करेंगे क्यों नहीं निशा अजीत को उठाने के लिए जुकी पल्लू नीचे गिर गया हर शरण के पौब बारा आखे कमपित कबुत्रों पर चिपक गई निशा ने भापा जेम पी और पल्लू वापिस ढख लिया अजीत को एक तरफ से निशा ने पकड़ा दूसरी तरफ से हर शरण ने इस बार निशा ने पल्लू नहीं सरकने दिया वो उसे बेटरूम तक ले आई बेट पर लिटाया और चादर ढग दी लंबे लंबे खर राटे भर रहा था वो वो हुसन अर शरण के सामने था जिसे हासिल करने का फैसला उसने निशा पर पहली नजर पढ़ते ही कर लिया था बेट के एक तरफ निशा खड़ी थी दूसरी तरफ हर शरण अजीत का बोज उठा कर लाने के कारण निशा हाफ रही थी हर शरण बोला एक बार फिर माफित चाहता हूँ भाबी मेरी वज़ा से शर्मिंदा न करे भाई साहब जाने का कोई इरादा नहीं था हर शरण का इसके बावजूद कहा तो फिर मैं चलूँ खाना तो खा लीजिए इसकी इस हालत के बाद खाना लगेगा तो अजीब ही लेकिन इधर खाना वेज जाएगा उधर मेरे पेट में सारी राद चुहे कबड़ी खेलते रहेंगे ये वाक्या हर शरण ने महाल को हलका फुलका बनाने बलकि निशा को हसी दिलाने की गर्च से कहा था परन्तु उस वक थोड़ा आश्य हुआ जब हसना तो दूर निशा मुस्कुराई तक नहीं चेरे पर बगैर कोई भाफ लिए दर्वाजे की तरफ बढ़ती बोली आईए हर शरण का पूरा ध्यान उसके निथम्बो की धिरकन पर था निशा दर्वाजा पार कर गई चुम्बक से खिंचे लोहे की तरह वो भी ड्राइंग रूम में पहुचा आप बैठिये निशा ने डाइनिंग टेबल की तरफ इशारा किया मैं खाना लगा कर लाती हूँ कुछ देर हर शरण खड़ा रहा फिर किचन की तरफ बढ़ा निशा खाना लगा रही थी वो दर्वाजे पठिट का निशा ने अपनी पेट पर उसकी आँखों की चुबन मैसूस की वो पल्टी निशा घबराई सिम्टी और पीछे की तरफ अटी मगर मुँसे कुछ नहीं बोली थोड़ा लपक कर हर शरण ने उसे बाहों में भर लिया भाई साहब निशा चट पटा कर उसकी गिरफ से निकलती बोली ये क्या कर रहे हैं आप भाई साहब नहीं निशा हर शरण कहो सिर्फ हर शरण मगर अब छोड़ो नहीं चक मैं पगला हुआ जा रहा हूँ पलीज पलीज ऐसा मत कीजिए हर शरण को लगा ये वो विरोध है जो हर तयार आरत दिखाती है इसे विरोध नहीं नकरा कहा जाए तो मुनासिब होगा अते निरंतर उसकी तरफ बढ़ता बोला तुम वाकिश शानदार चीज हो निशा मैं पहली नजर में तुम पर फिदा हो गया था लग लेकिन मैं एक पती व्रता भारती नारी हूँ जटका सा लगा हर शरण को जहां तक पहुंच चुका था वही ठिटका गौर से निशा की तरफ देखा जैसे जानना चाहता हो कि ये सेंटेंस भी नकरा था या सच मुच वो नहीं चाहती थी निशा की आँखों में आंसु थे हर शरण चौका साफ साफ पूछा क्या तुम वाके नहीं चाहती नहीं निशा ने कहा क्या पहले नहीं समझी थी मैं क्या चाहता हूँ सर समझ गई थी कब जब आप मुझे अपने ड्राइंग रूम में देख रहे थे उसके बाद आपके यहां से लौटते वक्त मैंने इनसे कहा भी कि आपकी नियत चीक नहीं लगती तो क्या कहा जीत ने कहने लगे उसके देखने के अंदाज से लगता तो मुझे भी है ऐसा लेकिन मुमकिन है यह हमारा वहम हो फिर इसलिए मिठाई लेकर अकेले गए थे आपने डिनर प्रोग्रेम बना लिया ओ हमने निश्य किया वैसा कुछ नहीं होने देंगे जैसा आप चाहते हैं और खाम का आपको नाराज भी नहीं करेंगे बहरहाल आप हमसे वो चीन सकते थे जो दिया है रण निती ये बनी कि आपको एक ख़त से आगे नहीं जाने दिया जाएगा आखिर मुझे किस सथ तक सहने की रण निती बनाई थी तुम्हारा पती तो पीता पीता बेहोश हो चुका है अगर ये रण निती थी तो बेहोश क्यों हुआ वो बेहोश नहीं हुए क्या मतलब आपके पीछे खड़ी है हरशरन बुरी तरह चौंक कर फिरकनी की तरह घूमा अजीद दर्वाजे पर खड़ा था हाथ में रिवाल्वर लिये हरशरन के चुट गए वो हरशरन की तरफ बढ़ता हुआ बोला ना वो ठीकता शास्त्री जी जो आप करना चाहते थे और ना ही शायद ये ठीक होगा कि मैं आपको गोली मारतूं समझदार लोगों के बीच बेवकुफिया ना ही हो तो ज्यादा अच्छा है जो कीमत आप चाहते हैं उस पर डियेम तो क्या मुझे इस देश का प्रदान मंत्री बनना कबूल नहीं है अपनी और हमारी भलाई चाहते हैं तो चुप चाप चले जाए यहां से जो हुआ उसे आपको भी और हमें भी पूरे स्वपन की तरह भूल जाना चाहिए एक शर्ण के बाद ना हम आपको जानते हैं ना आप हमें समझो की हम कभी मिले ही नहीं बड़ी करारी मात दी थी उन्होंने हर शर्ण को वो दर्वाजे की तरफ बढ़ा वहां पहुँचकर ठिटका अजीद गुर्राया रुकिये मत शास्ती जी अगर किसी को पता लग गया आप यहां किस मकसद से मौजूद है तो पॉलिटिकल डेथ हो जाएगी आपकी जबकि मैं एक I.A.S. आफसर हूँ कम से कम ये रुत्बा मुझसे दुनिया की कोई ताकत नहीं चीन सकती इसके बावजूद हट शरन पल्टा बोला जाने से पहले एक बात कहना चाता हूँ कहिए भविश्य में जब किसी से कुछ मांगने जाओ तो अपने सुन्दर बीवी को साथ मत ले जाना कारण सामने वाला अगर ये समझे कि तुम कीमत के रूप में उसे परोस रहे हो तो वो गलत नहीं होगा खुले दिल से कबूल करता हूँ अपनी गलती तो ये भी कबूल करो मैंने कोई गलती नहीं की क्या मतलब मैंने वही समझा जो तुम्हारी बेवकूफी ने समझाया हर कीमत देने को तयार थे तुम और मैं वही कीमत लेने आया था जिसे तुम अपनी मजबूरी कह रहे हो उसे अगर मैंने तुम्हारी सेहमती समझा तो क्या गलत समझा ना मैं कोई जोर जबरदस्ती करना चाहता था ना की है इसलिए जिन्दा जाने दे रहा हूँ अगर जाने से पहले मैं तुम्हारी ही बात दोराऊं तो कौन सी बात समझदार लोगों के बेच बेवकुफिया नहीं होनी चाहिए क्या कहना चाहते हो जबरदस्ती करना मेरा सिधान कभी नहीं रहा तुम सहमत नजर आए तो इतना आगे बढ़ा फिर भी माफी चाहता हूँ और मुझे इस बात पर फक्र है कि तुम डियम बनना तो चाहते हो मगर पतनी की कीमत पर नहीं तुमारी इच्चा के बगेर ये कीमत चाहिए भी नहीं मुझे हाँ जो दे चुका हूँ उसे वापिस नहीं लूगा कहने के साथ हर शरण शास्त्री वहां से चला किया गटना अमेरिका में घटी थी अमेरिका की भोध पोर व्राश्णानी नियू यॉक में शिकार था हैरी हरी आमस्ट्रॉंग जैकी और जूलिया का बेटा जैकी यानि जासूसों का देवता जैकी को जासूसों का देवता इसलिए कहा जाता है क्यूंकि धर्टी पर आज जो भी जासूस नाम कमा रही है जैकी उनमें से ज्यादा तर का गुरू है जासूसी सिखाने का एक ट्रेनिंग सेंटर खोल रखा है उसने वहाँ जैकी देश विदेश के सभी लड़कों को बगेर कोई भेद भाव पड़ते जासूसी की ट्रेनिंग देता है कुछ लोग तो उसे कल्यू का द्रोनाचार्य ही कहने लगी है बारतिय सीक्रेट सर्विस के जासूस विजे विकास तक उसके शिष्य है जैकी उस्ताद से ही जैसूसी की ट्रेनिंग ली है उन्होंने और जूलिया जैकी की पतनी ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि वो जैकी से भी दो कदम आगे है अमेरिकन सीक्रेट सर्विस की चीफ है वो इनी दोनों का बेटा है हैरी उम्र ठीक विकास जितनी यानी बेश वर्ष अमेरिकन सीक्रेट सर्विस का ताजा तरीन जासूस 6 फुट हिश्ट-फुष्ट माकन में मिले चुटकी भर सिंदूर जैसे रंग वाला उसके बाल भूरे हैं, आँखे नीली, शमकदार, पलकों और भवों के बाल भी भूरे लोग उसे अमेरिकी विकास कहते हैं कारण, विकास के ही तरफ वो भी अनेक बार, अनेक दुश्मन देशों में हाहाकार मचा चुका है वो हैरी, वही हैरी उस वक्त होटेल, रेट लेबल के बार कम डाइनिंग हॉल में बैठा था उसके सामने बैठी थी क्रिस्टी, उसकी गर्फ्रेंड, दोनों के सामने वोटका का एक-एक पैक रखा था क्रिस्टी एक बेहत खूब सूरत नव्यूफ्ती थी, उसकी उम्र किसी भी तरह 18 से ज्यादा नहीं थी उसने लाल रंग की स्कर्ट और खुले गले वाला सफेद रंग का टॉप पैना हुआ था मेज के नीचे दोनों के पैर एक दूसरे से कुष्टी लड़ रहे थे हैरी नीले रंग के शानदार सूट पर गहरे सूर्प कलर की टाई लगाए हुए था शुर्ट का रंग सफेद था, इस लिबास में वो साक्षात कामदेव का अफ्तार लग रहा था लंच टाइम होने के कारण हौल में रंगीनिया बिक्री हुई थी लंच और ड्रिंक के साथ लोग अपने फ्रेंड से बत्या रहे थे वेट्रेस तदपर्टा के साथ अपना काम कर रही थी उस वक्त तक हैरी ठीक से रोमेंटिक मूर में आभी नहीं पाया था जब एक आवास ने दोनों को चौंकाया किसी ने उनकी मेंस के अत्यन नजदीक पहुँच कर कहा एक्सक्यूस मी दोनों ने चेहरे उठा कर आवास की दिशा में देखा वो लंबे सफेद बालों और सफेदी दाड़ी मूच वाला एक बुड़ा व्यक्ति था आँखों पर गहरे काले लेंसों का चश्मा लगा रखा था जिस्म पर जोकरों जैसे कपड़े थे कहिए हैरी ने उसे ध्यान से देखा थोड़ा बॉकलाया हुआ था वो सांस भी फूली हुई उसे नियंतरित करने की कोशिश करता बोला क्या तुम हैरी हो येस वही ना जैकी के बेटे जी क्या मैं यहां बैट सकता हूँ हैरी हिच का कम से कम इस वक्त उसे बूड़े का आगमन जरा भी अच्छा नहीं लगा था शायद क्रिस्ची के कारण क्रिस्ची की ही तरफ देखते हुए उसने कहा क्या आप देख नहीं रहे इस वक्त हम लोग प्लीज वो उसकी बात काट कर कह उठा एक मिनट केवल एक मिनट मेरा यहां बैटना और तुम्हें कुछ बताना शायद कुछ देना भी बेहत जरूरी है कहने के साथ हैरी की इजासत की परवा किये बगैर वो में उसके तीसरी तरफ बड़ी चेर पर जम गया बैट तो आप गई ही है हैरी के लहजे में नागवारी थी अब जल्दी से कह भी दीजिए जो कहना है हैरी वो बहुत धीरे से बोला मामला हमारे राष्ट की सुरक्षा कहे राष्ट की सुरक्षा सजग हो गया लड़का एक मात्र यही तो थी उसकी कमजोरी देश की बात आते ही वो सब कुछ ताक पर रग देता था मुझे निकला क्या बात है कौन हो तुम बुड़े ने चोड नजरों से चारों तरफ देखा यही समय था जब एक साथ चार लोग हॉल का मुख्य द्वार धकेल कर अंदर आई शकल सूरत और लिबास ही से वो गुण्डे नजर आ रहे थे उन पर नजर पढ़ते ही बुड़े का चेहरा पीला पढ़ किया बड़ बड़ा उठा वो ओ, यहां भी पहुँच गई ये हैरी ने उसकी नजरों का पीछा किया नजर चारों गुंडों पर पड़ी उनकी निगाहे साफ साफ हॉल में किसी को दलाश करती नजर आ रही थी आकरामक मूर में लगते थे वो हैरी ने बुड़े की तरफ चेहरा गुमा कर पूछा कौन है वो इसे अपने पास रखो हैरी के सवाल पर ध्यान दिये बगैर बुड़ा खुद को क्रिस्टी की आड में चुपाने का प्रियास करता बोला हैरी ने महसूस किया शब्दों के साथ बुड़े ने अपने कोट की जेब से कुछ निकाल लिया था वो जो भी था इस वक्त उसकी मुठी में था मेज पर रखी मुठी पर नजरे गड़ाई हैरी ने पूचा इसमें क्या है उसने मेज से अपना हाथ अटा लिया वहाँ सफेद रंग का एक रुमाल रख रह गया था हैरी के मुझ से हैरानी भरस्वर निकला क्या है ये इसे साधारन रुमाल मत समझना हैरी बुड़ा मानो एक ही सांस में सब कुछ कह जाना चाहता था देश की अमानत है ये इस रुमाल पर मुल्क के अनेक सेक्रेट्स लिखे हैं ये गुंडे रुस के एक जासूस के लिए काम कर रहे हैं अगर ये इनके हाथ लग गया तो हमारे देश के भारी नुकसान उठाना पड़े का बोड़े ने रुमाल हैरी की तरफ बढ़ाते हुए कहा आग देखते ही रुमाल का भेद खुल जाएगा रुमाल पर अपना बाया हाथ रखते हुए हैरी ने पूछा तुम कौन हो मेरा नाम हंट है C.I.A. के लिए काम करता हूँ एजेंट नमबर ट्रिपल जीरो एक बार फिर वो एक ही सांस में कहता चला किया अगर मुझे कुछ हो जाए तो इस रुमाल को मेगा स्ट्रेट के बंगला नमबर चार्ट आर्ट चॉनसर्ट में पांचा देना देश पर तुम्हारा बहुत बड़ा एहसान होगा वहां तुम्हें बुड़े का वाक्य अधूरा रह गिया दर्वासे पर खड़े चार गुंडों में से एक बुड़े की तरफ इशारा करके चीखा वो रहा बुड़ा उचल कर अपने स्थान से खड़ा हो गिया हैरी अभी कुछ समझ भी नहीं पाया था कि बुड़ा बहुत तेजी से हॉल के पिशले दर्वासे की तरफ दौरता नजर आया और धाएं एक गोली की आवास ने वहां तहल का मचा थिया जाहिर है ये गोली उन चारों में से एक ने बुड़े पर चलाई थी शुक्र था निशाना चूकने के कारण गोली दिवार पर लगे एक फैंसी शेट के शेट को शहीत करने के साथ खुद भी शहीत हो गई बुड़ा भाथता हुआ हॉल पार्ट करके गैलरी में मुट चुका था वो चारों उसी दिशा में लपके अब हैरी से रहा नहीं गया एक जटके के साथ कुर्सी से खड़ा हुआ रुमाल चेप में रखा जुका और फर्श पर बिचे कालीन को पकड़ कर जोरदार जटका दिया वो चारों जो उसी कालीन पर दौड रहे थे संतूलन गवा कर एक दूसरे के उपर गिरे हैरी क्रिस्टी चीखी ये क्या कर रहे हो तुम परंतु हैरी को भला अब होश कहा लोगों ने उसके जस्म को तीर की तरह हवा में सन्नाते देखा वो सीधा उसके उपर जाकर गिरा जिसके हाथ में रिवाल्वर था वो अपने बागी साथियों के मुकाबले कुछ ज्यादा ही फूर्ते से उठने की कोशिश कर रहा था कदाजित रिवाल्वर वाले ने स्वपन तक में ऐसी किसी मुसीबत के बारे में नहीं सोचा था अभी ठीक से कुछ समझ में नहीं पाया था की उसे ऐसा लगा जैसे जब्रे पर लोहे का हताड़ा टकराया हो हलक से चीख निकली और हाथ से रिवाल्वर निकल कर जाने कहां जा गिरा वो खुद हवा में लहराने के बाद एक मेंस पर जाकर गिरा था हैरी बड़ी तेजी से पल्टा तीनों में से एक अभी अभी उस पर जप्टा था लेकिन उसके चेहरे पर हैरी के बोट की ऐसी ठोकर पड़ी कि वो कराता हुआ उलट गया शेश दो दो दिशाओं से उस पर जप्टे लेकिन लोगों ने देखा हैरी का जिस्म हवा में करीब दस फूट उपर उचला वो दोनों आपस में टक्रा कर कालीन पर गिरे हवा में कला बाजियां खाता हैरी का जिस्म सीधा वहां जाकर स्थिर हुआ जहां उसने रिवालवर वाली को फैंका था जिस मेज पर वो गिरा था वो मेज आउंधी पड़ी थी रिवालवर वाला उससे उलज़ा हुआ था हैरी ने पलक जपकते ही उसे सर से उपर उठाया और आपस में टक्रा कर संभलने की कोशिश करते दोनों गुंडों पर फैंक दिया चीखों का बाजार गर्म हो गया उसके बाद देखने वालों ने देखा क्रिस्टी तक ने दांतों तले उंगली दबा ली इस शन से पहले वो कल्पना तक नहीं कर सकी थी मासूमियत पर वो फिदा है वो इतना खतरनाक होगा वो चार हैरी अकेला मगर हैरी अब हैरी कहा था वो तो मानो चलावा था वो चारों में से किसी को भी एक भी ऐसा मौका नहीं दे रहा था कि अपनी मर्जी से उसे छूबी सके उनके सभलने के पहले ही हैरी अपनी अगली चोट कर देता रह रहकर हॉल में उन चारों की चींखे गुंच रही थी एक वातावरण में पुलिस साइरन की आवास गुंच उठी इस आवास को सुन कर चारों ने भागने की कोशिश की परंतु भला हैरी ऐसा पूत कहा था जो उन में से किसी को भाग निकलने देता वो रह रह कर चारों में से किसी एक को उठाता और बाकी तीनों पर फैंक देता इस खेल के चलते पुलिस वहाँ पहंच गई चारों को गिरफतार कर लिया गया हैरी पर नजर पढ़ते ही पुलिस इंस्पेक्टर के मुझे निकला हैरी तुम येस क्रश अंकल हैरी ने कहा ये लोग एक बुड़े आत्मी को गोली मार देना चाहते थे मैं सहन नहीं कर सका जानता हूँ क्रश नामक इंस्पेक्टर मुस्कुराया ऐसे द्रिश्यत तुम से सहन नहीं होते दूसरों के फटे में टांग गडाने का चसका है तुम्हे मगर वो बुड़ा कहां है जिसे ये लोग मार डालना चाहते थे उधर गया है कहने के साथ हैरी हॉल के पिछले दर्वासे की तरफ लबका क्रश ने भी लगबग उसके साथ ही जम्प लगाई होटेल का पिछला दर्वासा एक संकरी गली में खुलता था गली को पार करके वो में डोट तक पहांच गए मगर बुड़ा का ही नजर नहीं आया ठक खार कर हॉल में वापिस आ गए अंतते क्रश ने पूछा लेकिन ये लोग बुड़े को मारना क्यों चाहते थे क्या इस बारे में तुम्हें कुछ मालू है हैरी ने रुमाल के बारे में कुछ कहने के लिए मूँ खोला ही था कि बुड़े के शब्द याद करके इरादा बदल दिया क्रश को टाल दिया उसने मैं इस बारे में क्या कह सकता हूँ अंकल और मेरे कुछ कहने के जरूरत भी कहा है ये चारों हैं तो आपके कबसे में मगर हैरी क्रिस्टी ने कुछ कहना चाहा हैरी ने उसे डांट दिया तुम चुप रहो हैरी का ये अनोका रूप देखकर क्रिस्टी सहम गई क्रिस्टी को ध्यान से देखते वक क्रज के होंटों पर हल्किसी मुस्कान उभर आई हैरी की तरफ अर्थपोर नजरों से देखते हुए पूछा ये कौन है? क्रिस्टी ये तो नाम हुआ इसका तुम्हारी कौन लगती है? फ्रेंड है क्या जैकी गुरू को मालूम है? अब हैरी भी हौले से मुस्कुराया बोला मामला वहां तक नहीं पहुँचा है ओके उसने हैरी के कान पर जुक कर कहा सुन्दर है हैरी चुप रहा खेर क्रश बोला फिलहाल चलता हूँ बुड़ा हाथ आगिया तो शिनाक के लिए तुम्हारी जरूरत पड़ेगी मैं तुम्हें घर से बुलवा लूँगा कहने के बाद वो पल्टा और मेंगेट की तरफ बढ़ किया सिपाही उन चारों को जक्डे उसके पीछे थे हैरी अब ध्यान से उस रुमाल को देखना चाहता था सो तेजी से बाद रूम की तरफ बढ़ा क्रिस्ची उसकी तरफ लपकती हुई बोली हैरी कहा जा रहे हो हैरी रुका उसने इस तरह देखा क्रिस्ची की तरफ जैसे अभी अभी पता लगा हो कि वहाँ भी वो मौजोद था बहुत ही रोखे स्वन में कहा अब तुम घर जाओ कल मिलेंगे कुछ कहने के लिए क्रिस्ची का मुख खुला मगर खुला ही रह किया कुछ कह नहीं सकी वो कहती भी किस से जिस से कहना था वो बातरूम के दरवासे के पीछे गुम हो चुका था दरवाजा अंदर से बंद करने के साथ हैरी ने जेब से रुमाल निकाला ध्यान से देखा कुछ भी तो नजर नहीं आया उसे वो एक साधारन रुमाल था तभी कानों में बुड़े के शब्द गुंजे आग देखते ही रुमाल का भेत खुल जाएगा बुड़े की बात याद आते ही हैरी ने जेब से लाइटर निकाला क्लिक की हलकी सी आवास के साथ आउन किया नीचे से नीली और उपर से डूपते सूरच के सेर रंग की लौ लप लपाने लगी बाए हाथ में मौजूद रुमाल को उसने थोड़ा सा फैला कर लौ के उपर घुमाया लौ ने लपक कर रुमाल को चूना चाहा परंतु हैरी ने फोरण रुमाल को थोड़ा और उपर कर लिया अब वो रुमाल की लौ की केवल तपिश दे रहा था सफेद रुमाल पर कुछ अक्षर उभरने लगे ब्राउन कलर के अक्षर एक महीने बाद राशनगर में हर्शरन शास्त्री का अभिनंदन समारो था था क्या हर्शरन ने अपने चम्चों से खैकर खुद रखवाया था प्रोटोकोल के मताबिक समरो में DM और SSP भी थे प्रोग्रम समाप्ति के बाद सरकर्ठाउस में हर्शरन ने अजीत से पूचा कैसे हो मिस्चर अवस्थी? छीक हूँ कैसी चल रही है DM गिरी? छीक ही है उखडे उखडे क्यों हो? हर्शरन मुस्कुराया आराम से बैठो अब मुझसे बत्यानी में भी परहेस है क्या? ऐसी कोई बात नहीं है देखो मिस्चर अवस्थी हर्शरन ने उसे समझाने वाले लहजे में कहना शुरू किया हमने उस दिन भी कहा था आज फिर कहते हैं जो हुआ गलत फैमी के तहत हुआ और तुमने खुद को बूला हमारे दिल में वो गलत फैमी तुमारी ही छोटी सी भूल की वज़ा से क्रियेट हुई थी वो गलत फैमी दूर हुए आज एक महीना गुजर किया हमने किसी माध्यम से तुमसे संपर्ट तक नहीं किया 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 अचीत चुप रहा जवाब दो भई जी नहीं किया कारण पर ध्यान दिया क्या कभी मैंने इस बारे में सोचा ही नहीं सीथी सी बात है जो हमने उस दिन भी कही थी शौकीन आदमी तो हम है मगर जबरदस्ती करने का सिधान नहीं रहा दुनिया में और बहुत है इसलिए मुड़ कर तुम्हारी तरफ नहीं देखा और एक बात तुमने भी कही थी उस दिन ये कि जो हुआ उसे हम तीनों को वही का वही भूल जाना चाहिए मैं उसे भूल चुका हूँ जूट बोल रहे हो ये सच है सच होता तो यू मुफूलाई नहीं होते आप भूल गए होते तो ये टॉपिक नहीं चेड़ते टॉपिक तुम्हारा मुफूला होने की वज़ा से चेड़ना पड़ा हर शरण की मुस्कान गहरी होती जा रही थी पॉलिटिकल लोग जानते हैं कि तुम्हारा ट्रांसफर हमने करवाया है अर्थात राशनगर में तुम हमारे आदमी हो ऐसे अवस्ता में हम रूखे रूखे मिले क्या ये बाते लोगों में चर्चा पैदा नहीं कर देंगी अर्जीत को जवाब देना जरूरी नहीं लगा हमें एक दोसरे से दोस जैसा व्यवहार करना चाहिए इतना ही कह सकता हूँ कि मुझे आपसे कोई शिकायत नहीं है हमें हैं? जी डिनर अभी तक अधूरा है अजीत ने जटके से उसकी तरफ देखा आँखों में कठोरता उभर आई देखो देखो फिर नारास नजर आने लगे तुम हर शरण ने कहा अरे भाई हमने डिनर की बात कही है सिर्फ डिनर की पीने पिलाने का कोई दौड नहीं चलेगा यकीन मानो कोई बदनियती नहीं है हमारे दिल में बलकि सच्चाई तो ये है कि निशा बेहन से हम अपने व्यवहार के लिए माफी मांगना चाहते हैं अजीत ने चेहरे पर आश्र लिए हर शरण की तरफ देखा अगर अब भी डिनर देने से इंकार हो तो न, नहीं सर यानि आश्राथ हम आमंत्री थे येस सर, डिनर के वक्त अपने सिल्वर कलर की एस्ट्रीम में हर शरण शास्त्री डियम हाउस पहुँचा दोनों ने हाथ जोड़ कर उस वक्त वो बनारसी साड़ी में थी हर शरण ने उसकी तरफ देखा तक नहीं ना ही निशा की तरफ देखते वक्त नजरों में कुछ वैसा भरा जो आपत्ती जनक लगता बलकि सामान्य स्वर में बोला अपरादी हूँ आपका माफी मांगने आया हूँ करीब 30 मिनट बाद हर शरण ने काम की बात की दोस्त सब जानते हैं एक IAS अफसर DM क्यूं बनना चाहता है DM भी राशनगर जैसे सोना उगलने वाले जिले का मगर कमाई इस तरीके से करनी चाहिए कि आदमी कम से कम कानून की गिरफ में ना फसे ये कानून साला आदमी को कहीं का नहीं चोड़ता क्या कहना चाहते हैं सर मैं कुछ समझा नहीं ना डरने की जरूरत है ना बौक लाने की मामला मेरे काबू में है बस एक ही बात कह रहा हूँ आज के जमाने में कौन है जो रिश्वत नहीं लेता सब लेते हैं मगर सुबूत नहीं चोड़ना चाहिए सबूत आदमी के गले में फंदा बनकर पढ़ जाते हैं क्या आप ये कहना चाहते हैं कि मैंने मैंने किसी से रिश्वत ली है मैं फिर कहूंगा ये गुना नहीं है लगबग चीक पड़ा अजीत ककक किस से किस से रिश्वत ली है दस दिन पहले चंदर प्रकाश नाम का आतमी मिला था क्या रोज इतने आतमी मिलते हैं किस किस का नाम याद रख सकता हूं मैं फिर भी कुछ खास नाम याद रह चाते हैं खास तोर पर ऐसे नाम जिन का हमने बड़ा काम किया होता है जैसे गैस एजनसी देना गैस एजनसी देना डीम के अधिकार शेतर में नहीं आता मगर जो अपलाई करे उसके बारे में डीम के संस्तूती तो मानता है जिला प्रशासन ठंडे दिमाग से याद करो चंदर प्रकाश तुमसे इसी सिलसले में मिला था हाँ याद है मिला था वो गैस एजनसी स्वतंतरता संग्राम सैनी के कोटे की थी शासन ने तुमसे ये संस्तूती मांगी कि चंदर प्रकाश स्वतंतरता सेनानी है या नहीं तुमने उस एप्लिकेशन पर साइन कर दिये जिसके मुताबिक वो स्वतंतरता सेनानी है जबकि वो पठ्था पैदा ही सन पच्पन में हुआ था ऐसा नहीं हो सकता उसकी फाइल में सबी जरूरी कागजात मौजूद थे वो नकली थे मैं जेल भिजवा दूँगा उसे अपनी संस्तुती वापिस ले लूँगा बल्कि केस करूँगा कि उसने नकली कागजातों से धोका दे कर मेरे साइन लिये है वो कुछ और ही कहता है क्या बकता है कि तुम्हें कागजात नकली होने की जानकारी थी और सब को जानते बूश थे इस फ्रॉड में उसका साथ दिया बकता है वो मुझे ये मालूम नहीं था बहुत पुकता सबूत है उसके पास क्या? क्या सबूत है? हरशरन शास्त्री ने वो सूट केस खोला जिसे अपने साथ लेकर आया था उसमें से बॉन्ट पेपर्स की एक फोटो कॉपी निकाली और बोला शहर के बहुत महँगे इलाके में चंदर प्रकाश का एक प्लॉट था बाजार भाव के मुताबिक उसकी कीमत थी 20 लाक ये पेपर्स उस प्लॉट के बेनामे के हैं रिजिस्ट्रार के यहां बकाईदा रिजिस्ट्र हुए हैं इनके मुताबिक चंदर प्रकाश ने अपना वो प्लॉट केवल दो लाक रुपए में तुम्हें बेश दिया है म मुझे अची तुछल पड़ा मुझे बेश दिया बेनामा उस तारीख के ठीक एक दिन पहले की तारीख का है जिस तारीख को तुमने उसके स्वतंतरता सैनानी होने की संस्तूति की थी अं ऐसा कैसे हो सकता है बुरी तरह बॉकलाई अजीत ने बेनामे की फोटो कॉपी उठाई और जैसे जैसे पढ़ता किया वैसे वैसे मारे आश्र के आँके फैलती चली गई निशा ने कहा ऐसा नहीं हो सकता भाई सहब होता तो ये मुझसे जिक्र करते इसका मतलब ये बात अजीत ने आपसे भी चुपाई ये गलत है जोट है अजीत हलक फार कर चीक पड़ा मैंने चंदर प्रकाश से कोई जमीन नहीं करी दी क्यों जोट बोल रहे हो यार रेजिस्ट्री मौजूद है निशा ने हक बका कर अजीत की तरफ देखा यकीन मानिये सर मुझे इस बैनामे के बारे में कुछ नहीं मालूम देखो अजीत हर शरन ने कहा निशा पतनी होने के कारण और दोस्त होने के कारण शायद मैं भी तुम्हारी बात पर यकीन कर लूँ मगर कानून के सामने क्या कहोगे ये बैनामा सारी कहानी साफ साफ सुना रहा है एक दिन पहले तुमने चंदर प्रकाश की बेस लाग की जमीन दो लाग में अपने नाम लिखवाई और अगले दिन उसके स्वतंतरता सेनानी होने की जोटी संस्तूती कर दी ये कानूनी कागस हैं रिजिस्चर्ट दुनिया की कोई कोट इसे जूटा नहीं मांग सकती सवाल सिर्फ डी येम की पोस्ट चिन जाने का नहीं बलकि इस पोस्ट पर रहकर इतनी मोटी रिश्वत लेने का है इस आरोप में तुम्हारी सारी जिन्दगी जेल में चक्की पेस्ते पेस्ते गुजर जाए की दोस्त म, मगर इस पर मेरे साइन नहीं है डी येम को अगर ये बताना पड़े कि बेनामे पर खरीदार के नहीं केवल गवाहों और बेशने वालों के साइन होते है तो बड़ी शर्म की बात है वही तो कह रहा हूँ मैं चंदर प्रकाश ने मेरे नाम जूटा बैनामा कर दिया है निशा, तुम ही समझाओ इसे क्या बच्चो जैसी बाते कर रहा है बला दुनिया में कोई ऐसा होगा जो अपनी 20 लाग की चीज फ्री में मेरे नाम लिख दे और मुझे पता भी ना हो चंदर प्रकाश के सिर में क्या फोड़ा निकला था अजी थक बकाया सा उसकी तरफ देख रहा था हर शरण ने कहा बात वो कहो दोस्त जो हलक से नीचे उतर सके ये सब चंदर प्रकाश ने मुझे फसाने के लिए किया है फिर वही बात तुम्हें फसाकर उसे क्या मिलेगा उल्टा नुकसान ही होगा उसे वो गैस एजंसी तो जाएगी ही जाएगी जो मिली है जेल और चला जाएगा तुम्हारे साथ अजीत पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा निशा गिड़ गिड़ा उठी कुछ कीजिये भाई साहक इन्हें इस मुसीबत से बचाएगे वही तो कर रहा हूँ हर शरन बोला डरने की कोई बात नहीं है मामला मेरे काबू में है मैं इसे कोड तक नहीं पहुँशने दूँगा चंदर प्रकाश अपने ही पार्टी का छोटा सा कार्य करता है चेला है अपना मेरे हुकम के बाद चूनचा तक नहीं कर सकता अब मैं समझा मैं समझ गया कमीने अजीत हलक फार कर चीक पड़ा ये सारी साजिश तेरी है तूने ही जान में फसाया है मुझे और सुनो भाबी हर शरन निशा से कहा पठा मेरे ही मत्थे मरने लगा अपनी कर्टूत अरे भाईया जब कह रहा हूं कि इतना बौकलानी की जरूरत नहीं है मैं सब संभाल लूँगा तो समझने की कोशिश करो निशा अजीत दहारा बड़ा कमीना है ये अब सारी कहानी ठीक से मेरे समझ में आ रही है चंदर प्रकाश इसी का आत्मी है एक दिन उसने मेरी जानकारी में लाई बगैर ये रिजिस्ट्री करवाई अगले दिन अपने पेपर्स पर मेरे साइन ले लिए उफ इतना गहरा शड्यंत्र इतनी खतरनाक साजिश निशा उचल कर रह गई बौकलाई सी वो कभी अजीद को देख रही थी कभी हर्शरन शास्त्री को अंधते हर्शरन के होंटों पर कुटिल मुस्कान उपरी अजीद की बौकलाहट का पूरा आनंद लूट रहा था वो बोला चाहूं तो अब भी अपने एक्टिंग जारी रख सकता हूँ दोस्त क्योंकि तेरे फरिष्टे तक चंदर प्रकाश को मेरा आत्मी साबित नहीं कर पाएंगे मगर सोचता हूँ किसी को जरूरत से ज्यादा सताना छीक नहीं होता है वैसे तुम जल्दी समझ गए कि काफी गहरे फस चुके हो इसके लिए धन्यवाद लेकिन मेरे हिसाब से देड़ से समझे शतरंच के खेल में जब मेरे जसा खिलाडी शेय और माप देता है तो सामने वाले के पास कस मसाकर कुबल करने के इलावा कोई रास्ता नहीं बच्टा देखा देखा निशा कितना कमीना है ये अजीत बोला मैं तो खेर हूँ ही कमीना अब तुझे फैसला करना है कि तू क्या है क्या मतलब बात अभी वही है जोर जबर्दस्ती करना सिधान्त नहीं है अपना फैसला तुझी को करना है जल्दी बोल सारी जिंदगी जेल में एडिया रगणना मन्जूर है या बेडरूम में ले जाओ इस इमर्ती को तू कभी काम्याप नहीं हो सकता कुट्टे मुझे जेल जाना मन्जूर है ऐसे फैसले जल्बाजी में नहीं लेने चाहिए भावुकत भरा फैसला है ये दिल से लिये गए फैसले ठीक नहीं होते दांद भीचे रख कर अजीत ने पूचा क्या मतलब? दिमाग है तो उससे सोच जब इसकी रक्षा करने के लिए तो बाहर रहेगा ही नहीं तो मुझसे कब तक बच सकेगी ये उस वक्त तक नहाद होकर इसके पीछे पड़ा रहूँगा जब तक मिल नहीं जाएगी बिचारी अकेली लाचार अबला कब तक खुद को मुझ जसे राक्षस से बचा सकेगी होगा ये कि कि अपनी खुशाथ जिंदगी को बचाई रखने की समझदारी दिखाता है या जेल में सडने की बेवकूफी सीटियां सी बच रही थी अजीत के कानों में वो समझ सकता था सच मुझ उसके बाद निशा खुद को हर्शरन से बचा नहीं सकेगी तो क्या करे वो क्या करे अजीत फैसला नहीं कर पा रहा था हर्शरन ने उसकी मान से कवस्ता नोट की कहा जल्दी फैसला कर दोस्त क्योंकि मेरे जाते ही तुझे गिरफतार करने वाले आद धमकेंगे अजीत की जुबान तालू से चिप की क्या कहता है हर्शरन ने जहरेली मुसकान के साथ कहा जाओं क्या अजीत ने जवाब नहीं दिया उसकी मुठियां और दांत बीचे हुए थे हर्शरन ने पूने कहा जवाब दे वर्णा मैं समझूंगा तुझे जेल जाना मन्जूर नहीं है अजीत ने गर्दन जुका ली गुड हर्शरन जोम उठा निशा चिलाई अजीत सुरी निशा दांत बीच कर कहने के बाद अजीत तेज कदमों के साथ ड्राइंग रोम से बाहर चला किया बुरी तरह घबराई रोती हुई निशा अजीत अजीत कहती उसके पीछे लपकी मगर अपने नजदीक से गुजरते वक हर्शरन ने उसका बाजू पकड़ लिया हर्शरन ने उसे बाहों में भड़ते हुए कहा बात उसकी समझ में आ गई मगर तेरी समझ में शायत अब तक नहीं आई है समझदारी से भरपूर फैसला वही है जो उसने किया कमीने कुत्ते निशा उसके बंधनों में छट पटाती चीखी कैसा आदमी है तू अजीत ने बताया सरकर्ट हाउस में तूने मुझे बेहन तक कहा था ना कहता तो क्या वो डिनर पर बुलाता मेरे हजार बार कहने से जब कई औरत मेरी पत्नी नहीं बन सकती तो एक बार कहने से बेहन कैसे बन सकती है छोड मुझे ये ले हर शरण ने उसे छोड़ते हुए कहा हजार बार कह चुका हूँ जबरदस्ती मेरा सिध्धान नहीं है निशा ने दर्वाजे की तरफ लपकना चाहा हर शरण ने उसका बाजू पकड़कर रोकते हुए कहा बस एक बात सुनती जा आंखों से उस पर बिश्लियां गिराती निशा ने दांत पीसे तुने कहा था तु एक पतिवरता भारतीय नारी है पतिवरता वो जो हर हाल में अपने पति का भला चाहे उसकी भलाई के लिए अपना सर्वस्व कुर्बान करे और तेरे पति की भलाई किसमे है ये वो तुझे मेरे हवाले करके बता चुका है निशा के मुँ से बोल नहीं फूट सका हर शरन ने लोहा गरम देखकर एक और चोट की बात अगर इस चार दिवारी से बाहर निकली तो सोच क्या होगा क्या कहेंगे लोग कि जिले के मालिक की बीवी किसी और की अंगशाईनी है क्या इज़त रह जाएगी कलेक्टर की तेरे पती की बैतर यही है कि पर्दे वाली बात पर्दे में रहे जरा सोच अगर खामोशी से तुझे मेरे हवाले करना मुनासिब नहीं होता तो क्या अजीत तेरा अजीत ऐसा करता शोर मचाकर हाथ पैर पटक कर क्या तू अपने पती की इज़त का कच्रा नहीं कर देगी बात निशा की समझ में आने लगी हर्शरर ने उसे पुने बाहों में भड़ते हुए कहा बड़ी बावली है तू अरे बिगड़ेगा ही क्या इससे आज की दुनिया में अनेग जोड़े इस रा पर चल कर शान की जिंदगी बसर कर रहे है इस बार निशा विरोध नहीं कर सकी हैरी ने रुमाल पर उब्रे ब्राउन कलर के अक्षरों को पढ़ने की कोशिश की परंतु काम्याप नहीं हो सका इतना तक नहीं जान सका वो अक्षर कौन सी भाशा के है उसने रुमाल के कुछ और बड़े हिस्से को तपिश दी कुछ और अक्षर उपर आई इस तरह दीरे धीरे करके सारे ही रुमाल को लोके उपर घुमा तिया रुमाल पर किसी अंजानी भाशा के अक्षरों के बीच आड़ी तिर्ची लकीरों की मदद से एक नक्षा बना नजर आया नक्षे में एक जोकर भी बना हुआ था हैरी समझ किया यकिनन रुमाल पर कोई गुप्त संदेश शंकित है मगर क्या ये वो लाग दिमाग घुमाने के बावजूद नहीं समझ सका लाइटर को आफ करके पहले ही जेब के हवाले कर चुका था अब रुमाल को ट्राउजर की भीतरी जेब में ठूसा उसके दिमाग में कुछ सवाल घुमर रहे थे जैसे कौन था वो बुड़ा कहां चला किया क्या लिखा है रुमाल में उसे गुप्त भाशा में रुमाल पर इस थरह क्यों लिखा गिया कि आप की तपिश पानी पर ही नजर आई बुड़े ने कहा था ये रुमाल देश की अमानत है क्या उसने सच कहा था उसे लगा हर सवाल का जवाब वहां मिल सकता है जहां बुड़े ने रुमाल को पहुंचाने के लिए कहा था क्या पता बताया था उसने हैरी ने अपने दिमाग को खंगाला पता याद आया मोंगा स्क्रीट बंगला नंबर आर चॉनसर्ट कर्रेक्ट यही अड्रेस था वो फॉरण बातरूम का दर्वाजा खोल कर बाहर निकलाया नजर क्रिस्टी पर पड़ी वो जहां की तहां खड़ी थी वहीं जहां बातरूम में जाते वक्त छोड़ गया था जाने क्यों उस वक्त क्रिस्टी की वहां मौचूद की हैरी को अच्छी नहीं लगी हलक से गुराहट से निकली तुम अभी तक यहीं हो क्रिस्टी पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा केवल देखती रही हैरी की तरफ उस हैरी की तरफ जो अपसे कुछ समय पहले तक उसे दुनिया का सबसे मासूम सबसे प्यारा लड़का लगता था उसने तो कभी कलपना भी नहीं की थी कि वो किनी भी हालात में उसके साथ इतना रूखा व्यवहार कर सकता है मैंने तुम से कहा था ना जाओ यहां से कल मिलेंगे हैरी ने पुने रूखे स्वर में कहा क्रिस्टी चीक पड़ी कान खोल कर सुनो अब मैं तुम से कभी मिलने वाली नहीं हूँ ओके मत मिलना अब जाओ वो लापरवाही से कहकर आगे बढ़ गया हैरी का यह जवाब ऐसा था जो इसने क्रिस्टी को पूरी तरह हक बका दिया आश्र के सागर में डूबी स्चैचू की मानिन खड़ी रह गई वो साधारन लड़की भला कैसे जान सकती थी लड़के के दिमात पर अब केवल और केवल रुमाल का भेद जानने का भूत सवार है जब उसने देखा लंबे लंबे कदमों के साथ हैरी उससे काफी दूर जा चुका है तो लगबग दोड़ पड़ी वो उससे आगे पहुची ठीक उसके सामने रास्ता रोकती सी बोली उस रुमाल में क्या है हैरी को जटका सलका जस रुमाल का जिक्र वो किसी से नहीं करना चाहता था उसके बारे में वो लोगों से भरे हॉल में इतनी उंची आवास में पूच रही थी वो तो किसी को ये भी ऐसास नहीं होने देना चाहता था कि कहीं किसी एक्स्रा ओर्डनरी रुमाल का कोई अस्तित्व भी है उसने अपने नामुराद बुढ़े ने तड़ाक बिशली किसी गती से हैरी के दाएं हाथ की करराट क्रिस्ठी की कनपटी पर पड़ी उसके आगे किशब चीक में तबदील हो गए कटे व्रिक्ष की तरह लहरा कर हॉल में पीछे कालीन पर लुड़क गई वो बेहोश हो चुकी थी लोग हैरान रह गए कोई समझ नहीं सका जो लड़का कुछ देर पहले जिस लड़की के साथ रोमेंटिक मूर में नजर आ रहा था उसने उसी लड़की के साथ अचानक ऐसा विवहार क्यों किया लोगों को हैरान छोड़कर हैरी दर्वासे की तरफ बढ़किया बाहर निकला पार्किंग में पहुँचा वहां कड़ी अपनी मोटर साइकल निकाली किक मारी और अगले कुछ ही मिंटो बात मोटर साइकल मोंगा स्क्रेट की तरफ उड़ी चली जा रही थी बंगला नमबर आर्ट चॉंसर्ट ढूंडने में कोई खास दिक्कत पेश नहीं आई बंगला तीन मंसीला था शानदार मोटर साइकल उसने लोहे वाले गेट के बाहर रोग दी गार्ड उसे देख कर दर्वासे के नस्दीक आ किया था हैरी ने पूचा इस बंगले के मालिक का नाम क्या है आप मिस्टर हैरी आमस्ट्रॉंग है ना गार्ड ने उल्टा प्रशन कर दिया और ये प्रशन ही ऐसा था जिसने हैरी की खोपड़ी घुमा कर रख दी मतलब साफ था उसके यहां आगमन की अपेक्षा पहले से ही की जा रही थी उसने पूचा तुम मेरा नाम कैसे जानते हो ओ यानि आप हैरी साहब ही है आए कहने के साथ गार्ड ने वो छोटा सा गेट खोल दिया जिसमें से एक बार में केवल एक ही व्यक्ति गुजर सकता था हैरी के गेट क्रोस करते ही गार्ड ने पुने कहा साहब आप ही का इंतजार कर रहे है कौन साहब हैरी ने पूचा हमारे साहब और कौन नाम क्या है तुम्हारे साहब का हिंगले साहब क्या ये नाम सफेद दाड़ी वाले किसी बुड़े का है तौबा तौबा साहब क्या कह रहे हैं हमारे हिंगले साहब और बुड़े वो तो जवान है ठीक आपकी तरह हैरी को पोचने के लिए अगला सवाल नहीं सूचा गाटने कहा आईए मैं आपको उनके पास ले चलता हूँ तौबे कैसे मालूम था मैं यहां आने वाला हूँ हैरी ने उसके साथ चलते हुए पूछा हिंगले साहब ने बताया था साहब कहा था एक खूब सूरत से साहब मोटर साइकल पर आने वाले हैं अगर वो अपना नाम हैरी आम स्ट्रॉंग बताएं तो मैं उन्हें सीधा उनके पास ले जाओ ये बात उन्होंने तुम्हें कितनी देर पहले बताई थी बस आपके आने से पांच मिनट पहले अजीब उलजन का शिकार हो गया हैरी हिंगले कौन है और उसे उसके यहां आकमन की पूर्व जानकारी कैसे थी इन सब सवालों के जवाब वो बंगले के अंदर जाकर ही पास सकता था कम से कम गाट को तो इन सब बातों की जानकारी हो नहीं सकती थी अतेवच चुप चाप गाट के साथ ड्राइवे पर बढ़ता चला गया उसकी नजरों ने स्वता ही अपने चारों तरफ का निरिक्षन किया ड्राइवे के दोनों तरफ मकमली घास का लॉन था लॉन की क्यारियों में रंग बिरंगे और कीमती फूल खिले हुए थे अशोक और देवदार के व्रिक्ष जूम रहे थे ठीक सामने की तरफ जिदर वो बढ़ रहे थे तीन मंजिला आलिशान इमारत सीना ताने खड़ी थी पोर्च के नीचे हैरी को एक रॉल्स रॉयल खड़ी नजर आई इमारत का भारी भर का मुक्य द्वार करीब दस सेड़ियों के उबर था वो खुला हुआ था गार्ट सीड़ियों के नीचे ही रुख गया बोला बस साहब मुझे यहां से आगे जाने की परमिशन नहीं है आप उस दर्वाजे से अंदर जा सकते है कुछ कहने के लिए हैरी ने मुख खोला ही था कि फिर बगेर कुछ कहे बंद कर लिया कारण दो थे पहला गार्ट उसे पेट दिखाता हुआ वापिस चल दिया था दूसरा उससे पूछने के लिए हैरी को कुछ सूजा ही नहीं गार्ट से ध्यान हटा कर उसने सेड़ियां चड़ने शुरू की दर्वाजा पार्ट करके एक लंबे चोड़े हॉल में पहुँचा चारों तरफ नजरे खुमाई खूबसूरत फरनीचर से सजे हॉल में अजीब सा सननाटा था जब समझ नहीं सका उसे किस तरफ बढ़ना चाहिए तो आवास लगाई मिस्टर हिंगले हम तुम्हारी आवास सुन रहे हैं हैरी ये आवास सारे हॉल में गुंजी आप कौन है और कहा है तुम्हारे दाहीनी तरफ एक दर्वाजा है आवास ने कहा उसे पार करके अंदर आ जाओ हैरी ने दाहीनी तरफ मौजूद दर्वाजे को देखने से पहले एक रोशन दान पर मौजूद उस माइक को भी देख लिया जिससे आवास निकल रही थी और एक छोटे से कैमरे पर भी उसकी नजर पढ़ गई वो समझ किया उसे क्लोस सरकेट टीवी पर देखा जा रहा है वो दर्वाजे की तरफ बढ़ा दर्वाजा पार किया और ये पहला क्षण था जब उसके दिमाद में बड़ी तेजी से खयाल कौन था शायद मैं किसी जाल में फस कया हूँ कारण था उस दर्वाजे का अचानक बंद हो जाना जिससे वो अंदर आया था उसने बड़ी तेजी से घूम कर दर्वाजे की तरफ देखा वो किसी तेलिस में दर्वाजे की तरह दिवार में फिक्स हो चुका था अब उसने तेजी से अपने चारो तरफ का निरिक्षन किया स्चील की दिवारों का बना वो एक गोल कमरा था कहीं किसी खिड़के या दर्वाजे की तो क्या है Mr.Hingle उसने उंची आवास में कहा क्या मुझे यहां कैद किया गया है जवाब में कहीं से कोई आवास नहीं उपरी हैरी ने पुने पहले से ज्यादा उंची आवास में वही शब दोराई मगर जवाब में टंकी की दिवारों से टकराने के बात केवल अपने ही शब उसक बार नहीं बलकि दस्वी बार तक भी केवल यही होता रहा अब हैरी पक के तौर पर समझ किया उसे किसी जाल में उलजाया किया है वो लड़का चीज ही ऐसा था कि किसी भी जाल में उलज कर घबराने का तो सवाल ही नहीं उड़ता था हाँ कुछ सवाल जरूर कौन दे उसके दिमात में जैसे कौन है फसाने वाला उसका मकसद क्या है आजकल तो वो किसी केस पर भी काम नहीं कर रहा तब जबकि ठक खार कर टंकी की दिवार के सहारे पीट टिका कर फर्श पर बैट किया टंकी में हलकी सिगर गड़ाहट की आवाज कुची वो उचल कर खड़ा हो गिय टंकी का फर्श पर इस चील का ही बना था और ठीक बीच वाले स्थान को उसने इस तरफ फटते देखा जैसे धरती फट रही हो एक ओफिशिल मेज फर्श के नीचे से निकल कर टंकी में नमुदार होने लगी हैरी दिल्चस्प निगाहों से जादू के से उस खेल को देखता रहा मेज के पीछे दो रिवॉल्विंग चेर्स भी थी और तुम हैरी के हलक से चीक से निकल गई आँखों में ही नहीं चेहरे के जर्रे जर्रे पर आश्र के भाव नजर आ रहे थे उसकी ये हालत उन दो अजीमों शान हस्तियों को देख कर हुई थी जो रिवॉल्विंग चेर्स पर बैठे अपने ढंक से मुस्कुरा रही थी चेर्स पर अदलेटी सी अवस्ता में पड़े थे वो पैर मेज पर फैला रखे थे गड़ गड़ाहट की आवास बंद हो गई मेज पूरी तरह कुर्सियों सहित टंकी के फर्ष पर स्थापित हो चुकी थी तुम हैरी के मुँसे एक बार फिल हैरत में डूबा स्वर निकला तुम यहाँ जी उनमें से एक ने कहा हम यहाँ यहाँ क्या कर रहे हो तुम हैरी ने गुर्रा कर पूछा एक ने दूसरे से कहा तुगलग भाई हाँ नुसरत बेहन दूसरा बोला खुदा ने चटंकी नमबर 2 के थोबडे पर आँखों की जगा बटन फिट कर दिये हैं तूने कैसे जाना? जनाब पूश रहे हैं हम यहां क्या कर रहे हैं अब तुम ही सोचो इनके थोबड़े पर आँखे होती तो क्या यही पूशते? क्या नज़र नहीं आ रहा होता इन्हें कि हम कुर्सियों पर आराम फर्मा रहे हैं ये मतलब नहीं था चटंकी नंबर दो का और क्या मतलब था इनका मतलब था हम यानि पाकिस्तान के महान जासूस इनके दड़बे यानि अमेरिका में क्या कर रहे हैं क्यों मिया चटंकी नमबर दो नुसरत ने हैरी से पूछा क्या इस जामुन की आलाद का आइडिया दुरुस्त है क्या यही मतलब था तुम्हारा कर्रेक्ट यही जानना चाहता हूँ मैं नुसरत ने कहा वो जानने से पहले ये बताओ तिगडम कैसी लगी हमारी तिगडम जिसके तहट तुम्हें यहां हाजिर नासिर किया गया यानि वो बुड़ा वो रुमाल सब तुम्हारी चाले थी समझने के लिए शुक्रिया, मगर अभी तुम पूरी तरह हमारी आईस्क्रिम को नहीं समझ पाई पूरी तरह समझने के लिए ये समझना जरूरी है कि वो गुंडे भी हमारे ही गुर्गे थे, जिनकी तुमने ठुकाई की और जो इस वक्त हवालात की हवा चाट रहे होंगे रुमाल पर जो लिखा था जो लिखा हमने लिखा और जब हमें ही नहीं मालुम वो कौन सी भाशा है उसमें क्या लिखा है तो भलत तुम जैसे घोंचु की समझ में क्या आ सकता था हाँ उस पर बने एक जोकर का मतलब जरूर पता है हमें असल में हमने तुम्हारा चित्र बनानी की कोशिश की थी उनके द्वारख खुद को जोकर कहने पर तिल मिला उसा उठा हैरी फिर बेख खुद को नियंत्रित रखे बोला मतलब वो सब मुझे यहाँ इस तंकी तक लानी के लिए किया गया हमें मालूम है तुम समझतार हो पड़े लिखे हो इसलिए कम शब्दों में समझ गए खैर वो हो गया जो तुम चाहते थे अब कोहो क्यों देखना चाहते थे मुझे यहाँ तुम्हारी मोहिने सूरत को नस्दीक से देखने के लिए असल में ये सूरत है ही इतनी खूप सूरत कि अगर उल्टे सिधी बाते करने की जगा तुम सीधे सीधे बताओ मुझे से क्या चाहते हो तो तुम्हारी सेहत के लिए शायद बेहतर होगा वर नाम मेरे हाथ पाओं हिलते ही पता लग जाएगा मुझे मुझे यहाँ बुला कर तुमने अपने जीवन की एक बहुत बड़ी भूल की है यही बिल्कुल यही बात कही थी मैंने चिम्टे की आलाद से नुस्रत ने कहा अच्छी तरह समझा दिया था कि छटंगी नंबर दो छटंगी नंबर एक यानि विकास से भी कहीं ज्यादा खतरना खस्ती को कहते हैं एक बार वो यहां आ गए तो मारते मारते भूरसा भर देंगे हमारी खाल में मगर यह नहीं माना आखिर बुला ही लिया तुम्हें यहाँ अब तुही भुकत बेटे अंतिम शब कहने के साथ उसने अपने डिवॉल्विंग चियर तुगलक की तरफ घुमा ली थी यह तो गद्दारी है जामुन के तुगलक बोला इन्हें यहाँ बुलाने के आईसक्रीम में तुभी तो शामिल था और अपला जाड कर एक तरफ होना चाहता है यह नहीं चलेगा मैं जानता हूँ नुसरत के कुछ कहने से पहले हैरी ने कहा सामने वाले शक्स के बारे में आपस में बाते करके तुम उसे हतोत साहित करते हो कम से कम मैं तुम्हारी इस खिसी पिटी पुरानी चाल में आने वाला नहीं हूँ अब बोल बेटा अब बोल कैसे निप्टेगा चटंगी नंबर दो से नुसरत बोला ये तेरे उस चाल तक को समझते हैं जिससे तो तुरुप का इका समझ रहा था सीधी तरह जवाब दो हैरी के हलक से गुर्राहट निकली मेरे देश में तुम क्या कर रहे हो रुमाल के चक्कर में उलजा कर क्यूं बुलाया गया है मुझे यहाँ अजिक ठेंगा तुगलक ने उसे अंगुठा दिखाया कम से कम ये बताने के लिए तो तुम्हें यहाँ बिल्कुल नहीं बुलाया गया यही बता दिया तो छुपाने के लिए तुम्हारे पास बचेगा ही क्या मैं बता सकता हूँ सर कहने के साथ नुसरत ने इस तरह हाथ हवा में उठा लिया जिस तरह क्लास रूम में बैठा कोई स्चोडेंट टीचर के सवाल का जवाब देने के लिए उठाता है ए तो गलग नुसरत पर घुड़का खबरदार जो मुसे एक लफ्स भी निकालने की कोशिश की क्यूं नुसरत ने आखे निकाली तू क्या कर लेगा मेरा मुझसे तू मुझसे पूछता है मैं तेरा क्या कर लूँगा हाँ तुझसे पूछ रहा हूँ मैं कहीं का टन्ना शाह है तू तो ये ले देख मैं तेरा क्या कर सकता हूँ कहने के साथ बहुत ही फुर्ती से उचल कर नुसरत ने तुगलक के गाल पर इतना जोड़दार चांटा रसीद किया कि तुगलक रिवॉल्विंग चेर सहीद स्चेल के फर्ष पर जा किरा नुसरत हैरी से कह रहा था देखा हैरी सहाप साला हो गया ना एक ही जापड में लुड़क पुड़क बड़ा तीस मारका बन रहा था खुद को हैरी जानता था ये सारी टेक्निक्स वे सामने वाले को मानसी क्रोप से दुअस करने के लिए इस्तिमाल करते हैं अते नुसरत की बात पर जरा भी ध्यान दिये बगैर उसने उस पर जंप लगा दी नुसरत को अपने साथ लिए टंकी के फर्ष पर जा किरा पीछे कड़ा तुगलक कह रहा था अरे कर बेटा और कर छटंकी नंबर दो की चमचा किरी मुझसे पहले ये तेरा भुरता बनाए का ये तो फाउल है हैरी साहब हैरी के पंचे में फसे नुसरत ने कहा मैं तो आप ही की तरफ हूँ सब कुछ बताने को तयार हूँ अये भी कि हमने आपको यहां क्यों बुलाया है तो बक हैरी के हाथ उसकी गर्दन पर थे नहीं मैं ये रास की बात इसे नहीं बताने दूँगा कहने के साथ तुगलक ने हैरी पर नहीं नुसरत पर जंप लगाई थी मगर हैरी जानता था अते एक घुंसा तुगलक के जबड़े पर जड़ा इस तरह एक साथ दोनों से भिड़ गया वो मगर जल्दी ही ऐसा सो गया ऐसा करके उसने भयंकर भूल की है वो दोनों चिंचड़ी की तरह उससे चिपट गए थे फाइटिंग के दर्मियान भी एक सेकंड के लिए भी उनकी जुबाने रुकी नहीं थी बराबर कुछ ना कुछ बोलते रहे एक हैरी के पक्ष में बोल रहा था तो दूसरा विरोध में परंतो हमले दोनों के बराबर जारी थे हैरी ने उनके बारे में सुना बहुत कुछ था मगर उनके बीच घिरने का ये मौका पहला ही था जल्दी ही उसे इल्म हो किया वो दोनों महाशातिर हैं बिजली किसी गती से चल रहे नुसरत तुगलक के हाथ पैर तभी रुके जब हैरी बेहोश हो किया महमद इक्राम हाई हाई महमद इक्राम मुर्दाबाद महमद इक्राम को गिरिफतार करो महमद इक्राम गद्दार है गद्दार है जम्मू का सरकेट हाउस की तरफ जाने वाला रास्ता बार बार उक्तनारों से गुंच रहा था हजारों लोगों की भीड थी वो उत्तेजित भीड अनेक लोगों के हातों में तक्तियां थी वो तक्तियां जिन पर मुहम्मद इक्राम के खिलाफ लगभग वैसे ही अनेक स्लोगंस लिखे थे जैसे भीड द्वारा बोले जा रहे थे सडक तो सडक सडक के दोनों तरफ मौजोद इमार्तों के चबुत्रों बैलकनियों और चटोत पदक पर तेल रखने के लिए खाली जगा नजर नहीं आ रही थी हर तरफ आत्मी ही आत्मी नजर आ रहे थे दोर दोर तक सिर्फ और सिर्फ उसी सडक पर उमड़ाया था रोशवश जन सेलाब कुछ इस तरह सरकट हाउस की तरफ बढ़ रहा था जैसे लहरे उफन कर पुल की तरफ बढ़ रही हो जन सेलाब को रोकने के लिए जम्मू पुलिस ने एक स्थान विशेश पर लोहे के मसबूत बैरियर्स लगा रखे थे बैरियर्स की सुरक्षा के लिए पुलिस के असंख्य सश्चस्र जवान तैनाथ थे अनेक पुलिस जीपे फायर ब्रिगेट की गाडिया अर्थात भेड को वहां से आगे ना बढ़ देने का पूरा इंतिजाम था परन्तु उत्तेजित लोगों पर उन इंतिजामों को देख कर बाल बराबर फर्क नहीं पड़ा वे बाड के पानी की तरह बड़े चले आ रहे थे जम्मो पुलिस का एक अफसर जीप पर खड़ा हो गया उसने उंची आवास में अपने हाथ में मौजूद माइक पर कहा आप लोग समझने की कोशिश कीजिए आपकी भावनाई दिल्ले सरकार तक पहुंच चुकी हैं बहुत जल्द आपकी मांगों के अनुरूप कारवाई की जाएगी मगर आप लोगों को इस जगह से आगे बढ़ने की इजासत नहीं हैं धारा 144 लगा दी गई है जुलूस निकालने की परमिशन नहीं है सब लोग अपने घरों को लाट चाएं लाउट स्पीकर का सहारा लेकर उसकी आवास दूर दूर तक गुंजी थी बावजूद इसके व परमिशन वाला कौन सुनता उसे सुनने का होशी किसे था नारे लगाती बेखाफ भीड निरंतर बैरियर्स की तरफ बढ़ रही थी पुलिस द्वारा बार बार लगातार चितावनिया दी जाती रही सब बेशर व्यर्थ जब सिती ये आ गई कि यदि कारवाई ना की जाती तो जन सहलाब ठीक उसी तरह बैरियर्स को द्वस कर डालता जिस तरह बार अपने रास्ते में आई हर वस्तु को तहस नहस कर डालती है तो पुलिस अफसर को कारवाई का हुकम देना पड़ा हुकम की देर थी कि पानी की मोटी और तेज धारे भीड पर पढ़ने लगी का शोर भले ही थम गया मगर चारू तरफ उससे ज्यादा शोर सुनाई देने लगा था स्लोगन्स लिखी तक्तियां गीली सड़क पर इधर उधर पड़ी नजर आने लगी मगर अभी सभी ऐसे नहीं थे जो पानी की तेज बोचारों से डर कर भागे हों कुछ ऐसे भी थे जो जोश में भरे पानी के थपेड़ों को जेलते बेरियर्स की तरफ दोड़े और उनकी तादात काफी ज्यादा थी तब पुलिस अफसर को आंसु गैस के इस्तेमाल का हुकम देना पड़ा फोर्स ने आंसु गैस का इस्तेमाल शुरू कर दिया भीड के बीच रह रहकर ग परंतो भीड में अब भी कुछ ऐसे लोग थे जो पानी की बोचारों और गैस का मुकाबला कर रहे आगे बढ़ रहे थे पहले एक पत्थर उचल कर फोर्स की तरफ आया फिर पत्थर पर पत्थर भीड की तरफ से उचाले जाने लगे धाई जाने किसने एक गोली चलाई य धाई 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 वादवरन फाइरिंग की आवाज से थर्रा उठा जवाब में चीके उभरने लगी और ऐसा एक तरफ से नहीं हो रहा था पुलिस फोर्स ने फाइरिंग शुरू की तो जवाब में भीड की तरफ से भी गोलिया चलाई जाने लगी थी ये बात गोली और धुएं से घिरी सडक पर लाशे गिरने लगी अब कोई ऐसा नहीं था जो बैरियर की तरफ बढ़ने की हिम्मत करता मगर अब फोर्स उग्र हो चुकी थी चारो तरफ चीको पुकार हाहा कार और भगदर का शौर था फिर किसी ने जलता हुआ टायर फोर्स पर तरफ बे काबू तब प्रशासर ने कर्फ्यू घोशित कर दिया जो जहां नजर आया उसे गिरफतार कर लिया किया आगजनी और हिंसक वार दातों पर करीब दो घंटे में काबू पाया जा सका शहर के हालात बहुत खराब हैं सर एस एस पी ने कहा आपको फॉरण निकल जा आना चाहिए मगर क्यूं क्यूं कर रहे हैं जम्मू के लोग ऐसा बेहत आकरशक नजर आने वाले उस युवा लड़के ने वेदना युक्त स्वर में कहा जिसके चहरे पर फ्रेंच कर दाड़ी आँखों पर सुनहरे फ्रेम का चश्मा और सिर पर गोल टोपी थी बुरी त भेड को कोई नहीं समझा सकता मंत्री जी डीम ने कहा और भेड को समझा भी लिया जाए तो उन लोगों को कौन समझा सकता है जिनका पेशा ही इस किस्म के हालात का फाइदा उठाना है मैं समझा दूँगा समझाना चाहता हूँ इसलिए तो रुका हुआ हूँ यहाँ समझने की कोशिश कीजिए सर अब यहाँ कोई आपकी कोई बात नहीं सुने का SSP ने कहा हमने तो यह खबर भी उड़ाती है कि आप यहाँ से जा चुके हैं ऐसा ना करते तो इतने फोर्स के बावजूद सरकर्ट हाउस को बचा नहीं सकते थे वो इस इमारत में आख लगा देते अब भी अगर लोगों को पता लग जाए आप यहाँ है तो लोग कर्फियों तोड़कर सड़कों पर उतर आएंगे आपको जो भी कहना है राशनगर पहुँच कर मीडिया के जरिये कहिए डियम ने सला दी लोगों की भीड के बीच जाकर आप कुछ नहीं कह सकेंगे कै तो तब पाएंगे जब कोई कुछ कहने का मौका देगा रोश इस कदर है कि मुझे अफसोस है बेहद अफसोस है कि लोग सीधी साधी बात का मतलब इतना उल्टा निकाल रहे है सफेद चोड़ीदार पैजामा और बन गले की काली शेरवानी पहने मुहम्मद इक्राम के चहरे पर दुखी दुख नजर आ रहा था ऐसा कुछ भी तो नहीं कहा मैंने मेरा मकसद तो जम्मू कश्मीन में शांती बहाल करने से था हम समझते हैं सर मगर डियम ने स्वयम अपना वाक्य अधूरा छोड़ दिया मगर एसेसपी ने कहा इस वक्त आपका यहां से निकल जाना ही बैतर होगा बाहर गारी तयार खड़ी है डियम बोला हम आपको एरपोर्ट पर छोड़ देंगे मुहमद इक्राम को कहने के लिए कुछ सूजा नहीं रात के करीब एक बज़े राजधानी के मुस्लिम बाहूलिय शेत्र में एक नारा उचला अल्ला हू अकपर हर हर महादेव उससे सटे हिंदू बाहूलिय शेत्र से जवाप आया सैंक्रों लोगों के जुनूनी आवास फिर गुझी अल्ला हू अकपर हर हर महादेव जुनून उस तरफ भी कम नहीं था दोनों फिर के घात लगाए बैटे थे कुछ देर नारा युद चलता रहा फिर एक दूसरे की बस्तियों पर पथर उचाले जाने लगे गास लेट में डूबे कपड़े लिप्टे हुए थे आग उगलते वो तीर एक दूसरे के घरों पर जाकर गिरने लगे कहीं कोई तीर खुद जल कर रह किया तो कहीं किसी ने आग लगा दी जलते हुए घरों की राशनी में गोलिया चलनी शुरू हो गई लाठी डंडे लेकर वो भी घरों से निकल आई जो दिल से मानते थे कि जो हो रहा है गलत हो रहा है मगर हो रहा था और वो इसलिए निकल आई थे कहीं दूसरे फिरके के लोग उनके घरों पर ही ना आचड़े सरकोर पर खुण बहने लगा पुलिस तब पहुंची जब खुण काफी बैच चुका फिर पुलिस के गोलियों ने खुण बहाना शुरू किया अंतते उस इलाके में भी कर्फ्यू लगाना पड़ा रगुना तो स्वक बातरूम में था जब फोन की घंटी बजी ठीक शौवर के नीचे उसने ये सोच कर रिसीवर उठाने की कोशिश नहीं की कि बंगले के किसी और हिस्से में कोई और उठा लेका वही हुआ दो घंटीयों के बाद फोन ने बचना बंद कर दिया जाहिर था रिसीवर रहना विकास या किसी नौकर द्वारा उठा लिया गया है वह पूरी मस्ती के साथ किसी पुरानी फिल्म का गाना गुन गुनाता हुआ नहाता रहा मगर ज्यादा देर तक मस्ती के मूड में नहीं रह सका किसी ने जोर से बातरूम का दर्वासा खट खटाया था कौन है उसने उंची आवास में पूछा रहना की आवास उभरी आपका फोन है उठा लीजिए अरे कह दोना मैं बातरूम में हूँ फोन ठाकुर साहब का है मैंने बता दिया था उन्होंने तब भी कहा अर्चन बात करवाओ ओ ठाकुर साहब का नाम सुनते ही लगुनात ने शावर आफ कर दिया टावल से केवल अपने हाथ पहुंचे बाकि सारे जिस्म से अभी तक पानी टपक रहा था उसकी परवा किये बगैर उसने दिवार पर लगे बॉक्स से रिसीवर निकाल कर कान से लगाने के साथ कहा हलो पंदरा मिनट के अंदर हमारे आफिस पहुंचो सिर्फ इतना कहने के बाद ठाकुर साहब ने दूसरी तरफ से संबंद विच्छेद कर दिया लगुनात ने रिसीवर कान से हटाया घूरता रह गया उसे इस किस्म का दो टोक आदेश ठाकुर साहब की तरफ से शायद उसे पहली बार ही मिला था इसका मतलब था कोई सीरियस मामला है सो अगले पल मानो जिस्म में बिजली भर गई केवल तीन मिनट बाद वो अपनी वर्दी पहने बाथरूम से बाहर निकल आया था रेना ने पूचा क्या कह रहे थे ठाकुर साहब जवाब देने का होश किसे था वो बाहर निकलने के लिए दर्वाजे की तरफ दोड़ा अरे अरे उसके पीछे लबकती रेना ने कहा कहा उड़े चले जा रहे हो नाश्ता तो करते जाओ मैंने तयार कर दिया है रगुनात को ना रुकना था ना रुका ठीक पंद्रा मिनट बाद वो ठाकुर साहब के सामने उनके आफिस में खड़ा था विशाल और चमचमाती मेज के उस तरफ रिवॉल्विंग चेर पर बैठे ठाकुर साहब ने उसके जोरदार सैलियूट का जवाब हौले से सिर हिला कर दिया कुछ देर उसकी तरफ देखते रहे जैसे जानने की कोशिश कर रहे हो कि उसे पंद्रा मिनट के अंदर यहां हाजिर होने के लिए क्या क्या करना पड़ा है फिर एका एक कुर्सी से खड़े होते हुए बोले क्या तुम देश के वर्तमान हालात से वाकिफो अगर आपका इशारा एक साथ कई शेहरों में भड़क उठे साम्प्रदाइक दंगों की तरफ है तो हाँ क्या उसके कारण की भी जानकारी है तुम्हें कारण मोहम्मद इक्राम द्वारा जम्मू की एक रैली में दिया गया भाषन है उस भाषन ने बलकी ये कहा जाए तो ज्यादा उप्यूक्त होगा कि भाषन के एक छोटे से अर्ष ने जम्मू ही नहीं देश भर के कटर हिंदू संगटनों को उत्तेजित कर दिया सबसे पहले जम्मू के ही लोग सडकों पर उत्रे वहां के प्रशासन ने सक्ति से काम ना लिया होता तो भीड यकिनन मोहमद इकराम को मार डालती वहां की प्रतिक्रिया दूसरे शेहरों में हुई मुसल्मान मोहमद इकराम के समर्थन में सडकों पर उतर आए इस वक्त आलात ये है कि मोहम्मद इक्राम हिंदू संगटनों को अपना सबसे बड़ा दुश्मन नजर आ रहा है और मुस्लिम संगटन उसे अपना मसीहा समझ रहे है मैं ये सब सुभा की नियूस में सुन चुका हूँ सर तब तो तुम्हें ये भी मालूम होगा कि मोहम्मद इक्राम मंत्री पत से इस्तिफा दे चुका है मालूम है सर मगर अब घड़ियाली आंसू बहाने से क्या होता है रगुनात कहता चला किया इन नेता लोगों के फित्रत ही ऐसी होती है पहले आग लगा देंगे फिर नहीं रगुनात मुहम्मद इक्राम उन नेताओं में से नहीं है जी रगुनात केवल इतना ही कह सका ठाकुर साहब चैहल कदमी सी करते बोले उसके बयान की प्रतिक्रिया सुरूब कुछ शेहरों में जो कुछ हो रहा है उससे अगर सबसे ज्यादा दुखी और आहत कोई है तो खुद वही है सच मुच उसके भाषन के उस संश का वो मतलब बिल्कुल नहीं था जो लोगों ने समझा और भड़क उठे इससे भी ज्यादा अफसोस उसे इस बात का है कि मुसलिन लोग उन्हें अपना मसीहा समझ रहे है उसका कहना है उस तरह उसकी जीवन भर की कमाई मिट्टी में मिलाई जा रही है मैं समझा नहीं सर मुहम्मद इक्राम के साफ जनिक जीवन का रिकॉर्ड बताता है वो हमेशा से एक देश भक और धर्म निर्पेक्ष नेता है ठीक के द्वाई की तरह वो हिंदू को हिंदू और मुसलमान को मुसलमान मानने से पहले भारतिय मानता है इस बात का केवल उसे दुख है कि हिंदू संगटनों ने उसके भाशन के खास हिस्से को गलत समझा लेकिन मुस्लिम संगट्नों द्वारा खुद को मसीहा मानने पर वो बेहत आहत है उसका कहना है तो उसकी चभी केवल मुसलिमों का नेता वाली बनेकी जबकि वो भारतियों का नेता है जिन में हर फिरके के लोग है मुसलिम संगटनों की ऐसी कोशिश उसे हिंदू भाईयों से दूर ले जाएगी इस कारण वो बेहत दुखी है तब तो टीवी पर उसके विचार प्रसारित किये जाने चाहिए ऐसा किया जा चुका है तुम शायद देख नहीं पाई दूर दर्शन ने बकाईदा उसका इंटर्व्यू प्रसारित किया है जिसमें उसने न केवल अपने भाषन के विवादास पदरंश के बारे में सपश्टी करन दिया है बलकि दोनों फिर्कों के लोगों से शांती बनाई रखने की अपील भी की है ये भी कहा है कि ना वो हिंदूओं के खिलाफ है ना ही मुसल्मानों का मसीहा मगर फिलहाल उसके इंटर्व्यू का कहीं कोई असर होता नजर नहीं आ रहा वाकई रगुनाद बोला जनता जब उतेजित हो जाती है तो अपना विवेक खो बैठती है इसलिए नहित सवार्थ में लिप्त लोग उसका इस्तेमाल कर लेते हैं ठाकुर साहब ने कहा इस मामले में भी ऐसा ही हुआ है एलाईयो की रिपोर्ट के मुताबिक मुहम्मद इक्राम बहुत पहले से दोनों फिर्कों के कटर वादी संगटनों के निशाने पर था हिंदू संगटनों को ये बात कचोट रही थी कि मुहम्मद इक्राम मुसलिम होने के बावजूद हिंदूों के हित का राग क्यों लापता रहता है दोनों को उसकी चवी ध्वस करने का मौका मिल गया जन्ता को भड़का कर मोहरा बनाने की कला में वो माहिर है वही उन्होंने किया इस सारे हंगामे के पीछे असल में एक जबर्दस शड्यंत्र छुपा है शड्यंत्र? क्या सर? ये तो तुम जानते हो ना कि अगले महीने हमारे प्रधान मंत्री पाकिस्तान जा रहे है येस सर वहां वो पाकिस्तान के राश्रपती से मिलने वाले है दोनों के बीच विवादासपत मुद्दो को एक तरफ रख कर उन विश्यों पर बातचित होना तैह हुआ है जो दोनों देशों की मूल भूत समस्याओं से जुड़े है इस शिकर वार्ता को अरेंज कराने में महम्मद इक्राम ने महत्वपून भूमी का निभाई थी ओ CBI की गुप्त चांज के मुताबिक उन लोगों द्वारा महम्मद इक्राम को निशाना बनाया गया है जो किसी हालत में शिकर वार्ता को काम्याप नहीं होने देना चाहते इसमें कश्मीर के उग्रवादी संगटन भी शामिल है वो समझते हैं यदि भारत और पाकिस्तान किसी एक मुद्दे पर भी एक हो गए तो उनका कुछ अहित हो जाएगा गुप्त चार एजन्सियों का कहना है कि शिकर वार्ता फ्लॉप करने के लिए ये संगठन मुहम्मद इक्राम की हत्या तक कर सकते है तब तो इक्राम की सुरक्षा के कड़े इंतिजाम किये जाने चाहिए तुम्हें 15 मिनट के अंदर मिलने के लिए यहां इसलिए बुलाया किया है जी हम तुम्हें मुहम्मद इक्राम की सेक्यारिटी का इंचार्च नव्यूक्त करते हैं येस सर रगुनाद ने जोरदार सेल्यूट के साथ एडियां बजाई महम्मद इक्राम का व्यक्तित्व ही कुछ ऐसा था कि रगुनाद प्रभावित हुए बगएर नहीं रह सका वो रूह अवजा मिले दूद जैसे रंग का था सुनहरे फ्रेम वाले चश्मे के अंदर से जांकती नीली आँखें किसे साफ साफ जिल की तरह याद दिलाती थी उसकी उम्र किसे भी तरह तीस से उपर नहीं थी और सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाली बात यही थी इतनी कम उम्र में उसका केंदरिय मंत्री मंडल में स्थान पा लेना मंत्रालिय भी उसे सूशना एवं प्रसारन जैसा महत्वपोन मिला था इतनी कम उम्र के मंत्री से वो रूबरू पहली ही बार मिला था जब वो मिला तो रगुनाथ ने देखा उसके नेली आँखों में वेधना के भाफ थे आकर्शक चहरे पर खुशी का कोई लक्षण नहीं हाथ मिलाने के साथ रगुनाथ ने जब अपना परिचे दिया तो बस इतना ही कहा था उसने मैंने आपका नाम सुना है मुझे आपकी सेक्यॉरिटी के लिए भेजा किया है रगुनाथ ने कहा पहले ही सरकार मेरे ज़से निताओं की सेक्यॉरिटी पर कौन सा कम खर्च कर रही है जो ये खर्चा और बढ़ा दिया किया और फिर चारित्रे खत्या तो कर ही दी गई है मेरी अब अगर कोई इस जस्म को भी खत्म कर देगा तो प्लीज मंत्री जी रगुनाथ ने उसकी बात काट कर कहा ऐसा न कहिए अब मैं मंत्री नहीं रहा सुप्रेटेंडेंडेंट साहब कहते वक्त उसके होंटों पर फिर की मुस्कान थी इस्तिफा दे चुका हूँ मगर वो इस्तिफा अभी प्रधान मंत्री द्वारा सुप्रेकार नहीं किया किया है पता नहीं इतनी देर क्यों लगा रहे हैं प्रधान मंत्री महाद्य मेरे खयाल से तो मुझे गिरफतार भी कर लिया जाना चाहिए सुना है पबलिक यही डिमांड कर रही है अगर मेरे गिरफतारी से सुलगते हुए शेहर शान्थ पढ़ सकते है तो फॉरन कर डालनी चाहिए यह कारिवाही मेरा क्या है जैसे यहां हूँ वैसा जेल मेरा हूँगा मगर सर रगुनात ने उसे उम्र में कम होने के बावजूद प्रोटोकोल के मुताबिक सर कहा इससे एक गलत मैसेज जाएगा कैसा गलत मैसेज? देश द्रोईयों के दबाव में आकर एक देशबग्त व्यक्ती को गिरफतार करने का मैसेज आज की तारीक में कौन मान रहा है कि मैं देशबग्तू? मान रहे हैं सर मुझ जैसे लोगों की संख्या भले ही कम हो लेकिन विवेक्षी लोग मान रहे हैं कि आप उन लोगों के दुश प्रचार का शिकार है जो भारत पाक रिष्टों को सामान्य नहीं होने देना चाहते मुहम्मद इक्राम चुप रह गया रगुनात ने महसूस किया ऐसी अवस्ता थी उसकी जैसे बहुत कुछ करना चाहता हो मगर समझ ना पा रहा हो कि क्या करे इस वक्त वो उसके सरकारी आवास के ड्राइंग रूम में बैठे थे आमने सामने वाले सोफों पर बीच में एक सेंटर टेबल पड़ी थी रगुनात यहां आवास के चारों तरफ सुरक्षा का मजबूत जाल बिचा कर ही आया था उसकी समझ के मताबिक आवास के अंदर अब परिंदा तक पड़ नहीं मार सकता था अभी उन दोनों के बीच खामोशी ही चाही हुई थी कि नौकर चाहे ले आया लीजिये कहने के साथ शिष्टा चार वर्ष मोहमद इक्राम ने भी कप उठा लिया रगुनात यह जानने के लिए बिचेन था कि जम्मो की सभा में आखिर उसने ऐसा क्या कहा था कि जसके कारण इतना बवाल मच रहा था ये सवाल वो मोहमद इक्राम से सीधे सीधे पूछना चाहता था परंतु लगा जब तक वो विवात से बाहर नहीं निकलेगा तब तक जवाब नहीं दे पाएगा चाहे सिप करते हुए रगुनात ने उसे सामानिय करने की गर्ट से कहा वर्तमान मंत्री मंडल में इतनी कम उम्र के शायद आप अकेले ही मंत्री है आप फिर बोल रहे हैं मैं मंत्री हूँ नहीं था चलिए यही सही रगुनात थोड़ा हसा वो चुप रहा रगुनात ने ही फिर कहा सुना है अगले महीने पाकिस्तान में होने वाली शिकरवार्टा के आप सूत्रधार है और मैंने सुना है मेरे चारित्रे खत्या के पीछे कारण भी यही है सुना तो मैंने भी ऐसा ही है सर मगर रगुनात ने जान बुश कर वाक्य अधूरा छोड़ दिया महम्मद इक्राम के मुँ से स्वभाविक लफ्स निकला मगर क्या मंतरी आप सुचना और प्रसारन मंतरालिय के है सौरी थे और सुत्रधार बन गए भारत पाक शिकरवार्टा के ये कॉम्बिनेशन समझ नहीं आया बला सूचना और प्रसारन मंत्रालिय का पाकिस्तान से क्या संबंद? संबंद मेरा पाकिस्तान से नहीं, वहां के वर्तमान प्रधान मंत्री से है आपने सुना होगा, बटवारे से पहले वो अजमेर में रहते थे मैं भी मूल रूप से अजमेर का ही हूँ बलकि उनका और हमारा पारिवारी कगल-बगल के मकानों में ही रहता था मैं बहुत छोटा था, अपनी गोत में खिलाया करते थे वो मुझे उन्हें संबंदों का हवाला दे कर, मैंने उनसे संपर्ख स्थाबित किया वो वारता में कश्मीर को मुख्य मुद्दा बनाने पर अड़े हुए थे हमारी तरफ से काफी कोशिशे की जा रही थी मगर वो टस से मस नहीं हो रहे थे तब मैंने कहा, अंकल, अगर दोनों पक्षिसी तरह अड़ियल रुख अपनाई रहे तो वारता होगी ही नहीं और इसका नुकसान दोनों देशों के निर्दोष जन्ता को भुगतना होगा फिलहाल अगर केवल इतना ही हो जाए कि हम एक दूसरे को दुश्मन मानना बंद करते तो जो धन एक दूसरे के हमले से बशने के लिए हत्यारों पर खर्च किया जाता है वो आम जन्ता की भलाई और अपने अपने देश के विकास पर खर्च किया जाने लगेगा जब दोनों देश कुशाली की तरफ बढ़ेंगे आम समस्याइं कुछ कम हो जाएंगी तो शायद हम शुद बुद्धी के साथ कश्मीर समस्यापर भी विचार कर सकेंगे उन हालात में शायद इस जटल समस्या का भी कोई हल निकल आई ऐसी मैंने उनसे अनेक बाते कही खुदा का ही शुक्र मानूगा कि वो बाते उनकी समझ में आ गई बस इतना ही पाठ है मेरा लोग शिकर वार्ता का सूतरधार कहने लगे हैं अब रगुनाद को लगा वो थोड़ा सामान्य हुआ है सो उसने पूछा जम्मू की सभा में क्या कह दिया आपने कुछ भी तो नहीं केवल इतना ही कहा था जम्मू कश्मीर के समस्या शायद इसलिए ज्यादा चटिल हो गई है क्योंकि जम्मू में हिंदू ज्यादा है और घाटी में मुस्लिम दोनों फिरके फस से गई है इस राज्यमे मेरे खैयाल से अगर घाटी के कुछ मुसलमानों को जम्मू में बसा दिया जाए और जम्मू के हिंदू परिवारों को गाटी में जगा दे दी चाए तो बस मेरी बात इस तो से आगे नहीं बढ़ सकी किसी ने चिला कर कहा अरे देखो इस मुसलिम लीडर की चाला की मिठी छूरी से हलाल करना चाता है हमें अपनी आजादी के बेस पर गाटी पर तो कबजा जमाई बैठा ही है अब जम्मू में भी अपने फिरके के लोगों को बसाने की बात कर रहा है मैंने उसी वक्त कहना चाहा था मेरा मतलब ये नहीं था मगर पत्थर फैंके जाने लगी देखते ही देखते अफरा तफरी मच गई वहां की पुलिस बड़ी मुश्किल से मुझे भीड से बचा कर सरकर्ट हाउस ले गई मैं तब भी बार बार कह रहा था पबलिक ने अभी मेरी अधूरी बात सुनी है इसलिए गलत मतलब समझ लिया गया है मुझे अपनी बात पूरी कर लेने दी जाए तब शायद ब्रांती दूर हो सके परन्तु वहां के प्रशासन का कहना था वो माहौल ही नहीं छोड़ दिया गया है जसमें आप अपनी बात समझा सके बात ठीकी थी कोई सुनने को तयार नहीं था मेरी अपनी अधूरी बात टीवे इंटर्व्यू के जरिये मैंने पूरी भी की परन्तु बहुत देर हो चुकी थी तब तक मेरी छवी हिंदूओं का दुश्मन और मुसल्मानों का मसीहा की बना दी गई थी समझ नहीं आ रहा कैसे समझाऊं कैसे समझाऊं लोगों को कि मैं अपने दिमाग से दोनों फिरकों में भाई चारा बढ़ाने का प्रस्ताव रख रहा था ये कहना चाहता था कि जब घाटी में हिंदू और जमू में मुसल्मान रहेंगे तो कश्मीर समस्या शायद खोदी खत्म हो जाएगी दोनों फिरकों के बीच पारिवारिक वातावरण बन जाएगा होता है सर ऐसा अकसर होता है कि हम कैक कुछ और रहे होते हैं सामने वाला ले कुछ और उड़ता है रगुनात ने कहा वो लोगों को हमारी बात का मतलब वो समझा देता है जो असल में नहीं होता कभी कभी सामने वाला इतना काम्याब हो जाता है कि हम अपनी भरपूर कोशिशों के बावचूद कुछ कर नहीं पाते इस मामले में भी ठीक ऐसा ही हुआ है वो लोग जो बहुत दिन से आप पर निशाना साधे हुए थे जो भारत पाक रिष्टों को सामान्य नहीं होने देना चाहते उन्हें मौका मिला और वो काम्याब हो गए मगर आप मन में विश्वास रखिये सर उनकी ये काम्याबी अस्थाई है सच्चाई सच्चाई होती है वो जोड के अंधकार की साथ पर्तों को बेद कर पार निकल जाती है एक दिन आम जनता आपके कहने के असली मतलब को जरूर समझेगी और वो दिन वो होगा जिस दिन वो मूग की खाएंगे जो आपकी सभा में मंज के दाईं तरफ मौजूद थे मोहमद इक्राम ने कुछ कहने के लिए मूग खोला ही था कि फोन की घंटी बच उठी इक्राम ने थोड़ा आगे जुक कर सेंटर टेबल पर रखे फोन का रिसीवर उठाने के लिए हाथ बढ़ाया ही था कि रगुनात ने कहा एक मिनट ठेहरी है सर ये काम अब मेरा है मोहमद इक्राम के कुछ कहने से पहले रगुनात ने रिसीवर कान से लगाने के साथ माउठ पीस पर कहा येस फोन इक्राम साहब को दीजिए आदेशात्मक स्वर में कहा किया रगुनात ने पूछा आप कौन बोल रहे हैं उनसे कहिए पीएम हाउस से फोन है ओ कहने के बाद रगुनात ने माउठ पीस पर हाथ रगकर रिसीवर मोहमद इक्राम की तरफ बढ़ाते हुए कहा पीएम हाउस इक्राम ने फोन पर कहा मोहमद इक्राम बोल रहा हूँ पी-म आपसे मिलना चाहते हैं दूसरी तरफ से कहा किया इक्राम ने पूछा कब? आज ही आपको जो भी फ्लाइट मिले पकड़ कर दिल्ली आ जाए क्या मेरी उनसे फोन पर बात नहीं हो सकती? वो आपके सामने बैठ कर बात करने के इच्छों कें चीक है मैं आता हूँ इसके इलावा मौहमद इक्राम और कह भी क्या सकता था दूसरी तरफ से संबंद विच्छेत कर दिया गया इक्राम रिसीवर क्रेडिल पर रखने के साथ उठकर खड़ा होता हुआ बोला मुझे अभी दिल्ली जाना होगा क्या मैं कारण जान सकता हूँ रगुनाद भी उसके साथ ही खड़ा हो गया था पी-म शायद मुझसे इस्तिफ़ा वापिस लेने के लिए कहने वाले हैं मगर मैं उनसे प्रातना करूँगा जब तक हिंसा बंद नहीं हो जाती तक तक मुझे मंत्री मंडल से बाहर ही रखे बलकि गिरफतार कर ले तो और भी अच्छा है एक मिनट रगुनाद ने कहा मैं ये पुष्टी जरूर करना चाहूँगा कि ये फोन पी-म हाउस से ही था या नहीं क्या मतलब? एक छटके में मोहमद भले ही कह किया मगर शिगर ही अगले पल उसका मतलब खुष्दी समझता हुआ बोला ओ, आप अपनी ड्यूटी कर रहे हैं, कर लीजिए मुझे पी-म हाउस फोन मिलाना होगा कहने के साथ रगुनाद ने रिसीवर उठा कर दिल्ली का कोड मिला दिया था रगुनाद तभी संतुष्ट हुआ जब पी-म हाउस से संतुष्टी कर ली कि इकराम को फोन वहीं से किया गया था धड़ाम एक जोरदार विस्फोर्ट की आवास ने रगुनाद को चौका ही दिया बलकि उच्छाल दिया रगुनाद को ही क्यों मुहमद इकराम सहित वो विस्फोर्ट अन्य लोगों को उच्छाल गया था सबके जहनों में एक साथ एक ही शब्द कौन था खत्रा इससे पहले की कोई कुछ समझ पाता भयंकर आवास करता हुआ एक विशाल पेड धाट से सड़क पर आगिरा ये वो पेड था जो विस्फोर्ट से पहले सीना ताने सड़क के किनारे खड़ा था उसके जड़ में इस वक आग लगी हुई थी अपने समूची शाखों और घने पत्तों सहित वो पेड मोहमद इकराम के काफीले के सबसे आगे चल रहे मोटर साइकलों पर सवार पुलिस वालों के सामने गिरा था उस वक वो बेहत तेज रफटार के साथ एयरपोर्ट की तरफ बढ़ रहे थे अचानक अपना रास्ता पेड द्वारा अवरूत होता देख कर दोनों ने जोर से ब्रेक लगाए परन्तु रफटार इतनी ज्यादा थी कि पेड में घुस्ते चले गए थे शाक और पत्तों से उलज गए वो कहीं मोटर साइकल कही उनके पीछे चली आ रही पुलिस जीब टाइरों की जबरदस चीक पुकार के साथ बड़ी मुश्किल से पेर से थोड़ी पीछे रुकी मगर उसके पीछे उसी रफटार से चली आ रही एमबैस्टर का ड्राइवर उतनी फूर्ती से अपनी गाड़ी को नहीं रोक सका अब एमबैस्टर का अगला हिस्सा भडात से जीप के पिछले हिस्से से टकराया ये वो एमबैस्टर थी जिसके पिछले सेट पर रगुनात और मुहम्मद इक्राम बैठे थे अभी वो पहले ही जटके से नहीं उबर पाई थे कि टाइरों की चर्मराहट के साथ उनके पीछे चली आ रही पुलिस जीप ने जोर से एमबैस्टर के पिछले हिस्से में टकर मारी पलक जपकते ही वहां का वातावरन चीक पुकार और धूम धड़ाके में बदल गिया था वो जबर्दस जटकों से बहुत जल्द उबरता हुआ रगुनाथ चीका आगे खत्रा है तेजी के साथ पीछे चलो वापिस तभी फिर से धड़ाम एक बार फिर ठीक पहले जैसा कर्ण भेदी विस्वोर्ट इस बार एमबैस्टर के पीछे मौजूद पुलिस जीप के पीछे सड़क पर एक पेड आ किरा वो पेड जो कुछी देर पहले मुँ उठाए आकाश की तरफ देख रहा था रगुनाथ सहित सभी ने पलट कर पीछे देखा उस पेड की जड़ भी होली की तरह जल रही थी हमारा रास्ता दोनों तरफ से रोग दिया गया है सर एक पुलिस इंस्पेक्टर चिल लाया धाए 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 रेट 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 सारा इलाका देशतनाख फाइरिंग की आवाज से गुन जुठा गोलियों की वो बाड सड़क के दोनों तरफ मौजूद मिट्टी के कच्छे पहाड़ों से पुलिस जीपों और एंबैस्टर पर छपट पड़ी वातवरण में एक साथ कई चीखे उभरी वो चीखे जीपों में सवार पुलिस वालों की थी मोचा संभालो रगुना थलक फाड कर दहाड़ा मुकाबला करो एंबैस्टर का ड्राइवर हक बकाया सा अपने सेट पर बैठा रह किया उसके समझ में ही नहीं आ रहा था करे तो क्या करे इक्राम ने दर्वाज़ा खोलने के लिए हाथ हैंडल की तरफ बढ़ाया नहीं सर रगुनात ने लपकर उसे रोका ये क्या कर रहे हैं आप हम गाड़ी ही में सुरक्षित है मत भूलिये ये बुलेट प्रूफ है और सच मुझ गोलियां उसकी गाड़ियों से टक्रा टक्रा कर शहीद हो रही थी अगर किसी को मौत का कथक देखने का शौक है तो इस वक्त इक्राम के चेहरे को देखे हल्दी से कहीं ज्यादा पीला पड़ा हुआ था वो मुझ से निकला ये ये सब क्या हो रहा है मिस्टर रगुनात आप देखी रहे हैं होलेस्टर से रिवॉल्वर खीशते हुए रगुनात ने कांच के पार दोनों तरफ देखते हुए कहा हमें एयरपोर्ट पहुँशने से रोका जा रहा है बहुत जबर्दस तयारी और प्लैन के साथ हमें यहां घेरा किया है मगर आप घबराई नहीं होसला बनाई रखे हम उन्हें नाकाम कर देंगे कहने को कहतो दिया रगुनात ने टीम का कप्तान होने के नाते दोसरों का होसला बनाई रखने के लिए वो सब कहना उसका फर्स भी था पर अंतुख खुद नहीं जानता था दुश्मन को कैसे रोकेगा जानता तो तब जब उसे पता होता दुश्मन ने यह हमला किया कितनी तयारियों के साथ है वो है कहां और उनकी संख्या कितनी है यह हमला ठीक किसी आफ़त की तरह काफिले पर तोट पड़ा था उस काफिले पर जो महमद इक्राम को एरपोर्ट छोड़ने जा रहा था जिसका निर्मान खुद रगुनात ने किया था के लिए इतनी सुरक्षा रगुनात ने काफी समझी थी परन्तु पलक जपकते ही सब कुछ छिन भिन हो गया था मोटर साइकल वाले एक पेड में जा उल्चे थे जीपों में सवार अधिकांच पुलिस वाले दुश्मन की गोलियों की पहली ही खेप के शिकार हो गए थे जो बचे थे वे खुद को किसी ना किसी वस्तु की आड में चुपाई फाइरिंग कर रहे थे मगर कहा केवल सड़क के दोनों तरफ माजूद कच्छे पहाडों पर दुश्मन तो नजर ही नहीं आ रहा था कहीं फिर वातवरण में ऐसी आवाज सुपरी जसे सड़क को रौंदता बुल्डोजर चला आ रहा हो रगुनात ने देखा वो एक वैन थी जो सामने की तरफ पड़े पेड के उस बार शाक और पत्तों के बीट से नजर आ रही थी पीछे हटो पीछे रगुनात तेजी से चीखा हड़ बढ़ाए हुए ड्राइवर ने कहा नहीं हट सकते सर पिशली जीप का हिस्सा अमारी गाड़ी के डिक्की में धसा हुआ है उफ रगुनात जुंच लाया वस्तु स्थिती थी भी यही एमबैस्डर दोनों जीपों के बीच सेंड़िच बनकर रह गई थी फारिंग बंध हो चुकी थी अब वहां केवल वैन के इंचन की आवास गुंच रही थी रगुनात ने तेजी से गर्दन खुमा खुमा कर दोनों तरफ माजूद कच्छे पहाडों को देखा दुश्मन उनके पीछे चुपे थे जब तक वो सामने नहीं आते तब तक उनका कुछ बिगाड़ा नहीं जा सकता था और उन्हें सामने लाने की कोई तरकीब रगुनात को सूच नहीं रही थी उस वक्त तो रगुनात के होशी फाक्ता हो गए जब वैन के अगले हिसे को सडक पर पड़े पेड की शाखों और पत्तों को तोड़ते हुए अगली जीब की तरफ बढ़ते देखा उसका अगला हिस्सा किसी वन मानुश के हाथ के पंजे जैसा था इस पात का बना अत्यंत विशाल लोहे की बहुत बड़ी कैंची से जुड़ा था वो क्रेन पेड के उसी तरफ खड़ी थी जबकि कैंची की लंबाई बढ़ती चली गई उसके अग्रिम सेरे पर लगा पंजा पेड की डालों को तोड़ था पत्तों को चीर था ठीक उसी तरह अपना रास्ता बनाता जीप की तरफ बढ़ा जैसे सुई माखन में अपने लिए रास्ता बना लेती है पंजे को अगले जीप के ऊपर पहुँचने में देर नहीं लगी रगुनात की आँखों को तलाश थी क्रेन की ड्राइविंग सीट पर बैठे शक्स की जो विशाल कैंची से जुड़े उस भयंकर पंजे को संचालित कर रहा था मगर पेड की आड में छुपा होने के कारण वो नजर नहीं आ रहा था उनके देखते ही देखते पंजे ने जीप को जकर लिया फिर पंजा जीप को लेकर उपर उठता चला गया जीप किसी जूले की सीट की तरह हवा में हिचकोले खाने लगी उसकी सीटों आधी के नीचे पोजीशन लिए पुलिस वाले अब चीकने चिलाने लगे थे कुछ पुलिस वाले सड़क पर नजर आ रहे थे वो वो थे जिन्नोंने जीप के नीचे पोजीशन ली थी अचानक अपने उपर से जीप के हट जाने के कारण वो बौकला गए जान बचाने के लिए दाए बाए पहाडों के तरफ भागे रगुनात को लगा अब पहाडों के पेछे चुप चुपे हमलावर उन्हें गोलियों से भून देंगे मगर नहीं ऐसा नहीं हुआ एक भी गोली नहीं चली रगुनात समझ किया उन्हें जान बुच कर छोड़ दिया गया है हमलावर चाहते तो बड़ी आसानी से वैसा कर सकते थे जैसी रगुनात को शंका थी नहीं किया गया तो स्पर्ष था हमलावर अनावश्यक कोन खराबा नहीं चाहते अब सभी के नजर जीप पर थी उस पर जिसे पंजा हवा में उंचा और उंचा उठाता चला जा रहा था बड़ी ही अजीब स्थिती थी रगुनात जैसा शक्स बहुत कुछ करने की इच्चा के बावजूद कुछ कर पाने की स्थिती में नहीं था उस पूरे काफिले को दुश्मन ने घेरा ही कुछ इस तरीके से था कि करने के लिए किसी के पास कुछ था ही नहीं सडक से करीब तेस वो टूपर जीप हिंडोले की तरह जूली और फिर वातावरन चीखों से दहल उठा वो चीखे जीप में माजूद पुलिस वालों की ही नहीं उनकी भी थी जिनोंने उस दृश्य को देखा था देखने वालों में रगुनात और मुहम्मद इक्राम भी शामिल थे उन्होंने देखा था क्रेन के पंजे ने जीप को घुमा कर हवा में फैंक दिया हवा में कला बाजियां खाती जीप सड़क की तरफ खिंची उसमें माजूद पुलिस वाले उससे अलग होकर हवा में लहरा उठे उनकी हालत तीस फूट उजे भवन की चट से गिरे लोगों से भी कहीं ज्यादा भयानक थी उधर वो सड़क पर गिरे सड़क को अपने लहू से रंगते शहीद हुए इधर हवा में कला बाजियां खाती जीप भड़ाव की जोरदार आवास के साथ अम्बैस्जर की चट पर आ किरी चट पिचक गई एक ही जटके में उसके सारे कांच तोट कर बिखर गए ड्राइवर और इक्राम के ही नहीं रगुनात तक के हलक से चीक निकल गई थी एक पल को तो उन सब को यही लगा वो गाड़ी की चट और सीटों की बेच पिसकर रह गई है मगर नहीं ऐसा नहीं हुआ था गाड़ी की चट केवल पिचक कर रह गई सीटों से नहीं आमिली थी वो लुड़कती होई जीब साइट में जाकिरी नीचे बैठ जाओ चीक कर कहने के साथ रखू नात खुद भी अगली सीटों की पुष्ट और पिछले सीट की गदी के बीच वाले गैप में धस किया था और इक्राम को भी वहीं खीच लिया था ऐसा उसने इसलिए किया था ताकि पहाडों से चलाई गई गोलियों से बचा जा सके अब गाड़ी के पास उन्हें बचाने के लिए बुलेट प्रूफ कांश नहीं था ड्राइवर डैश बोर्ड के नीचे घुस किया था चप करने के लिए कुछ हो था समझ नहीं पा रहा था दुश्मन का मुकाबला कैसे किया जाए कैसे रोका जाए उसके द्वारा फैलाई जा रही विनाश लीला को कोई रास्ता सुझाई ना देने की सूरत में वो दान भींच कर मिसमिसा उठा था वो वो हमारी तरफ बढ़ रहा है इक्राम के मुझे ऐसी दैशत में डूबे अलवास निकले जैसे साक्षात मौत को अपनी तरफ बढ़ते देख रहा हो और इस बात का वो विशाल पंजा साक्षात मौत से कम था भी कहा जो अब हवा में तैर था अम्बैसजर की तरफ बढ़ रहा था उसे देख कर रगुनात तक के संपून जिस्म में मौत की थिरकन दाड़ गई वो इस गारी को भी जीब की तरह हवा में उठा कर उचाल देखा इक्राम के होश फाक्ता थे पंजा अम्बैसजर के ठीक उपर पहांच चुका था हताशा और गुसे ने रगुनात को मानो पागल कर दिया क्रेन का चालक तो क्या चालक सीट तक नजर नहीं आ रही थी उसे इसके बावजुद रिवाल्वर का रुक उपर घुमा कर ट्रेगर दबाता चला किया धाई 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 रगुनात के रिवाल्वर ने गोलियां जरूर उगली पर उन्तु जवाब में कोई चीक सुनाई नहीं थी जाहिर था बगेर किसी लक्षे के केवल अनुमान पर चलाई गई गोलियां व्यर्थ गई कर्ट गाड़ी की चट पर आवास हुई डैश्बोर्ट के नीचे छुपे ड्राइवर के मुँ से कामती हुई आवास निकली उह उसने गाड़ी को जकर लिया है रगुनात अभी कुछ समझ भी नहीं पाया था कि मोहमद इक्राम ने अपनी तरफ का गेट खोल कर गाड़ी से बाहर जंप लगा दी बचाव का उसे शायद यही एक मात्र रास्ता नजर आया था रगुनात उसके पीछे लपतने ही वाला था कि धाई सामने वाले पहाड के पीछे से एक गोली चली गोली मोहमद इक्राम की दाई जांग में घुस गई थी एक चीक के साथ वो लहरा कर आउंधे मू सड़क पर जा गिरा रगुनात ने तुरन उस दिशा में फायर किया था जिदर से इक्राम पर गोली चलाई गई थी मगर परिनाम धाग के तीन पाथ उसकी गोली कच्छे पहाड की धोल उड़ा कर रह गई थी गोली लगने के बावजूद इक्राम उठा लंगडा कर एक तरफ भागने की कोशिश की तबी कच्छे पहाड की चोटी के पीछे से एक सिर उप्रा इस बार रगनात ऐसे ही किसी मौके की तलाश में था पलक जपकते ही उसने सिर को निशाना बना कर ट्रिगर दबा दिया उधर से ची खुबरी फिर चोटी के पीछे गायब हो गिया रगनात समझ सकता था पहाड के उस तरफ अब वो खेल खेल हुआ पड़ा होगा दान पर दान चमाई रगनात किसी और सिर की तलाश में वही नजरे केंदरित किये हुए था कि धाई जाने किस दिशा से एक और गोली चली सुलगता हुआ बुलिट इस बार इकराम के बाएं पैर की पिंडली तोड़ गया एक बार फिल वो लड़ खड़ा कर सड़क पर गिरा रगनात ने बड़ी तेजी से उसके तलाश में नसरे घुमाई जिसने इस बार इकराम को निशाना बनाया था मगर कहीं कोई नसर नहीं आया हर दरफ धूल उड़ाते पहाड उसे अपना मूँ चिड़ाते से नजर आ रही थे वो पहाड जिनके पीछे हमलावर ने अपना काम करके खुद को चुपा लिया था खटाप की एक आवास होई रगनात और ड्राइवर ने महसूस किया इस पात का पंजा गाड़ी की चट से हट गया था सच था भी यही इस पात का पता उन्हें तब लगा जब पंजे को इकराम की तरफ बढ़ते देखा उस इकराम की तरफ जिसमें अब उठकर भागने की ताकत नहीं थी बुरी तरह जखमी अब वो चीकने से ज्यादा कुछ नहीं कर सकता था वही कर भी रहा था पंजा उसके ठीक उपर पहांच किया अब वो पंजे की चाया में था ये एसास होते ही रगुनात बुकला उठा कि पंजा मोहमद इकराम को अपनी गिरफ में लेने वाला है एक जटके से उसने गाड़ी का गेट खोल कर बाहर जंप लगानी चाही परंतो सामने वाले पहाड के पीछे से जपटने वाली गोलियों ने उसे रोप दिया बाहर निकलने का मतलब था अपने जिस्म को गोलियों से चलनी करवा लेना ऐसा मत कीजिये सर ड्राइवर ने कहा आप केवल जान गवा सकते है उसकी कोई मदद नहीं कर सकते सच था भी यही रगुनाद को लगा जान गवा कर भी वो दुश्मनों को उनके इरादे में काम्याब होने से नहीं रोक सकता पंजे ने मुहमद इक्राम को अपनी मुठी में समेट लिया था इक्राम बुरी तरह छटपटा और चीक रहा था रगुनाद समझ किया दुश्मन का मकसद मुहमद इक्राम के जान लेना नहीं था ऐसा होता तो दो गोलियों उसकी टांगों में नहीं मारी जाती जान से तो दुश्मन उसे किसे भी एक्षण बहुत आसानी से मार सकता था ऐसा करने की जगा उसे पंजे में दबा कर हवा में उठाया जा रहा था जाहिर था दुश्मन का मकसद उसे किड्नैप करना है खत्मकर डालना नहीं अपने प्रिश्ण जीवन में रगुनाथ ने कभी खुद को इतना विवश महसूस नहीं किया था पंजा चीकते चिलाते और चटपटाते महमद इक्राम को उस महमद इक्राम को ठीक इस तरह हवा में उठाई ले जा रहा था जैसे बाच कबूतर को ले जाता है और वो किसी भी तरह उस क्रिया को रोक नहीं सकता था काश काश रगुनाथ अपनी जान गवा कर भी कुछ कर सकता पेड़ के बेट से गुजरता हुआ पंजा वापिस क्रेंड की तरफ खेशता चला किया कुछ भी तो नहीं कर सका रगुनाथ कुछ भी नहीं वो जानता था गाड़ी से बाहर कदम रखते ही शांत नजर आ रहे पहार गर गरज उठेंगे वो लाश में तबदील होकर सड़क पर पड़ा रह जाएगा महमद इक्राम की तब भी कोई मदद नहीं की जा सकेगी रगुनाथ ने पेड़ की शाखों और पत्तों के जुर्मुट के उस पार क्रेन के नस्दीक एक क्वालिक्स की हलचल देखी कपडों के नाम पर इस वक्त विजे के जिस्म पर सिर्फ एक अंडर्वियर था और वो भी लाग सुर्क लंगोड जैसा बाकि संपूर्ण जिस्म गनगन था और इस वक्त उसे कोई भी एक नजर में देख कर कह सकता था कि वो सर्सों के तेल से भरे ड्रम में डुपकी लगा कर आया है तेल के इलावा उसके बलिष्ट जिस्म पर यदि कोई दूसरी चीज नजर आ रही थी तो वो पसीना था धेर सारा पसीना ये पसीना सुबह सुबह जबरदस मेहनत करने का परिनाम था कमरे की अचीब हालत बना रखी थी उसने सोफा और सेंटर टेबल एक दिवार के सहारी अस्त व्यस्त पड़े थे यानि कमरा खाली एक दिवार के साथ लाठी की तरह खड़ा वो आँख बंद किये बुद्बुदा रहा था या बचरंग बली तोड़ दुश्मन की नली किलादे मटर की फली बटक रहा हूं गली-गली या बचरंग बली इस नारे के साथ ही वो बंदूग से छूटी गोली की तरह ठीक अपने सामने वाली दिवार की तरफ दौड़ा दिवार से तीन गज इधर ही उसके जस्म हवा में उचला और दोनों पैरों की फलाइंग किक एक साथ दिवार पर पड़ी हवा में कला बाजियां खाया और धम से फर्ष पर आखड़ा हुआ कमरे के बीचो बीच खड़ा वो आगनिय नेत्रों से उस दिवार को घूर रहा था जिस पर फलाइंग किक मारी गई थी बड़ बड़ाया नहीं हटी साली जवाब में कहीं कोई आवास नहीं गुजी मगर विजे के चहरे पर ऐसे भाव थे जैसे वो दिवार द्वारा बोला गया वाक्य सुन रहा था जवाब में बोला अच्छा ये बात है अगर तू अडियल है तो हम भी पूरे अडियल है तुझे भी अगर हम तेरी जगा से हटा ना दे तो हमारा नाम विजे ठाकुराई चार सो बीस नहीं या बजरंग बली तोड दुश्मन की नली अपने पुराने नारे के साथ वो पूर्व की भांती दुश्मन दिवार के सामने वाली दिवार के सहारे लाठी की तरह खड़ा हो गिया पुने वही दौड़ना दिवार पर फ्लाइंग केक उपरोग दृश्य को पढ़कर मेरे नियमित पाठकों के होटों पर निष्टे ही मुस्कान उपरी होगी मगर नए पाठक ये सोचकर थोड़े असमंजस में फस गए होंगे कि दिवार को सरकारे की अजीबो गरीब कोशिश करने वाला ये अनोखा किरदार आखिर है कौन इसलिए यहां संक्षेप में विजे के बारे में बताने के बाद आगे बढ़ा जाए तो ज्याता बैतर होगा राजनगर पुलिस के सर्वोच अदिकारी यानि आईजी पुलिस है ठाकुर निर्भे सिंग सब लोग उने ठाकुर सहब कहते हैं और विजे इनी ठाकुर सहब का लड़का है ठाकुर सहब की नजरों में वो एक आवारा बदचलन, बेशर्म, बदमाश और अयाश लड़का है इसलिए उन्होंने उसे घर से निकाल रखा है मगर हकीकत ठीक इसके विप्रीत है बारत की सर्वोच जासुसी संस्था का नाम है भारती सीक्रेट सर्विस अपने जिस लड़के को ठाकुर साहब बेकार समझते हैं वो दरसल किसी जमाने में बारती सीक्रेट सर्विस का चीफ हुआ करता था उन दिनों फिल्ड वर्क बढ़ रहा था और विजे को आफिस में बंद रहने की स्तान पर देश के लिए खत्रों से जूचना ज्यादा पसंद था अतेचीफ के पत से इस्तिफा दे कर वो स्वयम सीक्रेट सर्विस का साधारन एजेंट बन गिया है चीफ बनाया अपने चचेरे भाई ब्लैक बॉय को यानि आज वो भारतीय सीक्रेट सर्विस का साधारन सदस्य है देश के इस सर्वोतम जासू से संस्ता का सदस्य होने की सबसे पहली और कुठोरतम शर्ट ये है कि वो कभी किसी को किसी हालत में ये पता नहीं लगने देगा कि वो सीक्रेट एजेंट है यदि ऐसा हो जाता है तो एजेंट उसी क्षन रास जानने वाली को श्योट कर देगा और अपने पिता की कोठी में ठाकुर साहब और अपनी मा के साथ रहते विजे ने ये महसूस किया कि यदि वहां रहकर वो सीक्रेट एजेंट के रूप में इसी तरह देश की सेवा करता रहा तो एक दिन माता पिता उसका रहस्य जान जाएंगे बारत के इस हीरे ने अपने चेहरे पर मोर्कता का मकोटा चड़ा लिया बेवकुफाना हरकते करने लगा शिग्र ही अपने उट पटांग हरकतों से उसने ठाकुर साहब के दिमाग में ये बात बेठा थी कि वो मोर्क ही नहीं बलकि आवारा बद्चलन बेकार और बदमाश है नियाय और सिधान प्रिय ठाकुर साहब ने चड़ी से मार मार कर उसे घर से निकाल दिया यही तो विजे चाहता था वो अलग रहने लगा विजे की मा अपने बेटे के वियोग में आश तक तरपा करती है और विजे नाम है देश के उस सपूत का जो इस बात को अच्छी तरह जानते हुए भी अंजान बना रहता है इतना ही नहीं देश की खित्मत करने के लिए उसने ये कसम भी खाई कि कभी शादी नहीं करेगा ये उसका अपना खयाल है कि शादी शुदा व्यक्ति अपनी पूरी योग्यताओं के साथ देश की सेवा नहीं कर सकता ठाकुर साहब से अलग वो एक शानदार कोठी में रहता है विदेशी गाडियों में घूमता है और उसके ये ठाट बाट देखकर ठाकुर साहब समझते हैं कि कोई गैर कानुनी धंदा करता है ठाकुर साहब की नसरों में विजे ने अपनी जो चवी बनाई है उसे कायम रखने हे तू वो आज भी मूर्खता पून हरकते करता रहता है ये सोच कर कि मुझरिमों का पीछा करते या उनसे जोचते वक्त वो किसे भी अफसर पर ठाकुर साहब या पुलिस की नसरों में आ सकता है बचाफ के लिए खुद को प्राइवर्ट जासूस के रोप में विख्यात कर रखा है ऐसे किसे भी अफसर पर पकड़ा जाने पर वो ये कहकर अपना पीचा ही नहीं छुडा लेता बलकि असलियत चुपा लेता है कि वो प्राइवर्ट जासूस की हैसियत से मुझरिम का पीचा कर रहा था उसकी वास्त्विक्ता या तो सीक्रेट सर्विस का चीफ जानता है या उसी के जैसे अन्या सीक्रेट एजेंट अन्या सीक्रेट एजेंट के नाम है अश्रफ, विक्रम, नाहर, परवेज, आशा और विकास जैसा की बताया जा चुका है सीक्रेट सर्विस के वर्टमान चीफ का नाम ब्लैक है किन्तु अश्रफ, विक्रम, नाहर, परवेस और आशा में से ना तो कोई उसका असली नाम ही जानता है और ना ही कभी किसी ने उसकी शकल देखी है वो हमेशा चहरे पर एक नकाब डाले उनके सामने आता है वो उसे पवन कहकर पुकारते हैं और उसे केवल भर्राई हुई खास आवास से ही पहचानती है ब्लैक बॉइ को विजे ने क्योंकि स्वयम चीफ बनाया है इसलिए ब्लैक बॉइ उसे आज भी अपना चीफ समझता और सर कहता है जरूरत पढ़ने पर विजे पवन वाली खास भर्राई हुई आवास में अश्रफ आधी को चीफ की हैसियत से हुकम दे देता है परंतु प्रत्यक्ष में वो उनके सामने भी मूर्थ और जोकर बना रहता है विजे की संपूर्ण हकीकत से सिर्फ दो व्यक्ती वाकिफ है ब्लैक बॉइ और विकास विकास ये नाम है पुलिस सुप्रेटेंडन्ट विजे के बेहनोई कम दोस्त रगुनात और उसकी बीवी रेना के इकलोते लाल का रेना विजे की चचेरी और ब्लैक बॉइ की सगी बेहन है और विकास 21 वर्ष की कम आयू में ही विजे का शिश्य ही नहीं बल्कि सेकर्ट सर्विस का सबसे कम उम्र एजेंट भी है एजेंट भी ऐसा कि जुससे दुनिया के भयंकरतम मुझरिम ही नहीं बल्कि दुश्मन देश के जासूस भी कामते हैं दुश्मन को अपनी आँखों के सामने देखते ही वो लड़का पागल हो जाता है ऐसे मौके पर लोग उसे कहते हैं दुरदान्त, दरीन्दा, राक्षस और भेडिया शायद आशा की भावनाओं को सपश किये बिना विजे का करेक्टर अधूरा है आशा नाम है सीक्रेट सर्वेस के उस एक मात्र महिला सदस्य का जो मन ही मन विजे से महाबबत ही नहीं करती बल्कि देवता मान कर उसे पूछती है, आरातना करती है विजे का खयाल आते ही, उसके दिल में मीठा मीठा दर्ध होने लगता है कितने ही बार उसने अपने दिल की बात विजे से कहनी चाही परनतु विजे ऐसे हर अफसर पर मोर्क बन जाता अनापशनाप फरकते करने लगता और ये हर्कतें वज्र बन कर आशा के दिल पर चोट किया करती है वो तिल मिला उठती है, कसम साकर रह जाती है मगर कभी नहीं समझ पाती कि उसके दिल के समस्थ भावनाओं को अच्छी तरह जानने के बावजूत विजे इसलिए अंजान बना रहता है क्योंकि अपनी नजर में उसने अपने देश से शादी कर ली है इस वक्त उसे विजे के तेल और पसीने से नहाई बलिष्ट, ठोस और कसरती जिस्म पर जखमों के निशान सपश्ट चमक रहे थे जो विबिन केसों के दौरान उसे लगे थे वो पांचवीं बार दिवार पर फ्लाइंग केक मारने के बाद फर्श पर खड़ा उसे घूर रहा था तो दर्वाजे से आवाज आई क्या हो रहा है गुरू? दिवार को हटाने के लिए हो चुके हैं शुरू जोंक में बोले गए इस वाक्या के साथ ही विजे फिरकनी की तरह दर्वासे की तरफ घूम गया वहाँ विकास खड़ा था साड़े छे फुट लंबा गोरा चिट्टा सेब जैसे रंग के गोल मुखडे और अर्थ घुंगराले बालों का मालिक गजब के तंद्रोस्त और लंबे लड़के के मुखडे पर वैसा ही भोलापन और मासूमियत थी जैसी पांच वर्षिये लड़के के चहरे पर देखने को मिलती है वो खुब गोरा था तंद्रोस्त और लंबा काम देव सा रूप चोस्त काली पैंट और हाफ बाजू का जालीदार बन्यान पहने जब वो लंबी लंबी टांगों का इस्तिमाल करके विजे की तरफ बढ़ा तो लगा कि कोई फरिष्टा उसकी तरफ बढ़ रहा है विजे के नजदीक पहुँच कर श्रदा से अटोठ हिद्य के साथ चुका चरण स्पर्श करने के साथ बोला प्रणाम गुरुदेव वो तो ठीक है प्यारे दिल जले मगर आज अकेले कैसे सीधे खड़े होते हुए विकास ने पूछा क्या मतलब वो बंदर कहा गया जवाब विकास ने नहीं बलकि दर्वाजे पर से उभरने वाली बंदर की चींची ने दिया विजे के साथ ही विकास ने भी उधर देखा वहाँ धनुष टंकार मौजूद था मौजूद ही नहीं था बलकि विजे पर घुड़क रहा था वो चेहरे पर गुसे के चिनह थे और उसके गुसे की वज़ा जानते ही विजे सक पता किया तुरंद बोला अरे तौबा मेरे बाब की तौबा मोंटो प्यारे कसम चिड़ी मार की मैंने दुमे बंदर नहीं कहा अजीब नमूना था वो जिसे धनुष्टंकार कहा जाता है जिसम से बंदर मन मस्तिश्क से इंसान हमेशा की तरह इस वक भी वो शानदार सोट में था पैरों में नन्ने नन्ने किन्तु चमत ग्राट जूते अपने हातों से उसने कान पकड़े फूर्ति से उठक बैठक लगाई और फिर विजे को भी वैसा ही करने का इशारा किया विजे जानता था कि धनुष्टंकार की तरफ से ये सजा है उसे बंदर कहने की गनीमत थी कि वो सजा दे रहा था वरना होता ये है कि खुद को बंदर कहने वाले के गाल पर धनुष्टंकार करारा चांटा रसीत करता है लो मॉंटो प्यारे हमें माफ करो अपना दिल साफ करो कहने के साथ ही विजे ने कान पकड़ कर उठक बैठक लगानी शुरू कर दी और उसकी इस हरकत पर विकास के गुलाब की पंखुडियों से होंट शरारती अंदास में फैल कए दर्वाजे पर खड़ा धनुष्टंकार खुश हो किया खुशी का इजहार करने का उसके पास एक ही तरीका था और वही उसने किया यानि कोट की जेब से पहुआ निकाल कर धकन खोला दो घोंट हलक में उडे ली और धकन बंद कर पहुआ जेब में रखने के बाद मटकने लगा दनुष्टंकार नामक इस गिरदार की कहानी भी बड़ी विचित्र है किसी जमाने में डॉक्टर लाजा रूस नामक एक ऐसा वेक्यानिक मुझरिम हुआ करता था जिसने मस्तिश्क प्रति रोपन के प्रियोग में कामियाभी हासिल कर ली थी वो चाहे जिसका मस्तिश्क चाहे जिसमें प्रति रोपित कर देता था एक था मोंटो नामक जेब कत्रा शराब और सिगार का रसिया एक दिन उसने डॉक्टर लाजारूस की ही जेप पर हाथ की सफाई दिखाने की चेश्टा की और यही चेश्टा उसके जीवन की सबसे बड़ी भूल साबित हुई हुआ यह कि डॉक्टर लाजारूस ने मॉन्टो को पकड़ ही नहीं लिया बलकि उसका मस्तेश्क एक बंदर के जिस्म में प्रति रोपित कर दिया बस तब इसे उस मॉन्टो नामक व्यक्ति के पास ये बंदर वाला जिस्म है डॉक्टर लाजारूस वाली केस में विजे काम कर रहा था अंति ये हुआ कि डॉक्टर लाजारूस के नापाग की रादों को विजे ने ताश के महल की तरह बिखेर दिया लाजारूस पागल हो गया जबकि मॉन्टो को विजे ने अपने पास रख लिया विज़ से मोंटो को विकास ने ले लिया उसे प्रशिक्षित किया आज वो इनसान की तरह सब कुछ समझ सकता है लिख सकता है सोच सकता है मगर कोशिश के बावजूत बोल नहीं पाता ऐसे ऐसे खतरनाक कारियों में दक्ष हो गया है कि विज़े विकास के कंदे से कंधा मिला कर कई केसों पर काम कर चुका है अपने लिए वो बंदर शब नहीं सुन सकता माउथ औरगन बचाना शराब और सिकार पीना तथा लड़कियों से चेट चार करना आज भी उसके शौंक है इस रूप में उसका नया नाम रखा गया है धनुश्टंकार विजे अभी मुश्किल से तीन या चार उठक बैटक की लगा पाया कि धनुश्टंकार का जिस्म हवा में लहरा कर विजे की गर्दन पर आ किरा अभी अभी क्या करते हो गार्डिव प्यारे विजे कहता ही रह किया जबकि उसके सीने पर सवार धनुश्टंकार गले में बाहर डाले उसके चेहरे पर चुम्बनों की जड़ी लगाता चला किया ये था धनुश्टंकार के प्यार करने का तरीका चुम्बनों से पेट भरने के बाद धनुश्टंकार वहां से कूद कर सोफे की पुष्ट पर जा बैठा और जिस समय वो जेब से एक सिगार निकाल कर सुलगा रहा था उस समय विकास ने विजे से पूछा तो ये प्रैक्टिस हो रही थी गुरू, कि आप कितनी उंचाई तक फ्लाइंग केक मार सकते हैं। 16 आने गलत, विज़ ने तपाक से कहा, हम तो उस साली दिवार को उसकी जगा से हटाने की कोशिश कर रहे थे प्यारे, मगर वो भी ठाकूर की पूतनी है, तस से मस नहीं हुई, मुस्कुराते हुए विकास ने कहा, आप मुझे बेवकुफ नहीं बना सकते गुरू, फिर किसे बना सकते हैं, विज़े ने शतुर मूर की तरह गर्दन लंबी करके महा मूर की तरह पलके जबकाई। सारी दुनिया को मैं दावे के साथ कह सकता हूँ, कि आप दिवार को हटाने की नहीं, बलकि उन्ची फ्लाइंग के कमारने की प्रैक्टिस कर रहे थे। कह सकते हो तो कहो, रोका किस बागड बिल्ले ने हैं, कहने के साथ ही, वो पुने सामने वाली दिवार के सहारे, लाठी के समान खड़ा हो गया, और अभी अपनी क्रिया दोहराने की तयारी कर ही रहा था, कि विकास ने कहा, क्या कर रहे हो अंकल? हमने भी ठकुराइन की कोक से जनम लिया है, उस दिवार को वहां से हटा कर ही, आप भी क्या बात कर रहे हैं अंकल? विकास ने शरार्ती अंदास में कहा, जरा सोचिए, अगर दिवार वहां से हट गई तो क्या होगा? क्या होगा? चट आपके सिर पर आगिरेगी. आएं, बॉकलाकर विज़े ने चट दोनों हातों से अपना सिर ढाप लिया, विकास ठहाका लगा कर हस पड़ा, सोफे के पुष्ट पर बैठा, धनुष्ट अंकार गाड़े धुएं के चल्ले बनाने में मगन था, कि विज़े विकास से कहा, यानी मान गई प्यारे दिल चले, कि हम कोई प्रैक्टिस व्रैक्टिस नहीं बलकि दिवार को हटाने की कोशिश कर रहे थे? विकास ने कुछ कहने के लिए मुझ खोला ही था, कि बाहर पोर्च में एक गाड़ी रुखने की आवास आई, कौन आया है? अभी आंखों में ये सवाल भर कर उन्होंने एक दूसरे की तरफ देखा ही था, कि विजे, विजे कहा हो तुम? वातावरण में रगुनात की आवास गुझी, लो, तुलाराशी भी आठ टपके, विजे ने कहा, लैला लैला पुकारते चले आ रहे हैं, ये स्चाइल ही बता रहा है कि अपने साथ किसी नई मुसीबत का टोकडा उठाए चले आ रहे हैं, वा, विजे, इस आवास के साथ रगुनात दरवाजे पर नजर आया, वहीं ठिटक गया वो, शायद आगे भी कुछ कहना चाहता था, मगर मुझ खुला का खुला रह गया, कारण था, वहां विकास और धनुष टंकार की मौचूद की, हम यहीं है प्यारे, क्यों हमारी इस अच्छी बली कोठी को रेगिस्तान समझ कर लैला लैला पुकारते घूम रहे हो, विकास पर नजरे टिकाए रगुनात अंदर कदम रखता बोला, तुम यहां क्या कर रहे हो, बस योहीं विकास सक पकाया, अंकल से मिलने चला आया था, रगुनात थोड़ा उत्तेजित और जल्दी में नजर आ रहा था, इसलिए विकास और धनुष टंकार से ध्यान हटा कर विजे की तरफ बढ़ता हुआ बोला, विजे मैं एक मुसीबत में फस गया हूँ यार, तुमारी मदद की जरू पूरत है, तो तुम क्या हमें तांत्री कंगुठी समझ कर चले आये हमारे पास, तांत्री कंगुठी, सुना है ऐसे अंगुठी हर समस्या का हल कर देती है, उफ विजे, प्लीज, मजाक मत करो, टाइम बहुत कम है, रगुनात कहता चला किया, ठाकुर साहब ने मुझे, मु कहां से शुरू हो गए प्यारे, कौन मुहम्मद इक, क्या आप उनी मुहम्मद इकराम की बात कर रहे हैं, पापा, जिनकी वज़ा से कई शहरों में दंगे हो रहे हैं, विजे की बात पूरी होने से पहले ही, चौंकते हुए विकास ने पूछा था, हाँ, ये लफ्स जानते ही नहीं प्यारे, तो दोड़े दोड़े यहां क्यों चले आई, और अगर उन महाश्यों को किसी ने किड्नैप कर भी लिया है, तो हम इसमें क्या कर सकते हैं, समझने की कोशिश करो विजे, उसके सुरक्षा के जिम्मेदारी मेरी थी, मेरे लिए ठाकुर साहब को ज सीरियस है, रगुना तो उस शक्स के अपरण की बात कर रहा था, जो पिछले दो देन से सबसे ज्यादा चर्चा में था, सो जल्दी ही लाइन पर आता हुआ बोला, पर प्यारे, पूरा किस्सा तो बताओ, कैसे अपरण हो गया उसका, रगुना ते की सांस में सब कुछ बत जाया किया है, पूरी घटना सुनने के बाद विजे को यकीन हो गया, कम से कम हाथो हाथ तो मुहम्मद इक्राम को हासिल किया नहीं जा सकता, अते सीरियस हो चले, महौल को पुने मजाग की तरफ मोरता बोला, तुमने तो वाकि हमारी नाक कड़वा दी, तुला राशी, पर तुम दुम दबाए अमबैसजर में बैठे रहे? अरे, मैं कर भी क्या सकता था विजे, सारे हालात तो बता दिये हैं तुम्हें, उन हालात में अपनी जान गवाने से ज्यादा किया भी क्या जा सकता था, और तब भी इक्राम को किडनेप होने से बचाया नहीं जा सकता था उन लोगों ने हमला ही कुछ इस तरह और ऐसी तैयारियों के साथ किया था कि रगुनात की बात अधूरी रह गई व्यवधान फोन की घंटी ने डाला था रिसेवर उठाने के साथ विजे ने कहा अनात आर्श्रम से बिन माबाप का बच्चा बोल रहा हूँ छीक कहा तुमने कुछ बच्चे इतने ज्यादा नालाइक होते हैं कि जीते जी अपने माबाप को मार डालते हैं अ अरे विजे बौकला गया ब बापुजान हाँ हमें कनात के बाप बोल रहे हैं ठाकर साहब के हलक से गुराहट से निकली थी मगर ये सवाल उड़ता था बापुजान की आप बोल क्यों रहे हैं विजे वापस अपनी टोन में लोड़ता हुआ बोला जो अनात होते हैं उनके माबाप वहां पहुंच चुके होते हैं जहां S.T.D. के सुविधा उपलब नहीं है बकुमत जज जी रगुनाथ तो नहीं है न वहां जी यहीं है विजे ने कहा दुम दबाकर सीधे यहीं दोड़े चले आए हैं आपके सूपर इडियट सहाब उससे बात करवाओ विजे ने रिसेवर इस तरह अपने कान से हटाया जैसे अचानक उससे चली गोली कान में घुस गई हो बकैर माउथ पेस पर हाथ रखे उसे रगुनाथ की तरफ बढ़ाता बोला बापु जान तुमसे बात करना चाहते हैं प्यारे तुलाराशी रगुनाथ को इस एसास ने मानो सक पका दिया कि दूसरी तरफ ठाकुर साहब है आगे बढ़कर उसे रिसीवर लेना पड़ा उसके बाद फोन पर वो बस जी सर ये सर ही करता रहा और अंत में बोला मैं आ रहा हूं सर रिसीवर क्रेडल पर पटक कर वो दर्वाजे की तरफ बढ़ता बोला उन्हें पूरी रिपोर्ट मिल चुकी है मुझे आफिस में तलब किया है वहीं जा रहा हूं प्लीज विजे इस मामले में कुछ करना यार कहने के बाद वो जिस तेजी के साथ आया था उसी तेजी के साथ चला गया एक ताले में चाबी घूमने की आवास उभरी हैरी सतर खोकिया वो समझ गया उसे डिनर पहुंचाने वाले आप पहुंचे हैं इस वक्त वो एक छोटी सी सीलन भरी कोटरी में था उस कोटरी में एक मातर दर्वाजा था लोहे का भारी भरकम दर्वाजा कुछ वैसा जैसा सर्राफ की तिजोरी का होता है दर्वाजे के ठीक सामने वाली दिवार में एक रोशन दान था फर्श से करीब आठ फुट उपर वो केवल एक बाई एक फुट का था मोटी मोटी सलाकों से युक मगर हैरी उन सलाकों को एक सिरे से उखाड कर मोट चुका था ये काम उसने आज लंच के बात किया था कोशिश तो उसके सलाकों को पूरी तरह उखाड कर रोशन दान के दूसरी तरफ फैंक देने की थी परन्तु कोशिश के बावजूद कामयब नहीं हो सका फिर जितना हुआ था उसी से संदुश ठोकिया कारण वो जानता था उसका काम इतने से ही चल जाएगा और जो उसे करना था ताले में चाबी के घूमने की आवाज सुनते ही शुरू कर दिया किया उसने ये कि दोनों हाथ बंद दर्वाजे की दाईं चौकट पर जमाई दोनों पैर बाईं चौकट पर और जबरदस फुर्ती के साथ उसी पुजिशन में उपर चला किया भारी भरकम दर्वाजा खुलने तक हैरी दर्वाजे के ठीक उपर लेंडर के नस्दीक था वे दो थे जिस्मों पर पाकिस्तानी आर्मी का लिबास हमेशा की तरह एक के हाथ में खाने की ठाली थी दूसरे के हाथ में एक के सेंटालिस दर्वाजा खोल कर उन्होंने कोट्री में कदम रखा वहाँ पूरवत जीरो वाट के बल्ब की रोशनी बिक्री पड़ी थी कैदी को नदारत पाकर चौंके एक के मुझ से निकला अरे कहां गया हैरी वह वो देख दूसरे ने रोशनदान की तरफ इशारा किया पहले के मुझ से निकला हाई अल्ला शायद भाग गया है गधा है तू दूसरा बला बला इतने चोटे रोशनदान से कोई कैसे पार हो सकता है फिर वो कहां गया और सलाखे क्यों मुड़ी पड़ी है इस सवाल का जवाब दूसरे के पास भी नहीं था उन्हें इसी उल्चन में फसाने के लिए तो हैरी ने सलाखे उखाडी थी वो जानता था काफी देर तक वो इसी उल्चन के शिकार रहेंगे कि उस रोशनदान के माध्यम से हैरी बाहर निकला तो कैसे निकला उन्हें पलों का लाब उठाने की ठानी थी उसने उसने जो इस वक्त अपनी प्लानिंग के मुताबिक दोनों पाकिस्तानी सेनी को क्यों कि ठीक सेर के उपर था इसी कारण वो से देख नहीं पा रहे थे अब ज्यादा देर करना हैरी ने मुनासिब नहीं समझा वे दोनों अभी उल्जन से निकलने की कोशिश कर ही रहे थे की हैरी दोनों पर एक साथ आठ टपका थाली वाले की गर्दन उसकी टांगों की कैंची में जा फसी थी जो गन वाले की ठीक गन पर जा जमे थे हैरी के दोनों हाथ दोनों पर जसे गाच किर पड़ी थी थाली हाथ से चूटी खाना कोटरी के फर्ष पर भिखर गया गन हैरी के हाथों में पहुँच चुकी थी और हैरी के हाथों में अगर गन थी तो गजब तो होना ही था एक की गर्दन में कैंची फसाई, उसने दूसरे को धार पर लिया, ट्रिगर पर उंगली का दबाफ बढ़ाता चला किया रेट रेट रेट, गन गर्जना दूर दूर तक, छाय सननाटे का कलेज़ा चाक चाक कर गई फिर बेचारे धार पर आई कलेज़े की कौन कहे, केवल पलक ही जबकी थी, कि अपने ही लहो से नहा गया वो, चीखने तक का मौका नहीं मिला एके सैंताली से खौफ खाई, उसकी आत्मा ने जिस्म छोड़ा, और सिर पर पैर रख कर, इश्वर पोरी की तरफ दौड लगा दी खौण में नहायर जिस्म वहीं पड़ा रह किया, दूसरी तरफ था वो, जो टांगों की कैंची में फसा था, आजाद होने के लिए छट पटा रहा था वो हैरी ने ऐसी अंगडाई ली, जैसे अजगर ने करवट ली हो, सैनिक का सिर्फ फर्ष से जाकर टकराया, कैंची के निकलते ही वो मूँ से चीखे निकालता, कोटरी की एक दिवार की तरफ लुड़कता चला गिया हैरी ने रबड के बबुए की तरह उचल कर, खुद को सीधा खड़ा किया, उदर सैनिक भी संबल कर उठने की कोशिश कर रहा था, हैरी चाहता, तो उससे थोड़ी देर खिलवार कर सकता था, मगर नहीं, उसे लगा, उसके पास खेलने का वक्त नहीं है सो गन सीधी की, ट्रिगर पर उंगली रखते ही वो एक बार फिर हत लाई, पलक झपकते ही दूसरे सैनिक का जिस्म भी मलवे में तबदील हो गिया, उसी समय कोई जोर से चीखा था, हुश्यार, कैदी फरार होने की कोशिश कर रहा है, गन संभाले हैरी दर्वाजी पर चप में खुमाई और मुझ खोल दिया, वो इंसानी चीख जो वास्तव में काफी जोरदार थी, गोलियों की तर तड़ाहट के बीच दपकर रह गई, अब हैरी का कोई शिकार उसके सामने नहीं था, सामने थी तो केवल दोनों तरफ फैली गैलरी, पंद्रा फुट चौडी थी वो, चट पर जगा जगा बल्ब लगे थे, एक शण, केवल एक शण हैरी ने ये सोचने में कवाया, कि उसे दाइं तरफ बढ़ना चाहिए, या बाइं तरफ, उसी एक शण में वहाँ अलाम की कड़कर शावास गुझ उठी थी, हैरी को नहीं मालुम था, कौन सा रास्ता उसे इमारत के और अंदर ले जाएगा, कौन सा बाहर, फिर भी वो उस तरफ दोड़ पड़ा, जिस तरफ उसके हाथ में दबी गन का तीसरा शिकार पड़ा था, उसकी लाश को एक ही जंप में पार करता हैरी, आदी तुफान की तरह गैलेरी के मोड की तरफ दोड़ा, पोटो के मालिकों को देख नहीं सकता था, मगर समझ सकता था कि धेर सारे सैनिक दोड़ते हुए इसी तरफ आ रही है, उसने खुद को गैलेरी के कोने की दिवार के साथ सटा लिया, करीब दस सैनिक मोड क्रॉस करके उसके सामने आई, किसी को ये देखने का होश नहीं था, कि जसकी वज़ा से अलाम चीखे जा रहा है, वो दिवार के सहारे खड़ा है, सभी उस दिशा में भागते चले जा रहे थे, जिदर हैरी की गण का तीसरा शिकार पड़ा था, उन सभी की पीट इस वक्त हैरी की आँखों के सामने थी, इसके बावजूद उसने गण का खोलने की कोई जरूरत नहीं समझी, उन्हें अपने साथी की लाश की तरफ दोडने दिया, खुद ने मोड के दूसरी तरफ देखा, उदर जिदर से दोडते हुए वो आई थे, गैलेरी के उस हिस्से में इस वक्त कोई नहीं था, सो हैरी ने खुद को मोड के उस तरफ किय अब उसका जिस्म मोड के इस तरफ था और गण की नाल तनी थी, दस सैनिकों की टुकडी की तरफ, उस टुकडी की तरफ जो हैरी की गण के तीसरे शिकार की लाश के नस्दीक पहांच कर ठिटक चुकी थी, कुछ देर के लिए सब यूं खड़े रह गए थे, जैसे लक्व को मारे का बेवकुफ एक करन्य जुंच लाया, मगर तीसरा बोला, इसे मार कर वो यहां से गया किधर, पेचे से तो हम आही रहे हैं, जरूर सामने की तरफ गया होका, उससे पकड़ो बेवकुफों, अगर वो निकल गया, तो हम लोगों की खैड नहीं, लेकिन सर, अगर व सामने की तरफ गया है, तो बाहर कैसे निकल जाएका, उधर से तो बाहर निकलने का रास्ता ही नहीं है, एक सैनिक ने अपने बुद्धी मता जाड़ी, उसकी बुद्धी मता ने हैरी को बता दिया, वो सही रास्ते पर है, अब उसने उनके बेच होने वाली आगे की वारता सुनने की कोशिश नहीं की बल्कि गंद संभाले उस तरफ लबका जिदर से वो सैनिक टुकडी आई थी वो दो बाते जान चुका था पहली टुकडी इस तरफ नहीं आईगी बल्कि उस इमारत के अंदर की तरफ जाकर उसी तरफ बढ़ेगी दूसरी जिस रास्ते पर बढ़ रहा है वो उसे इमारत से बाहर ले जाएगा और फिलहाल उसका पहला लक्षे यही था सो वो तेजी के साथ रास्ता पार करने लगा कई मोर पार करने के बाद एक दरवासा नजर आया दरवासा लोहे का बना था और उतना ही मजबूत था जितना उस कोठरी का था जिसमें उसे कैत किया गया था दोनों दरवासों में फर्क था तो केवल ये कि उस दरवासे में उपर की तरफ सॉलिड लोहे की जगा छे इन चौड़े एरिया में सलाके लगी थी सलाकों के पार उसे तीवर प्रकाश नजर आया अर्थात दरवासे के उस दरफ गैलरी के मुकाबले ज्यादा रोश्नी थी सलाकों के कारण उस तरफ से इस तरफ और इस तरफ से उस दरफ देखा भी जा सकता था खुद को दिवार से चिपकाई उसने दबे पाउं दर्वाजे की तरफ बढ़ना शुरू किया अभी काफी इधर था कि सलाखों के उस पार एक चेहरा नजर आया घरी काली दाड़ी वाला क्रोर सा चेहरा उसकी भवव पर भी काफी ज्यादा बाल थे अपनी गड़े में धसी सी आँखों से वो सलाखों के इस तरफ देखने की कोशिश कर रहा था और हैरी ने अगर खुद को दिवार के साथ चिपका कर आगे बढ़ने की सतरकता ना बढ़ती होती तो इस पर निश्चे त्रोप से दाड़ी वाले द्वारा देख लिया जाता हैरी ठिटक किया, सांस तक रोक ली उसने गन की नाल धीरे धीरे दरवाजे के जंगले की तरफ उठानी शिरू कर दी थी ताकि दाड़ी वाले के द्वारा देखा जाते ही उसे शहीद कर दे हैरी केवल दिवार से चिपका हुआ था ऐसी किसी आड़ में नहीं था जहां दाड़ी वाले द्वारा देखा ना जा सकता मुकमल गैलरी में घूम रही उसकी आँखे हैरी की तरफ घूमने ही वाली थी कि दर्वाजे के उस पार से पिंग-पिंग की आवाज उप्री हैरी समझ किया वो किसी ट्रांस्मीटर की आवाज है सलाकों से उस पार अब दाड़ी वाले के सिर का पिछला हिस्सा नजर आ रहा था जाहिर है वो आवाज की दिशा में पलट चुका था हैरी की लुकी होई सांसे मानू पुन्हे चलनी शुरू हुई पिंग-पिंग की आवाज वातावरण में लगातार गुंच रही थी फिर दाड़ी वाले के सिर्ख का पिछला हिस्सा भी नजराना बंध हो गया हैरी समझ सकता था वो लगातार सिगनल दे रहा है ट्रांस्मीटर की तरफ लबका है उस तरफ का हाल जानने के लिए हैरी तेजी से दबे पाउं दर्वाजे की तरफ लबका सावधानी के साथ चहरा सलाखों की उंचाई तक ले किया उसने देखा दर्वाजे के उस पार काफी लंबा चोड़ा हाल था हाल में मौझूद इलेक्ट्रोनिक मशीने बता रही थी वो कंट्रोल रूम है दाड़ी वाले ने एक शक्ति शाली ट्रांस्मीटर के नजदीक पहुंच कर उसे आन किया दूसरी तरफ से उभरने वाली आवाज साफ साफ हैरी के कानों तक पहुंची कैप्टन इर्शाद क्या वहाँ कोई गडबड है हमने हेड क्वार्टर के अंदर से फाइरिंग की आवाज सुनी है मुझे लगता है सर कैदी कोठ्री से बाहर आगिया है दाड़ी वाले ने जिसका नाम यकीनन इर्शाद था उसने कहा क्या बक्वास कर रहे हो दूसरी तरफ से डांडा गया कैसे हो गया ऐसा मेरे खयास से ज्यादा फिक्र की बात नहीं है सर फिक्र की बात क्यूं नहीं है वो कोठ्री से बाहर आ गया और तुम कहते हो फिक्र की बात नहीं है इससे ज्यादा फिक्र की और क्या बात होगी कैप्टन इर्शाद ने हकलाते से अंदास में कहा मैंने केवल आशंका जाहिर की है सर पक्के तोर पर अभी कुछ नहीं कहा जा सकता मेरी ऐसी धारना गण की आवाज सुनकर बनी है जबकि ये भी मुम्किन है कि गण हमारे ही किसी सैनिक ने चलाई हो बेवकुफों जैसी बाते मत करो कैप्टन क्रांस्मीटर के दूसरी तरफ मौचूद शक्स के मुझ से गुर्राहट से निकली हमारे ही सैनिक बला एक दूसरे पर गोली क्यों चलाएंगे जरूर कोई गडबढ है वही तो कह रहा हूँ सर गडबढ मुझे भी लग रही है इसलिए सूबेदार हैदर अली को उसकी टुकडी के साथ सुरंग में भेजा है सुरंग और कंट्रोल रूम के बीच का दर्वासा मैंने बंद कर लिया है इससे क्या होगा पहली बात अगर वो कोठरी से बाहर आ भी गया तो हैदर अली की टुकडी उसे काबू में कर लेगी दूसरी बात सुरंगों के जाज से बाहर निकलने का केवल एक ही रास्ता है वो जिसे मैं बंद कर चुका हूँ आप जानते हैं इस दर्वाजे को या तो मैं कंट्रोल रूम की तरफ से खोल सकता हूँ या सुरंग की तरफ से केवल हैदर अली अर्थात अगर वो कोठरी से बाहर आ भी गया है तो सुरंगों के जाल को भूल कर कंट्रोल रूम तक नहीं पहुंच चकेगा मेरा दावा है हैदर अली उसे वापिस कोठी में बंद करके ही लोटेगा सवाल ये है वो कोठरी से बाहर आया कैसी कुछी देर पहले हमेशा की तरह दो सैनिक उसके लिए रात का खाना लेकर गए थे वो किसी तरह उन्हें चक्मा दे कर बाहर काने में काम्याप हो गया होगा ऐसा केवल मेरा खयाल है सर सही रिपोर्ट तो हैदर अली के लोटने पर ही मिलेगी कैप्टन इर्शाथ क्या तुम उस कैदी के फरार होने का मतलब समझते हो हाँ सर अच्छी तरह समझता हूँ क्या समझते हो वो हमारी यानि पाकिस्तानी आर्मी का नहीं पाक सेक्रेट सर्विस का कैदी है पाकिस्तान की शान कहे जाने वाले जासूस नुस्रत तुगलक का कैदी है उसे वो सीधे नियू योक से पकड़ कर यहां लाई थे और अगर वो फरार हो गया तो हमारा कोट मार्शल सीधे जनरल द्वारा किया जाएगा दोसरी तरफ से बात पूरी कई गई मुम्किन है सीधे सीधे नुस्रत तुगलक के हवाले कर दिये जाएग सुना है बहुत जालिम है वो एक बार अगर किसी को टॉर्चर करने पर आमादा हो जाएग मेरे समझ में नहीं आ रहा सर वो कभी फरार नहीं हो सकता अब बेवज़ा फिक्रमंद हो रहे है नुस्रत तुगलक ने कहा था वो बेहत खतरनाक है खतरनाक भले ही चाहे जितना हो मगर है तो आत्मी ही सर भूत तो नहीं है जो हम सब को नजर आए बगैर फरार हो जाएगा ज्यादा बड़ी बड़ी माते मत करो हमें जल्द से जल्द ये खबर चाहिए कि उसे वापिस उसकी कोठरी में बंद कर दिया गया है यकीनन बहुत जल्द आपको ये खबर मिलेगी कहने के साथ कैप्टन इर्शाथ ने ट्रांस्मीटर का स्विच आफ कर दिया हैरी का दिमाग बहुत तेजी से काम कर रहा था बहुत सी बाते वो पहले से जानता था मगर कुछ बाते अभी अभी पता लगी थी उनमें सबसे एहम बात थी इस दर्वाजे को या तो कैप्टन इर्शाथ खुल सकता है या हैदर अली इसके खुले बगेर वो सुरंगों के जाल से बाहर नहीं निकल सकता था ट्रांस्मीटर ओफ करते ही इर्शाथ दर्वाजे की तरफ खुमा पलक छपक ने जितने समय में यदि हैरे ने खुद को नीचे ना बिठा लिया होता तो निश्चित रूप से उसके द्वारा देख लिया जाता वो समझ सकता था एक बार फिर इर्शाथ इसी दर्वाजे की तरफ बढ़ेगा सलाखों के उस पार से गैलरी पर नज़र रखने के इलावा फिल हाल उसके पास काम भी क्या था हैरी के पास इतना समय नहीं था कि वो इर्शाथ के जंगले पर आने से पहले गैलरी के पहले मोड को पार करके दूसरी तरफ पहन सकता मोड काफी दूर था और ऐसा प्रयास करते वक्त लोही के केवाड से चिपका बैठा रहा सांसे तक रोक ली थी उसने दूसरी तरफ से पद जाप उभरी भारी मिलिटरी बूट की पद जाप आवास निरंतर नस्दीक आती जा रही थी जाहिर है इर्शाद दर्वाजे की तरफ बढ़ रहा था फिर पद चाप दर्वाजे की दूसरी तरफ बेहत नस्दीक आकर रुख गई हैरी समझ किया इस वक्त वो सलाकों के उस पार से गैलरी में जांक रहा होगा इस एहसास ने हैरी को बेहत रोमांचित कर दिया कि दुश्मन उसके बेहत नस्दीक है केवल उतना दूर जितनी लोहे की चादर की मोटाई है अपने दिल की धक धक अब वो साफ सुन सकता था दिवान दिमाग में सवाल कौन था क्या करूँ वर्थमान हालात में क्या करना मुनासिब होगा उसी समय वातवरण में एक लाइटर आउन होने की आवाज उपरी फिर आफ होने की आवाज और उसके बाद गाड़ा धुआ सलाकों के बीट से गैलरी की तरफ आया हैरी के सिर पर मंड़ राया जाहिर है इर्शाथ सिगार सिगरेट या बीड़ी का मज़ा ले रहा था हैरी उसके मान से कवस्था पकड़ गया समझ गया कि अब वो तब तक जंगले से नहीं हटेगा जब तक सैनिक टुकड़ी को वापिस आता ना देख ले उसके वहां से ना हटने का मतलब था हैरी भी अपने स्थान से नहीं हट सकता उसे बेचैनी से होने लगी बेचैनी का कारण था टुकड़ी वापिस आ गई तो वो दोनों तरफ से घिर जाएगा वो हालात उसके फेवर में नहीं होंगे सो उसने फैसला किया भयानक फैसला फैसला करते ही एक जटके से खड़ा हो किया वो उधर इर्शाद दुश्मन को अचानक इतना नस्दीक पा कर बौकला उठा बलकि अगर ये लिखा जाए तो ज्यादा मुनासिब होगा ठीक से बौकला तक नहीं पाया बेचारा उससे पहले ही हैरी के हाथ में दबी गन की नाल उससे रूबरो हुई और दमे के मरीज की तरह खासने लगी इर्शाद का चेहरा पचासवी मंजिल से गिरा दर्वासा बन किया हैरी ने दर्वाजे के उस तरफ पड़ी इर्शाद के लाश को देखने में केवल एक पल गवाया था अगले पल गन संभाले गैलरी में वापिस दौड पड़ा लक्ष्य था गैलरी का पहला मोड वहाँ पहुँशने से अब उसे रोकने वाला था भी कौन वही हुआ जसका अनुमान हैरी पहले ही लगा चुका था मोड पर पहुँशते ही उसने गैलरी के दूसरी तरफ से भागते कदमों की आवाज सुनी नजदी काती आवासे जाहिर था वो सब गन के खासने की आवाज सुनकर दौड़े चले आ रहे थे हैरी ने पहले गन की नाल मोड के उस तरफ घुमाई फिर चेहरे का आंकों से उपर तक का हिस्सा बाहर निकाल कर गर जा खबरदार एक कदम भी आगे बढ़े तो भून कर रख दूँगा सारी टुकड़ी इस तरह ठिटक गई जसे एक ही रिमोट से कंट्रोल हो रही थी उन मेंसे किसी को भी सोचने का मौका दिये बगैर हैरी गुर्राया तुम मेंसे हैदर अली कौन है? सन्नाटा गेहरा सन्नाटा चाया रहा पूरी टुकड़ी के बीच हैरी उन्हें सोचने समझने के लिए एक पल भी देने के मूड में नहीं था अते मू से कड़क आवास निकाली जल्दी बोलो वरना उसके चक्कर में सब को भून कर रख दूँगा सबकी नजरे अपनी अपनी दिशा से फ्रेंच कर दाड़ी वाले पतले दूबले शक्स की तरफ उठी हैरी के लिए इतना काफी था इस बार हरकत हैरी के होंटों ने नहीं उंगली ने की बगेर समय गवाई अपनी गन का मूँ खोल दिया उसने मगर एक भी गोली हैदर अली को नहीं चू सकी हाँ उसके चारो तरफ मौत का तांड़व जरूर हुआ था खड़ा खड़ा थर्रा रहा था जब होश में आया तो अपने चारो तरफ अपने साथियों की लाशे पड़ी पाई खून के तालाप में डूबी लाशे अभी वो इस अकीकत को समझ ही पाया था कि वो केवल वही जिन्दा है कि हैरी जिन की तरफ मोड के पीछे से प्रकट होकर उसके सामने आखड़ा हुआ उसकी गन की नाल अभी तक धुम्रपान करती नजर आ रही थी हैदर अली को वो मौत का शैतान सा नजर आया पलक जपकते ही जो कुछ हो गया था कई पल तक तो खुद को उसी के सदमे से बाहर नहीं निकाल पाया सदमे से बाहर निकलते ही दिमाग में पहला खयाल कौन था दुश्मन सामने खड़ा है वो जो अगले पल उसे भी उसके साथियों के पास पहुचा देगा गन तो खुद उसके हाथ में भी है फिर वही क्यों नहीं दुश्मन को मार डालता ऐसा खयाल दिमाग में आते ही गन के ट्रिगर पर मौचूद उंगली में हरकत हुई और धाए एक गोली चली मगर वो उसकी अपनी गन से नहीं बलकि हैरी की गन ने उगली थी उसकी अपनी गन तो बेचारी खुद जक्मी हो गई थी परिनाम सुवरूप वो उसके हाथों से निकल कर लाशों के बीच जाकी री हैदर अली के दोनों हाथ बुरी तरह जन जना रहे थे हाथ ही क्यूं दिमाग तक जन जना रहा था उसका जिस्म जूडी के मरेश की मानिंद काम रहा था चेहरे पर चल रहा था मौत का कथक उसके ठीक विपरीत हैरी के गुलाबी होंटों पर थिरक रही थी मासूम और मोहक मुसकान वो मुसकान हैदर अली को मानो पागल कर गई हलक फाड कर दहार उठा वो मुझे भी क्यों नहीं मार डालते कमीने क्योंकि तुछ से मुझे मुहाब्बत हो गई है उसकी मुसकान गहरी हो गई हैदर अली की मुख मुद्रा से साफ जाहिर था कहना तो जाने वो क्या-क्या चाह रहा है मगर गुस्से की ज्यादती के कारण मुसे लफ्स नहीं निकल पा रहे अंदते हैरी नहीं कहा दर्वाजे की तरफ चलो ना चलू तो बहुत ही अनारी पन के साथ पूछा उसने तो मैं तुम्हारा मरने का शौंक पूरा कर दूँगा लहजा बहुत सक था हैरी का हैदर अली समझ नहीं पाया वो चाहता क्या है वही समझने के लिए हैरी के आदेश का पालन किया दर्वाजे की तरफ बढ़ा हैरी गन संभाले उसके पीछे था केवल एक गच पीछे दर्वाजे के नस्दीक पहुँच कर हैदर अली ठिटक गया इसे खोलो उसने हुकम दिया हैदर अली ने जांक कर सलाकों के उस तरफ देखा कंट्रोल रोम के फर्ष पर पड़ी कैप्टन इर्शाद की लाश पर नजर पड़ते ही जहन को जटका लगा अगले पल मानो सारी सिच्वेशन समझ में आ गई वो पल्टा हैरी की तरफ देख कर मुझे क्यों नहीं मारा बको क्योंकि तुम मुझे मार की नहीं सकते क्यों नहीं मार सकता मैं मर गया तो हमेशा के लिए यहीं कैद होकर रह जाओ के धरा रह जाएगा तुम्हारा यहां से निकलने का मनसूबा वो मनसूबा जसके लिए मेरे इतने साथियों का खून बहाया इतने उठा पटक की वहम है तुम्हारा हैरी ने कहा वहम है तो दिखाओ अपनी मलकानी मार डालो मुझे करो मेरा शौंक पूरा मेरे जिन्दगी तुम्हारी उंगली की हल्की जुम्बिश की धार पर है करो हरकत लुड़का दो मुझे भी एक पल के लिए लाजवाब हो गया हैरी फिर संबल कर बोला दर्वाजा खोल रहे हो हैदर अली या नहीं नहीं हैदर अली के जब्रे कस कए धाए गोली हैदर अली के कान से रगड़ खाने के बाद जंगले की एक सलाक से टकरा कर शहीद हो गई यही तो यही तो कहना चाता हूँ मैं हैदर अली ने बगएर ज़रा भी खौफ खाय कहा तो मुझे डराने की भले ही चाहे जितनी कोशिश करो मगर मार नहीं सकते यह गोली दाएं कान के नसीख से निकली है अगली बाएं कान के नसीख से निकालोगे सीने पर गोली नहीं मार सकते मेरे मैं मर गया तो इस दर्वाजे को खोल सकने वाला आखरी शक्स मर जाएगा हैदर अली ने उसकी हसी से उड़ाई इतनी मरदान की दिखाने के बावजूद कितनी बड़ी मजबूरी में फस गए तुम इसमें शक नहीं हैदर अली ने ठोस अकीकत कही थी बाहर निकलने का हैरी के पास और कोई जरिया नहीं था कुछ देर के लिए तो भनना कर रह गया लड़का चेहरा भबकता चला किया फिर हलक से लफज नहीं आग निकली मौत और जिन्दगी के बीच एक फासला होता है आम तोर पर लॉग उस फासले के बीच नहीं फसते फसना भी नहीं चाहते मगर मुझे लगता है उस ब्लैक होल में फसना चाहते हैं क्या मतलब? ये रहा मतलब दान भेंच कर कहने के साथ हैरी ने ट्रिगर दबा दिया हैदर अली के हलक से चीख निकली गोली उसके घुटने में लगी थी धाट से पत्रीली जमीन पर गिरा अब बोल हैरी गुड राया केवल डराया तो नहीं तुझे कान को सपर्ष करती तो नहीं निकली गोली और देख ये दूसरी गोली भी कान से सपर्ष करती नहीं निकलेगी कहने के साथ उसने दुबारा उंगली को जुमबिश दी इस गोली ने उसका दूसरा घुटना भी तोड दिया था खून से लगपत वो जमीन पर केड़े की तरह तडपता ड़कारता रहा और हैरी ने यही बस नहीं करती शनी कंतरा से उसने दो गोलियां और चलाई उसके दोनों बाचु कंधों पर जूलकर रह गए बुरी तरह डखरा रहा था वो डखराहर्ट के बेची दहाडा मारता क्यू नहीं कुत्ते मार क्यू नहीं डालता मुझे सीने पर क्यों नहीं चला देता एक गोली ठीक कहा था तुने बहुत मजबूर हूँ मैं केवल सीने ही पर गोली नहीं मार सकता तेरे कहने के साथ हैरी उसके बेहत नस्दीक पहुँचा बोला अब तेरी समझ में आया होगा इसे कहते हैं जिन्दगी का ब्लैक होल ना मिले तो वो भी करने को तयार हो जाता है जो वो जिन्दगी को हासिल करने के लिए तयार नहीं था म, मुझे मार डालो, प्लीज, कुत्ते कमीने मुझ पर रहम कर, मार डाल मुझे हैदर अली गड़ गड़ा भी रहा था और उसे गालियां भी बक रहा था तु जानता है? नहीं जानता तो अच्छी तरह समझ ले बहुत मजबूत हूँ मैं जब तक ये दर्वासा नहीं खुलेगा तब तक मैं तुझे मरने नहीं दे सकता कहने के साथ उसने गण की नाल पुरी बेरहमी के साथ गुटने के उस होल में घुसेड दी जो उसकी गोली ने बनाया था हैदर अली की डकाराहोटो से सुरंगे दहल उठी नाल को जख्म के अंदर घुमाते हैरी ने कहा दर्वासा ना खुलने तक मैं तुझे इसी तरह ब्लैक होल में फसाई रखूँगा देखना के वल ये है दर्वासा खोलने की जरूरत ज्यादा शिदत से तुझे पढ़ती है या मुझे कहां तक सहता हैदर अली इनसान सह भी कितना सकता है जब हैरी ने गन की नाल एक घुटने से बाहर निकाल कर दूसरे घुटने के जत्म के दहाने पर रखी तो डकराटों के बेच छलक से लफ़ निकलता चला किया म मेरी जेब में एक रिमोट है उसी से खुलेगा ये दर्वासा सुनते ही हैरी जपटा उसके नस्दीक बैठा तलाशी ली रिमोट बरामत किया उसका एक बटन दबाते ही दर्वासा सर्च सर्च की आवास के साथ खुल गया हैरी ने कंट्रोल रूम में कदम रखा रास्ते में पड़ी इशात की लाश में ठोकर जमाई हैदर अली गिड़ गिड़ा उठा कहां जा रहे हो प्लीज प्लीज अब तो मार डालू मुझे हैरी उसकी तरफ पल्टा चेहरे पर क्रूरता के भाफ थे वापिस आया उसके नस्दीक पहुँचा जुका उसकी एक टांग पकड़ी और गसीट कर कंट्रोल रूम में लाता बोला मेरी महरबानी हासिल करने के लिए तुझे अभी यहां से बाहर निकलने का रास्ता और बताना होगा इस पार हैदर अली ने कोई हेल हुज़त नहीं की असल में जिन्दा रहने की ताकत अब उसमें पूरी तरख खत्म हो चुकी थी उसने बता दिया दाई तरफ रखे कंप्यूटर के कीबोर्ड पर मौजूद लाल बटन को दबाते ही हॉल का एक पत्थर अपनी जगा से हट जाएगा और बस उसके बाद हैरी ने उसे ज्यादा नहीं सताया वो समझ सकता था हैदर अली किसी किसम की चाल चलने या जूट बोलने की अवस्ता में नहीं रहा है सो उसके बताते ही हैरी की गन गर्ची गोली हैदर अली के सीने में जाथ हसी मुक्ति मिल गई उसे उसकी लाश की तरफ एक बार भी तो पलट कर नहीं देखा हैरी ने जपटकर कीबोर्ड के नस्दीक पहुँचा आंखे लाल बटन पर स्थिर थी उस बटन पर जिस पर उंगली रखते ही दरवाज़ा खुल सकता था मगर ऐसा किया नहीं उसने जानता था दरवाज़ा खुलते ही उसका सामना हजारों सैनिकों से होना है सबसे पहले उसने प्रिंटर की बगल में रखी टॉर्च उठाई फिर अपने काम की किसी अन्य वस्तू की तलाश में चारों तरफ नजरे घुमाई एक पेटी में रखे हैंड ग्रेनेट पर नजर पढ़ते ही आंगे चमक उठी जपटकर पेटी के नस्दीक पहुँचा कुल चार हैंड ग्रेनेट थे तीन जेब में डाले एक उठाया कुछ देर जाने क्या सोचता रहा और फिर उसका सेफटी पिन निकाल कर उस दिवार की तरफ उचाल दिया जो उससे दूर थी धड़ाम एक जोरदार विस्फोर्ट से सारा इलाका देहल उठा आग धूएं और धूल का गुबार सा उठा पत्थर एक दूसरे से अलग होकर छित्राई कोई बहुत बड़ा खोल हो चुका था वहां एक आवास गुझी चारो तरफ घेरा डाल दो वो इधर से निकलने की कोशिश कर रहा है हैरी मुस्कुराया उन्हें इसी भ्रह्म में तो फसाना चाहता था वो उधर को लाहल मचा हुआ था इधर हैरी ने एक हाथ का अंगुठा लाल बटन पर रखा दूसरे में दबी गन से वो सारे बल्ब शहीत कर डाले जो वहां रोशनी किये हुए थे अंधेरा होते ही दूसरे हाथ के अंगुठे ने लाल बटन दबा दिया एक विशाल पत्थर सर सरा कर अपने स्थान से हट गया वो दिशा विस्फोर्ट की दिशा के ठीक विपरेत थी अगले पल हैरी कंट्रोल रूम से बाहर था वहां जहां दूर दूर तक जंगल ही जंगल था चारो तरफ अजीब सा कोला हल जिस तरफ विस्फोर्ट हुआ था उस तरफ बेस पच्चिस टॉर्चे चमक रही थी हैरी विपरेत दिशा में भागा उसने मैसूस किया वो किनी जाडियों में घुस्ता चला किया है सिल्वर कलर की एक एस्चीम बहुत बड़ी क्रेन के कांटे पर लटकी हवा में जूल रही थी बुरी तरह मुड़ी तुड़ी थी वो गाड़ी की जगा इस वक्त उसे तीन का डिबा कहा जाए तो ज्यादा बेहतर होगा स्चेरिंग और ड्राइविंग सेट के बीच एक इंसानी बॉड़ी भी फसी नजर आ रही थी बड़ी मुश्किल से नदी से निकाला गया था उसे चारो तरफ पुलिस ए पुलिस नजर आ रही थी खुद छाकुर सहाप और रगुनाद भी वही थे क्रेन संचालक ने उसे बड़ी मुश्किल से खाई की तरफ से घुमा कर सड़क पर रखा गाड़ी में केवल दो पहिये थे एक आगे दूसरा पीछे अन्य दो पहिये शायद नदी में बै गए गए थे गाड़ी को ट्रेन द्वारा सड़क पर टिकाए जाते ही थाकुर सहाप उस तरफ बड़े ही थे कि ठिटक जाना पड़ा कारण था विजे की गाड़ी पर नजर पढ़ना जाने कि इस एसास ने ही उन्हें भनना दिया था कि विजे भी यहां पहुँच किया है थाकुर सहाप ने रगुनाद की तरफ गूम कर गुसे से पूचा यह यहां कैसे पहुँच किया है म, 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 मारे हट बड़ा हट के रगुनाद मिम्या कर रह किया म, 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 क्या कर रहे हो ठाकर साहब काले बादलों की तरह गर्चे सर उसे मैंने फोन किया था क्यूं ठीक से कोई जवाब नहीं सूच सका रगुनाथ को मुझे निकला अं ऐसे ही क्या होता है ऐसे ही ऐसी कोई भी घटना घटते ही क्यूं फोन करते हो तुम उसे पुलिस में क्या कोई अफसर है वो रगुनाथ सक पका कर चुप रह जाने के इलावा और क्या कर सकता था उधर विजे की गाड़ी के अगले दोनों दर्वासे खुले एक से विजे दोसरे से विकास बाहर निकलता नसर आया विकास गंभीर नसर आ रहा था गंभीर तो विजे भी था मगर ठाकुर साहब को देखते ही चहका ओ बापु जान भी है यहां तो रगुनाथ को लगा वर्तमान हालात में विजे की हर बत्तमीजी का खामियासा उसे भुगतना पड़े का सो बहुत तेजी से आगे बढ़ा विजे विकास के पास पहुँच कर बहुत धीमे स्वर में फुस-फुस आया विजे कोई बत्तमीजी मत करना ठाकुर साहब बहुत गुसे में है गुसे में है तो हमारे ठेंगे से विजे ने जान बुच कर इतनी जोर से कहा कि आवाज ठाकुर सहब तक पहुंच जाई विजे प्लीज यार तुम समझ क्यों नहीं रहे रगुनाद के दान पिंच गए विजे एक शंड चुप रहा फिर बोला मैं समझ किया क्या समझ गए हमें खुसर फुसर करनी है ककक क्या विजे अपना मुँ उसके कान के नस्दीक लाकर फुस फुस आया हमें क्यों बुलाया है यहां रगुनाद जुन्जला उठा मैंने तुम से ये बाते धीमी आवास में करने के लिए नहीं कहा तो फिर तुम ही बता दो वो पुने फुस फुस आया कौनसी बात धीमी आवास में करनी है कौनसी में मूँ को लाउट स्पिकर बना देना है मैं उस क्वालिस की खोशबिन कर रहा था जिसमें मुहमद इक्राम को ले जाया किया है चीक कर रहे थे करनी चाहिए मामला अखिर तुम्हारी इज़त की बैट गई बधिया का है गश्ती पुलिस वालों और चौराहों पर तैनात स्पाहियों से पूछताच करता यहां तक पहुँच गया कई लोगों ने कौलिस को इधर आते देखा था जरूर देखा होगा यहां पहुँचने पर इस एस्चीम को मैंने नदी में पड़ी पाया उसने सड़क पर पड़े टेन के डिबे की तरफ इशारा करने के साथ कहना जारी रखा नदी के एक पत्थर पर अटकी हुई थी यह मुझे लगा इसकी इस हालत का संबन कौलिस के इधर से गुजरने से भी हो सकता है सो तुम्हे फोन कर दिया अच्छे बच्चे हो हमेशा अच्छे काम करते हो कहने के बाद विजे तेजी से एस्चीम की तरफ बढ़ा था विकास पहले ही उसके नजदीक पहुँच चुका था विजे रगुनात के नजदीक रुखने की कोशिश नहीं की थी जानता था विजे को कुश्टे रगुनात से बकवास करनी थी और उस बकवास को सुनने से उसे कोई लाप नहीं होने वाला था उधर ठाकुर साहब भी एस्ट्रीम के नजदीक पहुँच चुके थे विजे को नज़र अंदास ही किया उन्होंने जानते थे उसे छेड़ने का मतलब है उट पठांग बाते करने का मौका देना और यहां माचूद धेसारे स्चाफ के सामने वो बेज़त नहीं होना चाहते थे रगुनाद भी विजे के पीछे ही एस्ट्रीम की तरफ बड़ा था एका एक विजे इस तरह रुक गया जैसे पूरी ताकत से किसी गाड़ी के पावर ब्रेक लगा दिये गए हो यह हरकत विजे ने इतनी अचानक की थी कि उसी किसी तेजी से उसके पीछे आ रहा रगुनाद कोशिश के भावचूद कुद को उससे टकराने से नहीं रोक सका संभल कर प्यारे संभल कर विजे ने कहा सोला साल की कन्या नहीं हूँ जो खवा मार कर चल रहे हो तो तुम अचानक रुक गए रगुनाद का जी चाहा अपने बाल नोच ले तुमसे तो बात करना मुहाल है तुम्हें ये पूशना चाहिए हम रुके तो अचानक रुके क्यों क्यों रुके आज कल दिन में खवाब देखने लगे हो क्या खवाब पूशता तुम उसी गाड़ी की कट्टे खूम रहे थे जिसमें इक्राम मिया को ले जाया किया है नदी में ये गाड़ी पड़ी नजर आई तुम्हें लगा इसका संबंध कौालिस के इधर से गुजरने से हो सकता है सवाल ये है ऐसा क्यों लगा तुम्हें इन दोनों गाड़ीों में कोई संबंध होने का क्वाब चमका था क्या उफ तुम्हारी ये बाल की खाल निकालने की आदत नहीं जाएगी मुझे गश्टी नंबर तीन के मोबाइल गाड़ी पर तैनात इंस्पेक्टर ने बताया था उस गाड़ी के पीछे जिसके बारे में मैं पूश्टाच कर रहा हूँ उसने एक सिल्वर कलर की एस्चीम को भी इधर ही जाते देखा था इसे नदी में पड़ी देखकर मुझे लगा कहीं ये वही एस्चीम तो नहीं है जिसका जिक्र इंस्पेक्टर ने किया था मैंने उसी समय मोबाइल पर संपर्ट किया उस इंस्पेक्टर को यहां बुलाया उसने पुश्टी की उसने इसे गाड़ी को क्वालिस के पीछे जाते देखा तुम हमसे जो टकराई उसमें गलती तुम्हारी थी हाँ रगुनाद जुन्जलाया गलती हमेशा सामने वाले की होती है तुम्हारी कभी नहीं होती पूछो कैसे कैसे कहीं हमने ये लाख टके की बात बता दो जो रमायन तुमने कुछ देर पहले सुनाई कुछ और देर पहले सुना देते तो हमें दिल की तरह यूँ अचानक रुकने की जरूरत नहीं पड़ती और जब हम रुकते ही नहीं तो तुम टकराते किस से रगुनाद पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा कहने की जरूरत भी नहीं रही थी उसके जवाब की परवा किये बगैर विजे लॉंग जम्प की प्रैक्टिस से करता एस्ट्रीम के नस्दीक खड़े विकास के पास पहुंच गया था बोला क्या पाया दिल जले क्या पाना था ये तो हमें भी नहीं पता कहने के बाद विजे गाड़ी में जांकता ड्राइविंग सेट पर पड़े व्यक्ति की हालत देख कर बोला बेचारे का कचूमर निकला पड़ा है चेहरा तक इतना बिगड गया है कि पहचाना तक नहीं जा रहा विकास उससे आगे निकल कर एस्ट्रीम के पशलिस खिड़की के पास पहुँचा और अंदर जांकने लगा ठाकुर साहब पहले ही देख चुके थे लाज को किसी भी तरह खेंच कर बाहर नहीं निकाला जा सकता था सो उन्होंने वेल्डर को हुकम दिया कार की बाड़ी को जितनी जल्दी हो काट कर लाज को बाहर निकालो वेल्डर कटर के साथ एस्ट्रीम के तरफ लपका विजे मटर गश्टी सी करता गाड़ी के चारों तरफ घूम रहा था अंदाज ऐसा था जैसे कांच के शोकेस में रखे कोहिनूर को घूम घूम कर हर एंगल से देख रहा हो उसके इस नाटक पर ठाकुर सहब का पारा चड़ता ही चला जा रहा था उनकी मांसी खालत से वाकिफ मगर ला परवा बना विजे अस्टीम को ठीक सामने जाकर खड़ा हो गिया कुछ देर वहीं खड़ा जाने क्या देखता रहा फिर अचानक दूर खड़े रगुनात की तरफ देखकर आँख मारी रगुनात सत्पका किया हड़ बड़ा कर उसने ठाकुर सहब की तरफ देखा और उनकी तरफ देखते ही तो होश फाक्ता हो गए उसके विजे की हालत उन्होंने भी देख ली थी और इसी कारण उनका चहरा बुरी तरह तम तमा रहा था मगर भला विजे को इस सब की परवा कहा थी जब रगुनात आँख मारने पर उसकी तरफ नहीं बड़ा तो उसका ध्यान आकरशित करने के लिए बकाईदा सीटी बजाई उसे अपने नस्दीक आने का इशारा किया मजबूर रगुनात को उसकी तरफ लपकना पड़ा उसके नस्दीक पहुँचा दांद भींच कर बुला वाके तुम्हें यहां बुला कर मैंने अपने जीवन की सबसे बड़ी भूल की यह एहसास तुम्हें कब हुआ तुम्हारे यहां पहुँचते ही बला यह भी कोई तरीका हुआ मुझे अपने पास बुलाने का क्यों यार ऐसी क्या खराबी थी तरीके में ठाकुर साहब के सामने कभी तुम आँख मार रहे हो कभी सीटी या छोड़ो यह बाते तुम्हारी समझ में नहीं आएंगी यह बताओ अपने नस्दीक तुमने मुझे क्यों बुलाया है छोड़ो नहीं बताता कहने के साथ विजे ने इस तरह मूफ उला कर चेहरा दूसरी तरफ घुमा लिया जैसे प्रेमी का प्रेमी का प्रेमी को नकरे दिखा रही हो नस्दीक खड़े एक पुलिसिये ने विजे के शब्द भी सुने थे और उसकी अदा भी धेकी थी बरपोर चेश्टाओं के बावचूद वो अपने होंटों पर उभरने वाली मुस्कान को नहीं दबा सका था जबकि रगुनात पल भर के लिए तो उसकी समझ में ही नहीं आया विजे की हरकत पर क्या प्रतिक्रिया करें किंकरतव्य विमोर से अवस्ता में खड़ा रह किया वो फिर नजर मुस्कान दबाने का प्रत्न करते पुलिसिये पर पड़ी तो घड़ो पानी पड़ गया उस पर न विजे से कुछ कहते बन पड़ा न पुलिसिये से उसने इस वक विजे से बात ना करना ही बेतर समझा सो वापिस ठाकुर साहप की तरफ लोटने के लिए घूमा ही था की विजे ने लपक कर उसकी कलाई पकड़ ली बोला जब कोई रूट जाता है तो उसे मनाया जाता है रगु डार्लिंग इस तरह मुफ उला कर वापिस नहीं लोटा जाता खुद को हसने से रोकने के प्रियास में नजदीक खड़े पुलिसिये की अजब हालत थी उसे घूरते रगुनात ने दान भींच कर विजे से कहा मेरा हाथ छोड़ो हम मर्द हैं और मर्द जब एक बार किसी का हाथ पकड़ लिता है तो उसकी बात पूरी होने से पहले ही रगुनात पुलिसिये पर गुर राया तुम यहां खड़े खड़े क्या दान फाड रहे हो जाओ यहां से गब राकर पुलिसिया पल्टा हसी थी कि दबाई नहीं दब रही थी अगर यह कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि हस्ता हुआ वो वहां से भागता चला किया विजे प्लीज अपने साथ साथ मेरा भी मजाख मत बनवाओ कहने के साथ रगुनात ने एक जटका दे कर अपना हाथ छुड़वा लिया था अच्छा चलो बता दीते हैं विजे ने इस तरह कहा जैसे उस पर एहसान करने की ठान ली हो कि हमने तुमें अपने निकट क्यों बुलाया रगुनात कुछ बोला नहीं केवल घूरता रहा उसे विजे ने उसके घूरने की परवा किये बगैर कहा एस्ट्रीम नदी में गिरी नहीं बलकि गिराई गई है रगुनात अब भी चुप रहा अमा कुछ समझ में भी आया मिया हम कह रहे हैं ये एक्सिडेंट नहीं मर्डर है कर कैसे कह सकते हो कैसे क्या मतलब मर्सी हमारी मुह हमारा जो मुह में आया कह दिया एक बार फिर रगुनात उसका जवाब सुनकर भनना किया जबकि विकास ने नस्दीक पहुँचते हुए कहा इसे टकर मारने वाली गाड़ी का रंग काला था खोल दीना ढोल की पोल विजय ने अपने माते पर हाथ मारा तुम्हें दाल भात में मूसल चंद बन कर टपकने को किस ने कहा था दिल चले किस बेस पर कह सकते हो ये सवाल रगुनात ने विकास से किया ये देखिए विकास ने आगे बढ़ कर एस्ट्रीम के लटक रहे बंपर की तरफ इशारा किया यहां किसी दूसरी गाड़ी का काला पेंट लगा हुआ था एस्ट्रीम के अगले हिस्से की हालत बता रही है किसी काले रंग की गाड़ी ने ठीक सामने से इस में जोरदार टकर मारी है उसी के परिनाम सुरूप ये सड़क से उचल कर खाई में जा किरी और खाई से लुड़कती हुई नदी में फिर भी एकसिडेंट क्यों नहीं हो सकता ये ये किस बात से साबित होता है कि टकर जान बुझ कर मारी गई है पहली बात इसे हिट करने वाली गाड़ी यहां कहीं नहीं है एकसिडेंट मारने के बाद भी आज कल लोग रुकते नहीं है दूसरी बात सड़क पर मौजूद एस्ट्रीम के टाइरों के निशान बता रही है ये गाड़ी अपनी साइड में थी इसके बावजूद इसे रोकने की भरपूर कोशिश की गई हिट करने वाले ने बकाईदा इसकी साइड में आकर हिट किया एक्सिडेंट के अवस्था में सामने से आ रही गाड़ी यदि अपनी साइड छोड़ेगी भी तो इतने ज्यादा अंदर नहीं घुसाएगी कुछ तेर रगुनाथ चुप रहा फिर बोला ये मान भी लिया जाए कि अस्चीम को जान बुच कर हिट किया क्या तब भी नतीजा क्या निकलता है गड़ बड़ेशन विजे ने कहा मामले में गड़ बड़ेशन है रगुनाथ ने कुछ कहने के लिए मुख खोला मगर फिर बगैर कुछ कहे बंद कर लिया कारण था वेल्डर का काम खत्म हो जाना चार-पांच सिपाही ड्राइवर की लाश को बाहर निकाल रहे थे लाश वाकई ऐसी अवस्था में थी कि ज्यादा देर उसकी तरफ देखा तक नहीं जा सकता था उस वक्त सभी लोगों का ध्यान लाशी की तरफ था जब विकास धीरे से सरक कर विजे के नस्दीक आया और फुस्फुसा कर बोला मुहम्मद इक्राम इसी गाड़ी में था गुरू उचल पड़ा विजे मुह से निकला ककक क्या कह रहे हो दिल जले ये देखिए उसने अपनी मुठी खोली मुठी में एक रिस्ट वाच थी कीमती रिस्ट वाच विजे ने बूचा ये क्या है मुहम्मद इक्राम के रिस्ट वाच उसने मुठी वापिस बंद कर ली पकी बात एकदम पकी मैंने अपनी आँखों से उसके कलाई में देखी थी तुमने तुम उससे कब मिले कभी नहीं तो फिर टीवी पर देखा था तब जब वो इस्तिफे के बाद जम्मू में दिये गए अपने भाचन का वास्तविक मतलब समझा रहा था और तभी तुमने उसकी कलाई पर ये रिस्ट वाच देखी थी हाँ काफी उन्चे उढ़ने लगे हो दिल जले फिर भी आपसे नीचे ही उढ़ रहा हूँ कहते वक्त विकास के होटों पर शरार्ती मुस्क्राम थी खैर अब ये कहां से मिली गाड़ी के अंदर से यानि राम नाम सत्के हो चुकी है पठ्ठे की इस नतीजे पर आप कैसे पहुंचे रिस्ट वाच गाड़ी के अंदर से मिली है उस गाड़ी के अंदर से जो हजारों फूट उपर से नदी में गिरी उमीद यही की जा सकती है कि रिस्ट वाच जटका खा कर गाड़ी में गिर गई वो नदी में बैक या इस हाथ से में किसी के जीविद बचने की तो कल्पना तक नहीं की जा सकती उस आलत में रिस्ट वाच की चेन टूटी हुई होनी चाहिए थी तो क्या ऐसा नहीं है नहीं फिर चेन ऐसी पोजीशन में है जैसे बकाइदा खोली गई हो मतलब क्या हुआ इस बात का मतलब आप निकालिए मैं केवल इतना कह सकता हूँ ये रिस्ट वाच जटका खाकर मुहमद इक्राम की कलाई से नहीं निकली फिर कैसे निकली किसी के द्वारा बकाइदा खोली गई है खोल कर इसे कोई गाड़ी के अंदर क्यों डालेगा फिलहाल इस बारे में क्या कहा जा सकता है वजे का दिमात फिरकनी की मानिंद घूम रहा था विकास ने अपना रिस्ट वाच वाला हाथ जेब में सरका लिया था उन दोनों के इलावा अन्या किसी को ना रिस्ट वाच की बरामदी के बारे में कुछ मालूं था ना ही सुन सके थे कि उनके बीच क्या बाते हुई सबका ध्यान लाश में अठका हुआ था कुछ देर तक सोचते रहने के बाद विजे पुने धीमे स्वर में बोला पहेले समझन में नहीं आ रही दिल जले तुलाराशी के मताबिक मंत्री महोद्यक कौलिस में थे मगर ये डिस्ट वाच बता रही है कि वो इसमें था पहली बात ये ट्रांसफर कब और क्यों हुआ दूसरी बात यदि वो इस गाड़ी में था तो अगर वो मरा भी नहीं है तो बुरी तरह जख्मी जरूर हुआ होगा और इस वक्त तेज बहाव वाली नदी के साथ बै रहा होगा मुझे नहीं लगता ऐसा है कारण गाड़ी के हर इससे को मैंने ध्यान से देखा है बौड़ी बुरी तरह पिछकी हुई है इतनी गुझाइशी नहीं है कि कोई उसमें रहा हो और निकल कर बाहर जा किरा हो तुम्हारे कहने का मतलब हुआ मंतरी इसमें नहीं था येस लेकिन डिस्ट वाच मेरा मतलब है शायद वो गाड़ी के खाई में गिरने के वक गाड़ी में नहीं था मतलब उससे पहले रहा होगा क्या ऐसा क्यों नहीं हो सकता होने को तो कुछ भी हो सकता है प्यारे मगर इतना तेह है को अपरंट से इस गाड़ी का कोई ना कोई संबंद जरूर है मैं वही कहने की कोशिश कर रहा हूँ कोशिश मत किया करो दिल चले साफ साफ कह दिया करो कहने के साथ विजे ने लाश की तरफ देखा और अचानक चीक पड़ा अरे देविंदर ये तो देविंदर है मेरा दोस्त, मेरा हमदम, मेरा याड़ी सबने चौंकर विजे की तरफ देखा सबसे ज्यादा बुरी तरह विकास चौंका था उसके समझ में नहीं आ रहा था कि अचानक विजे ने ये क्या नाटक शुरू कर दिया हाई, हाई देविंदर विजे पचाट से खाकर लाश पर जा किरा ये क्या हो गया याड तुझे कैसे हो किया कौन मार गया तुझे तो था ही क्यों इस गाड़ी में सब आवाक देख रहे थे विजे, विजे रगुनात उसके तरफ लपका अपिर हुआ क्या है रगु डार्लिंग उसने चेहरा उपर उठाया वो चेहरा जो आंसुओं से तड़ था सच मुझ बुरी तरह विलाप करता नसर आ रहा था विजे साथ ही कहता चला जा रहा था मैं तो अब पहचाना हूँ इसे ये तो देविंदर है कौन देविंदर यार है मेरा हाई देविंदर ये क्या हो गया दोस्त लेकिन मैंने पहले कभी तुम्हारे मूँ से ये नाम नहीं सुना कैसे सुनते रगू डार्लिंग ये मेरा बचपन का यारी था कचिया दोस्त पिछले 25 साथ से साला मिला ही नहीं मैं तो शकल भी भूल गया था इसकी तभी तो पहचानने में इतनी देड लगी वैसे भी तुम देखी रहे हो इसके थोबडे तक का कचूमर निकला पड़ा है बार बार ऐसे ही कुछ शब्द कहने के साथ विजे रोता रहा ठीक इस तरह लाश से लिपता रहा जैसे मा अपने जवान बेटे के लाश से लिपत रही हो उसका अचानक देविंदर देविंदर कहकर लाश से यू लिपतना अजीब तो सभी को लग रहा था मगर विकास समझ सकता था इस नाटक के पीछे जरूर कोई बड़ी वजा है मगर वजा क्या है ये बात लाग दिमाग घुमाने के बावजूद विकास की समझ में नहीं आ रही थी मृतक का नाम क्या है विजे का अंदाज ऐसा था जैसे सामने वाले का इंटेव्यू ले रहा हो हर शरण शास्त्री काम विधायक था ओ विजे चौंका काफी चर्चित विधायक रहे हैं ये मोहाद्य तो जी एस्ट्रीम किसकी थी उसकी अपनी पर्सनल उससे बरामद होने वाला मुबाईल फोन वो भी उसका था अपना पर्सनल वो नमबर किसका है जिस पर रिकॉर्ड के मुताबिक वो बार बार फोन करता रहा नमबर पाकिस्तान का है वो तो हमें भी मालूम है प्यारे नमबर खुद बता रहा था हम उस नमबर वाले का नाम पता पोच रहे हैं अब पता नहीं लगा कब तक लगेगा मैंने रौ के चीफ को काम सौंप रखा है रिपोर्ट कब तक आएगी किसी भी समय आ सकती है आते ही हमारे मुबाइल पर बताना वो तो बताऊंगा ही दिल जले विजय ने बगल वाली सीट पर बैठे विकास से पूछा क्या तुम्हे कुछ पूछना है पूछना था मगर अब नहीं पूछना विकास उखडा-उखडा नजर आ रहा था क्या पूछना था यही कि आग दिविंदर-दिविंदर कहते उसके लाश से क्यों लिप्टे थे अब क्यों नहीं पूछना समझ चुका हूँ क्या समझ चुके हो आपकी नजर लाश के आसपास पड़े उस मुबाईल पर पड़ गई होगी विकास ने कहा नहीं चाहते होंगे कोई आपको मुबाईल बरामत करते देखे इसलिए वो नाटक प्यारे दिल जले बस एक ही दुआ है साथ बापुजान की नसरों में भी मुबाईल आ जाता समझ सकते हो उस कंडिशन में वो हमारी प्रॉपर्टी नहीं बन सकता था बापुजान उसे फ्री का माल समझ कर जेब में डाल कर 921 हो जाते पुलिस वालों की आदत ही कुछ ऐसी होती है इसलिए देविंदर भनाना पड़ा लिपटना पड़ा खोन से सराबोर लाश से मुबाईल उसके जेब में नहीं था बलकि उसके कवर का फ्लिप शास्त्री की बेल्ट में उल्चा हुआ था जब वो हमें मिला उस वक्त तॉन था इसका मतलब हाथसे से ज़स पहले भी वो उसी नमबर पर बात कर रहा था जो पाकिस्तान का है और ज़सके माली का पता लगाने का ठेका हमने बगएर टेंडर के काले लड़के को दिया है मुबाईल को सबकी नजरों से चुपा कर अपनी जेब में सरकाने के इस काम में हमें पसीने आ गए थे आपने ये काम पापा, नाना जी या दोसरे पुलिसियों से चुपा कर किया ये बात तो समझ में आती है गुरू, मगर मुझ से भी चुपाया ये बात समझ में नहीं आई विकास सब भी उखड़ा हुआ नजर आ रहा था और उस वक चुपाया सो चुपाया, बात में वहां से यहां तक के रास्ते में सैंकडो बार पूछा होगा अंकल, आप देविंदर कहकर लाश से क्यों लिप्टे थे आपने नहीं बताया तब तो समझ में आही जानी थी जब यहां आकर आपने मुबाइल अजे अंकल को देते हुए कहा इस मुबाइल के मालिक का बायो डाटा पता करो साथी पता करो उस खास नंबर के मालिक का जिसे इस मुबाइल से बार बार फोन किये जाते रहे हैं हमने सस्पेंस बनाया था प्यारी बहरहाल सस्पेंस भी इस दुनिया की एक रंगीन चिडिया का नाम है इस वक्त वो तीनों गुप्त भवन में बैठे थी विजे विकास चम चमाती मेज के इस तरफ अगल बगल की कुर्सियों पर थी ब्लैक बॉई उनके ठीक सामने मेज के उस पार रिवॉल्विंग चियर पर काफी देर चुप रहने के बाद विजे ने कहा जितनी जल्दी हमें उस महान आत्मा का पता लग जाई जिससे हर शरण शास्त्री बार बार अपने मुबाइल के जरिये बात करता रहा है उतना ही बैतर होगा प्यारे काले लड़के पर एक बात अब भी समझ में नहीं आ रही गुरू जानना चाहते हो तो हो जाओ शुरू एक भूत पूर्व केंद्रिये मंत्री का अपरण होता है पापा के मुताबिक उसे जखमी हालत में क्वालिस में डाल कर ले जाया गया क्वालिस को तलाश करते पापा को नदी में पड़ी स्ट्री मिलती है स्ट्री में एक विधायक की है और विधायक की लाश भी उसी में पड़ी मिलती है साथ ही मिलती है केंद्रिय मंत्री की रिस्ट वाच इन सब घटनाओं का तार्तम्य कुछ समझ में नहीं आ रहा एक बात कहना भूल गए तुम प्यारे वो क्या? विधायक के तार पाकिस्तान से जुड़े थे हाँ वो उसका मोबाईल बता रहा है इस जानकारी से एक धारा फोट कर निकल रही है विजे बोला ये धारा हमें चेक चेक कर बता रही है कि मुहम्मद इक्राम अब इंडिया में नहीं है इंडिया में नहीं है तो कहा है? हमारे खयाल से उसे पाकिस्तान पार्सल कर दिया किया है और उसका पुलंदा बांधने वाले का नाम है हर्शरन शास्त्री हकीकत नमबर एक मुबाइल के मुताबिक हर्शरन शास्त्री के तार पाकिस्तान से जुड़े थे हकीकत नमबर दो जिस रास्ते पर हर्शरन शास्त्री शहीद हुआ मिला वो रास्ता आगे जाकर पाकिस्तान के बॉर्डर से मिलता है और हकीकत नमबर तीन हर्शरन शास्त्री एक घुटा हुआ भ्रश्ट और चरित्र हिन पॉलिटीशियन था ये बात हम अपने पीके से जानते हैं इन तीन हकीकतों की रोश्नी में हमारे खोपने में जो स्चोरी ब करना था शास्त्री का काम रहा होगा उसे बॉर्डर के पार उस तरफ पहुंचा आना इसलिए रास्ते में कहीं इकराम को क्वालिस से एस्ट्री में तबदिल किया गया उसके बाद शास्त्री ने अपना काम पूरा किया होगा यानि इकराम को बॉर्डर पार पहुंचा दि सिता के अपरण का किसा याद है तुम्हें सर सीता कौन सीता यही खराबी है नई जनरेशन में माइकल जैक्सन के रोई गिन डालें के मगर अपनी संस्क्रिती की मोटी-मोटी बाते भी नहीं जानते कुछ धरम करम कर लिया करो मिया रमायन महाभारत भी उठा लिया करो कभी ओ आप रमायन वाली सीता की बात कर रहे हैं विकास बोला आप भी गुरू बस गुरू हैं कहां इक्राम के किड्नैप की बात चल रही थी और कहां आप अचानक रमायन वाली सीता का जिक्र कर बैठे ब बुड़े हुए जा रहे हैं दिल जले कि अपने दिमाग को ऐसी जमपे गाने की आदर डालो दादमी के पास साला एक दिमाग ही तो है जो चाहे जब चाहे जितनी उंची और लंबी जमप मार सकता है दिमाग को ऐसी जमपे मारने की आदर डालोगे तो जमपे मारते जासूसी के मैंदान में दूसरों से बहुत आगे निकल जाओगे पर गुरू विकास थोड़ा बोर होता हुआ बोला सीता के अपरण से एकराम के अपरण का क्या मेल अपरित होते वक्त सीता रास्ते में रास्ते भर अपने गहने उतार-उतार कर फैंकती चली गई थी वो गहने बात मे सीता की तलाच में भटक रहे राम और लक्ष्मन को मिले उन्ही गैनों ने उन्हें बताया सीता को लंका की तरफ ले जाया किया है सीता जैसे ही कुछ इकराम ने किया लगता है हमारी खयात से उसने अपनी रिस्ट वाच खुद खोल कर एस्ट्रीम में डालती होगी ताकि हम ज से एक घंटी घंगना उठी अजे ने रिसीवर उठाया कहा येस उस शक्स का नाम पता नोट कीजिए जिससे हर शरण शास्त्री अपने मोबायल से अक्सर बात किया करता था हां बोलिए कहने के साथ उसने एक पैन उठा लिया दूसरी तरफ से बताया क्या उसका नाम असलम है I.S.I. से जुड़ा है पता दूसरी तरफ से पाकिस्तान का एक पता बता थिया क्या अजे ने नाम पता कागस पर नोट किया थैंक्यू कहकर रिसीवर क्रेडिल पर रखा और कागस विजे की तरफ बढ़ाता बोला कहानी वही लगती है सर जो कुछ देर पहले आपने सुना हर्शरन शास्त्री के तार पाकिस्तान से ही नहीं I.S.I. से जुड़े थे अब तो केवल एक ही सवाल का जवाब मिलना बाकी रह किया गुरू उसे भी उगलो हर्शरन शास्त्री की गाड़ी को किसने हिट किया यानि उसकी हत्या किसने और क्यूं की आओ अचानक विजे पूछा कहां चलना है अपने शहर के डीम के पास डीम के पास विजे चौका वहां क्या होगा कान उमेठेंगे उसके विजे के होंटों पर रहस्य में मुस्कान थी शायद कुछ जूस निकलाए खुद को जाड़ियों में चुपा कर हैरी अपनी धौंकनी के समान चलती सांस पर काबू करने की कोशिश करने लगा अपने चारों तरफ उसे सैनिक के सैनिक मैसूस हो रहे थे फिलहाल उसे इन सब से निपटना था जिन जाड़ियों में वो चुपा था उसके पीछे से भी सैनिक भागते चले आ रहे थे हैरी यही सोच रहा था कि कोई जाड़ियों में ही ना खुश जाई किसी भी तरह से इनका घेरा तोड़ कर निकल भागने का मौका उसे नजर नहीं आ रहा था ठेहरो अचानक जंगल में एक आवास गुंज उठी कॉलाहल एकदम शांत हो गया टॉर्चे अभी तक रोशन थी चारो तरफ से आते सैनिक रुख गई वो आवास पुने गुंजी इसी जगा पर सैनिक एक घेरा बना ले यहां घेरा बनाना टुकड़ी नंबर दस का काम है बाकि सब तसली से आगे बढ़े ध्यान रहे दुश्मन के पास गन है और हैरी ने देखा उसके चारो तरफ सैनिकों का एक घेरा बन गया है बाकि सैनिक आगे बढ है यो समझना चाहिए कि आगे बढ़ने वाले सैनिक भी अब दस नंबर टुकड़ी के घेरे में थे हैरी को यह समझने में देड नहीं लगी कि वो बहुत ही बुरी तरह घिरा है वो चुप चाप जाड़ियों में पड़ा रहा टॉर्चों के प्रकाश में बहुत से सैनिक उसकी तरफ बढ़ रहे थे हैरी अच्छी तरह समझ चुका था कि अब बेना किसी तरह का खोन खराबा किये किसी भी तरह इन लोगों के बेद से नहीं निकल सकेगा उसने कुछ निश्चे किया और संभल कर बैठ किया पांश नंबर के टुकड़ी यहां दूसरा घेरा अभ एक जबरदस चीक से जंगल दहल उठा आवास पर हैरी ने अच्छुक निशाना लगाया था और निशाने के जवाब में रेट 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 चारो तरफ से गने गर्ज उठी मगर वारे हैरी वो उन जाडियों में अब था कहा आवास पर गोली चलाने के साथ ही वो किसी चीत के समान जाडियों में से उचल कर दूर जागिरा था इसके साथ ही उसने अपने मूँ से इतनी जोरदार चीत निकाली थी कि गनों की आवास को बेद कर सेरिकों के कानों तक पहुँचे इस बार जमीन से चिपके हैरी ने एक कमाल और दिखाया भयानक फुर्टे से उसने चम इससे दुश्मन को हमारी मौजूद्गी का अभास मिल रहा है उसके मूँ से निकलने वाली ये आवास ठीक उस आवास से मिलती थी जिसके आदेश पर दस नंबर की टुकडी ने घेरा बनाया था जिस आवास को उसने हमेशा हमेशा के लिए खामोश कर दिया था अंदेरे में किसी को क्या मालूम कि उन्हें इस आवास में हुकम देने वाला मच चुका है हैरी के इस आदेश का तुरंद पालन हुआ सारी टॉचे एक दम बुच गई हैरी बड़ी तेजी के साथ कोहनियों के बल एक तरफ को रिंगा साथ ही साथ उस कमांडर की आवास की नकल करता हुआ बुला हमें सतरकता से आगे बढ़ना है दुशमन बहुत चालाख है सब अपनी अपनी जगा पर मुस्तेदी से ठहर जाएं आगे बढ़ने की जरूरत नहीं दुशमन कहीं आसपास ही है उसकी इस आवास के बाद चारो तरफ गेरा सननाटा चा किया हैरी को अपनी ये चाल कारगर सी नजर आने लगी अंधेरे के कारण कोई भी सैनिक इस हकीकत को नहीं जान सका था कि इस आवास का मालिक उनका अफसर अब इश्वर पुरी में बैठा यम्राज के हाथ पाउं जोड रहा है सब यही समझ रहे थे कि वो आदेश जो हैरी अपने मूँ से जारी कर रहा था उसी कमांडर के हैं उसी के आदेश पर उन सब को चलना था किन्तो हैरी अच्छी तरह समझ रहा था कि इस किसम का धोका वो इतने सारे सैनिकों को ज्यादा देर तक नहीं दे सके का इसलिए तेजी के साथ जमीन पर रिंग रहा था उसका इरादा था इससे पहले कोई सैनिक हकीकत समझ सके वो इनके घेरे से निकल जाए उसी तरह रिंगता हुआ वो चीखा ये तो हम नहीं जानते कि इस वक्त तुम कहा हो लेकिन इतना जानते हैं कि जहां कहीं भी हो अभी तक हमारे घेरे में हो अगर जान बचाना चाहते हो तो आत्म समर्पन कर दो हैरी के मुँ से निकली कमांडर की ये आवाज जंगल में गौँच कर रह गई उसके बाद कहीं से कोई आवास नहीं हैरी अंधेरे में तेजी के साथ रेंगता जा रहा था अचानक वो बड़े से पत्थर से टकराया घूम कर पत्थर के पीछी आ गया कमांडर की आवास में कुछ ना कुछ बोल कर वो सेनिकों को उलजाई रखना चाहता था इसलिए फिर बोला हम तुमें एक मौका और देते हैं जहां भी हो आत्म समर्पन कर दो वरना जिसम गोलियों से चलनी हो जाएगा और फिर सन्नाटा थोड़ी देर बाद हैरी के कानों में किसी दूसरे सैनिक की आवास पढ़ी करनल सहाब मेरे खयात से वो मर गया है जिस वक्त उसने आपकी आवास पर गोली चलाई थी उस वक्त हमने फायर किये थे उसकी चीक भी गुंची थी तबी दूसरी और से एक और सैनिक बोला उसकी चीक मैंने भी सुनी थी कर्नल साहब लगता है आपकी आवास पर चलाई गई उसकी गोली तो बेकार गई लेकिन हमारी गोलियों ने उसे मार डाला है इजाज़त हो तो टॉर्ट चला कर आगे बढ़े नहीं पत्थर की बैक में पड़ा हैरी एक दम कर्नल की आवास में बोला ऐसी बेवकुफी मत करना चीक तो हमने भी सुनी थी लेकिन वो हमें धोका देने के लिए भी चीका हो सकता है तो हमें आदेश दीजिये सर चौती दिशा से एक आवास गुझी हमें क्या करना है सिर्फ तुम बाकी कोई नहीं टॉर्च जला लो उसने चौती दिशा में ही गन तान कर कमांडर की आवास में कहा इस आवास के गुझते ही चौती दिशा से टॉर्च रोशन हुई और कमाल कर दिया हैरी ने बड़ी ही खतरनाक लड़ाई लड़ रहा था वो इस वकड़ उसने टॉर्च चमकते ही फायर कर दिया शीशा तूटा चमकने वाली टॉर्च का अस्तित्व हमेशा के लिए खत्म हो गया रेट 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 गने फिर गरज उठी सारी गोलिया पत्थर ने अपने माथे पर सेहन करी लेकिन हैरी इस तरह चीखा मानो कोई गोली उसे भी लगी हो इस तरह से चीखने के साथ ही उसके मूँ से पुने करनल की आवास निकली इसको चारो तरफ से भाग कर पकड़ लो और चारो तरफ से सैनिक और इस बीच हैरी भी जमीन से खड़ा होकर सिपाहियों ही में ही मिल गया था यहां तो एक बड़ा पत्थर है करनल सहब अन्य कोई नहीं है एक सैनिकी आवास रोशनी करो सैनिकों के बीच खड़े हैरी के मुँ से निकला एक साथ अनेक टॉर्च रोशन हो गई वो विशाल पत्थर जिसके पिछे अभी कुछ देर पहले तक खोध हैरी था प्रकाश से नहा किया यहां तो कोई नहीं है किसी सैनिक ने कहा किन्तो अब वहाँ पर उनकी बात का जवाब देने वाला भी कोई नहीं था क्यूंकि अफसर अच्छा देखकर हैरी ने अंधेरे का लाब उठाया और सैनिको की भेड में से होता हुआ एक तरफ को चला किया किसी को इस बात का गुमान तक नहीं था कि दुश्मन उनके बेच में से होता हुआ निकल रहा है अभी हैरी पूरी तरह उनके बेच से निकल नहीं पाया था कि एक करन्य सैनिक की आवास अब क्या हुकम है करनल सहा इस बार हैरी ने अपने मूँ से कोई आवास नहीं निकाली अब वो जल्दी से जल्दी सैनिकों से दूर हो जाना चाहता था इस वक्त उसे ये ग्यान नहीं था कि किधर बढ़ रहा है बस विलहाल उसके दिमाग में एक ही बात थी और वो ये कि वो जल्दी से जल्दी सैनिकों की पकट से निकल जाए अंधेरे ने उसकी काफी मदद की वो दौरता चला किया जब उसने महसूस किया कि वो सैनिकों की पकट से बाहर आ किया है तो टौर्च की रोशनी में अपने आसपास का निरिक्षन किया हर तरफ जाडियां ही जाडियां फैली हुई थी कुछ देर वो उस जगा खड़ा सोचता रहा फिर कुछ समझ में ना आने की सूरत में यूही एक तरफ को बढ़ गया बीच बीच में टौर्च की रोशनी जला कर अपना रास्ता देखता जाता था करीब एक घंटे बाद हैरी हॉले से चौंका दूर दो लाल बिंदु चमकते नजर आई उसने ध्यान से देखा वो बिंदु जमीन से कोई दो फिट उपर और एक दूसरे से करीब दो गज की दूरी पर थे कुछ देर तक अपने स्थान पर चुप चाप खड़ा देखता रहा और समझने की कोशिश करता रहा कि वो बिंदु असल में है क्या बिंदु अभी उससे काफी दूर थे जब काफी ध्यान से देखने पर भी नहीं समझ पाया तो सतर खोकर बिंदु की तरफ बढ़ किया कुछ दूर जाने के बाद उसकी समझ में आया कि वो दोनों बिंदु अन्य कुछ नहीं जीप की बैक लाइटे हैं उन लाल लाइटों में जीप की नंबर प्लेट भी चमक रही थी नंबर प्लेट देखते ही हैरी ये भी समझ किया कि वो जीप मिलिटरी जीप है इतनी बात समझते ही वो और ज्यादा सतर को उठा उसके दिमाग में फोरण ये विचार कौन गया था कि जब जीप यहां कड़ी है तो निश्चे ही सडग भी कहीं आसपास होगी बड़ी साफधानी से हैरी उस दिशा में बढ़ा उसने रेडियम डाइल में टाइम देखा सुबा के चार बशने वाले थे वो जीप के बेहत करीब पहांच गया करीब पहांच कर जीप के आसपास थी रखते कई साई दिखे अब उसने खड़ा होकर जीप की तरफ बढ़ना मुनासिब नहीं समझा लेहाजा रेंग कर उस तरफ बढ़ने लगा दस मिनट बाद जीप के इतना निकट पहांच गया कि अगर चाहे तो खड़ा होकर दो तीन लंबे कदमों में जीप को जा पकड़े सांस रोके वो जमीन पर पड़ा था दो सैनिक जीप से काफी दूरी पर एक दूसरे के विप्रेद दिशा में पहरा दे रही थे एक सैनिक जीप से टेक लगाई खड़ा था जीप के अंदर से किसी के बोलने की आवाज आ रही थी कदाचित जीप के अंदर बैठा कोई व्यक्ति वायरलेस पर किसी से बात कर रहा था अगर हैरी वायरलेस पर होने वाली बात सुनना चाहता तो बड़े आराम से सुन सकता था जहां वो लेटा था वहाँ आवाज बिलकुल साफ आ रही थी किन्तो हैरी का दिमाग तो किसी और ही जगा चक्रा रहा था वो जानता था कि सुबा होने वाली है सारा वातावरन प्रकाश से जगमगा उठेगा अंधेरा उसके लिए जितना लाप धायक साबित हुआ है वो जानता था कि प्रकाश उससे कहीं ज्यादा खतरनाक साबित होगा इस अंधेरे का उसे भरपूर लाप उठाना चाहिए यही सोचकर अपनी कोहनियों के बल किसी साम की तरह पहरे पर खड़े अकेले सैनि की तरफ रेंगा पांच मिनट बाद हैरी ऐसी जगा पढ़ा था जहां वो सैनिक चेहल कदमी करता हुआ आया करता था सैनिक अपने नियमा नुसार टेहलता हुआ हैरी के करीब आता जा रहा था सैनिक ठीक, हैरी के पास जहां जम्प लगाने से पहले लिटा था। उसका बाया हाथ ढकन बन कर सैनिक के मुँपर चिपक गिया। दाया हाथ सर्थ की तरह लिप्टा था उसकी गर्दन में। सैनिक ने मचलने की कोशिश की चीखना चाहा। किन्तु बेचारा सैनिक। वो क्या जानता था कि वो किस जलात के पंजे में फसा है। हाथ ना सिर्फ मुँख के लिए धकन बन गिया। बल्कि सील बन धकन कहें तो ज्यादा बेहतर है। उसके कंड से निकली चीख के बाहर निकलने का तो प्रशन ही दूर। हवा तक मुँख के रास्ते आवरगमन नहीं कर सकती थी। मचलने की कोशिश भी बेकार। गले में लिप्टी बाँ शेशनाग का कसाफ बन गई। सांस लेने की समस नसे बंद हो गई। तीन मिनट तक बिना ऑक्सीजन के फड़फडाता रहा वो। ऐसे जसे जल बिन मचली, फिर ठंडा पड़ गया, सारा भार हैरी के उपर पड़ गया, आत्मा के अभाफ में जिसम ठंडा पड़ चुका था, आंके बाहर को उबल चुकी थी। जब अच्छी तरह से हैरी को विश्वास हो गया, कि वो मोक्ष प्राप्ट कर चुका है, तो खदेर ता हुआ उधर ही ले गया, जिदर उसकी टॉर्च और गन पड़ी थी। दो मिनट तक हैरी ने अंधेरे में अपनी कारस्तानी की और तीसरे मिनट का श्री ग्रेश होते ही, वो बेधड़क जीप की तरफ बढ़ा, इस वक्त उसके जस्म पर उसी सैनिक के कपड़े थे, जिसके पास आकर उसने देखा, कुछ देर पहले जो इनसान जीप के अंदर बैठा, वायरलेस पर बाते कर रहा था, वो अब जीप से बाहर खड़े, दूसरे सैनिक से कुछ बात चित कर रहा था, उसे आता देख, उनमें से एक बोला, क्या बात है हमीद, हैरी समझ किया, कि जस आदमी से उपर वाले को बात चुका है, उसका नाम हमीद था, उसकी बात का कोई जवाब दिये बिना, हैरी ने आगे बढ़ कर जीप के अंदर देखा, वो खाली पड़ी थी, क्या बात है हमीद, जवाब क्यों नहीं देते, उसी सैनिक ने फिर पूछा, अभी देता हूँ, अरे तुमारी आवाज मेरी नहीं, अपने जीवन के आखरी पल में सिर्फ इसकी आवाज सुनो, कहने के साथ हैरी ने दो बार ट्रिगर दभा कर, गन को छींकने के लिए मजबूर कर दिया, गन से निकली गोलिया, उन दोनों के लिए मौत का परमिट बन गई, कुछ सोचने और समझने की असफल को होकर इश्वरपुरी की तरफ दोड़े, उधर दूर खड़ा सैनिक, गन की आवाज सुनकर सतर्ख हुआ, लेकिन तब तक तो हैरी उस तरफ घूम कर एक और फायर कर चुका था, गोलियो सैनिक की राइफल पर लगी, राइफल को इतनी जोर से जटका लगा, कि कुंदा उस ने उठना चाहा, लेकिन उसने महसूस किया, किसी का भारी बूट उसकी चाती पर रखा है, एक गुर्राती सी आवाज उसके कानों में पड़ी, अपने सातियों में से सर्फ तुम हो, जो दुनिया को देख सकते हो, शेश उपर पहुंच चुके हैं, अगर तुम भी मौत से कुष्टी लड़ने की कोशिश करोगे, तो ये गन तुम्हें भी उनी के पास पहुंचा देगी, जाहिर है, सैनिक मरना नहीं चाहता था, धीला पड़ गया, लेकिन हाँ, इस बात पर उसे घोर आश्रे हो रहा था, कि दुश्मन जिन की तरह, अचानक कहां से प्रकट हो ग अनुबफ हो रहा था, उसने देखा, इस साई के हाथ में एक गन भी थी, अभी वो कुछ बोलना ही चाहता था, कि गन की नाल बड़ी जोर से उसकी पसलियों में पड़ी, हडियां तक चर मराकर रह गई, साथी आवाज, बचना चाहते हो तो जो मैं पूछूं, उसका जवा हिंदुस्तान का बॉर्डर यहां से कितनी दूर है, उसका पहला सवाल, ज्यादा नहीं, बस थोड़ी ही दूर, चलो, वो उसकी सीने से पैर हटा कर बोला, हाथ उपर उठा कर जीप की तरफ चलो, और ऐसा ही हुआ, सैनिक हाथ उपर उठाए आगे आगे चल रहा था, और उसकी पसलियों से गन सटाई, हैरी, जीप के पास जाकर जब उसने अपने दो साथियों की लाशे देखी, तो अपने रेड की हटी में सिहरन सी महसूस हुई, वो समझ किया, कि उसको कवर करके चलने वाला व्यक्ति, किसी भी इनसान को पलक जपकते ही मार देने में अभ्यस है, हैरी की गुर्राहट, ड्राइविंग सीट पर बैट कर, जीप स्टाट करो, और बॉर्डर की तरफ चलो, बेचारा सैनिक, बेरंग लिफाफे की तरह मजबूर, मरता क्या ना करता, ये हुकम भी माना, वो ड्राइविंग सीट पर बैठा, हैरी पसलियों से गन सटाई ब किसी भी तरह की चलाकी, तुम्हारी मौत से कुष्टी बन सकती है, बिना कोई हरकत करे, सही रास्ते पर जीप ले चलो, ऐसा ही हुआ भी, मुश्किल से दस मिनुट जीप, कच्चे रास्ते पर चली, इसके बाद सडक पर आ गई, अब जीप सडक पर एक तरफ दौड जगे पत्रों को पढ़ कर, हैरी ने जान लिया, कि बॉर्डर की तरफ ही बढ़ रहे हैं, ये जानने के बाद, हैरी ने राहत की एक लंबी सांस ली, बोला, जितनी तेस चला सकते हो, चलाओ, और वाके उस सेपाही ने जीप इतनी तेस चलाई, कि हवा से बाते करती नजर आने लगी, अभी वो बॉर्डर से करीब पांच मेल इधर ही थे, कि अचानक जीप में रखा वायरलेस, पिक पिक करने लगा, हैरी ने चौंक कर वायरलेस की तरफ देखा, गाडी रोको, उसने सैनी को आदेश दिया, हुको मिलते ही उसने जोर से ब्रेक पैडल दबाया, च बाते करो, अगर कोड में गडबड का कोई भी सन्देश देने की कोशिश की, तो अपनी जान बचाने की तुम्हारी अब तक की कोशिश पर पानी फिर जाएगा, चलो कामते हातों से सैनीक ने वायरलेस आन किया, और बोला, मिस्टर डेंजर स्पीकिंग, धाए, इधर सैनीक के मुँसे उप्रोक चप निकले, उधर हैरी की गणने चीक कर, उसे मुफ में इश्वर पुरी का टिकेट थमा दिया, गोली सैनीक के भेजे को फोर्ती हुई निकल गई थी, एक ही पल में जीता जाकता सैनीक लाश में बदल चुका था, बड़ी जोर से ठोकर मार कर, उसने सैनीक के लाश को जीब से बाहर फैंक दिया, और खुद वायरलेस सेट पर जुका, दूसरी तरफ से आवाज आ रही थी, हलो, हलो, क्या हुआ, ये गोली की आवाज कैसी थी, हलो, बहुत देर से ये सैनीक अपनी जान बचानी की कोशिश कर रहा था, वो किसी शेर की भांती वायरलेस पर चीखा, तुमने इसकी सारी मेहनत पर पानी फिरवा दिया, तुमसे बात करते वक्त, तुमें खत्रे की सूचना देने के लालच को नहीं दबा सका, औ आपनी इस गलती की वज़ा से मारा गया बिचारा, अब जब तुम इतना सब जान ही गए हो तो, कान खोल कर सुनो, इस वक्त जीप तुम्हारे दुश्मन के कबसे में है, इस जीप में मौजूद तुम्हारे सारे आत्मी मारे जा चुके हैं, कौन हो तुम, ओ, अभी नाम भी बताना पड़ेगा, हैरी, ऐसे लेचे में कहा जैसे बोलने वाला, कन्फर्म करना चाहता हो, येस, उसने पूरी मस्ती में कहा, पूरा नाम हैरी आमस्ट्रॉंग, मैं पाकिस्तानी सीक्रिट सर्विस का चीफ बोल रहा हूँ, ओ, वो कुछ और मस्ती में आ किया, मेरी फ पाकिस्तान से निकल नहीं पाओ के, खुद को जिन्दा रखना चाहते हो तो, मैं इस वक्त पाकिस्तान में नहीं, आजाद कश्मीर में हूँ, मिस्टर चीफ, उस आजाद कश्मीर में जिसे तुम केवल नाम के लिए आजाद कहते हो, कश्मीरियों को बेवकुफ बनाने के लिए आजाद कहते हो असल में तुमने धर्ती के इस स्वर को गुलाम बना रखा है अपनी आँखों से देख रहा हूं मैं चप्पे चप्पे पर तुम्हारे सैनिक फैले हुए हैं मगर ये सैनिक अब मुझे तुम्हारे पाकिस्तान की सीमा में रोक नहीं पाएंगे बहुत जल्दी मैं बॉर्डर क्रॉस करके हिंदुस्तान पहुंच जाओंगा उस देश में जस देश के प्रधान मंत्री के खिलाफ तुमने भयानक साजिश रची है हमारी कुछ समझ में नहीं आ रहा तुम कहना क्या चाहते हो वही कहना चाहता हूँ मिस्टर चीफ जो पूरे एक हफ़ते चावनी नंबर 62 की कैद में रहकर जाना है और ये भी जानता हूँ कि अब तुम मुझे जूटा साबित करने की कोशिश करोगे दुनिया को ये बताने की कोशिश करोगे कि हैरी विकास का दोस्त है इसलिए पाकिस्तान पर जूटा आरोप लगा रहा है मगर शायद तुम भूल रहे हो हैरी या विकास को किसी का समर्थन जुटाने की जरूरत नहीं पड़ती हमें अपनी लड़ाई अकेले लड़नी आती है बले ही सारी दुनिया हैरी को जूटा समझती और कहती रहे मगर ये वादा है मेरा तुमसे तुम्हारी साजिश के पर खच्चे उड़ा कर ही दम लूँगा अंतिम शब्द कहते कहते हैरी का चेरा भबकने लगा था थोड़ा संबल कर बोला मैं जानता हूँ तुम ये वारता इसलिए लंबी करना चाहते हो ताकि मुझे बातों में उलजा कर मेरी दिशा और दूरी जान सको मगर नहीं चीफ महादिय अपनी इस कोशिश में भी काम्याब नहीं हो सकोगे तुम कहने के साथ एक जटके से उसने वायरलेस आफ कर दिया उस वक्त विकास की कार डी एम हाउस के गेट पर ही थी जब उसके डैश बोर्ट पर रखा विजे का मुबाईल बच उठा उधर ड्राइविंग सेट पर बैठे विकास ने लोहे वाला विशाल गेट खुलवाने के लिए हॉर्ण बचाया इधर कंडक्टर सेट पर बैठे विजे ने हाथ बढ़ा कर मुबाईल उठाया उसके स्क्रेन पर स्पार्ट कर रहे नंबर को देखा उस नंबर को वो पहचान नहीं सका फिर भी आउन करके कान से लगाता हुआ बोला येस मुझे मिस्टर विजे से बात करनी है दूसरी तरफ से एक मरदानी आवाज उपरी बड़े खुश नसीब है आप जो उनी से बात कर रहे है ओ, मिस्टर विजे ही बोल रहे है कहा ग्या मिस्टर विजे हम आपसे मिलना चाहते है पर हमें भी तो पता लगे प्यारे कि हम से मिलने की खुश रखने वाले तुम हो कौन मैं राशनगर का ही डियम बोल रहा हूँ मिस्टर विजे, अजीत अवस्थी ओ, विजे को चौंक जाना पड़ा वैसे तो हम है ही कुछ इतनी पांची हुई वस्थू कि लोग अकसर हमसे मिलने के लिए फड़ फड़ाते रहते हैं मगर सवाल ये है, तुम क्यों मिलना चाहते हो वो सब मैं मिलने पर ही बता पाऊंगा कब मिलना चाहेंगे अगर आप टाइम दे तो अभी लोहे वाले गेट को खुलते देखकर विजे ने पूछा कहा जहां आप बुलाएं, मैं आने को तयार हूँ अब गाड़ी ड्राइव वेपर दौरती हुई पोर्च की तरफ बढ़ रही थी विजे ने कहा हमारा मतलब बी-म हाउस से है मगर आप यहां क्यों आएंगे मिलना हम आप से चाहते हैं जहां आप बुलाएं, हम आने को तयार हैं तुम तो केवल आने को तयार हो प्यारे मगर हम पहुँच चुके हैं कहा तुम्हारे रिसेप्शन पर क्या बात कर रहे हैं आप दूसरे तरफ से हकलाहट से उभरी हम जब बात करते हैं तो वो गधे की लाग से भी ज्यादा वसनी होती है डी-म प्यारे कहने के साथ विजे ने जेब से अपना विजिटिंग कार्ट निकाल कर रिसेप्शनिस्ट को देते हुए फोन पर कहा हमारा कार्ट तुम तक पहुँचने वाला है हाँ हद कर रहे हैं आप आखिर आखिर ऐसा कैसे हो सकता है की दूसरी तरफ से वो हैरत प्रकट किये चला जा रहा था जबकि इधर विकास भी चौके बगैर नहीं रह सका जब तक विज़े ने डियम प्यारे शब्द इस्तेमाल नहीं किया था तब तक वो भी नहीं समझ सका था विज़े किस से बात कर रहा है फोन पर चल रही बातों पर खास ध्यान भी नहीं दिया था उसने विजे के अंतिम शब्द विकास को ही नहीं उस रिसेप्शनिस्ट को भी बुरी तरह चौंका गए जिसके हाथ में विजे का कार्ट था हम तो जिन है प्यारे विजे फोन पर कह रहा था याद करो और हासिर तब ही एक जटके से वो दर्वासा खुला जिस पर अजीत अवस्थी डी-म लिखा था वो मॉबाइल जिसके जरिये वो विजे से बात कर रहा था चेहरे पर हैरत के अस सेमित भाफ लिए वो सामने खड़े विजे को देख रहा था जबकि विजे के होंटों पर मुसकान थी बड़ी ही दिल्चस्प मुसकान वो अजीत अवस्थी की तरफ बढ़ता हुआ फोन पर बोला मेरे खयाल से अब हमें अपने मॉबाइल्स की बैटरियों का भटा बिठाने की कोई जरूरत नहीं है फोन पर ही बता चुके हैं प्यारे विजई दग्रेट कहते हैं उस जिनको जो याद किया जाते ही अपने आका के सामने हासिर हो जाता है कहता हुआ विजई अवस्थी के नस्दी सिर्ट झुकाता हुआ बोला हुकम मीरे आका बौकलासा गया अवस्थी काफी देर तक तो वो खुद को नियंत्रित ही नहीं कर सका नियंत्रित हुआ तो उन्हें अपने साथ आफिस में ले गया वहाँ पहांच कर भी चैन नहीं पड़ा उसे बोला नहीं यहां नहीं हम ड्रॉइंग रूम में बैट कर आराम से बाते करेंगे आईए चाहे जहां बैट कर बाते कर लो प्यारे चाहो तो खड़े खड़े भी बाते कर सकते हो हमारी सेहत पर कोई फर्ट पढ़ने वाला नहीं है कहता हुआ विजे उसके पीछे बढ़ किया डियेम के आफिस और रेजिडेंशिल एरिया के बीच एक दर्वासा था उसे पार करके जब वे ड्राइंग रोम में पहुँचे तो अजीत अवस्ती ने थोड़ी उंची आवास में पुकारा निशा एक करन्य दर्वाजे पर पड़ा पर्दा हटा कर निशा ड्राइंग रोम में आई ये मेरी पतनी है निशा अवस्ती अजीत ने कहा और निशा ये मिस्चर विजे है वही जिनका मैंने तुमसे जिक्र किया था और ये मिस्चर विकास है जाने क्यों उनका परीचे पाते ही निशा के चेहरे पर हवाईया उड़ने लगी कुछ देर तक वो उन्हें यूँ देखती रही जैसे किसी अज्यात ताकत ने नजरों को उनके चेहरों पर चिपका दिया हो फिर पलट कर अजीत की तरफ देखती हुई बोली तो तो आपने इन्हें यहां बुला ही लिया मैंने तुमसे कहा ही था स, सोच लीजिए विजे विकास ने मैसूस किया उसकी आवास काम प्रही थी क्या उस सबसे कोई फाइदा अपना सेंटेस उसने खुदी अधूरा छोड़ दिया था सोच चुका हूँ अजीत ने कहा हमें भले ही नुकसान हो जाए मगर शायद देश का कोई बहुत बड़ा नुकसान होने से बच जाएका और व्यक्तिगत नुकसान देश के नुकसान के सामने कोई एमियत नहीं रगता कुछ कहने के लिए निशा ने मूँ खोला मगर उस से कोई आवास नहीं निकल सकी आपस में ही पहेलियां बुझाते रहोगे डियम प्यारे या कुछ कहोगे भी पहले आप बताईए अजीत ने कहा आप हमसे क्यों मिलना चाहते थे हम तुमसे तुमसे किस ने कहा हम तुमसे मिलना चाहते थे वो तो बस तुमने याद किया और हम हाजिर हो गए ऐसा नहीं है मिस्टर विजे कम से कम अप मैं समझ सकता हूँ जब मैंने आप से मुबाइल पर संपर्ख स्थापित किया तब आप DM हाउस में दाखिल हो चुके थे जाहिर है आप मेरे फोन से पहले ही मुझसे मिलने आ रहे थे वही जानना चाहता हूँ आप मुझसे किस लिए मिलने आ रहे थे अगर तुम पहले हमारी ही चोंच खुलवाने की जित पर अड़े हो तो इस छोटे से बात पर क्यों तुम्हें नारास करे सो चोंच खोल रहे हैं विजे ने कहा हम तुमसे हर शरन शास्त्री के बारे में कुछ जानकारिया लेने के लिए मिलना चाहते थे हाँ हर शरन शास्त्री के बारे में अजीत और निशा एक साथ चौंके डियम होने के नाते शायत ये बात तुम्हारे संग्यान में आ चुकी होगी कि विधायक जी खुदा को प्यारे हो चुके है ज, जी हाँ, म, मगर हम से आप उसके बारे में क्या जानकारी लेना चाहते थे राश्नगर के डी-म की गद्धी पर तुम्हें उसी ने बेठाया था ना आपको ये जानकारी किस ने दी काले चोर का नाम सुना है कभी शहर के सारे काले चोर अपने याडी है ज, जी, मैं कुछ समझा नहीं जरूरत समझने की नहीं है डी-म प्यारे हमारे सवाल का जवाब देने की है विजे अपनी सदा बहार टोन में कहता चला किया राश्नगर के डी-म की कुरसी तुमें हर्शरन शास्त्री की क्रिपा से ही मिली थी या नहीं हाँ, अवस्ती की आँखे शुन्य में स्थेर हो गई मिली तो थी उसके और तुम्हारे बिच क्या टांका भीडा था टर टांका गुरू का मतलब है आपका उनसे क्या संबन था विकास ने पूछा कोई खास संबन नहीं था बस यही यह सुनकर उसके पास पहुँच गए थे कि वर्टमान सरकार में उसकी काफी चल रही है वो जो काम कहत चाहता है सरकार से करवा लेता है भैरवी देने की कोशिश मत करो प्यारे डी-म की कुरसी ऐसी नहीं होती जिस पर हर्शरन शास्त्री जैसे नेता किसी बगैर खास जान परचान के आईए एस को बिठा दे आम तोर पर ये कुरसी नेता अपने खास ही चहेते को देता है कै तो आप ठीकी रहे हैं मिस्टर विजे हम जब कहते हैं तो ठीकी कहते हैं प्यारे और इसी बेस पर पूछने आए हैं तुम हर्शरन शास्त्री के खास चहेते क्यूं थे और जब खास चहेते थे ही तो उसके लाइफ के बारे में भी कुछ खास जानकारियां रखते होंगे हम यहां यह उमीद लेकर आए हैं कि तुम उन खास जानकारियों पर अपने ज्यान का प्रकाश डालोगे ताकि हमें उसकी हत्या के कार्णों और हत्यारे को खोशने में सुविदा हो हर्शरन शास्त्री जी बहुत ही घटिया नीच और कमीना आदमी था कहते कहते अजीत अवस्ती के चहरे पर नफरत का सैलाब उमर पड़ा ऐसे ऐसे लोग पॉलिटिक्स में आ गए हैं कि बगवान ही जाने इस देश का क्या होगा विजे विकास हैरान रह गए विजे ने तो कैबी दिया कमाल कर रहे हो प्यारे जिसने तुमें डियम की कुरसी दी उसके बारे में इतने उच विजार हैं तुम्हारे छीकी कहा था आपने जुनोनी अवस्ता में अवस्ती कहते चला किया पॉलिटिशिल्स ऐसी कुरसियां या तो चहेतों को देते हैं या भरपूर कीमत वसूल करते हैं हम यही सोचकर हर शरन शास्त्री के पास पहुंचे थे कि वो जो भी कीमत मांगेगा हम देंगे मगर अजीत अवस्ती की जुबान लड़ खड़ा गई विजे ने बहुत ध्यान से उसके चहरे पर खदकते लावे को देखते हुए पूछा मगर क्या उसने ऐसी कीमत मांगी और हमें अपने जाल में फसा कर वसूल भी की कि हमारा अस्तित्व बिखर कर रह किया बात भेजे में घुसी नहीं प्यारे ऐसी क्या कीमत वसूल की उसने अजीत ने एक नज़र निशा को देखा निशा के चहरे पर वेदना के अजीब से भाव थे आँखों ही आँखों में उनके बेच कुछ बाते हुई फिर अजीत अवस्ती सब कुछ बताता चला गया सब कुछ जब वो ये बात बता रहा था कि हर्शरन शास्त्री ने किस शड्यंत्र के तहत उसे मजबूर करके निशा को हासिल किया तब उसके चहरे का तमाम लावा विकास नाम के लड़के के चहरे पर इकठा हो चुका था अवस्ती अभी बोल ही रहा था जबकि विकास उसकी बात काट कर गुर्राता चला गया अगर सुभाष और भगत सिंग के देश की बाग ढोर ऐसे ही पॉलिटीशन के हाथों में पहुंच चुकी है तो तो अब इस देश को बचाने का केवल एक ही रास्ता है चुन चुन कर हर शरन शास्त्री जैसे लोगों को गोली से उड़ा दिया जाए और मैं तो कहता हूँ जिन्दा तुम जैसे बुजदिल लोगों को भी नहीं छोड़ना चाहिए मिस्चर अवस्ती जो लोग ऐसी कीमत पर पद हासिल करते हैं उन्हें चुलू भर पानी में डूप कर मर जाना चाहिए अरे तुम्हें तो उसी वक्त हर शरण शास्त्री की लाश बिचा देनी चाहिए थी जी तो यही चाहा था विकास अजीत अवस्ती के दान्त भीशते चले गए जुनून बन कर जहन में तुफान तो कुछ ऐसा ही उठा था मगर उसने ठीकी कहा था उस वक्त अगर मैं उसकी बात नहीं मानता तो जेल चला जाता मेरे जेल जाने का मतलब था निशा का असहाई रह जाना असहाई निशा किसी तरह खुद को उस राक्षश से नहीं बजा सकती थी इसलिए तुमने अपनी पत्नी को उसके हवाले कर दिया वा बहुत खूब ताकि उसे उसके कर्तूत का मज़ा चखा सकूँ क्या मतलब उसे मैंने ही मारा है तत तुमने विकास के साथ विजे भी चौंक पड़ा फिर विकास ने कहा ठीक किया यही करना चाहिए था तुम्हें ऐसे लोगों की यही एक मात्र सजा है मगर लेट किया तुम इतने लेट क्यों हुए मिस्चर अवस्थी क्यों नहीं तुमने उसे उसके इरादे में काम्याप होने से पहले लुड़का दिया बता चुका हूँ उस वक्त सारे हालात उसकी मुठी में थे चाकर भी कुछ नहीं कर सकता था मैं उल्टा जेल चला जाता डरा में जेल जाने से नहीं था डरा था अपने बाद निशा के असहाई रह जाने से जेल जाने से डरा होता तो इस वक्त आपको ये सब नहीं बता रहा होता जानता ही हूँ जेल तो अब जाना ही होगा मुझे नहीं तुम्हे कोई जेल नहीं भेज सकता विकास ने विजे की तरफ देखते हुए द्रिर्टा पूर्वक कहा मैं खड़ा हूँ तुम्हारे साथ जवाब में कोई कुछ नहीं बोला इसलिए अजीब सा सननाटा चाकिया उत्तेशना से भरपूर अजीब सा तनाफ पूर्ण सननाटा प्यारे अजीत अवस्ती विजे की आवाज पर वहां के उत्तेशनात्मक महौल का कोई असल नहीं था बात मधुमक्की की तरफ भिन बिनाती हुई मेरी खोपड़ी के चारो तरफ घूम रही है मगर भेजे में नहीं उतर पा रही अगर तुमें जेल जाने का डर नहीं था तो सरेयाम सबके साब ने शास्त्री को गोली से क्यों नहीं उड़ा दिया क्यों तुमने उसकी हत्या इस तरह की कि वो एक्सिडेंट नजर आई इससे तो जाहिर होता है कि तुम उसकी हत्या के इल्जाम में फसने से बचना चाहते थे ठीक कहा आपने सोचा मैंने यही था कि उसे खत्म भी कर दूँ और बचा भी रहूँ एक काम हत्यारे की तरह कोशिश मेरी यही थी मगर यहाँ आने के बाद निशा से बात करने के बाद मेरे विचार बदल गए कारण मैंने शुरू से उसके गाड़ी को हिट करके हत्या का प्लैन बनाया था ताकि लोग उसे एक्सिडेंट समझे इस इताक में मैं अपनी वाली गाड़ी सहित उसके पीछे लगा हुआ था पीछा करता करता उस सड़क पर पहुँचा जिसके साथ बहती नदी से आप लोगों को उसके गाड़ी मिली पीछा करने के दर्मियान मैंने देखा था एक क्वालिस से तीन चार गुंडों ने एक जत्मी व्यक्ति को उसके एस्ट्रीम में ट्रांसफर किया उस वक्त उसने काफी दूर होने के कारण मैं जत्मी व्यक्ति का चेहरा नहीं देख पाया था केवल इतना ही देख सका कौालिस उस व्यक्ति को एस्ट्रीम में ट्रांसफर करके शहर की तरफ लॉट आई जबकि एस्ट्रीम पाकिस्तानी बॉर्डर की तरफ बढ़ी मुझे शास्त्री से मतलब था इसलिए एस्ट्रीम के पीछे लगा बॉर्डर से पहले बेरियर पर तैनात पुलिस वालों ने उसे रोका ज़रूर मगर जाने उनसे उसने क्या बाते की पुलिस वालों ने एस्ट्रीम की तलाशी लिए बगैर जाने दिया मैं भी पुलिस वालों की पुलिस वालों को अपना परीचे देने के बाद बेरियर क्रॉस कर किया वो एस्टेम सहीद सीधा बॉर्डर पर पहुँचा वो ऐसी जगा थी जहां आर्मी का कोई जवान तैनात नहीं था वहां पाकिस्तान की तरफ से आई हुई एक गाड़ी पहले से खड़ी थी जखमी व्यक्ति को एस्टेम से उस गाड़ी में ट्रांसफर किया गया वो गाड़ी पाकिस्तान की तरफ चली गई एस्टेम वापिस लोटी मैं इससे ज्यादा कुछ नहीं समझ सका कि किसी जख्मी व्यक्ति को पाकिस्तान पांचाया गया है समझने की कोई खास कोशिश भी नहीं की क्योंकि दिमाग केवल और केवल अपने लक्षय में उल्जा हुआ था लक्षय था शास्री का खात्मा और मेरे हिसाब से मौका सुनहरा था अते पुलिस बेरियर पार करने के कुश देर बात ही मैंने उसके अस्चीम को हिट किया वो नदी में जा किरी अपना काम करके मैं आराम से यहां आ किया सब कुश निशा को बताया सुनकर वैसा ही सुकून मिला मुझे जैसा कि किसी मा को अपने बच्चे के हत्यारी की लाश को देख कर मिलता होगा बहुत देर से खामोश खड़ी निशा कहती चली गई बलकि गर्फ हुआ ये सोच कर कि मैं एक ऐसे पती की पत्नी थी जिसने पूरे हौसले के साथ अपनी पत्नी की इज़त लूटने वाले का खात्मा किया यहां आने के बात मुझे पता लगा एक कौालिस में सवार कुछ लोगों ने मुहम्मद इक्राम सहब का किड्नैप कर लिया है अजीत अवस्ती कहता चला किया एक ही जटके में सारी बात मेरी समझ में आती चली कई हर्शरन शास्त्री, जलील और कमीना ही नहीं, देश द्रोही भी था यकीनन वो सब किसी बड़े शद्यंत्र के तहत हुआ है किसी ऐसे उद्देश्य के साथ, जिससे हमारे देश को कोई बहुत बड़ा अहित होने वाला है उस वक्त मुझे अफसोस हुआ, मैं क्यों उस व्यक्ति को नहीं पहचान सका यदि पहचान लेता, तो मैं इक्राम सहब को पाकिस्तान नहीं पहुँशने दे सकता था चाहे जो होता, उसी जगा शास्त्री को खत्म कर डालता और इक्राम सहब को वापिस ले आता मगर अब पश्ताने से क्या होने वाला था तब मैंने फैसला किया, शास्त्री की हत्या के इर्जाम में फस्ता हूँ, तो फस्ता रहूँ मगर इस खबर को सही शक्स तक जरूर पहुँचाऊंगा कि इक्राम सहब को पाकिस्तान पहुँचा दिया गया है निशा ने कोई विरोध नहीं किया, किवल इतना ही कहा अगर आप देश के लिए जेल जाने को तयार हैं, तो मैं भी सदियों तक आपके जेल से बाहर आने का इंतिसार करूंगी तब मैंने आपको सब कुछ बताने का फैसला किया, इसलिए फोन किया था सब कुछ आपको बता दिया है, मुझे जेल जाना है, तो भले ही चला जाओ, मगर उमीद है ये सब आपकी नौलिश में आने के बाद इस देश के खिलाफ पाकिस्तान द्वारा रचा गया कोई शड्यंत्र काम्याप नहीं होगा अजीत अवस्ति की बात पूरी होने के बाद ड्राइंग रोम में एक बार फिर सननाटा पसर किया ये सननाटा पिछले सननाटे की तरह तनाफपूर नहीं था, बल्कि इस सनननाटे में अजीब सी शांती थी विजे ने एक नजर विकास की तरफ देखा फिर अजीत अवस्थी के कंदे पर हाथ रखकर बोला इस बात को हमेशा हमेशा के लिए भूल जाओ मिस्टर अवस्थी कि हर शरन शास्त्रे की एस्चीम को तुमने हिट किया था ऐसे देश बक्त लोग देश में कम बची हैं जो अपनी जान तक को दाव पर लगा कर देश का भला चाहते हों और में देश के ऐसे ही एक और बेटे को चीन नहीं सकता जो कुछ हमें बताया भूल कर भी वो कभी किसी और को मत बताना कहने के बाद विजे मुडा और तेज कदमों के साथ दर्वाजे की तरफ बढ़ गया उसके चंद शब्दों का अर्थ समझते ही निशा उसके पीछे लपकी दौड कर उसके कदमों में गिर गई बुरी तरफ फोट फोट कर रो पड़ी थी वो बोली आप महान है विजे भाईया आप महान है विजे ने उसके दोनों कंदे पकड़े उठा कर अपने सामने खड़ा करते बोला मैं तो जोकर हूँ निशा बेहन हमेशा जोकर ही रहूँगा महान तो ये है ये साला दिल जला मैंने इसकी आँखों में देख लिया था कि ये क्या चाहता है वही किया है उससे ज्यादा कुछ भी नहीं विकास का जी पहली बार चाहा अपने विजे गुरु को वो चूमता चला जाए सूर्य देव ने अभी दर्शन नहीं दिये थे मगर पूर्वी गगन की मांग में मानुस सिंदोर भरना शुरू हो गया था ये नजारा अमरीक सिंग को बहुत पसंद था रात को दो बजे सोने के बावजूत वो सुबह पौने पांच बजे उठ जाता कारण केवल ये नजारा ही था उठने में अगर पंदरा मिनट भी लेट हो जाता तो दो उँचे उँचे पहाडों के बेट से सूर्य जांकने लगता उसकी रश्मिया सीधी अमरीक सिंग की आँखों में पढ़ने लगती और ये नजारा उसे बिलकुल पसंद नहीं था ऐसा होते ही वो अपने तंबो में लौट जाता अमरीक सिंग मेजर अमरीक सिंग पिछले एक महीने से वो चौकी नंबर सेवन का इंचाश था पंद्रा जवानों की टुकडी के साथ वही तैनाथ था पहार की चोटी पर वहां जहां पहुँशने का कोई जमीनी रास्ता नहीं था कम से कम हिंदुस्तान की तरफ से वहां केवल हवाई मार्क से ही पहुँचा जा सकता था उसकी टुकडी के लिए ब्रेकफास, लंच और डिनर भी हवाई मार्क से ही आता था इसके लिए हेलिकॉप्टर को हर रोज वहां के तीन चकर लगाने पड़ते थे ठीक सामने इसी पहार जितना उंचा एक दूसरा पहार था उसकी चोटी पर स्थित थी पाकिस्तानी चौकी मगर राश नितिग्या गले कहां मिलने देते थे उन्हें जहां वो गले मिल सकते थे अर्थात वो दर्रा थो मानो बॉर्डर मन चुका था हिंदुस्तानी उसे पार करके सामने वाले पहार की चढ़ाई शुरू नहीं कर सकते थे उसी तरह पाकिस्तानी इस पहार की चढ़ाई शुरू नहीं कर सकते थे दोनों हुक्मरानों का हुक्म था ऐसा करने वाले को फोरण गौली मारती जाए गौलियां तो दोनों चोकियों के बीच वैसे भी चलती रहा करती थी कोई टाइम नहीं था उस आतिश बाजी का चाहे जब शुरू हो जाती दोनों तरफ के सैनिकों का मकसद एक ही था दुश्मन को ये बताना दर्रा क्रॉस करने की कोशिश मत करना हम सजग है दोनों ने कई बार एक दूसरे की चौकी कबजाने की कोशिश भी की थी अनेक सैनिक मारे भी गए थे पर अंतुस थाई रोप से कभी कोई दूसरे की चौकी पर काभिश नहीं कर सका अमरीक सिंग को तैनात करते वक वहां का नक्षा दिया गया था उस नक्षे के मुताबिक पाकिस्तान के तरफ से उनकी चौकी पर जमीनी मार्क से पहुंचा जा सकता था इसलिए उस चौकी को मेंटेन रखने के लिए पाकिस्तान को उतना खर्चा नहीं करना पड़ता था जितना इस चौकी को अपनी बनाई रखने के लिए भारत को करना पड़ता था दोनों तरफ के सैनिक पहाड की चोटियों पर्तने एक दूसरे के तंबू को बड़े आराम से देख सकते थे इस वक्त भी पाकिस्तान तंबू अमरीक सिंग की आँखों के ठीक सामने थे परन्तो उसका ध्यान उधर नहीं था उस नजारे में जो उसकी आँखों को सुकुन पहुचाता था पूर्वी गगन की मांग में भरे सिंदूर का रंग गहरा होता जा रहा था अमरीक सिंग समझ सकता था सूरजदोरों पहाडियों के बेट से सिर निकालने की कोशिश कर रहा है अभी वो उसी नजारे में खोया हुआ था कि अचानक धडाम धडाम मुकमल पहाडियां जोरदार धमाके की आवास से दहल उठी पलग जपकते ही अमरीक सिंग वहां लेट गया जहां खड़ा था वही क्रिया उन पांच सैनिकों ने भी की थी जो पहाड के पांच स्पार्ट्स पर शिफ्ट ड्यूटी के तहत पहरे पर थे स्वभाविक रोप से सब की नजरे ही नहीं गने भी दुश्मन की चौकी की तरफ घूम गई उन्हें लगा आज दुश्मन ने आतिशबाजी के लिए भोर का समय चुना है मगर नहीं ऐसा नहीं था दुश्मन के तंबू पर नजर पढ़ते ही उन्हें चौक जाना पड़ा उसमें आग लग चुकी थी धूंदू करके जल रहा था पाकिस्तानी चौकी का तंबू भारतिय चौकी के तंबू में सोय सैनिक भी धमाके की आवास के साथ जाग गए हट बढ़ा कर उठे सबसे पहले हाथ अपनी गणों पर गए फिर रेंगते हुए बाहर निकले पाकिस्तानी तंबू जलता देखा तो उनमें से एक ने हैरत के साथ पूछा कर दिया सालों का काम तमाम नहीं यार हमने कुछ नहीं किया एक ने जवाब दिया तो क्या आपस में ही सिर्फ ओर बैठे एक दूसरे का ऐसा ही लगता है खामोश अमरीक सिंग ने कहा ये उनकी कोई चाल भी हो सकती है कईयों ने पूछना चाहा कैसी चाल मगर आर्मी रोल्जों ने अमरीक सिंग से ऐसा कोई भी सवाल पूछने की परमिशन नहीं देते थे सो सब खामोश रहे आँखे तम्बू से निकल रही आप की लप्टों पर केंद्रित थी एक और धमा का हुआ बारूत के कड़ों के साथ पत्थर भी हवा में सनना आई अमरीक सिंग बढ़ बढ़ाया कमाल है चौकी को हैंड ग्रिनेट से नश्ट किया जा रहा है सर एक सैनिक ने कहा आरोप शायद हम पर लगने वाला है अमरीक सिंग खामोश रहा तो सभी खामोश रहे असल में वो मामले को समझने की कोशिश कर रहा था अभी कुछ भी नहीं समझ पाया था कि उस चोटी से फाइरिंग की आवासे आने लगी ऐसा लग रहा था जैसे वहां युद चल रहा हो धुआ छटा तो देखा एक पाकिस्तानी सैनिक तेजी से सामने वाले पहाड का धलान उतर कर दर्रे की तरफ दौड रहा था क्या हुकम है सर एक भारतिय सैनिक ने पूछा मार दे सालिको नहीं अमरीक सिंग ने कहा अभी ऐसा कुछ नहीं करना उसके हाथ में सफेद जंडा है आपने खुद कहा था सर दुश्मन कोई चाल चल रहा हो सकता है इससे पहले कि अमरीक सिंग कुछ कहता सामने वाले पहाड की चोटी पर दो पाकिस्तानी सैनिक नजर आई अपनी गनों से उन्होंने सफेद जंडे वाले पर गोलियां बरसा थी शायद कोई गोली उसे लग भी गई तभी वो एक चीक के साथ धलान पर गिरा और फिर दर्रे की तरफ लुड़कता चला किया दो में से एक सैनिक उसका पीछा करने के चकर में डलान पर दोड़ा धाई अमरीक सिंग की गन से शोला लपका निशाना सफेद जंडे वाले का पीछा करने वाला सैनिक था वो मू के बल डलान पर गिरा और एक पत्थर से उलचकर रुख गया एक सैनिक ने पूचा इसका मतलब शुरू हो जाएं सर हम इस अफेद जंडे वाले को बचाना है अमरीक सिंग ने स्पष्ट आदेश दिया हर उस शक्स को मार गिराओ जो उसे मारने की कोशिश करे लेकिन सर एक ने उसकी वर्दी को देखते हुए कहा लग तो वो भी पाकिस्तानी सैनिक रहा है वो जो भी है पाक सेना का दुश्मन है अमरीक सिंग बोला मुझे लगता है उनकी चौकी को उसी ने ध्वस किया है हमसे सरक्षन चाहता है कोई कुछ नहीं बोला बोलने का मौका भी नहीं था सामने वाली चोटी पर अब तीन सैनिक नजर आ रहे थे तीनों ने अपनी गनों का मुझ दर्रे में पहुंच चुके शक्स की तरफ घुमा कर खोल दिया हुकम तो मिल ही चुका था अमरीक सिंग से सो भारतिये गोलियां सामने वाले पहाड की तरफ चपटी एक किलाश ढलान पर लुड़की बाकी दोने जमीन से चिपक कर पोजिशन ले ली अब वो दर्रे में मौझूद शक्स को भोल कर भारतिये सेना पर गोली चलाने लगे थे जवाब इदर से भी बराबर दिया जा रहा था अब हालात ये थे कि दोनों पहाडों से एक दूसरे पर गोलियां चलाई जा रही थी और दर्रे में पहुंच चुका शक्स भारतिये पहाड पर चड़ने की कोशिश कर रहा था करीब एस मिनट की गोली बारी के बाद पाकिस्तानी पहाड पर नजर आ रहे दोनों सैनिक भी धेर हो गए सनाटा चा किया अब उदर से कोई गोली नहीं चल रही थी सफेद जंडे वाला का जंडा दर्रे में ही कहीं गिर किया था अब उसके पास उसके गन भी नहीं थी पहाड पर चड़ने की असफल कोशिश कर रहा था वो असफल इसलिए क्योंकि जखमी होने के कारण चड़ने में मुश्किल हो रही थी अमरीक सिंग ने एक नजर उस पर डाली दूसरी पाकिस्तानी पहाड की चोटी पर वहाँ सन्नाटा चाया हुआ था जैसे कोई जीवित ना बचा हो अमरीक सिंग ने पुनहे दर्रे की तरफ देखते हुए कहा मैं उसे लेकर आता हूँ सर एक सैनिक ने कहा मुम्किन है आपका पहला ही खयाल ठीक हो कोई चाल हो ये उन कमीनों की ऐसा भी तो हो सकता है कि आप ढलान पर उतरना शुरू करें और वो सामने से बको मत राना अमरीक ने उसकी बात पूरी होने से पहले ही गुर्राकर कहा ऐसी कोशिश उन्होंने की भी तो तुम सब किस लिए हो सब को साम सूंग गया अमरीक सिंग ने पुने कहा तुम मुझे कवर करोगे सबका एक ही काम होगा उसे धेर कर देना जो मुझ पर या उस पर निशाना सांधने की कोशिश करे जिसे लेने जा रहा हूँ सब चुप रहे गन संभाले अमरीक सिंग ने ढलान की तरफ रेंगना शुरू कर दिया नीचे जखमी शक्स भी उपर चड़ने की कोशिश कर रहा था कुछ तेर तक सब कुछ सामाने रहा कहीं कोई गड़बर नहीं हुई मगर अचानक पाकिस्तानी पहाड के चोटी पर एक साथ चार सैनिक नजर आए उनकी गने अमरीक सिंग की तरफ घूमी ही थी कि इधर से गोलियों की बाड उधर लपकी उदेश्य था उन्हें अमरीक सिंग पर गोली चलाने का मौका ना देना अब दोनों तरफ से गोली की वर्षा हो रही थी ढलान के मध्या में दोनों मिले अमरीक सिंग ने देखा उसे दो गोलियां लगी थी एक दाएं पैर की पिंडली में दूसरी बाएं कंधे में जिस्म पर भले ही पाक आर्मी की वर्दी हो मगर असल में वो अमेरीके थे जखमी होने के बावजूद बड़ी बहादुरी के साथ पहाड पर चड़ रहा था वो उस वक्त एक पत्थर से उसका हाथ फिसला था और वो पुने धलान पर लुड़कने वाला था कि अमरीक सिंग ने अपना पैर एक पत्थर के जड़ में फसा कर उसे गोत में संभाला अपनी मिश्टी आँखों को बंध होने से रोकने की कोशिश करते उसने कहा थैंक यू थैंक यू दोस्त कौन हो तुम अमरीक सिंग का पहला सवाल यही था उसने डोपती आवास में कहा हिंदुस्तानी का दोस्त वो तो मैं समझ गया मगर कुछ नाम भी तो होगा हाँ हैरी हैरी आम स्ट्रॉंग अमेरीकी हूँ मगर मगर क्या तुमारी बाहों में लग रहा है अपने भाई की बाहों में हूँ सो तो हो ही उधर कैसे फस गए कहानी लंबी है उसे छोड़ो वैसे भी पशली बातों को दोहराने से कोई लाप नहीं होगा मेरी मदद करना चाहते हो तो वो करो जो मैं चाहता हूँ क्या चाहते हो मुझे विजे विकास के पास पांचा दो कौन विजे विकास बले ही तुम ना जानते हो मगर राशनगर में उन्हें सब जानते हैं हैरी बड़ी मुश्किल से कह पा रहा था याद रखना केवल उनी के पास पहुँचाना मुझे और किसी के पास नहीं कहने के साथ उसकी गर्दन एक तरफ लोड़क गई अमरीक सिंग ने उसे जिन जोड़ा हैरी मिस्टर हैरी वो बेहोश हो चुका था हैरी हैरी मेरे यार बावक स्वर में कहने के साथ विकास उसकी तरफ लबका वो विकी कहते हुए कोशिश हैरी ने भी बिस्तर से उठने की की कोशिश क्यों उठी जो गया था वो जखमी होने के बावचूद वो बिस्तर से खड़ा हो गया था मगर पल भर के लिए भी खड़ा नहीं रह सका एक गोली तो उसकी पिंडली में ही लगी थी लड़ खड़ा कर गिरने ही वाला था की अबे संभल कर विज़ चीखा विकास ने लपक कर अपनी बाहों में संभाल लिया था बोला क्या कर रहा है गधे पीड़ा को पीते हैरी ने कहा यार इतने दिन बात सामने आए विकास उसे वापिस बिस्तर पर लिटाता हुआ बोला आर्मी वाले बता चुके हैं बॉर्डर क्रॉस करते वक्त तो दुश्मन की दो गोलिया चबा किया इस बार हैरी कुछ बोला नहीं केवल मुस्कुरा कर रह किया बहुती बहादुर लड़का है करनल की वर्दी पहने एक रॉबीले व्यक्ती ने कहा गोलिया निकल वाते वक एक अनस्थिसिया लेने से इंकार कर दिया बस एक ही धुन सवार थी इसके दिमाग पर ये कि मेरे यहां होने की सूशना विजे विकास में से किसी को दे दो और वही तुमने किया विजे बोला करना पड़ा कहने के साथ करनल हसा ना करता तो ये इसी हालत में आर्मी होस्पिटल से भाग कर सीधा आपके घर पहांचाता विकास ने पूछा क्या आप हमें जानते थे राशनगर में ऐसा कौन है जिसने आप दोनों का नाम ना सुना हो सो तो है विजे ने अपना सीना चौड़ा कर लिया उसामा बिन लादेन से कम कुख्यात नहीं है हम वैसे अमरीक सिंग ने इसके साथ भेजे अपने संदेश में कहा था बेहोशोते वक्त इसने एक ही प्रात्ना की थी ये कि मुझे राजनगर में विजे विकास के पास पहुंचा दिया जाए मगर मैंने आप लोगों को इंफॉर्म करने से पहले इसके जस्म से गोलिया निकालना मुनासिब समझा लेकिन हैरी विकास ने पूछा तू पाकिस्तान के कबजे वाले कश्मीर में पहुंच कैसे गया खुद नहीं पहुंचा पहुंचाया गया था किसने पहुंचाया हैरी ने जवाब देने के स्थान पर करनल की तरफ देखा कहा करनल सहब क्या आप कुछ देर के लिए हमें अकेला छोड़ सकते हैं ओ करनल हसा शायद तुम अपने दोस्स से कोई प्राविट बात करना चाहते हो आप समझदार है ओके कहने के साथ वो मुस्कुराया मुडा और अपने भारी बूटों से ठक ठक की आवास करता कमरे से बाहर निकल गया अब बताओ प्यारे विजे ने कहा किस्सा क्या है विकी हैरी ने विकास से कहा कमरे का दर्वाजा ही नहीं सारी खिड़कियां भी बंद कर लो ऐसा क्या बताने वाले हो तुम बताता हूँ पहले वो करो जो कहा है विकास ने वैसा ही किया उधर उसने अंतिम खिड़की बंद की, इधर विज़े ने कहा अब ज्यादा सस्पेंस बना कर हमारी खोपड़ी फार्णे की कोशिश मत करो प्यारे, जल्दी से बताओ, तुम अमेरिका से कोट कर आजाद कश्मीर में कैसे पहुँच गए? मुझे वहाँ पहुचाने वालों के नाम नुस्रत तुगलक हैं, वो नमू ने दोनों के मुझे से एक साथ निकला, फिर विकास ने पूछा, वो तुमें कहां टकरा गए? अमेरिका ही में, वहाँ क्या कर रहे थे वो? वो वहाँ मुझे फसाने के उद्देश्य से ही आई थे, कारण? उस वक्त नहीं जानता था, मगर अब जानता हूँ, बता दो, पहले ये बताता हूँ कि उन्होंने मुझे फसाया किस तरह? कहने के बाद हैरी ने एक लंबी सांस ली, कुछ इस तरह, जैसे अगली एक ही सांस में, सब कुछ बताने का निश्चे किया हो, और फिर, सच मुझे एक ही सांस में, वो खुद के, नुस्रत तुगलक के चंगल में फसने का, किस्सा बयान करता चला किया, अपने बेहोश होने तक की बात, पूरी करने के बाद, दूसरी सांस में बोला, उस वक्त मैं नहीं समझ पाया था, कि उन्होंने वो सब क्यों किया, होश में आने पर, खुद को एक सीलन भरी छोटी सी कोटरी में कैत पाया, मैं पाकिस्तानी सैनिकों की, देख रेख में था उसी कैत में रहते, उन्हीं की बातों से धीरे धीरे पता लगा, मैं आजाद कश्मीर में हूँ, और नुसरत तुगलत ने मुझे वहाँ, इसलिए पहुंचाया था, क्यूंकि उनके खयाल से मैं, उनकी साजिश के बारे में जान गया था, उनके खयाल से का क्या मतलब हुआ असल में मैं वो जानता ही नहीं था, जिसके बारे में उन्हें भ्रम हो गया था, कि मैं जान गया हूँ, बड़ी पेचदार बाते कर रहे हो हैरी प्यारे, खोपणी में कुछ घुजकर ही नहीं दे रहा, मेरे नुसरत तुगलक के चंगुल में फसने से, करीब दस दिन पहले, मेरे चीफ ने मुझे एक काम सौंपा था, कहा था, एक सूशना के मताबिक, आज रात आट बजे कैलिबर बार में, एक तालिबान को एक, I.S.I. का जासूस मिलने वाला है, तुम्हें उन दोनों को गि आपस में बाते कर रहे थी, मेरे कानों में तालिबान का केवल एक ही वाक्य पड़ा, वो I.S.I. के जासूस से कह रहा था, अफगानिस्तान से मारकेश चल चुका है, क्योंकि जिसे वो मारने निकलता है, वो बच नहीं सकता, जवाब में कुछ कहने के लिए I.S.I. के जाहिर है, वो दोनों भचक के रह गए, I.S.I. के जासूस का मुख खुला का खुला ही रह किया था, मेरे उद्देश्य उनकी बाते सुनना नहीं, बलकि केवल गिरफतार करके सीक्रेट सर्विस के आफिस में ले जाना था, सो सीधे सीधे रिवाल्वर उनकी तरफ तान कर, हाथ उपर उठाने का हुकम दिया, हाथ उपर उठाते उठाते उन पट्ठों ने अचानक ऐसी हरकत कर डाली, जिसकी में सपने तक में कलपना नहीं कर सकता था, क्या किया उन्होंने, दोनों ने अपनी अपनी जेबों से रिवाल्वर निकाल कर एक दूसरे को गोली मार दी अरे, ये क्या बात हुई? वही तो हैरी बोला, मेरा तो दिमाग ही चक्रा कर रह गया था, जैसे ही हाथ उठाने के बेच उन्होंने ये हरकत की, यानि अपने हाथ जेबों की तरफ बढ़ाई, मुझे लगा, वो मुझ पर हमला करने वाले हैं, मैंने फुर्ते से खुद को बचाने के लिए एक पिलर के पीछे जंप लगाई, मगर नहीं, उन्होंने मुझ पर हमला करने की कोई कोशिश नहीं की थी, बलकि एक दूसरे को मार डाला, जब तक मैं पिलर के पीछे से वापिस जंप लगा कर उनके नस्दीक पहुँचा, तब तक दोनों लाश में तब अदिल हो चुके थे, ये रिपोर्ट जब तक सर्विस आफिस में पहुँच कर चीफ को दी, तो कुछ देर तक तो वो भी संप से रह गए, जैसे कुछ समझ ना पाए हो, कुछ देर सोचते रहने के बाद बोले, लगता है उनके पास कोई बहुत ही एहम इंफोमेशन थी, उन्हें डर हुआ होगा, इसलिए एक दोसरे को खत्म कर दिया, इसका मतलब वो आत्मगाती दस्ते के लोग थे, ऐसा वही करते हैं, जवाब में मैंने भी बस इतना ही कहा था, ऐसा ही लगता है सर, चीफ ने कहा, काश हम जान सकते, कि उनके पास क्या इंफोमेशन थी, क्या आपने ऐसा कुछ करने के लिए कहा ही नहीं था, मैंने तो पहुँचते ही, उन्हें गिरुफतार करने की कोशिश शुरू कर दी थी, उनके बेच का केवल एक ही वाक्य सुन सका, चीफ ने पूछा, वो वाक्य क्या था, मैंने बता दिया, सुनकर वो बोले, ओ, इसका मतलब जल्दी ही विश्व की किसी बड़ी हस्ती का कतल होने वाला है, मैंने चौंक कर पूछा, क्या मतलब सर्ड? उन्होंने बताया, मारकेश उसामा बिन लादेन के मारक दस्ते के सबसे ज्यादा खतरनाग और काम्याब शक्स को कहते हैं, उसका असली नाम अता उल्ला है, मगर इस असली नाम को लगबख सभी भूल चुके हैं, शायद वो खुद भी, अब सब उसे मारकर भी कहते हैं, उसके इस नए नाम के पीछे कारण है, वो जब भी जिसे भी मारने निकला, उसे मार ही डाला, और उसका शिकार कभी भी कोई छोटी मोटी हस्ती नहीं होती, लादे अपान ने AISI के जासूस से जो कुछ कहा, उससे जाहिर है, मारकेश अपने किसी ताजा टार्केट की तरफ बढ़ चुका है, अफसोस, तुम ये नहीं सुन सकें, कि अफगानिस्तान से निकले मारकेश के मन्जिल क्या है, अब उन दोनों के द्वारा एक दूसरे को मार डा जालने का कारण साफ साफ नाज नजर आ रहा है, जाहिर है उन्हें मारकेश के टार्गेट के बारे में मालुम था, वो किसी भी सोरत में अपने इस जानकारी को उगलना नहीं चाहते थे, उन्हें डर हुआ, अगर वो तुम्हारे चंगुल में फस गए, तो मुम्किन है, उ उनका मुख खुलवा लो, सु एक दूसरे को खत्म कर दिया, बात मेरी भी समझ में आ चुकी थी, मगर आगे बढ़ने का ना मेरे पास कोई रास्ता था, ना ही शायत चीफ के पास, अंतिते उन्होंने केवल इतना ही कहा, खैर हम मारकेश की मंजिल और टार्गेट का पता ल घटना मेरे सिम्रिती पटल पर दूर दूर तक नहीं थी, जिस दिन मैं क्रिस्टी के साथ रेड लेबल में बैठा था, पर उस घटना का तुम्हारे किड्नैप होने से क्या संबंद? वही बता रहा हूँ, हैरी ने कहा, कैद में रहते अपने पहरे धार, पाक सैनिकों की आ यह साई के जासूस के बीच होने वाली बाते सुन ली थी, और मैं मारकेश का टार्गेट जान गया था, इसलिए मुझे जाल में उलजा कर किटनैप किया किया, जबकि मारकेश के टार्गेट का पता तो, मुझे उन्ही पैरेदारों की बेवकूफी भरी बातों से बात में लगा, कौन है उसका टार्गेट, व्यगरता पूर्वक दोनों ने एक साथ पूछा, तुम्हारे प्रधान मंत्री, ककक क्या, विजे विकास हुचल पड़े, वे शायद निकट भविश्य में पाकिस्तान यात्रा पर जाने वाले हैं, हाँ, विजे ने कहा, है तो सही ऐसा, मारकेश लाहोर में उन पर हमला करेगा, ओ, विजे जैसे शक्स की चुहल बाजियां जाने कहां गायब हो गई, चिंता की लकीरे उभर आई थी उसकी पेशानी पर, विकास ने अपने गुरू को ऐसी अवस्ता में बहुत कम मौकों पर देखा था, फिर भी विजे ने कारी दबाई घूम रहे हो हैरी प्यारे, जिस शन मुझे मारकेश के टार्गेट का पता लगा, उसी क्षन से उस कैथ से निकलने के लिए छट पटा रहा था मैं, मौका मिलते ही भाग निकला, जान ही चुका था, मैं आजाद कश्मीर में हूँ, लक्षय था तुम्हारे पा नाशना, नहीं मालूम था, कामियाब हो सकूँगा या नहीं, भगवान का लाक लाक शुकर है कि मैं यहाँ पहुंच गिया, लाहोर में मारकेश कब कहा और कैसे हमला करने वाला है, नहीं मालूम, क्या मतलब, मैं केवर वो बता सकता हूँ, जो पाकिस्तानी सैनिकों की सुनके बीच यही थी हिंदुस्तानी प्रधान मंत्री लाहोर से वापिस नहीं जा सकेगा वो मारकेश के निशाने पर है मारकेश कहा है वो कब कैसे और कहा क्या करेगा इस बात का शायद उन्हें भी कुछ पता नहीं था ऐसा तुम कैसे कह सकते हो क्योंकि वो आपस में ही कयास लगाते रहते थे कि मारकेश ये करेगा वो करेगा ओ विजे थोड़ा गंभीर जरूर नसरा रहा था मगर पेशानी से चिंता की लकीरे गायब हो चुकी थी कुछ देर जाने क्या सोचता रहने के बात बोला और हैरी प्यारे समय रहते हमें इतनी जबरदस्ट इन्फोमेशन देने के लिए तुमारा बहुत बहुत शुक्रिया वाकई तुमने अपनी जान पर खेल कर हिंदुस्तान पर बहुत बड़ा उपकार किया है अब तुम आराम करो हम फुटाज की गोली लेते है मेरे खयाल से अब आप पाकिस्तान जाएंगे अभी तो खुद हमें ही नहीं मालुम प्यारे कि वक्त हमसे क्या करवाने वाला है इतना बुद्धू नहीं हूँ अंकल हैरी मुस्कुराया समझ सकता हूँ इतना सब को जानने के बाद ऐसा हो ही नहीं सकता कि आपका टार्गेट वो ना बन जाए जिसका टार्गेट आपके देश के प्राइम मिनिस्चर है और उसके लिए आपको पाकिस्तान बलकी लाहोर जाना होगा कहना केवल ये चाहता हूँ इस मिशन में मुझे भी आप अपने साथ ही पाएंगे तुम अभी जक्मी हो प्यारे आराम करो हम और दिल जला काफी होंगे विकास जानता है हैरी को ये जक्म रोक नहीं सकते फिर भी विकास ने कहा गुरु ठीक कह रहे है है हैरी मारकेश जैसे किलर से निपटने के लिए हम दोनों काफी नहीं विकी नहीं अचानक हैरी का चेहरा भबकने लगा ये जक्म मुझे इस बैट से बांद कर नहीं रख सकते मैं ये भी जानता हूँ तुम दोनों तो क्या मारकेश के लिए हम तीनों में से कोई एक ही काफी है मगर मगर क्या एक गोली मैं भी अपने हातों से उस कमीने के जिस्म में उदारना चाहूंगा पर प्यारे इस मामले में तुम इतने सेंटिमेंटल क्यों हो रहे हो क्योंकि मैंने वर्ल्ट्रेट सेंटर और पेंटागरन में होने वाली तबाही को अपनी आँखों से देखा है ओ विजे की ओपर जरा भी ध्यान दिये बगैर जुनूनी अवस्ता में हैरी कहता चला किया मेरे मुल्क की शान समझी जाने वाली इमारत पलग छपकते ही जमीन के अंदर धस गई हजारों बेकसूर और मासूम लोग मारी गए मैं कैसे भूल सकता हूँ अंकल कोई भी अमेरिकी उस होलनाक मंजर को कैसे भूल सकता है वो सब भी उसी के चेलों ने किया था जिसका चेला मारके शै उसके सीने में आग भरकर मुझे सुकून मिलेगा जिसने आज अपना टार्गेट भारत के प्रधान मंत्री को बनाया है कल उसके निशाने पर अमेरिकी का राश्र पती भी हो सकता है इसलिए रिलेक्स प्यारे रिलेक्स कहने के साथ विज़े ने उसके कंधे पर हाथ रखा शर्मानी चाहिए नुसरत मिया तुगलक कह रहा था शर्मानी चाहिए तुम्हे म मुझे नुसरत चिहूं का मुझे क्यूं क्योंकि तुम भी उसी देश के वासी हो जिसके ये है ये कहने के साथ तुगलक ने मेस के पीछे पड़ी चेर पर बैटे शक्स की तरफ इचारा किया इन्हें हमने एक छोटा सा बलकि बहुत ही नन्ना सा काम सौंपा था मगर ये उसे भी ठीक से अंजाम नहीं दे सके सारा गुड़ गोबर कर दिया गुड़ गोबर इन्होंने किया है शर्म इने आनी चाहिए मुझे क्यों लपेट रहे हो बताया तो है तुम्हें इसलिए लपेट रहा हूँ क्योंकि तुम भी उसी देश के वासी हो जिसके ये उस हिसाब से तो शर्म तुमें भी आनी चाहिए नुसरत ने तुगलक की बात काट कर कहा क्योंकि तुम्हारी मा ने भी तुम्हें उसी देश की धर्ती पर पटका था जिस पर हम दोनों पटके गए थे आ रही है मुझे भी शर्म आ रही है तो अभी लाता हूँ कहने के साथ नुसरत एक जटके के साथ कुर्सी से उठा तुगलक ने पूचा क्या लेने चले चुलू भर पानी इरादा चीक है तुम्हारा हमें भी उसी में डोप कर मर जाना चाहिए मगर ये एक बार फिर तुगलक ने चेर पर बैटे शक्स की तरफ इशारा किया ये ऐसा नहीं करेंगे दुनिया के सबसे महान मुलक की सबसे महान जासू सी संस्था आई एसाई के चीफ चो ठहरें प्लीज प्लीज मिस्चर नुसरत तुगलक चेर पर बैठे शक्स ने अपने चेहरे पर वेदना लिये कहा मैं पहले ही बहुत शर्मिंदा हूँ और ज्यादा शर्मिंदा ना करें अगर तुम और ज्यादा शर्मिंदा हो गए तो अपना बिगाड क्या लोगे मम मैं अपने पत से इस्तिफा देने के लिए तयार हूँ खुद को जलील मैसूस कर रहे शक्स ने जजबाती लेचे में कहा और तुम्हारे इस्तिफा देने से इस महान मुल का जो नुकसान हुआ है वो पूरा हो जाएगा क्या नुसरत बोला वापिस कैथ में लोट आएगा छटंग की नंबर दो लोट भी आया तो अब क्या अचार डालेंगे हम उसका या मुरब्बा बना कर चाटेंगे तुगलक ने कहा जो नुकसान वो हमारा कर सकता था वो कर चुका होगा विजे विकास के सामने पूरा कर चुका होगा इस जानकारी को कि लाहोर में मारकेश उनके प्रधान मंत्री का तिया पांचा करने वाला है और उनके सामने ये जानकारी पूर्णे का मतलब है हमारे और मारकेश के लिए अब ये काम जन्नत तक सेड़ी लगा कर चड़ने जितना मुश्किल हो जाएका ऐसे में अगर उन्होंने अपने प्रधान मंत्री की पाकिस्तान यात्रा रत करती तो हमारी भद बिट जाएगी मेरे खयाल से हमारी इतनी ही भद नहीं पिटेगी तुगलक भाई नुसरत ने कहा तुगलक ने कहा और कितनी पिटेगी नुसरत बहन इससे कहीं ज्यादा मुझे पूरा यकीन है वो जोकर भले ही अपने प्रधान मंत्री का पाकिस्तान दौरा रत करने की कोशिश करे मगर छटंगी नंबर वन मामले को यहीं खत्म नहीं होने देगा वो ज़रा टेड़ा है उसकी कोशिश होगी अपने प्रधान मंत्री को पाकिस्तान की सैर करवा कर वापिस सुरक्षित हिंदुस्तान ले जाना ऐसा हो गया तो वो सारी जिन्दगी हमें ठेंगा दिखा दिखा कर चिडाया करेगा और ये सब होगा इनकी वज़ा से एक बार फिर उसने चेर पर बैठे ISI के चेफ की तरफ इशारा किया वाकई तो गलत ने कहा अगर ये उसे संभाल कर रखते तो आज हमें ये दिन नहीं देखना पड़ता मैंने तो पहले ही कहा था कि उसे इनके यानी ISI के हवाले मत करो नुसरत बोला अपने चार्च में रखो सेकर्ट सर्विस की कैट में तुम्ही नहीं माने कहा ISI आकिर हमारे मुल्क की महान संस्ता है फिर आर्मी मदद भी हासिल है इन्हें छटंकी तो क्या छटंकी का बाप भी इनकी कैट से फरार नहीं हो सकेगा तुमने सुना मिया तुगलक सिधा ISI के चीफ से मुखातिब हुआ उसे तुम्हारे चार्च में रखने का फैसला मेरा था सिर्फ मेरा मेरे पार्टनर तक की सला अलग थी इसलिए अब मुझे तुमसे कम से कम इतना पूछने का राइट तो मिल ही गया कि तुमने मेरी नाक क्यों कटवाई चुप रहा ISI का चीफ कहता भी तो क्या कहता वो जानता था नुसरत तुगलक को सीधे सेना के जनरल और पाकिस्तानी राश्रपती के द्वारा उसके पास भेजा किया है सबसे पहले तो खुद जनरल नहीं उसे खरी-खोटी सुनाई थी कहा था कि अगर वो एक कैदी को भी कैदी बना कर नहीं रख सकता तो उसे I.S.I. के चीफ पत पर बने रहने का कोई हक नहीं है उसने उसे समय अपने पत से इस्तिफा देने की पेशकर्श के थी मगर जनरल ने कहा था नहीं तुम्हारी सजा हम नहीं नुसरत तुगलक मुकररर करेंगे हम उन्हें बेच रहे हैं और अब नुसरत तुगलक उसके सामने थे उसे सजा देने आई थे वो जो हुआ उस पर मन ही मनव स्वयम गिल्टी था हर सजा भोकने के लिए भी तयार था मगर नुसरत तुगलक नहीं सजा सुना रहे थे ना ही दे रहे थे वो तो उसे जलील कर रहे थे जो शक्स खुदी अपनी नाकामी के कारण खिजा हुआ था उसे और ज्यादा जमीन में गाड़े दे रहे थे जवाब दो मिया उसे चुप देखकर तुगलक ने कहा तुमने हमारी नाक क्यों कटवाई जो हो चुका है उसे अप में वापिस तो ला नहीं सकता आई एसाई का चीफ इससे ज्यादा और कैबी क्या सकता था आप जो भी सजा दे मैं भुगतने के लिए तयार हूँ नाक कटी है मेरी अब तुम ही तैक करो क्या सजा दी जाए आप लोग जो भी सजा देंगे मुझे कुबूल होगी तुगलग भाई नुसरत ने कहा मैं बता सकता हूँ इन्हें क्या सजा दी जानी चाहिए बता नाक के बदले नाक तुगलग की दो आँखे आई एसाई के चीफ की नाक पर केंद्रित हो गई और उनका इरादा भामते ही चीफ के संपूर्ण जिस्म में जुर्चुरी सी दौटी चली गई वैसी ही जुर्चुरी जैसे अचानक उसके जिस्म से 440 वाल्ट के नंगे तार्च हुआ दिये गए हो पलक जपकते ही चेहरा ऐसा नसर आने लगा जैसे उन पर शम्शान की राक लपेट दी गई हो उल्लू जैसी गोल गोल आँखों में मौत के साई कबड़ी खेलते नसर आ रहे थे काफी लंबी नाक है तो गलक ने उसकी नाक पर नसरे गड़ाई रखकर कहा नुसरत बोला कटने के बाद म्यूजियम में रखी और ज्यादा अच्छी लगेगी नना नहीं उनके इरादे भाम कर चीफ के हलक से चीक निकल गई ऐसा मत करना प्लीज किसे इनसान को इतना ज्यादा गलत बात ये तो गलत बात है चीफ मिया तुगलक उसे अपनी बात पूरी करने का मौका दिये बगैर कहता चला क्या तुमने खुद फर्माया था तुम्हें हर सजा कुबूल होगी फिर ये हुज़त किस लिए अं इससे तो बहतर है आप मुझे गोली मार दे क्यूं नुसरत बोला गोली फ्रीकी आती है क्या जजजी चीफ मिम्याया नुसरत ने कहा तुगलक बहन हाँ नुसरत भाईया अपने रिवॉल्वर की गोली कितने की आती है देशी 20 रुपई की विदेशी 200 रुपई की क्या इन पर इतना खर्चा किया जाना चाहिए हर्गिस नहीं इन्हें मानने के लिए हम इतना खर्चा अफॉर्ड नहीं कर सकते नुसरत ने सीधे चीफ से कहा सुना पपप प्लीज चीफ गिर गिरा उठा मसाक मत बनाओ मेरी सजा को मेरे कहने का मतलब केवल इतना ही ना काट कर छोड़ देने से बैतर तो ये है कि आप मुझे मार ही डाले नुसरत मिया किसी हद तक बात तो इनके ठीक है वो कैसे सोचो मिया ना काट कर शकल कैसी हो जाईगी इनकी अपने नाते रिष्टेदारों को थोबड़ा तक नहीं दिखा पाएंगे सारे पाकिस्तान में चर्चा हो जाएगी आई एसाई के चीफ की नाक चटंकी नंबर दो ले किया जीतर जी मर जाएंगे बेचारे चीकी कहा इन्होंने इससे तो बैतर ये है कि ये रहे ही नहीं खलास कर दिया जाए ना रहेंगे ना लोगों के ताने सुनेंगे अगर इन्हें नहीं ही रहना है तो तरीका केवल एक ही है वो क्या इन्हें चुलू बर पानी में डूप कर मनना होगा ऐसी शर्ट क्यों क्योंकि पाकिस्तान इनकी इससे ज्यादा expensive मौत अफोर्ट नहीं कर सकता ठीक है ये तो खुदी कह रहे थे कि शर्मिंदा है शर्मदार आदमी को डूप कर मरने के लिए चुलू बर पानी काफी होता है अभी लाया कहने के बाद वो दौटता हुआ बात्रूम में चला किया कुछ देर बाद वो चुलू में पानी भर लाया लपकर सीधा चीफ के नस्दीक पहुँचा बोला लीजिये हुजूर डोप कर मर जाए इसमें ना हिंग लगेगी ना फिट करी रंग भी चोखा आएका नहीं मर सके तो मुझे अपने द्वारा मुकरर की गई सजा देनी पड़ेगी कहने के साथ तुगलक भी अपने स्थान से खड़ा हो किया में इसकी परिक्रमसी करने के बाद वो भी चीफ के नस्दीक पहुँचा अब चीफ के एक तरफ नुस्रत था दूसरी तरफ तुगलक तुगलक ने अपनी जेप में हाथ डाला एक चाकू निकाला और किर्र की आवाज के साथ गरारीदार चाकू खुला तो धूप में रखे आईने की मानिंत दमक रहे उसके फल को देख कर चीफ के तिरपन काम गए चाकू के फल को उसके चेहरे के चारों तरफ गुमाते तुगलक ने कहा किसी के साथ जोड़ जबरदस्ती करने की कला हमने कभी नहीं सीखी मिया आपकी इच्छा का विकल्ब आपके सामने है नुसरत बेहन के चुलू में अभी तक पानी मौजूद है या तो उसमें डूप कर मर चाहिए वरना चाकू से नाक कटवाईए मेरे खयाल से इसमें टूप कर मरना ही आपके लिए बहतर होगा नुसरत ने अपना चुलू ठीक उसकी आँखों के सामने कर दिया थोड़ा मुड कर तुगलक से बोला चल बे दूर हट जल्दी कीजिये हुजूर नुसरत ने कहा चुलू का पानी खत्म होने वाला है खत्म हो गया तो आप देखी रहे है बड़ा जालिम है तुगलक सच मुच आपकी नाक कतर डाले का नहीं चीफ ने ये समझ में आते ही मरमान तक चीक के साथ दोनों हातों से अपनी नाक ढाम पली कि दोनों सजा के तौर पर उसकी नाक काटने ही यहां आए है फाउल ये तो फाउल है नुसरत बहन तुगलक ने कहा मेरी नाक कटवाने के बाद अपनी नाक को बचाने की ऐसी कोशिश करने का इने कोई राइट नहीं है फैंक दे चुलू में भरा पानी और जकरले इनके हाथ अभी अपनी मर्जी से मरने का हक खोचुके है छीक कहा तुगलक भईया अब मैं तुम्हारे साथ हूँ कहने के साथ नुसरत ने अपने दोनों हातों से चीफ के हाथ पकड़ कर उसके चेहरे से चीफ चीक रहा था मचल रहा था मगर सब व्यर्थ वहाँ कौन था जो उसकी मदद करता नाक कटी तो एक हिद्य विदारक चीक पना मांगती से दूर दूर तक गुशती चली गई नहीं सर ब्लैक बॉई ने प्रधान मंत्री कार्यालिय से बात करने के बाद रिसीवर वापिस क्रेडिल पर रखते हुए विज़े से कहा प्रधान मंत्री का पाकिस्तान दौरा रद नहीं हो सकता तुमने उन्हें बता दिया है न कि वहाँ सब कुछ बता दिया है सर आपके सामने ही तो बात की है प्रदान मंत्री के नीजी सचिव का कहना है हमारी तरफ से ये दौरा रद होने पर अंतराश्य जगत में हमारी बहुत किरकिरी हो जाएगी किरकिरी तो पाकिस्तान की होनी चाहिए वो हमारे प्रदान मंत्री को वहां बुला रहा है और उसके जासूस मारकेश के जरिये उनकी हत्या का शड्यंत्र रच रहे है इस बात को साबित करने का हमारे पास कोई सबूत नहीं है जैकी के बयान को सबूत नहीं माना जा सकता बात तो ठीक है हाँ हमारी जानकारी पर प्रधान मंत्री के निजी सचिफ चिंतित जरूर हो उठे कहने लगे अगर ऐसी रिपोर्ट है तो फॉरण विजे विकास को पाकिस्तान रवाना कर दिया जाए अभी प्रधान मंत्री के पाकिस्तान दौरे में टाइम है उनकी कोशिश होनी चाहिए प्रधान मंत्री के वहाँ पहुँशने से पहले ही मारकेश को काबू में कर लेना यानि गाज उल्टे हमी पराकिरी मैंने तो पहले ही कहा था गुरू ऐसी कोशिश हमें करनी ही नहीं चाहिए काफी देर से खामोश बैठा विकास अंततै बोल ही पड़ा होना तो ये चाहिए कि प्रधान मंत्री वहाँ जाए शान से निर्धारित किये गए हर प्रोग्रेम में हिस्सा ले और दन दनाते हुए सुरक्षित भारत लौट आए ये होगा पाकिस्तान को हमारी तरफ से दिया गया मूर तोड जवाब और ये जवाब देने में हम सक्षम हैं इस बार मुझे नुस्रत तुगलक को भी देखना है और मारकेश नामक उस शैतान को भी जिसके बारे में कहा जाता है कि जिसे वो मारने निकलता है वो जीवित नहीं रह सकता खुद पर और अपने चेले पर भरोसा रखो गुरू चलो पाकिस्तान देखे तो सही शिखरवार्था के नाम पर ये नापाक मुल्क आखिर क्या साजिश रच रहा है चलना तो पड़ेगा ही दिल जले जाना तो पड़ेगा ही अब वहाँ विजे ने कहा हमारी कोशिश तो प्रधान मंत्री के सिर पर मढ़रा रहे खत्रे को टालने की थी क्यूंकि भले ही हम चाहे जितने तीस मार्खा सही मगर नाकाम भी हम ही लोग होते हैं इस बात की हमें कोई परवा नहीं कि हमारी नाकामी के कारण हमारी अपनी जान चली जाए मगर प्रधान मंत्री की जान इस देश के गौरफ की जान को कोई खत्रा हो तो परयोग नहीं किये जा सकते मगर अब तो ब्लैक बॉई ने कहा हालात जो हैं उनके मुदापी की काम करना होगा और हम तयार हैं विज़न निरनायक स्वर में कहा वैसे भी मुहमद इक्राम के लिए तो हमें पाकिस्तान जाना ही था अब हम कह सकते हैं मुहमद इक्राम की सीधी बात को उल्टे ढंक से प्रचारित करके भारत में दंगे करवाना और प्रधान मंत्री के लिए मारकेश को पाकिस्तान बुलाना पाकिस्तान की एक हिस साजिश के दो हिस्से हैं हमें इस साजिश का बंड़ा फोर्ट करना होगा हमारा खयाल है कि वे मुहमद इक्राम को कोई ऐसा बयान जारी करने के लिए मचबूर करेंगे जिससे हिंदुस्तान में लगी सांपरदाई काग में घी पड़ जाए हमारी सबसे पहली कोशिश उनके किसी ऐसे इरादे को नाकाम करने की होनी चाहिए मेरे खयाल से अब आप सही लाइन पर सोच रहे हैं विकास ने कहा उसका क्या नाम बताया था तुमने जिससे हर्शनन शासरे मोबाईल के जरीए बात किया करता था असलम ब्लैक बॉई ने कहा हाँ असलम विजे ने नाम दोहराया पाकिस्तान में हमें अपना काम उसी की खोट से शुरू करना होगा उसे खोजने की जरूरत नहीं पड़े की सर क्यूं? उसका पता पाकिस्तान में स्थिट रॉ की नस्मा नामक जासूस को पता है शासरी के मोबाईल पर अंकित फोन नंबर उसी को भेजा किया था उस नंबर के बेस पर नस्मा ने असलम का नाम ही नहीं एड्रेस भी पता लगा लिया है आप चाहेंगे तो वो आपको सीधे असलम के फ्लैट पर पहुँचा देगी विज़े ने अजीब सवाल किया देखने में कैसी है नस्मा डार्ली? वो बेहत आकरशक थी गोल चेहरे और बड़ी-बड़ी नीली आँखो वाली कद पांच फुट साथ इंच रंग वैसा जैसा कश्मीरियों का होता है नितंबो को सपर्श करते उसके लंबे बाल और इस वक्त खुले हुए थे जिसम पर मौचूद काले टॉप और टांगों से जिप की काली जेंस में वो जरूरत से कुछ ज्यादा ही स्मार्ट लग रही थी विजे विकास को उसके दर्शन उसके फ्लैट का दर्वाजा खुलते ही हो गए थे दर्वाजे के बीचों बीच खड़ी नस्मा ने अपनी चमकदार आँखे दोनों आगंतुकों पर जमाते हुए कहा कहिए मैं काबुल से आया हूँ विजे ने कहा नस्मा ने तुरंथ विकास की तरफ देखते हुए कहा और आप कहा से हम दोनों एयरपोर्ट पर मिले विकास ने अपने हिस्से का सेंटेंस बोला दोनों की बाते हुई, पता लगा दोनों को एक ही जगा जाना है, तो साथ चले आई विजे ने कोड का अंतिम वाक्य पूरा किया, कोड पूरा होते ही नस्मा मुस्कुराई उसके गुलाबी होंटों पर स्वागत वाली मुस्कान बहुत भली लगी थी दर्वासे के बेद से हट्ती बोली, आईए, मैं पाकिस्तान में आपका इस्तिक्बाल करती हूँ विजे विकास ने एक साथ दर्वासा पार्ट करके फ्लैट में कदम रखा इस वक्त दोनों अफगानी नजर आ रहे थे, जिस्मों पर पठानी सूट, चेहरों पर ऐसी दाड़ी मुझे, जिन पर भूल से भी कैंची नहीं मारी गई थी पैरों में जूतिया, ड्राइंग रूम में पहुँचकर नस्मा ने पूछा, आप में से विजे कौन है और विकास कौन? लंबाई से पता नहीं लग रहा क्या? विजे ने पूछा, आप लोगों का क्या भरोसा? सुना है चेहरे ही नहीं, जिस्म की बनावट और लंबाईयां तक चेंज कर लेते हैं, अब देखिये ना, आपको देखकर कोई कह नहीं सकता, कि आप इंडियन्स हैं मैं विकास हूँ, लंबे लड़के ने कहा, नजमा उसे की आँखों में आँखे डाल कर बोली, मैं आप लोगों को अपनी असली सूर्टों में देखना चाहती हूँ वज़ा, देखना चाहती हूँ, वास्तब में वो कैसे लगते हैं, जिनने जासू सी जगत का सिर मौर कहा चाता है क्या मतलब? साफ है, बहुत नाम सुना है आप लोगों का, मैं तो आपको रिसेव करने एरपोर्ट जाना चाहती थी, मगर मैंने चेफ का हुकम हुआ, मुझे ऐसा नहीं करना है ये निर्देश शाफी के थे, आपने कहलवाया था, इसमें खत्रा हो सकता है हमारी असली सूरत देख कर बच्चे अक्सर डर जाते हैं, विजे ने कहा खास तोर पर इस दिल चले का चेहरा देख कर, इसलिए बैतर है तुम इस चक्कर में मत पड़ो, फॉरण असलम्मिया के पास ले चलो हमें उनसे दो-दो हाथ हो जाए, तो बात आके बढ़े नस्मा मुस्कुराई, बोली, जैसा सुना था, वैसा ही पाया आकर खड़े नहीं हुए हैं, कि लगे काम की बाते करने मैंने आप के लिए ब्रेक फास का इंतिजाम कर रखा है फ्रेश ओकर डाइनिंग में आ चाहिए, कहने के बाद वो रुकी नहीं बलकि किचन की तरफ बढ़ती चली गई, विजे विकास एक दोसरे की तरफ देखते रह गई असलम उस वक्त अपने फ्लैट में, बलकि बेट पर एक लड़की के साथ था जब कॉल बेल जोर से चीकी, लड़की के मुँसे निकला, कौना मरा इस वक्त लड़की जो खुद उतेजित अवस्ता में थी, धीली पड़ गई, कॉल बेल एक बार फिर चीकी उफ, असलम भरना कर लड़की से अलग हुआ, बड़ बड़ाया, अभी देखता हूँ साले को लड़की भी बेट से उठी, फर्श पर शित्राई पड़े अपने कपड़े उठाने के लिए जुकी ही थी कि असलम ने कलाई पकड़ कर वापिस बेट की तरफ खेंचते हुए कहा, यूँ ही पड़ी रहे, कपड़े पहन लेगी तो फिर उन्हें उतारता फिरूंगा दर्वाजे पर जो भी है, उसे टरका कर आता हूँ, दोनों में से किसी के जिस्म पर कोई कपड़ा नहीं था घूमा और गुर्राया, दाम क्यों फाड रही है, तुम दर्वाजा कोलने जा रहे हो, वो बराबर हस रही थी, और क्या करूँ, वो जुझ लाया, यूँ, यूँ ही, कहकर वो और जोर से हस पड़ी, चेहरा अपने हातों में चुपा लिया, तब ही असलम के नजर अपने सा अपना नहीं है, वो कुछ और बॉकला किया, फंश पर पड़े तेहमत पर जप्टा, कुछ देर बाद वो जल्दी जल्दी अपने पेट पर तेहमत की गांट बांथता, दर्वाजे की तरफ लपक रहा था, लड़की अभी भी हातों से चेहरा धांपे, खिल खिला कर हस रह चुकी थी, इसलिए भननाया हुआ था, एक जटके से दर्वासा खोला, कुछ कहने ही वाला था की, मुख खुला का खुला रह किया, लफ्स तो लफ्स हवा तक बाहर नहीं निकल सकी उसके, यूँ खड़ा रह किया, जैसे ताच महल को अपनी चौकट पर खड़ा देख रह हो, मारे हैरत के उसका बुरा हाल था, एक आवाज गुझी, क्या हुआ असलम मिया, बुद कैसे बन गए, आप लोग, आप लोग यहां मेरे फ्लैट पर, लफ्स असलम के मुझे यूँ अटक अटक कर निकल रहे थे, जैसे बगैर जुबान के बोल रहा हो, तुगलक बोला, ना आते तो अपनी खटिया खड़ी पाते, आप लोग मुझे वहीं बुलवा लेते, नहीं बुलवा सकते थे, क्यों, क्योंकि तुम्हारा बुलावा उपर से आ चुका है, जजजजी, असलम के हलक से चीक से निकली, क्या मतलब, सारा इंटेव्यू दर्वाजे पर खड़ की बात पूरी होने से पहले, इस तरह पीछे हटता हुआ बोला, जैसे दर्वारी अपने बात्षा को रास्ता देने के लिए हटते हैं, और वो, जिनने दुनिया नुसरत तुगलक के नाम से जानती है, सच मुझ शेहन शाहों की तरह, चलते हुए फ्लैट में दाकिल हुए दोनों अपने परंप्रा गत लिवास में थे, अर्थात पैरों में चमकदार कढ़ाई वाली जूतियां, चोड़ीदार सफेद पैजा में, बन कले के कालिक कोट, सिरो पर कलफ से अकड़ी वो टोपियां, जिनने आम तोर पर शायर पहनते हैं, हमेशा की तरह आंखों में का बुरी तरह हैरान था, उनके लिए काम जरूर कर रहा था वो, मगर सपने तक में नहीं सोच सकता था, कि पाकिस्तान के सबसे बड़े जासूस समझे जाने वाले नुसरत तुगलत, उसके उस अतने से जासूस की चौकट पर आधमकेंगे, उसका दिमाग ही नहीं, सारा वज सका, म, मेरी समझ में नहीं आया, मुझ अदने से जासूस से मिलने आपको खुद क्यों आना पड़ा, क्योंकि तुम एक मिस्चेक कर चुके हो, नुसरत ने कहा, म, म, मिस्चेक, कैसी मिस्चेक, तुगलक बोला, भयानक मिस्चेक, प, पता तो लगे, असलम के होश फाक्ता थे, नुसरत ने अपना मुँ ऊपर उठाया, उसमें पान का पीक भरा था, उसे अपने लिबास पर गिरने से बचाने का प्रत्न करता बोला, ये मिस्चेक तुमने और हर शरन शास्री ने मिलकर की, शशिच शास्री ने, उसने, जिसने तुमें इंडिया में मुहम्मद इक इक्राम को शास्री के हुआले किया, शास्री ने बौर्डर पर मेरे हँआले, मैंने उसी हालत में उसे वहां पहुचा दिया, जहां आपने कहा था, जब तक मेरे पास रहा, मुहम्मद इक्राम को खोश तक नहीं आया था, फिर भला मुझ से कहाँ क्या मिस्चेक हो गई? उ पान का सारा पीक ग्राइंग रूम के फर्श पर थूखने के बाद मुझ साफ करते हुए कहा अब तुम दूसरी मिस्चेक कर बैठे जजजजी तुगलक ने कहा महम्मद इक्राम को जहां पहुंचाया था उसका पूरा पता बता बैठे सर असलम बुखला गया केवल आप ही लोग तो हैं यहां भला आप लोगों के सामने पता बताने से क्या फर्थ पड़ता है हमने सुना है दिवारों के कान कंकवूए जैसे होते हैं कम से कम मेरे फ्लेट की दिवार के कान नहीं है मिस्ट्रेक पर मिस्ट्रेक किये जा रहे हो मिया अब तीसरी कर बैठे जजजजी मैं समझा नहीं हमारे इलावा इस वक्त तॉट कोई नहीं है क्या फ्लैट में असलम से पहले नुसरत ने कहा देखो मिया जोट मत बोलना जोट से हमें उतनी नफरत है जितनी नेवले को सांप से और सांप को नेवले से बात तुगलक ने पूरी की असलम के चेहरे पर हवाईया उड़ने लगी थी हलक सूकता चला गया उनकी बातों से लगता था वो फ्लैट में लड़की की मौजूद किसे वाकिफ है कैसे? ये बात कैसे मालूम हो सकती है उन्हें? कोशिश के बावजूद असलम समझ नहीं सका नुसरत तुगलक की कुरूरता उसने आज तक अपनी आँखों से भले ही ना देखी हो मगर सुन खोब रखा था कई किसे भी सुने थे उनके जालिम पने के सो जोट नहीं बोल सका बोला बेडरूम में एक लड़की है ककक कॉल गरल है थोड़ी मौच मस्ती के लिए बुलाई थी अब बताओ तुगलक बोला उसकी मौजूद्गी के बावजूद तुम कह रहे थे तुम्हारे फ्लैट के कान नहीं है बाजारू लड़कीयों के जितने कान होते हैं तेज पाचन शक्ती उतने ही कमजोर अपनी जानकारियों के उल्टी दस्त वो चाहे जब जहां कर सकती है सुरी सर असलम का चेहरा पीला पड़किया नुसरत ने पूछा किस बात की सौरी लड़की के रहते मैंने ठिकाने का पता मूँ से निकाला तुम्हारी ये सौरी केवल एक शर्थ पर एकसेप्ट हो सकती है कैसी शर्थ छोरी के दर्शन करवाओ नुसरत बोला तुम पहरा दोगे हम चोरी से निप्टेंगे बहुत दिन हो गए किसी चोरी से नहीं निप्टे तुगलक ने कहा असलम ने नुसरत तुगलक के बारे में जो बहुत सारी बाते सुन रखी थी उनमें एक ये भी थी कि वो शराब और शबाब से उतने ही दूर रहते हैं जितने प्रित्वी सूरत से है इसके बावजूद इस वक्त नुसरत तुगलक खुद छोरी से निपटने के लिए कह रहे थे उसे लगा इस संबन में नुसरत तुगलक के बारे में उसने जो सुना था गलत था वो रसिया किस्म के है इस शर्ण असलम के दिमाग ने उससे कहा तो भी किस बात पर यकीन कर बैठा था असलम दुनिया में ऐसा मर्द भला हो ही कहा सकता है जो शबाब से दूर रह सके सो उसे पक्का विश्वास हो गया कि लड़की को परोज कर इनके कहर का शिकार होने से बच सकता है अते जल्दी से बुला ककक क्यूं नहीं लड़की बहुत ही सुन्दर है जल्दी से दर्शन करवाओ बहुत भूग लगी है तो गलंग ने होंटों पर जीप फेरी असलम ने जवाब इस बार मूसे नहीं ठोकर से दिया ढ़के हुए दर्वासे में इतनी जोर से ठोकर मारी कि दर्वासा धार से खुल गया लड़की हर बढ़ा कर बिस्तर से उचल पड़ी लड़की अभी तक पूरी तरह नक्न थी लहौल विला कुवत नुसरत ने उसे देखते ही आँके बंद कर ली उसके विप्रेट तुगलक ने लड़की को देखकर कहा वा क्या गुठली है लड़की ने बात्रूम के दर्वासे की तरफ दौरना चाहा वही ठहर जा असलम ने हलक से गुराहट निकाली वो ठिटक गई हमारी तरफ घूम वो घूमी चेहरे पर शेरों के जुण में फसी हिरनी जैसे भाफ थे चाहे जितनी बाजारू थी मगर यूं तीन मर्दों के सामने टांगे फैला कर खड़ी नहीं रह सकी जहां खड़ी थी उकड़ू होकर वहीं बैट कई जाहिर है अपनी नगनता को चुपाने का प्रत्न कर रही थी वो ऐसा करते देख असलम गुर राया ज्यादा नास नकरे ना दिखा ये मेरे बॉस हैं इन्हें खुश कर देगी तो जो तैह होई थी उससे दस गुनी कीमत दूँगा जियों की तियों बैठी लड़की ने सहमे नजरों से उसकी तरफ देखा क्यूंबे एका एक तुगलक ने जपट कर असलम का गिरे बान पकड़ लिया क्या समझता है तू हमें क्या हो गया सर ये भी कोई लड़की है ये तो हमारे घर में सफाई करने आने वाली लड़की से भी ज्यादा मरी गिरी है बॉकला कर रह गया असलम सूजा नहीं क्या कहे नुसरत बोला ऐसी बुरी भी नहीं है तू गलक मिया बुरी नहीं है तो तो ही निपट ले उससे बला ऐसा भी कभी हुआ है क्या कैसा कि हम में से कभी कोई अकेला निपटा है सोला आने दुरुस्त निपटते तो है दोनों साथ निपटते हैं नहीं निपटते तो कोई नहीं निपटता फिल इससे तो असलम मिया ही निपटेंगे बिल्कुल ठीक नुसरत ने असलम से कहा हुजूर आप ही निपट कर दिखाईए इससे मम मैं मिम्या क्यों रहे हो सरकार आखिर आप ही ने तो नियोता दिया था इसे अपनी गलती तो आप ही को भुगतनी पड़ेगी सो तो ठीक है मगर मगर असलम पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा जो कुछ वो लड़की के साथ करने को कह रहे थी वो अकेले में करना अलग बात थी किसी के सामने करना अलग और खास तोर पर नुसरत तुगलक के सामने उसे लगा ये लोग उसे अजीब किस्म का टॉर्चर करने के मूर में है उसने सुन रखा था टॉर्चर के नए नए तरीके इजाद करने में नुस्रत तुगलक को महारत हासिल है इस बात को याद करके गिड़ गिड़ा उठा वो ननन नहीं सर ऐसी सजा मत देचिये मुझे वो वो सब मुझ से आपके सामने नहीं होगा क्या नहीं होगा वही जो आप चाहते हैं क्या चाहते हैं हम आप जानते हैं हम इसके इलावा और कुछ नहीं जानते कि तुम इससे नहीं निपटोगे तो हम तुमसे निपट लेंगे म मुझसे असलम चिहूं कुठा जी हाँ आपसे बड़ी शर्म की बात है आप इस जैसे आरत से नहीं निपट सकते जबकि हम आप जैसे मर्दों से निपटने की कुवत रखते हैं क्यों भाई तुगलक हाँ बेहन नुसरत खोपड़ी घूम कर रह गई असलम की उसकी समझ में आकर नहीं दे रहा था ये दोनों शक्स आके है कि किस किस्म के अभी वो ठीक से निर्धारित भी नहीं कर पाया था क्या करे कि तुगलक उसके नस्दीक आया नस्दीक आते आते अपनी जेब से रिवालवर निकाल लिया उसने उसे उसके चेहरे के चारो और घुमाता हुआ बोला बोलो तुम हमारे इस से निप्टोगे या हम इस के सामने तुम से निप्टे असलम को लगा जो वो कह रहे है वो जलालत उठाने से बैतर तो वही जलालत उठाना है जिस से वो बचना चाहता है सो बोला ठीक है मैं निप्टता हूँ तो ये लो तुगलंक ने रिवालवर उसकी तरफ बढ़ाया असलम चौका नजर रिवालवर पर ठहर गई मुझे निकला यह यह क्या क्यूं खाली हाथ निप्टोगे क्या इससे जजची क्या आप इससे मर्डर की बात कर रहे है तो तुम क्या समझ रहे हो इससे पहले कि असलम कुछ कहे नुस्र ठहा का लगा कर हस पड़ा ऐसा जोरदार ठहा का लगाया था उसने जैसे फ्लैट की चछत को में ये हजरत निपटने का मतलब कुछ और ही समझ बैठे थे क्या समझ बैठे थे इनी से पूश लो क्यूं जनाब निपटने का क्या मतलब समझ रहे थे आप बुरी तरह हैरान परिशान असलम के मुँ से बार-बार यही शब निकल रहे थे मैं तो मैं तो मैं तो क्या बड़-ड़ा रहे हो हुशूर नुसरत अभी तक हसे जा रहा था खुलकर कहो शर्माने की बात ही क्या है इसमें आप निपटने का मतलब वो समझ रहे थे जिससे आबादी बढ़ती है जिसके बूते पर पाकिस्तान ने उकुमत होगी बोलो सरकार तुगलक ने कहा यही समझ रहे थे ना आप अं हां हां असलम बड़ी मुश्किल से कह सका ओ इसलिए आप उस वक्त काम पुठे थे जब हमने कहा था हम आपसे निपट लेंगे बहुत ही गलत बात है बड़ा भारी जुम किया आपने हम पर इतना गिरा हुआ समझ लिया हमें आपसे निपटने में तो आबादी में भी इजाफा होने के चास नहीं थे फिर आपने हमारे बारे में इतने घटिया तरीके सोच कैसे लिए असलम के चेहरे पर पसीना उभर आया उसके हाथ से रिवॉल्वर लेता हुआ बोला क्या सच मुझ आप यही चाहते है क्या अब भी किसी गलत फहमी की गुझाईश है मगर आप ऐसा क्यूं चाहते है जो मिस्चेक तुमने की थी वोगत तो भुगत नहीं पड़े की मम मिस्चेक इसके यहां रहते एड्रेस बता चुके हो लग लेकिन जरूरी नहीं वो इसने सुन ही लिया हो यहां हम बात कर रहे थे यह वहां से काफी दूर तुम इसे निप्टा रहे हो या हम तुमें निप्टा दे इस बार तुगलक के हलक से गुराहट से निकली असलम सक पकाया नुसरत बोला और हम चाहते हैं गोली गोले पर लगे असलम के हाथ पैर फूल गए वो सोच भी नहीं सकता था यह लोग इतने बेरहम होंगे इतने ज्यादा कि उस लड़की को मार डालने के लिए कह रहे थे जिसने यकीनी तोर पर एड्रेस नहीं सुना था उधर लड़की की समझ में ये बात आ चुकी थी कि बात उसके कतल की हो रही है अपनी मौत की आशंका ने उसे चीक कर उचल पढ़ने और फिर भागने के लिए प्रेरित किया इन में से पहले दो काम ही कर पाई वो यानी हलक से चीक निकालती हुई उचल कर खड़ी ही हुई थी कि धाए एक गोली चली गोली ठीक उसके बाई वक्ष पर लगी थी वक्ष के चीतरे उड़ाती उसके दिल में जा थसी हवा में चकर घिरनी से खाने के बाद लड़की का जिस्म धार्ट से फर्ष पर गिर पड़ा छट पटाया और ठंडा पड़किया असलम का चेहरा ही नहीं जिस्म भी पसीने से चिप-चिपा उठा था टांगे काम प्रही थी उन पर अपने जिस्म को संभाले रख कर खड़े रहना मुश्किल हो रहा था केवल एक ही बात समझ में आई थी उसकी ये कि उसने अपने हाथ में दबे रिवॉल्वर से कोई गोली नहीं चलाई थी फिर वो मर कैसे गई कम से कम ततकाल तो असलम नहीं समझ सका समझा तब जब उसने नुसरत को अपने हाथ में दबे सालेंसर युक रिवॉल्वर की नाज से निकल रहे दुए में फूक मारते देखा तुगलक बोला ये तुमने क्या किया नुसरत मिया क्यूं दीदे नहीं है तेरे पास जो देख नहीं सकता मेरा मतलब इससे तो हुजूर को निपटना था ना देख नहीं रहा अभी तक कथक कर रहा है हुजूर का जिस्म नुसरत ने अपने रिवॉल्वर वाले हाथ से असलम की तरफ इशारा करके कहा बात चीक है हमेशा ठीकी बात कहने का ठेका ले रखा है मैंने आप अभी तक काम क्यू रहे हैं असलम मिया कहने के साथ तुगलक ने उसके हाथ से अपना रिवॉल्वर वापिस ले लिया था और असलम वो खुद को नियंत्रित रखने की भरपूर चेश्टा कर रहा था ये हैं हमारे ऐसा नहीं है नुसरत भाई असलम मिया उस लड़के से निपटने को लेकर नहीं काम रहे थे ये काम रहे थे ये सोच कर कि हमारे सामने उस से निपटे तो कैसे निपटे क्यों असलम मिया गलत तो नहीं कहा मैंने जिजजजी असलम के मूँ से मात्री यही एक लफ्स निकल सका खेर नुसरत बोला तीन मिस्चेक की थी असलम मिया ने दो मिस्चेक तो मैंने इस लड़की की इह लेला समाप करके सुधार दी तीसरी मिस्चेक की ने खुद सुधारनी पड़ी गी जल्दी से कहो तो गलत ने असलम को उक्साया जल्दी से कह दो असलम मिया तुम बजी होई मिस्चेक को सुधारने के लिए तयार हो अगर ये सुधारने पर आ गया तो इस बार तुम्हारा तीया पांचक कर डालेगा ममा मैं तयार हूँ बगैर मिस्चेक जाने अ आप बता दीजिये क्या विजे विकास को जानते हो भला उन्हें कौन नहीं जानता क्या जानते हो वो इंडिया के जासूस है जासूस नहीं तुगलक ने कहा इस से नीचे की बात कही तो नुसरत बहन नारास हो जाएंगी एक बार अगर वो किसी के पीछे पढ़ जाए तो कब्र में सुला कर ही दम लेते हैं असलम चुप रहा नुसरत ने हुकम दिया कहो हां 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 असलम को बगेर सोचे समझे कहना पड़ा तुम उन्हें हमारे पीछे लगा चुके हो म म मैं उन्हें आपके पीछे मैं कुछ समझा नहीं सर और अब हालत ये है कि उनके डर से दुम दबाए हम इधर से उधर उधर से इधर भागे फिर रहे हैं भागते भागते यहां आप आँचे तुम्हारी शरण में क्यूंकि अब केवल तुम ही हमें उनके कहर उसने समझ नहीं पा रहा सर भला मैंने उन्हें आपके पीछे कैसे लगा दिया तुम शास्त्री का फोन इस फोन पर रिसीव करते थे उसने फ्लैक में रखे फोन की तरफ इशारा किया जी ऐसा करने के लिए किस ने कहा था तुम से आप ही ने तो कहा था सर भारस्थित आईएसाई के हर शरन शास्त्री नामक जासूस के संपर्ट में रहना वो सिल्वर कलर की एस्ट्री में मौहमद इक्राम को लेकर बॉर्डर पर पहुंचेगा ठीक उसी वक्त तुम्हें भी वहाँ पहुंचना है इक्राम को अपनी गाड़ी में डालना है और बेशक हमने ये सब कहा था मिया पर ये कहा कहा था कि तुम शास्त्री के मॉबाइल से किया गया फोन इस फोन पर रिसीव करना अरे और कैसे संपर्ट में रह सकता था सर यानि कि ये बात भी तुम्हें हम बताएंगे नुसरत गुराते हुए तुगलक से बोला पता नहीं किन किन घसियारों को I.S.I. में भरती कर लिया है पाकिस्तानी सरकार ने इतना भी नहीं जानते मॉबाइल साला खुद सब कुछ बता देता है उदर शास्त्री हलाक हुआ उसका मॉबाइल विजे दग्रेट के हाथ लगा और उसे पता लग गया शास्त्री का इश्क इस फ्लैट में रहने वाले से चल रहा था ओ, सारी बात एकदम असलम की समझ में आ गई ताजे हालात के मताबिक विजे विकास पाकिस्तान पहुँच चुके है नुसरत ने कहा नजमा नामक रौकिस्तान ये एजेट उनकी मददकार है धार पर हो तुम और तुम्हारे धार पर होने का मतलब हुआ हम खुद बखुद धार पर धरे गई हम जिनोंने इस मिशन की शिरुवात करते समय ही कसम खाई थी ये की विजे विकास को अपने पीचे नहीं लगने देंगे दुनिया में अकेले वही है जिनसे हमारी फूक सरकती है मैं समझ किया असलम ने कहा मैं समझ किया सर अचानक काफी समझदार हो गए तुम नुसरत ने कहा तुगलक बोला अब हमारे पास एक ही रास्ता है वो क्या तुम्हारा खात्मा नुसरत ने कहा तुगलक ने ताल मिलाई ताकि वो तुम से आगे न बढ़ सके इसलिए पधारना पड़ा हमें उनके इरादों का पता लगते ही असलम के संपूर्ण जिस्म में मौत की सिहरन दोड़ गई कुछ देर पहले चहरे पर जो हलकी सी चमक कुबरी थी उसका स्थान पीले पन ने ले लिया नजर फर्श पर पड़ी लाश पर पड़ी इस कल्पना ने उसे कंप कंपा कर रख दिया कि इन जालिमों को समझाया नहीं जा सका तो कुछ देर बाद वो खुद भी लाश बना इसी तरह पड़ा होका जबरदस कोशिशों के बाद वो अपने मूँ से लफ्स निकाल सका मैं आप से वादा करता हूँ मेरे जिन्दा रहते वो कभी आप तक नहीं पहुँच पाएंगे दावे की वज़ा मेरा मूँ नहीं खुलवा सकेंगे वो विकास का नाम सुना है ना सुना है केवल नाम ही नाम सुना होगा मिया करतब नहीं देखे होंगे उसके उसके हदकंडों में फसोगे तो तोदा मैना की थरा बोलते चले चाओगे तुम हो क्या चीज खुद हमें पक्के तॉट पर यकीन है अगर एक बार ढंक से उसके चंगुल में फस जाएं तो खुद को वो उगलने से रोक नहीं सकेंगे जो जानते होंगे इस फालतों की बहस में मत पड़ो तुगलक भाई नुसरत ने कहा इसे क्या पता वो क्या चीज है उन्हें खुद तक पहुँचने से रोकने का अब केवल एक ही रास्ता बाकी है इसे रास्ते से हटाना फबब प्लीज प्लीज ऐसा मत करना असलम दहल उठा करना तो हम भी नहीं चाहते मगर क्या करें मजबूरी है कहने के साथ नुसरत ने रिवॉल्वर का रुक असलम की तरफ घुमा दिया छक्ये छोट गए असलम के जल्दी से बोला मैं उन्हीं को मार डालूँगा किन है वह विजे विकास को अच्छा तो उन्हें मार देगा जिने आज तक यमराश नहीं मार सके साले बैकाता है हमें चक्मा देने की कोशिश करता है नुसरत भाई तुगलक ने कहा बात में कई किलो वजन है कौन सी बात में सोच कर देख दिमाग भिड़ा खुद तक उन्हें ना पहुँशने देने का एक रास्ता ये भी है ये कि उन्हें सालों को खलास कर दिया चाहे ये ये खलास करेगा उन्हे कभी कभी चेंटी वो काम कर देती है जो हाती नहीं कर पाता क्यों असलम मिया अ हाँ असलम ने जल्दी से कहकर पूरा सिर हिला दिया इसकी लफाजी के चकर में मत पढ़ो तुगलग बेहन कुछ नहीं कर सकेगा ये बीच में से हटो खलास करने दो मुझे इसे यही एक रास्ता है मैं तुमारी इस बात से सहमत नहीं हूँ तो एक मौका जरूर मिलना चाहिए इसे क्यों असलम भाई मौका मिला तक गा तो क्या कर लेगा ये ना कर सका तो तो थोड़ा सा गड़ बढ़ाने के बाद असलम ने कहा तो खुद को खत्म कर लूँगा मगर उन्हें आप तक नहीं पहुँचने दूँगा और बता तुगलग बोला इससे ज्यादा और क्या कर सकते हैं ये मेरे लिए तु समझ क्यों नहीं रहा यार ये इसके बस का रोग नहीं है गलत बात है भला मौका दिये बगएर ये बात इतने दावे के साथ कैसे कही जा सकती है तुगलग कहता चला क्या सोच कर देख ये जानते हैं तो इन्हें यहां इसी वक्त खलास करने पर आमादा है जब मरना इनकी नियती बन चुकी है तो क्यों न एक कोशिश करते हुए मरे क्या पता काम या भी मिल जाएं तुगलग सर्ट ठीक कह रहे हैं मुझे एक मौका जरूर मिलना चाहिए इस वक्त असलम इसके इलावा और कह भी क्या सकता था मैं वादा करता हूँ केवल दो कामों में से एक काम होगा या तो वो मारे जाएंगे या मैं नुसरत ने ऐसी मुद्दा बना ली जैसे गंभीर से सोच रहा हो तुगलग बोला सोच मत यार दे दे एक मौका तेरी जेब से क्या जाता है मैं कुछ और सोच रहा हूँ ककक्या असलम ने जल्दी से पूचा क्यों न तुम भी उनी के साथ मारे जाओ क्या मतलब वा तरीका मार्वलस है नुसरत अपने दिमाग की किसी उपच पर मुद्दसा होता बोला और तरीका भी बस ये एक ही है किसी और तरीके से तुम उने किसी हालत में खलास नहीं कर पाऊगे तरीका क्या है मैं वही करूँगा जो आप कहेंगे कितने बच्चे हैं तुम्हारे जजजजी ये सोचकर असलम की खोपड़ी घूम गई ये अचानक बच्चे बीच में कहां से आ गई नुसरत ने गुर्रा कर पूछा जवाब दो कितने बच्चे हैं नौ बीवियां कितनी है जजजजी बीवियों की तादाद द दो कहां रहती है कराची में दोनों एक ही चत के नीचे रहती है या अलग-अलग एक ही घर में बेहने हैं क्या तुम्हारे माबाप है हाँ है और भाई बेहन? दो भाई तीन बेहने क्या बेहने शादी शुदा है? नहीं, सब छोटी है यानि उन सब की जिम्मेदारी तुम ही पर है? जी अगर तुम्हें यहीं इसी वक्त मार तूं तो वो सब बर्बाद हो जाएंगे? हाँ, हाँ लेकिन अगर तुम काईदे से मरे वैसे मरे जैसे मैं चाहता हूँ तो वो सब आबाद हो जाएंगे मैं कुछ समझ नहीं पा रहा आप क्या कह रहे हैं? तहमद उतारो जजजजी एक बार फिर्चिहूंक उठा असलम तुगलक ने कहा फिक्र मत करो निपटने का कोई इरादा नहीं नुसरत भाई का उस डंक से निपटना तो इने आता ही नहीं है जैसे तुम सोच रहे हो उतार दो तहमद वरना इनका मूर बदल सकता है असलम ने तहमद उतार दिया वा अच्छी फिगर है नुसरत ने उसे उपर से समझ में आकर नहीं दे रहा था नुसरत आखिर चाहता क्या है मगर नुसरत का कोट उतरते ही बात समझ में आने लगी उसकी कमर में एक चौड़ी बेल्ट बंदी हुई थी बेल्ट का एक हिस्सा पार दर्शी प्लास्टिक का था और प्लास्टिक के अंदर एक तरल पदार्ट था असलम समझ सकता था वो आरडी एक्स है बेल्ट में केवल एक बटन था लाल रंग का बटन उसका मतलब भी असलम खुप समझ सकता था एक पल केवल एक पल के लिए उसके चेहरे पर खौफ के भाव उपरे अगले पल जबड़े कस्ते चले गए आंगों में अजीब सी द्रिटा उबर आई थी नुसरत ने बहुत साफ धानी के साथ बेल्ट अपनी कमर से अलग की उसे पहनाता हुआ बोला मेरा कयाल है तुम इसका मतलब अच्छी तरह जानते हो जानता हूँ उसके फेल्स पर अब द्रिटा नजर आ रही थी क्या जानते हो विजे विकास के पास पहुंचते ही मुझे लाल बटन दबाते ना है वेरी गुड तुम भी खल्लास वो भी खल्लास नुसरत ने कहा अगर मेरे द्वारा निर्धारित किये गए तरीके से मरे तो दिल में ये पक्का विश्वास लेकर मरना कि पाकिस्तानी सरकार तुमारे परिवार के प्रती हर जिम्यदारी उतने शानदार ढंक से पूरी करेगी जितने शानदार ढंक से तुम खुद कभी पूरा नहीं कर सकते थे ये मेरा वादा रहा नुसरत अली का वादा मेरा भी तुगलत ने कहा दर्वाजा खोलते ही नजमा चौंक पड़ी सामने असलम खड़ा था वो उसे पैचानती थी मुसे निकला ततत तुम हाँ मैं असलम ने सपाट लहचे में कहा मैं यहाँ नस्मा संबल कर बोली कौन हो तुम किसी नाटक की जरूरत नहीं है मैं जानता हूँ तुम जानती हो कि मैं असलम हूँ वो बेधड़क कहता चला किया आई एसाई का जासूस वो जिससे हर शरन शास्त्री मुबाइल पर बात करता था वो जिसने मुहमद इक्राम को नुसरत तुगलक के पास पहुंचाया है और वो जिसकी खोच में विजे विकास पाकिस्तान आई है भोचक की रह गई नस्मा जितने इस पर शब्दों में असलम ने सब कुछ कहा था उन्हें सुनकर भोचक का रह भी जाना था उसे कई पल तक तो निर्धारिती नहीं कर सकी थी उसे क्या स्टैंड लेना चाहिए निर्धारित किया तो एक जटके के साथ अपने वक्ष सल्थ से छोटा सा रिवालवर निकाल लिया अगले पल वो उसे असलम पर तांते हुए गुर्रा उठी यहां क्यूं आई हो असलम उसके हाथ में रिवालवर देख कर यूं मुस्कुराया जैसे वो असली न होकर रिवालवर की डमी हो बोला मैंने सुना तुम तुम और विजे विकास मेरे फ्लैट पर आने वाले थे सोचा बेकार कश्ट होगा तुम्हे इसलिए खुद चलाया नजमा लाक दिमाग घुमाने की बावजूत उसकी देलेरी का कारण नहीं समझ पा रही थी बोली क्या चाहते हो जवाब विजे विकास को दूगा उन्हें बुलाओ नजमा पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा असलम ने पुने सपाट लहचे में कहा अब ये मत कहना वो यहां नहीं है मैं जानता हूँ ये जूट नहीं चलेगा वो यहीं है और मेरे खयास से तुम लोग मेरे ही फ्लैट की तरफ निकलने की तैयारी कर रहे थे ये सब कैसे पता लगा तुम्हे नुसरत तुगलक ने बताया और तुम ये जानने के बावजूद यहां आ गए कि तुम हमारे शिकार हो खुद नहीं आया भेजा गया हूँ किस के द्वारा नुसरत तुगलक के द्वारा क्यूँ ताकि तुम्हे और तुम्हारे साथ विजे विकास को भी मार डालू रिवॉल्वर पर नस्मा की पकड मस्बूत हो गई दांद भींच गए उसके गुर्राकर बोली और तुम समझते हो तुम ऐसा कर सकते हो नहीं मैं ऐसा नहीं समझता तो फिर क्या सोच कर चले आए वो करने का सोच कर आया होता जो कहकर भेजा किया हूँ तो यहां आकर ये नहीं बताया कि मुझे किस मकसद से भेजा किया है रिवॉल्वर निकालने का मौका भी नहीं देता तुम्हें रिवॉल्वर मेरे पास भी है दर्वाजा खोलते ही शोट कर देता मेरा दावा है तुम इतना तक नहीं समझ पाती कि शोट किस ने किया मगर मैंने ऐसा नहीं किया क्या इसी से जाहिर नहीं है कि मैं यहां उन हरामियों के हुकम का पालन करने नहीं बलकि उन्हें सबक सिखाने के मकसद सी आया हूँ उन्हें क्यों और कैसा सबक सिखाना चाहते हो तुम सारी बाते क्या यही दर्वाजे ही पर खड़ी खड़ी पूश लोगी तुमारे हाथ में रिवॉल्वर है मैं निशाने पर हूँ फिर किस डर से मुझे अंदर नहीं आने दे रही लाजवाब हो गई नसमा कुछ देर सोचती रही फिर बोली अपना रिवॉल्वर निकालो ओके कहने के साथ उसने जिप से रिवॉल्वर निकाल कर बेहिचत नसमा को बकड़ा दिया अब नजमा के दोनों हाथों में रिवालवर थे असलम के लिए रास्ता छोड़ा वो एक गैलरी थी गैलरी पार्ट करके ड्राइंग रूम में पहुँचे जाहिर है नजमा प्रतिपल उसे कवर किये रही थी एक सोफे की तरफ इशारा करके कहा बैठो वो बेखोफ सोफे पर बैठ किया बोला विजे विकास को बुला तो क्या बाते करनी चाहते हो उनसे तुम भी मौजूत रहोगी सुन लेना नहीं नजमा ने सकती से कहा जो बाते करनी है मुझसे करो खुद संदोश ठोने के बाद उन्हें बुलाऊंगी एक पल केवल एक पल के लिए उसके चेहरे पर ऐसे भाव उपरे जैसे कुछ सोचा हो अगले पल बोला ऐसा है तो ऐसा ही सही बोलो क्या जानना चाहती हो नुसरत तुगलक को क्यूं और क्या सबक सिखाना चाहते हो उन्होंने मेरे साथ ज्यादती की है ऐसी ज्यादती शायद वो पहले भी अन्य लोगों के साथ कर चुके है मैं उन्हें बताना चाहता हूँ हर शक्स उनके ज्यादती नहीं सह सकता कैसे ज्यादती? उन्होंने मुझे हर शरन शास्री के संपर्ट में रहने और उसे मुहम्मद इक्राम को लेकर अपने एक ठिकाने पर पहुँचाने का काम सौंपा था वो सब मैंने सफलता पूरवक किया मुझे नहीं पता उन्हें ये कैसे पता लगा कि विजे विकास हर शरन शास्री के मुबाइल के बेस पर मुझ तक पहुँचने वाले हैं उन्हें ये भी पता था पाकिस्तान में रौ की एजेंट हो और उनकी मदद कर रही हो वो मेरे फ्लैट पर आई कहने लगे तुम्हें हर शरन शास्री से मुबाइल पर संपर रखा तुम्हारी इसी बेवकुफी की वज़ा से विजे विकास पाकिस्तान पहुँच चुके हैं कुछ देर बाद तुम तक भी पहुँचेंगे और उसके बाद तुम्हारे जरीये हम तक पहुँच जाएंगे इसलिए बेच की कड़ी अर्था तुम्हें खत्म कर देना बहुत जरूरी है मैं घबरा किया घबरा कर कहा मैं फोन के जरीये हर्शरन शास्त्री के संपर्ट में रहा इसमें मेरा क्या कसूर है तुम्हें लोगों ने उसके संपर्ट में रहने के लिए कहा था मगर मेरे इस तरक पॉन बात का उन पर कोई असर नहीं हुआ कहने लगे हमने तुमसे हरशरण शास्त्री के संपर्ट में रहने के लिए कहा था अपने फ्लैट का फोन इस्तिमाल करने के लिए नहीं अब भला उन्हें कौन समझाता संपर्ट में रहने का इस से बहतर और क्या तरीका था कोई भी तर्क सुनने को तयार नहीं थे वो दिल से गलती ना मानते हुए भी मुझे कहना पड़ा चीक है मैं अपनी गलती मानता हूँ मगर विजर विकास को आप तक पहुँचाने का एक रास्ता और भी है ये कि विजर विकास का ही खात्मा कर डालू उन्हें बिल्कुल यकीन नहीं था मैं ऐसा कर सकूँगा मगर उन्हें मौहमद इक्राम का पता हरगिस नहीं बताओ के जबकि तुम हमें उसका पता बताने को तयार हो क्या उन्हें सबक सिखाने का मेरे पास और कोई रास्ता नहीं है तो बताओ बता विजर विकास को बताओंगा मुझे बताना होगा नहीं मैं ऐसा नहीं करूँगा द्रेटा पूर्वर केहने के साथ वो ना केवल सोफे से खड़ा हो गया बलकि नस्मा की आँखों में आँखे डाल कर बोला तुमारे एक नहीं दोनों हाथ में रिवॉल्वर है चाहो तु मुझे शूट कर सकते हो मगर तुम्हें पता नहीं बताऊंगा इस आलत में मेरी मौत से तुम्हें कोई फाइदा नहीं होगा इस जित की वज़ा कुछ भी समझ लो मैंने फैसला कर लिया है तुम्हें नहीं बताऊंगा तो नहीं बताऊंगा एक एक लव्ज पूरे दर्टा के साथ कहता चला गया वो वैसे मेरी समझ में नहीं आ रहा मेरी तरफ से डर क्या है तुम्हें जबकि मेरा रिवॉल्वर भी तुमारे हाथ में है असलम के लेजे ने नजमा को समझा दिया कि वो अट चुका है एक पल केवल एक पल नजमा ने सोचने में गवाया अगले पल असलम को कवर किये रख कर विजे को आवास लगाई प्रतिूत्तर में विजे की आवास उपरी नजमा ने उससे ड्राइंग रूम में आने को कहा असलम की आँखों में बड़ी ही जबरदस चमक कुपरी ये वही चमक थी जो आदमी की आँखों में अकसर अपनी मंजिल को सामने देख कर उभरती है और विजे को कमरे में प्रविष्ठ होता देख कर वो चमक उस नागिन की आँखों की चमक पे तब्दील हो गई जिसके सामने उसके नाम का हत्यारा खड़ा हो कमरे का द्रिश्य देखते ही विजे ठिटका चौंके हुए स्वर में पूछा ये क्या माश्रा है मौतर्मा? कौन है ये महाश्य? असलम ने कहना चाहा मैं असलम हूँ इसका कहना है ये यहां हमारी मदद करने और नुस्रत तुगलक से अपने उपर की गई ज्यादती का बतला लेने आया है महमद इक्राम का पता बताने को तयार है बड़ी अच्छी बात है मिया आगे बढ़ते विजे ने कहा बताओ मंतरी का पता असलम का जी चाहा अपना हाथ लाल बटन पर ले जाए उसे दबा दे मगर नहीं दिमाग ने कहा ऐसा करना जल्द बासी होगी काम अधूरा होगा विकास को भी उसके आसपास ही होना चाहिए मुझसे सवाल निकला विकास कहा है गुली डंडा खेल रहा है विजे ने उसकी आँखों में जांकते हुए कहा फिक्र मत करो मंतरी का पता जानने के लिए हम अकेले ही काफी है असलम के चहरे पर उल्जन के भाफ उपरे वो फैसला नहीं कर सका लाल बटन दबा दे या नहीं कुछ कहने के लिए उसने मुझ खोल कर ही रखा था कि गुरू कहता हुआ विकास ड्राइंग रूम में दाकिल हुआ असलम की आँकों में बड़ी ही जबर दस्त चमक जगमगाई विज्जन ने उसे माट किया विकास जो कमरे का दृष्य देखकर ठिटक गया था बोला ये सब क्या है गुरू कौन है ये अच्छा हुआ विकास तुम आ गए कहते हुए विकास की तरफ बढ़ते हुए असलम का दाया हाथ बड़ी तेजी से अपनी बेल्ट की तरफ बढ़ा था मगर उससे कही ज्यादा फूर्ती विजे ने दिखाई जाने कब उसने जेब से रिवाल्वर निकाल कर असलम पर गोली चला थी वो गोली उसकी गुद्दी में घुसने के बाद सिरके चीथडे उडाती हुई मस्तक से बाहर निकल गई मगर उसे लखने वाली वो एक मात्र गोली नहीं थी एक और गोली थी जो असलम के ठीक सामने से चली और उसके दिल में जा थसी उस गोली ने विजे विकास और नस्मा को भी चौका दिया नस्मा तो इतनी जल्दी बौकला गई कि जिस दिशा से असलम के सीने में लगी गोली चली थी अपने दोनों हाथ उधर घुमा कर अंदा दुन फाइरिंग करती चली गई सारी गोलिया किचन लौन की तरफ खुलने वाली खिर्की से टकराई परंतो उधर से कोई चीक नहीं उभरी असलम के सीने में लगी गोली उस खिर्की के पार्ट से चली थी चलाने वाला शायत नस्मा द्वारा की गई फाइरिंग से पहले ही खिर्की के नीचे बैठ चुका था बुरी तरह लहू लौन असलम उस वक्त गरम रेद पर पड़ी मशली की मानिंद छट पटा रहा था उसके प्रान पखेडू बस उन्ने ही वाले थे इसके बावजूद हाथ को बेल्ट तक पहुँचानी की कोशिश कर रहा था खिर्की के पार से किसी ने चीक कर कहा हाथ अपने पेड तक नहीं ले जा पाई वो विकास ने जपट कर उसका हाथ पकड़ा और उमेटता चला किया असलम के हलक से चीक निकली और वो उसकी अंतिम चीक थी वो ठंडा पढ़ गया सारी पेड़ा सारी दुश्वारियों से निजात मिल गई अब जाकर उस पर से तीनों का ध्यान हटा खिर्की पर केंदरित हुआ उस खिर्की पर जिसके पार वो शक्स था जिसने असलम के सीने पर गोली चलाई थी तीनों का दिल धार धार करके बच रहा था दिमागों में एक ही जैसे सवाल घुमड रहे थे कौन है वहाँ असलम के सीने में गोली क्यों पैवस्त की उसने ये तो एक किस्म से उनकी मदद होई यहाँ पाकिस्तान में आवाज में कहा तुम हो कौन प्यारे सबसे नियारे खिर्की के पीछे से आवाज उप्री तुम्हारे लुमर प्यारे ल लुमर विजचौन पड़ा विकास के मुँ से हैरानी में डूबस्वर निकला अलफान से गुरू और यहाँ हाँ प्यारे हम यहाँ इन शब्दों के साथ खिर्की के पार सच मुच अलफान से नजर आया उसके होंटों पर मुस्कान थी अलफान से किच्चे परिचित मुस्कान वही जो अक्सर उसके होंटों पर सजी रहा करती थी अपने हाथ में मौजूद रिवॉल्वर को जैकेट की भीतरी जेब में ठूसता हुआ वो खिर्की को पार करके कमरे में आ चुका था नजमा उसे देखती रह गई थी उसे जिसका नाम अलफान से था विजे विकास के साथ उसने अलफान से का नाम भी सुन रखा था ऐसा दुनिया में भला कौन हो सकता था जिसने विजे विकास का नाम सुना हो मगर अलफान से का ना सुना हो वो तो विए देख रही थी ये की वो अंतराश्टिय मुश्रिम दुनिया के हर देश की पुलिस को जिसके तलाश है अलफान से को सामने पा कर नजमा अपने संपोर्ण जिस्म में अजीब सा रोमाँच महसूस कर रही थी उसी वक्कानों में विजे की आवास पड़ी वो अलफान से से पोछ रहा था तुम यहां बे मौसम के आम की तरह कहां से टपक पड़े लूमर मिया मैं कब कहां टपक पड़ा खुद नहीं जानता बात तो ठीक है प्यारे मगर विजे का वाक्य अधूरा रह किया विकास ने आगे बढ़ कर पूरी श्रद्दा के साथ अलफान से के चरंट सपर्ष किये थे अलफान से ने उसका कान पकड़ कर उपर उठाते कहा जीते रहो जीते तो गए ही है लूमर तुम बताओ यहां गीत गाते कहां गूम रहे हो मदद करने आया था तुम्हारी मगर सही समय पर खिड़की के नीचे बैठ ना गया होता तो ये मौतार्मा मेरा ही बैठ बजा चुकी थी कहने के साथ उसकी आखे नस्मा पर जम गई वो वक्षण ऐसे थे जिन में तुरन दोस्त और दुश्मन की पैचान नहीं की जा सकती थी थोड़ी हट बड़ा हट के बाद नस्मा कहती चली गई उस वक्षण मुझे लगा खिड़की पर शायद असलम का ही कोई साथी है बावजो दिसके की मेरी गूली इसे लगी थी कहने के साथ वो असलम की लाश की तरफ बढ़ता हुआ बोला ये शक्स तुम लोगों के पास मानव बर्म बन कर आया था उदेश्य था एकी धमाके में अपने साथ तुम तीनों को भी खत्म कर देना खास तौर पर तुम दोनों को लाश के नस्दीक बैठ कर उसने विजे विकास की तरफ इशारा किया और फिर लाश के जिसम पर मौजूद पठानी सूट उपर उठाता बोला ये देखो तीनों ने असलम के पेट पर मौजूद बेल्ट और बेल्ट के अंदर घुमर रहे आर्टी एक्स को देखा कुछ देर शान्त रहने के बाद विजे ने कहा वो हम पहले ही जान चुके हैं प्यारे वो तो एन वक्त पर तुम्हारे द्वारा इस पर फायर करने से ही जाहिर है लाश के नस्दीक से उठकर उनके तरफ आते अलफान से ने कहा मगर सवाल ये है तुमने इसका इरादा कब और कैसे भापा पहले इसका नस्मा के सामने अड़ना फिर हमारे आने पर दिल जले के बारे में पूछना और दिल जले के सामने आते ही हमने जो चमक इसकी आँखों में देखी वो वो चमक थी जो इंसान की आँखों में अपने जीवन का सबसे एहम मकसद पाते वक उभरती है केवल एक पल पूर्फ तब जब दिल जला कमरे में नहीं था इसकी आँखों में निराशा और मायूसी के साई मंडरा रहे थे एक ही पल बाद दिल जले को देखते ही वो आँखे जगमगा उठी उसकी तरफ बढ़ते वक्त इसका हाथ अपने पेट की तरफ पढ़ा था हमारी छटी इंद्री ने कहा खत्रा और उसके बाद तो वो करना ही था जो किया ठीक कह रहे हो जासूस प्यारे ये तुम्हारे साथ विकास को भी खत्म करने के लालच वश नाकाम हो गया इस लालच में नहीं पढ़ता तो इस वक्त यहां तुम्हारे जिस्म के पूर से अलग-अलग बिखरे पड़े होते ऐसा नहीं हो सकता था क्यूं? तुम जो खिड़की के उस तरफ घात लगाई बैठे थे? क्या तुम ऐसा हो जाने देते? बड़ी ही आकर्शक मुस्कान उभरी अर्फान से के होंटों पर बोला कै तो तुम ठीक रहे हो? अब विज़ ने इस तरह कहा जैसे एक चैप्टर पूरा होने पर दूसरा चैप्टर शुरू किया हो सवाल ये उड़ता है खेड़की के पीछे घात लगाए तुम बैठे क्यूं थे? तुम्हें कैसे पता कि हम यहाँ हैं और ये महाश्य हमारा बेड़ा गर्ट ठंडी सड़क करने यहां पहुंच रहे हैं? कई लाक रुपई का सवाल है ये हमारे सवाल की कीमत की बदिया मत बैठाओ लुमर जमाना लाकों का नहीं करोडों का है संबल कर बोलो जख जख किये अलफांसे के होंटों पर बड़ी ही रहस्य मैं मुस्कान उपरी मैं तुम्हारे सवाल का जवाब देने की कीमत मांगने वाला हूँ खुदी करोडों का कोगे तो कीमत भी करोडों में देनी पड़े की मतलब क्या हुआ इस लफाजी का तुम्हें मालूम है मैं फ्री फर्ट में कोई काम नहीं किया करता मालूम है इस वक्त तुम्हें मौहाम्मद इक्राम की तलाश है कैसे जानते हो उसे छोड़ो दिमाद केवल इस सच्चाई पर अठकाए रखो कि उस तक पहुँचने का तुम्हारे पास एक और केवल एक ही जरिया था वो जो इस वक्त लाश में तब्दिल हुआ इस कमरे में पड़ा है इसकी मौत के साथ रास्ता ब्लॉक हो चुका है अर्थात मौहम्मद इक्राम तक पहुँचने का तुम्हारे पास कोई जरिया नहीं बचा है जिन्दगी में पहली बार दुरुस फर्मा रहे हो लुमर्मिया मैं बता सकता हूँ इस वक्त वो कहा है बता दो तुम्हारे बच्चे जीए बड़े होकर तुम्हारा खून वही कह रहा हूँ विज़े की बात काट कर अलफान से कहता चला किया उसका पता बताने की किमत देनी होगी केवल तुम्हारी दुआओं के बतले या फ्री में मैं उसका पता बताने वाला नहीं हूँ यानि यहां तुम हमसे सौदा करने के लिए पधारे हो ठीक समझे कहने के साथ उसने आराम से सोफे पर बैठ कर पैर सेंटर टेबल पर फैला दिये थे अब ये तुम्हें तेह करना है कि तुम्हारा सवाल लाकों का था या करोडों का हजी हमारे सवाल का क्या है दो कौडी का भी नहीं था साला मुझे मालूम है पैंदरा बदलने में तुम माहिर हो अर्फांसे ने पूरे इत्मिनान के साथ कहा कानों में घासले डाल कर सुनो मेरे द्वारा मुहम्मद इक्राम का पता बताने की कीमत एक लाक अमेरिकी डॉलर होगी अर्फात 47 लाक रुपए बोलो मन्जूर हो तो उगलू पता ये ये आप क्या बात कर रहे हैं क्राइमर अंकल बहुत देर से खामोश विकास अंतते बोल ही पड़ा आप हमसे सौदे बाजी करेंगे हमसे बात जब बड़ों में चल रही हो तो बच्चों को बेच में नहीं बोलना चाहिए कैसी बात कर रहे हैं आप अंकल कम से कम हमसे आपने कोई सौदे बाजी नहीं की जीवन चक्र का ऐसा कोई नियम नहीं है विकास कि जो पहले नहीं हुआ वो आज नहीं हो सकता मेरा तो काम ही इन्फोर्मेशन्स बेशना है किसी और को बेचू या जग चकिये को मगर मदद आपने हमारी पहले भी कई बार की है इस तरह कीमत कभी नहीं मांगी गलत फैमी है तुम्हारी कीमत मैं हमेशा वसूल करता हूँ ये धंदा है मेरा कहावत सुनी होगी घोड़ा अगर घास से यारी करेगा तो खाएगा क्या ये अलत बात है कीमत धन के रूप में शायद पहली बार मांग रहा हूँ जग जग या तुमसे बहतर जानता है मैंने कभी इसकी कोई मदद कीमत वसूल किये बगएर नहीं की उस कीमत की शेप अलग मोकों पर अलग रही है कभी मैंने अपनी जान की इसकी जान बचाई कभी अपने किसी और फाइदे के लिए इसकी मदद की मगर इस वक्त मैं कहीं फसा हुआ नहीं हूँ इसलिए केमत धन के रूप में ही चुकानी होगी एक बार फिर दौर आता हूँ फ्री फरंड में मैं किसी की मदद नहीं किया करता कराम का पता लगा लेंगे ये बात जख जख ये से कहवा दो अलफांसे मुस्कुराया मैं यहां से उठकर चला चाहूंगा अंकल विकास विजे की तरफ घूमा क्या क्या क्यों नहीं रहे आप हमें इनसे कोई इंफोर्मेशन नहीं चाहिए नहीं बोलना चाहिए कहने के अलफांसे की तरफ घूम कर कहा उड़ तो वाके तुम काफी उंचे रहे हो लोमड मिया जिस किस्म के सौदे आज तक दूसरे लोगों से करते रहे थे वैसा सौदा आज हमसे कर रहे हो विजे द ग्रेट से शर्मानी चाहिए तुम्हें डोप कर मर जाना चाहिए चुलू भ चेफ कहां से आटपका नुसरत तुगलक ने काफी कोशिश की कि वो चुलू भर पानी में डूप मरे मगर वो ऐसा नहीं कर सका मजबूर होकर उन्हें ISI के चेफ की नाक काटनी पड़ी ये क्या बके चले जा रहे हो लुमड मिया पाकिस्तान के अजीमो शान जासूसों ने पाकिस्तान ही के जासूसे संस्ता के चेफ की नाक काट डाली दिमाग तो उल्टा पुल्टा नहीं हो गया है तुम्हारा ऐसा भलक क्यूं और कैसे हो सकता है ऐसा हो चुका है जग जगी ये अलफांसे ने कहा और ऐसा इसलिए हुआ क्यूं की ISI का चेफ हैरी को कैद में नह जानकारी मिली कि मारकेश लाहौर में तुम्हारे प्रधान मंत्री पर हमला करने वाला है चीफ को उन्होंने उसके उसी गुनाग की सजा विजे ने उसकी बात काट कर कहा लगता है लूमर तुम इस बारे में जरूरत से ज्यादा जानकारियां रखते हो अब तुम्हें इल शुरू से अनुमूनों को वाच कर रहा हूँ जिनके साजिश के तहट हिंदुस्तान में सामपरदाइक दंगे हुए मुहम्मद इक्राम का अपहरन हुआ और वक्त रहते तुमने मुझे कीमत नहीं दी तो तुम्हारे प्रधान मंत्री का मर्डर भी हो सकता है अपनी मेहनत बैठो लूमर भाई कहां चल दिये उठकर गर में चार बरतन होते हैं तो खटर पटर करते ही रहते हैं छोटी मोटी कहल सुनन का मतलब ये नहीं होता कि बोरिया बिस्तर ही गोल कर लिया जाए कहता हुआ विजे लपक कर उसके नस्दीक पहुँच किया था उसके इस पैंतर ताकि तुम्हें ऐसास हो जाई कि इस केस्ट में मैं तुम्हारे लिए कितना मददगार साबित हो सकता हूँ और तुम्हारी अधाई बता रही है जो ऐसास में तुम्हें कराना चाहता था वो हो चुका है अब एक बात और सुन लो नुस्रत तगल के शड़यंतर का ऐसा हो समच सकते हो अगर मुझे उनके हर कदम की जानकारी नहीं होती तो उनके उस प्यादे का पीछा करता यहां तक नहीं पहुंच सकता था जिसे उन्होंने तुम्हें ब्लास करने के लिए भेजा था सवाल ही यह है लूमर मिया उनके शड्यंत्र की उनके हर कदम की जानकारी तुमें है तो कैसे आम काना छोड़ कर जो पेड गिनते हैं वो पेड ही गिनते रह जाते हैं आम कोई और चट कर जाता है हमें आम खाते खाते पेड गिनने की भिमारी है तो गिनो पेड यानि सुनो कहने के बाद एक शर्ण के लिए अलफान से चुप हुआ फिर चहल कदमी से करता बोला इतना तो तुम जानते ही हो मेरे चेले दुनिया भर में फैले हुए है उन में से एक वो बुड़ा भी है जिसके जरीय नुसरत तुगलक ने हैरी को मेगा स्ट्रेट के बंगला नंबर आर्ट चॉनसर्ट में बुलवाया था उन दिनों मैं नियू योक कही में था उसने मुझे जानकारी दी पता लगते ही मेरे कान खड़े हो गई समझने में देर नहीं लगी कि नुसरत तुगलक द्वारा हैरी का अपरण बे सबब नहीं हो सकता इसका मतलब है वो किसी बड़े चकर में लगे हुए है अपना तुकाम ही ऐसे चकरों को सूंग कर उनके पीछे लगना है ताकि वक्त आने पर मेहनत से जुटाई गई अपने जानकारियों की कीमत वसूल कर सकूँ वही इस वक्त कर रहा हूँ अब शायद तुम्हें बताने की जरूरत बाकी नहीं बची है कि मैं तभी से नुसरत तुगलक के पीछे लगा हुआ हूँ और इसी कारण मुझे उनके सभी मनसूबों की जानकारी है मोहम्मद इक्राम को लेकर उनका क्या मनसूबा है वो टीवी पर उसका ऐसा इंटर्व्यू प्रसारित करेंगे जिससे तुम्हारे देश में भढ़के साम्प्रदाइक दंगे और ज्यादा भढ़क उठे क्या वो ऐसा इंटर्व्यू तयार कर चुके है नहीं किया तो कर लेंगे ये सब वो कब और कहां करने वाले हैं बताने की कीमत 47 लाक रुपई अलफानसे का लेचा एकदम सपाट था इतना सपाट कि विजे उसे घूरता रह किया कुछ बोल नहीं सका जबकि अलफानसे अपनी चेर परिचित मुस्कान के साथ कहता चला किया अगर तुमने ये सोचा था कि ठीक उस तरह मेरे मूँ से 47 लाक की इंफोर्मेशन फ्री में उगलवा लोगे जिस तरह कोट में वकील गवापर अपने सवालों की बोचार करके अपने काम की बात उगलवा लेते है तो मैं कहूंगा तुम्हारा दिमाग खुम गया है अलफानसे से ऐसी उमिद करना तुम्हारी बेवकुफी के इलावा कुछ नहीं हो सकती मैंने तुम्हें केवल ये जानकारी दी है कि मेरे पास क्या-क्या जानकारिया है उनसे तुम्हें कोई फाइदा होने वाला नहीं है इसलिए फ्री में देती जिससे फाइदा होने वाला है वो जानकारी बगेर कीमत लिए नहीं दूगा समझ रहे हैं प्यारे, अच्छी तरह समझ रहे हैं जितने भी बाते तुमने कही, उनका एक युदेश्य है ये साबित करना कि तुम्हारे पास वो सभी जानकारिया है जनके इस वक्त हमें ज़रूरत है और ऐसा तुमने इसलिए किया है ताकि हम तुमसे सौधा करने पर मजबूर हो जाए अलफानसे ने अपने एक एक शब्द पर जोर देते हुए कहा और मजबूर तुम्हे होना पड़े का अजित ठैंगा विज़ने किसी जगडालू इस्तरी की तरह सच मुझ ठैंगा दिखाया ठैंगा मजबूर होगा हमारा क्या मतलब? नहीं बताना चाहते तो मत बताओ हम खुद मालूम कर लेंगे ओके मैं चलता हूँ कहने के साथ अलफानसे उस किड़की की तरफ बढ़ गया जिसके जर्ये आया था विकास ने पलट कर विज़े की तरफ देखा भाव ऐसा था जैसे जानना चाहता हो क्या वो सच मुछ अलफानसे को जानी दे रहा है? उदर नस्वा की समझ में आकर नहीं दे रहा था कि विज़े और अलफानसे के बीच ये अजीब सा संबन आखिर है क्या? वो विज़े का दोस्त है या दुश्मन? खिडकी के नस्दीक पहुंच चुका अलफानसे ठिटका घुमा और बोला मुझे पका यकीन है जो जानकारिया मेरे पास है अपनी तिग्ड़मों से तुम दोनों भी जल्दी ही उन्हें जुटा लोके मकर यकीन मानना विज़े तब तक भारत के किसी टीवी चैनल पर मुझे इक्राम का भड़काओ इंटेव्यू पर सारी थो चुका होका अब तक तुमने सुनाया लुमर्मिया हमने सुना अब हम सुना रहे हैं तुम अपने कानों में घास ले डाल कर सुनो विज़े इस वक्त अपने पूरे जलाल पर नसर आ रहा था जो इन्फोर्मिशन तुम्हारे पास है जिनके बारे में तुम्हारा कहना है कि उन्हें तुमने बड़ी मुश्किल से जुटाया है वो दुन्या में हमारे और सिर्फ हमारे ही काम की है किसी और के लिए उनका कोई महत्व नहीं है मतलब ये हुआ कि अगर उन्हें हमने नहीं खरीदा तो तुम्हारी सारी तथा कथित मेनत पर पानी फिर जाएगा एक दमड़ी हाथ में नहीं लगेगी तुम्हारे उन इन्फर्मेशन का दुन्या में दूसरा कोई खरीदार नहीं है चटनी बना कर सारी जिंदगी चाटते रहना उसे कहना क्या चाहते हो खरीदार जब एक और केवल एक ही हो विक्रेथा को मू मांगी कीमत कभी नहीं मिल सकती खरीदार उसे जितने में चाहेगा खरीदेगा क्योंकि जानता है वो नहीं खरीदेगा तो विक्रेथा को कुछ नहीं मिलने वाला यानि कीमत कम करवाना चाहते हो और तुम्हें करनी पड़ी की मैं कब अपनी मू मांगी कीमत पर अड़ा हुआ हूँ तो ठीक है एक लाख डॉनर नहीं केवल एक लाख रुपए मिलेंगे गुरू विकास ने कहा ये आप क्या कर रहे है ये तो क्राइमर अंकल के सामने घुटने टेकने जैसी बात हो गई तुमसे पहले भी कहा जा चुका है दिलजले बड़ों के बीच में नहीं बोलते कहने के बाद उसने विकास को कुछ भी कहने का मौका दिये बगैर अलफांसे से कहा बोलो लुमट एक लाख रुपए मनजूर है या नहीं एक ही जटके में काफी तगड़ी बार्णिंग बार्णिंग कर रहे हो जग जग ए मनजूर हो तो बोलो ना मनजूर हो तो फूटो मुझे तो सौदा करना है तुमसे अलफांसे के होटो पर बड़ी ही जालिम मुस्कान थी साबित करना है कि अलफांसे तुमसे भी रकम एंट सकता है इसलिए मनजूर है रकम अभी नहीं मिलेगी विजे ने दूसरी शर्ट रखी अलफान से ने पूछा क्यों? क्यों का क्या मतलब? कंगले हैं? एक लाग रुपे जेब में रखकर नहीं घूमते तो फिर कब मिलेगी? राशनगर पहुँचने पर क्या जरूरी है कि तुम अपना वादा निभाओगे ही? ऐसा कहकर तुम एक ठाकुर के जुबान की भद पीट रहे हो ठाकुर एक बाद जो कह देता है कह देता है सिर कटा सकता है वादे से नहीं मुकर सकता वो कहावत तो तुमने सुनी ही होगी कि प्राण जाए परवचन मैं जानता हूँ तुम कैसे ठाकुर हो अलफान से उसकी बात काट कर कहता चला किया ये भी जानता हूँ वादा करते वक्त ही तुम्हारा पका निश्य है कि ये सौदा कबूल कर रहा हूँ तो इसके दो कारण है पहला सच मुझ इस वक्त जो information मेरे पास है उसका एक लाक में भी मुझे कोई दूसरा खरीदार नहीं मिलेका दूसरा मुझे विश्वास है तुमें सौदे से मुकरने की चाहे जितनी कोशिश करो मगर मैं वो रकम तुमारे हलक से निकाल लूगा जो तैह हुई है एक घुटे हुए सूत खोर की तरह मुझे अपनी रकम निकालनी अच्छी तरह आती है तो बताओ मुहम्मद इक्राम इस वक्त कहा है आबु सुलेम का नाम सुना है वो इंडियन माफिया जो भारतिय फिल्म इंडस्री को अपनी उंगलियों पर नचा रहा है शायद ये भी तुम्हे मालूम होगा कि आजकल पाकिस्तान सरकार ने उसे पना दे रखी है मगर ये मालूम नहीं होगा कि इसके बदले वो नुसरत तुगलक के लिए काम कर रहा है जो नहीं मालूम था वो अब मालूम हो गया है महम्मद इक्राम इस वक्त उसी के कबसे में है असलम ने उसे हर शरन शास्त्री से लेकर अबुसलेम के हैट क्वार्टर पर पांच आया था वो सब मैंने अपनी आँखों से देखा है अबुसलेम का हैट क्वार्टर है कहा मैं अपने साथ तुम्हें वहां ले जा सकता हूँ ये कैसा इंजेक्शन लगा रहे हो मुझे महम्मद इक्राम बुरी तरह चट पटा रहा था डॉक्टर ने कहा घबराओ मत केवल पेन किलर है बेट पर पड़े इक्राम ने एक बार फिर पुर्जोर विरोध करने की कोशिश की मगर काम्याब नहीं हो सका उसे एक नहीं चार तरफ से चार आत्मियों ने जकड रखा था एक ने पैर एक ने बाई बाँ एक ने दाई बाँ और एक ने सिर पांचवा डॉक्टर था जो उसे इंजेक्शन लगाने की कोशिश कर रहा था उन आदमियों से जकड़ा इक्राम मचलने से ज्यादा कुछ नहीं कर सका जो शकल से ही गुण्डे नजर आ रहे थे उसकी मचलन देखकर खिली उड़ाने वाले अंदास में हस रहे थे अंतितर डॉक्टर ने उसकी बा में इंजेक्शन लगा दिया जहां इंजेक्शन लगाया था स्प्रेट योक्त रोई से उसी स्थान को रगड़ता बोला बेवज़ा परिशान हो रहे हो तुम्हें मारना ही होता तो यहां क्यों लाए जाते तुम्हारी जान की हिफासत तो हमें इस तरह करनी है जैसे मा अपने बच्चे की करती है ककक कौन हो तुम लोग बताने की इजासत नहीं है कहने के साथ डॉक्टर अपना काम पूरा करके पीछे हट गया एक साथ चारो गुन्डों में एक साथ दौरती चली गई दर्द की लहर उसकी हालत देख कर गुन्डे जैसे चारो शक्स एक बार फिर खिल खिला उठे तबी गैलरी से कदमों की आवास आई भाई जी एक के मुझे निकला भाई जी आ गए डौक्टर सहित सभी एकदम खामोश हो गए जैसे सामसूं गया हो साथदान की मुद्रा में आ गए थे सब नजरे कमरे के एक मात्र दर्वासी की तरफ उठ चुकी थी खोद इक्राम भी उधर ही देख रहा था वहाँ जहाँ आकर जूतों की ठक ठक रुख गई थी सबकी नजरे वही स्थिर हो गई बहुती आकरशक था वहाँ खड़े शक्स का व्यक्तित्व इतना ज्यादा कि मुहमद इक्राम की नजर भी जब एक बार उस पर पड़ी तो वहीं चिपकी रह गई करीब 6 फूट लंबा था वो गोल चहरे वाला तुंद्रोस गोरा चिट्टा जिस्म पर शानदार नीला सूट था गले में सोने की चेन आंखों पर रेबेन का सबसे महगा चश्मा केवल कंपटियों के बाद सफेद थे बाकी काले कई उंगलियों में हीरे, पन्ने, मूंगे और मानिक की अंगुठिया पहने हुए था एक पल केवल एक पल के लिए दर्वासे पर ठिटका था वो अगले पल बैट की तरफ बढ़ते हुए वहां मौजूद लोगों से कहा तुम जाओ मौहमद इकराम ने महसूस किया उसकी आवास में भी एक खास खनक थी वे पांचो इस तरह कमरे से गायब हुए जैसे कभी थे ही नहीं बैट के नस्दीक पहुँचते हुए उसने आँखों से चश्मा उतार लिया मौहमद इकराम उसकी नीली आँखों में मौजूद गजब की चमक को देखता ही रह किया जबकि उसने पूछा कैसे हो मिस्टर इकराम ठीक हूँ ये शब्द स्वत्य मौहमद इकराम के मूँ से फूट पड़े चिंता मत करो कल तक पूरी तरह ठीक हो जाओगी कहने के साथ उसने बड़े ही अपनत्व वाले भाफ से इकराम के बालों को सहलाया कौन हो तुम हाँ मेरे आदमियों ने बताया चश्मा बैट पर डालने के बाद उसने जेब से डन हिल का पैकेट और सोने का लाइटर निकालने के बाद कहा जब से तुम होश में आई हो एक ही बात जानना चाहते हो ये की हम कौन है कहने के बाद उसने सिगरेट जलाई पैकेट लाइटर जेब में डालने के बाद हौले हौले बैट के परिक्रमा सी करता हुआ बोला मैं तुम्हें यही बताने आया हूँ महम्मद इक्राम चुप रहा बोलने की जरूरत भी मैसूस नहीं की उसने मंत्र मुग्द साब बस उसे देखे जा रहा था फिर एका एक उसने अपना हाथ बैट पर लेटे इक्राम के हाथ की तरफ बढ़ाते हुए कहा खीकत ये है उसका नाम सुनते ही इक्राम के जहन को जबर्दस धक्का लगा था शेहरा पलक जपकते ही इस तरह पीला पड़ गया जैसे हल्दी पोट दी गई हो उसके ढीले पड़ गई हाथ को एक बार फिर अपनत्व के भाव्ट से जटकते हुए अबु सलिम ने कहा लगता है तुम मेरे नाम से वाकिफ हो आपके नाम से भला कौन वाकिफ नहीं है मगर क्या मगर उसका हाथ छोड़कर अबु ने सिग्रेट का कश लगाया हलक सूख रहा था मुहम्मद इक्राम का बोलने की कोशिश में आवाज अटक अटक कर निकल रही थी जैसे अचानक गले में कांटे उगाए हो काफे प्रत्न के बाद कैसका मम मैं सोच में नहीं सकता था कि आप इतने खुब सूरत होंगे वो मुस्कुराया गुलाबी होंटों पर वो मुस्कान बहुत अच्छी लग रही थी आपके बारे में अफवाही ही इतनी है की एक बार फिर मुहम्मद इक्राम के कंट में कांटे से चुब गए की अब उसलाम ने पूछा च्छ छोड़िये मैं ये जानना चाहता हूँ मुझे यहां क्यों बुलाया गया है बड़ी जल्दी जानना चाहते हो तुम ये जजजजी बता देते हैं कहने के बाद वो कमरे के दर्वासे की तरफ घुमा थोड़ी उंची आवास में बुला क्या कोई है मैं हूँ भाई जी जादू के से जोर से दर्वासे पर आदमी प्रकट हुआ बड़ी इकराम सहब जानना चाहते हैं इन्हें यहां क्यूं लाया गया है बहुती सामाने अंदास में बात कर रहा था वो एक विल्चेर लाओ अभी आती है भाई जी कहकर वो आदमी गायब हो गया मौका देखकर मौहमद इकराम ने सवाल किया मुझे गोलिया मारी थी फिर यहां आपके पास कैसे पहुँच गया और ये जगा कौन सी है इस वक्त तुम पाकिस्तान में हो पाकिस्तान अभू सलेम के कुछ कहने से पहले दो आदमे विल्चेर के साथ कमरे में प्रविश्च हुए अभू सलेम ने अपना ध्यान उस पर से हटा कर उनसे कहा इकराम साहब को बिस्तर से उठा कर इस पर बिठा दो ध्यान रहे टांगों पर जरा भी जोर ना पड़ेंग की मम्म मुझे कहा ले जाया जा रहा है ये बताने की आपको यहां क्यूं लाया गया है अभू सलेम ने कहा संभाल कर उनने उसे इस कदर आहिस्ता से वेल्चेर पर डखा जैसे कांच की बनी कोई बेश केमती वस्तू हो इसमें कोई शक नहीं कि मुकमल प्रक्रिया के दोरान उसने अपने जक्मों में जरा भी पेड़ा का एहसास नहीं किया था ले चलो अभू सलेम ने कहा उसके बाद वो दोनों आत्मी वेल्चेर को ढखेलते हुए कमने से बाहर आ गए अभू सलेम साथ था उस वक्त वो गैलरियों से गुजर रहे थे जब अभू सलेम का मुबाइल बचने लगा वेल्चेर के साथ चलते चलते अभू सलेम ने अपनी जेब से मुबाइल निकाला जो किसे भी सूरत में मैच बॉक्स से बड़ा नहीं था एक नजर मुबाइल के स्क्रेन पर डाली आवास के साथ वही एक नाम बार बार स्पार्ट कर रहा था संगीता चाफला उस नाम को पढ़ कर अभू सलेम के गुलाबी होंटों पर बड़ी ही प्यारी मुस्कान उबरी थी बगैर देर किये उसने आन वाला बटन पुश करने के साथ कहा यस संगी डार्लिंग कहा हो तुम दूसरी तरफ से एक लड़की की आवाज उपरी मेरी छोड़ो तुम बताओ स्विजर लेंड से कब लोटी आज ही बलकि अभी और आते ही फोन कर दिया मेरी क्या मजाओ जो तुम्हारे हुकम का पालन ना करूँ तुमने तो स्विजर लेंड में ही फोन करके हुकम दंदना दिया था कि पाकिस्तान पहुँच कर ही तुम्हारे मुबाइल पर फोन करूँ विल्चर के साथ चलता अबु सलेम हसा बहुती खनकदार थी वो हसी हसने के बाद बोला इससे तुम हमारी दिवानगी का अंदाजा लगा सकती हो दूसरी तरफ से बड़े ही रोमेंटिक अंदास में कहा किया आग दोनों तरफ बराबर लगी हुई है क्या मतलब? स्विजर लेंड में शूटिंग के बेच में छोड़ कर आई हूँ जनाब खास आप के लिए क्यूं? काम पूरा नहीं हुआ? नहीं अगले दो दिन जिस लोकेशन पर शूटिंग होनी थी वहाँ स्नोफॉल्ट शुरू हो गया मौसम विभाद के मुताबिक वह कम से कम पांच देन चलना है मैंने प्रोडियसर से कहा मुझे अबू सलेम ने बुलाया है पांच दिन बाद लाट आऊंगी यानि तुमने उस पर लपा मारा देख लो जालिम क्या कशिश है तुम में? क्या क्या करना पढ़ता है तुमसे मिलने के लिए एक बार हसा सलेम बोला रोका नहीं प्रोडियसर ने रोका तुम्हारा नाम सुनने के बाद रोकने की हिम्मत क्या थी उसमें? पांच दिन तो शूटिंग वैसे ही नहीं होनी थी उसमें तो रोकने की हिम्मत तब भी नहीं थी जब मैं शूटिंग के दर्मियान तुम्हारे बुलावे की बात कहती सब जानते हैं तुम मेरे दोस्त हो और तुम से पंगा लेकर प्रोडियोसर को क्या अपने फिल्म का कचूमर निकलवाना है आने जाने का किराया भी दे कर भेजा है या नहीं रिटर्न टिकट पकड़ा दिया है मुझे ओके सलेम प्रसंद चित नजर आ रहा था तो बताओ कब मिल रही हो अब तो तुम्हारे प्रोपोजल पर हूँ ठीक है जैक को भेज रहा हूँ उसके साथ चली आओ कहां जहां वो लाई मैं इंतजार कर रही हूँ कहकर दोसरी तरफ से संबंध विच्चेत हो किया अब उसलेम ने मुबाइल आफ करने के तुरंद बात एक नंबर मिलाया संबंध स्थापित होते ही वेलचेर के साथ चलते बोला जैक बोल रहा हूँ भाई जी संबंध को ले आओ अभी वो अपने फ्लैट पर है जो हुकुम भाई जी अबु सलेम ने मुबाइल आफ करके जेब में डाल लिया अब वो कुछ ज्यादा ही अच्छे मुड में नसर आ रहा था मुहम्मद इकराम के साथ चलता बोला क्या तुम समझे मैंने किस से बात की इकराम ने गर्दन हिला कर इंकार में सिर हिला दिया संगीता चावला से अबु सलेम ने बताया इकराम के मुझ से निकला संगीता चावला कौन फिल्म इंडस्ट्री की नमबर वन हेरोईन करोडो दिवाने है उसके और तुमने देखा वो मेरी दिवानी है जरा सा मौका मिलते ही स्विजर लेंड से दाड़ी चली आई तुम्हारी और संगीता की दोस्ती से फिल्म इंडस्ट्री वाकिफ है आज की डेट में भला किस प्रोडूसर की हिम्मत है कि वो तुम से मिलने के लिए चुट्टी मांगे और प्रोडूसर ना दे मगर मगर क्या पूरी इंडस्ट्री ये भी जानती है ये दोस्ती ज्यादा दिन नहीं रहेगी इससे पहले भी इंडस्ट्री की अनेक टॉप हिरोईनों से तुम्हारी दोस्ती रही है तुमने उन्हें आम की तरह चूसा और गुट्ली की तरह फैंक दिया इस बार अबुसलेम बहुत जोर से ठहाका लगा कर हसा बोला वाह बात बहुत जबरदस एक्जाम्पल देकर कही तुमने आम और गुट्ली ठीकी तो है नहीं पूछेगी उसे क्या तुम समझते हो इस बात को संगीता नहीं जानती मैं जानता हूँ वो जानती है फिर भी हमसे दोस्ती किये हुए हो क्यूं तुम्हारे भय से सुना है तुमने उसे परदे पर देखा पसंद आ गई दोस्ती का हाथ पढ़ाया उसे मालूम था उस हाथ को जदी जटकने की कोशिश की तो कोई काम नहीं देगा आउट हो जाएगी इंडस्ट्री से वही क्यूं हर उस लड़की को तुम्हारा बड़ा हुआ हाथ पकड़ना ही पड़ेगा जिसे रूप एहले परदे पर चमकने का चस्का है मैं किसी के साथ जबरदस्ती नहीं करता मिस्चर इक्राम ठीक कहा तुमने संगीता जैसे लड़कियों को अगर मेरी दोस्ती कबूल नहीं तो इससे ज्यादा उनके साथ कुछ नहीं होता कि वो इंडस्ट्री से बाहर हो जाती है रूप एहले परदे पर चमकने की अपनी ललक का गला घोटना पड़ता है किसी से शादी कर लेती है ग्रहस्ती बसा लेती है दो तिन लड़कियों ने ऐसा किया है कसम से उनसे कोई चाहना करना तो दूर मैंने पलट कर उनके बारे में कभी सोचा तक नहीं पता तक नहीं किया वो ग्लैमर की दुनिया छोड़कर गई कहा ये दुनिया यूही चल रही है मिस्टर इक्राम दो लोगों के बेच प्यार नाम की वस्तू कहीं नहीं रह गई है सामने वाले हम से संपर्ट रखने में अपने फाइदे देखते हैं अब मेरे और संगीता के संबंदों को ही लो तुमारे ही शब्दों में कहा जाए तो जब मैंने पिछले ही किसी आम की गुटली को गले में नहीं लटकाया तो फिर संगीता को क्यों लटकाऊंगा इस बात को संगीता भी जानती है इसके बावजुद खुद को चुसने दे रही है तो जाहिर है वो फैसला कर चुकी है अपने गुटली बनने के पहले मेरी दोस्ती का फाइदा उठा कर इंडस्ट्री में इतनी कमाई कर लेगी कि बागे की जिंदगी ऐश से गुजरे मैं जानता हूँ मेरे नाम की चमक से वो प्रोडियूसर से दुगना चौगना वसूलती है और मुझे उसे चूसना है मैं जानता हूँ यदि मैंने उसे रोका और चुसने से इंकार कर दिया तो उसका धंदा चौपट हो जाएगा। मैं उसे फाइदा उठाने दे रहा हूँ और वो मुझे। ये अलग बात है कि हम दोनों ही अपने संबंदों को दोस्ती या प्यार के आफरण में धाबे रखते हैं। क्या कहता है मोहमद इक्राम चुप़ी रहा। अबू सलेम खुद नंगी सचाई को कबूल कर रहा था। फिर अने गैलरियों से गुजरने के बाद जब विल्चर एक कमरे में दाखिल हुई तो मारे हैरत के मोहमद इक्राम उचल पड़ा। एक पल को तो ऐसा लगा जैसे ड्राइंग रोम में रखे फोटो तक मौजूद थे वहां। यह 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 सब क्या है। इक्राम ने बौकलाई से अंदास में चारों तरफ देखते हुए पूछा। अबू सलेम ने मुस्कुराते हुए पूछा। तुम्हारा ड्राइंग रोम लग रहा है ना। हां। मगर फिल्म लाइंग से जुड़े हो, मंतरी हो इंडस्ट्री के, किसी और आदमी के साथ यह सब हुआ होता और वो आश्र व्यक्त करता, तो बात में समझ आती। मगर तुम्हें इतना आश्र क्यों हो रहा है? जब फिल्में लोग स्टूडियोस में स्विल्जर लेंड की वाद बताते हैं, कहने के बाद चम्चो से कहा, खड़े क्यों हो भाई, अपना काम करो। हट बढ़ाकर वो इस तरह काम में जुड़ गए, जैसे यदि एक पल के भी देरी की, तो कतल कर दिये जाएंगे। करना ही क्या था उन्हें? बस मुहम्मद इक्राम को वेल्चियर से उठा कर सोफे पर बैठाना था, सो पलक जपकते ही कर दिया, उनका काम खत्म होते ही, अबु सलेम ने कहा, टीम को भेश दो, वो बगएर कुछ कहे वेल्चियर को साथ लिए कमरे से बाहर चले गए, मुहम्मद इक्राम समझ नहीं पा रहा था, कि ये सब क्या हो रहा है, वो वक्त तक मुहम्मद इक्राम अपने सवाल पूछे, ना पूछे कि उहा पो में ही था, कि एक साथ अनेक लोग कमरे में प्रविश्ट हुए, उनके साथे कैमरा भी था, कैमरा स्ट्रेंड भी, क्रॉली भी, रिफ्लेक्टर भी, सूचना एवं प्रसारन मंत्री था निर्धारित था, उस वद कैमरा मैं मुहम्मद इक्राम के ठीक सामने स्ट्रेंड पर कैमरा फिट कर रहा था, साइडो में लाइटे और रिफ्लेक्टर लगाए जा रही थे, जब मुहम्मद इक्राम चीक सा पड़ा, बताया क्यों नहीं जा रहा मुझे, ये सब क्या हो रह है, अबु सलेम ने संक्षित सा जवाब दिया, शूटिंग की तयारी, वो तो ये लाइट, ये कैमरा, ये रिफ्लेक्टर आदी देखकर मैं भी समझ किया, मैं ये भी समझ किया, मेरी मौझूद की मेरे ड्राइंग रूम में दिखाने की कोशिश के जाएगी, मैं ये जानन चाहता हूँ, ये सब हो क्यों रहा है, कौन से चैनल से हैं आप लोग, मेरे इस इंटर्व्यू का आप क्या उपियोग करेंगे, क्योंकि अबु सलेम ने कोई जवाब नहीं दिया, इसलिए किसी ने जवाब नहीं दिया, सभी बस अपने काम में जुट गए, अबु सलेम आ राइटर भी, थोड़ा सा विराम देने के बाद, उसने खालिद मिस्री से कहा, इनके डायलोग दो, खालिद मिस्री ने जेब से एक कागस निकाल कर, इकराम को पकड़ा दिया, थोड़ा भननाई, थोड़े दैशत में डूबे मोहम्मद इकराम ने कागस लिया, उसकी तहे खोली और पढ़ा, लिखा था, जी हाँ, मैं आज भी जम्मु में कहे गए अपने शब्दों पर कायम हूँ, बेवज़ा हंगामा मचा रखा है, हिंदु कटर पंथियों ने, आखिर क्या गलत कह दिया मैंने, मैं फिर कहता हूँ, और जोड़ देकर कहता हूँ, जम्मु घा इस वज़ा से भी कर रहे हैं, क्योंकि वहाँ मुस्लिम आबादी कम है, पढ़ते पढ़ते मुहमद इकराम का चेहरा सुर्ख हो उठा, कनपटियां गर्म हो गई, चेहरा उपर उठाते ही, मुह से गुर्राहट सी निकली, मैं ये सब नहीं कहूंगा, क्यूं? इन शब्दो उसे तो हिंदुस्तान में आग लग जाएगी, वो तो लगी पड़ी है, तो ये शब्द उस आग में घी का काम करेंगे, आग और भड़क जाएगी, मुम्किन है, वही हो जो तुम सोच रहे हो और कह रहे हो, अबुसलेम का लेचा अभी भी पूरी तरह शांत और सैयत था, मगर एक मुसलिम नेता होने के नाते, ना तुमें इतना बढ़कना चाहिए, ना ही इतना सोचना चाहिए, सोचने का काम, डायलोग राइटर का है, या डायरेक्टर का, मैं कैमरे के सामने ये सब किसी कीमत पर नहीं कहूंगा, कहने के साथ उसने गुसे में कागज से एक तरफ फैंक दिया था अबू सलेम ने अब भी शांत स्वर में कहा मुझे दुख है तुम भेजे का इस्तेमाल नहीं कर रहे हो ककक क्या मतलब? मतलब समझाने से पहले उसने जेब से डन हिल का पैकेट और लाइटर निकाल कर एक सिग्रेट सुलगाई हलका सकश लगाने के बाद बोला सबसे पहले ये सोचो तुम्हें अभी तक क्यों जिन्दा रखा किया है? महम्मद इक्राम का दिल धार धार करता रहा मार क्यों नहीं दिये गए और मारने के लिए खास एफर्ट्स करने की जरूरत भी नहीं थी तुम्हारी दोनों टांगों में दो गोलियां लग चुकी थी समय रहते उन्हें ना निकाला जाता तब ही मर जाते उनके जहर से ही मगर ऐसा नहीं होने दिया बकाइदा आप्रेशन करके गोलियां निकाली गई क्यूं? सोचो मिस्टर इक्राम अगर तुमसे कैमरे के सामने ये नहीं कहलवाया जाना होता तो तुम पर क्यूं इतना खर्चा किया जाता? इक्राम पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा अब एक बात और सोचो अबुसलेम का अंदास ऐसा था जैसे बच्चे को समझा रहा हो अगर तुम खालिद मिस्टरी के लिखे डायलोग नहीं बोलोगे तो किस काम के रह जाओगे? क्यों लादे फिरेंगे तुम्हें? मार क्यों नहीं दिये जाओगे? मुहम्मद इक्राम के चहरे का रंग फक से उड़ गया मुह से जो आवास निकली वो खौफ से लब्रेश थी आप मुझे मार डालने की धमकी दे रहे है क्या? गलत बात ये वैसे ही गलत बात है जैसी कटरपंदी हिंदुओं ने तुम्हारे साथ की कहने का मतलब तुम्हारा कुछ और था यार लोग कुछ और ले उड़े उसी तरह समझाने वाले के किसी काम के नहीं रहते तो वो हमारा बोश्ट होता और समझ तुम ये रहे हो मैं तुम्हें धमका रहा हूँ काम का तो मैं तुम्हारे ये बयान देने के बाद नहीं रहूँगा बिल्कुल कर्रेक्ट पहली बार भेजे का इस्तेमाल किया तुमने मुझे खुशी हुई ज्यादा तर लोग सामने वाले से अपना काम करवाने के बाद उसे खत्म कर देते हैं बात वही आम और गुटली वाली है मगर मैं तुमसे वादा करता हूँ तुम्हारे साथ ऐसा नहीं होगा गुटली बनने के बाद फैंक नहीं दिया जाएगा तुम्हें क्या गरिंटी है एक पल के लिए सुर्ख हुआ अबु सलेम का चेहरा मगर केवल एक ही पल के लिए अगले पल उस पर सामान्य भाव उभर आई सिगरेट में एक कश लगाया गुलाबी होंटो पर मुस्कान विखे दी उसके कंदे पर हाथ रखता बोला मेरे खयाल से इतनी गरिंटी काफी होनी चाहिए कि ये बात अबु सलेम कह रहा है मुहम्मद इक्राम पर बोलने के लिए जैसे कुछ रह नहीं गया केवल एक पल के लिए अबु सलेम के चेहरे पर दोड़ी सुर्खी ने उसे बता दिया था मुसे निकला एक भी गलत लफ़ उसकी जान ले सकता है जान तो उसे वैसे ही साफ साफ खत्रे में नजर आ रही थी उसे चुप देखकर अबु सलेम ने खालिद मिस्री से कहा डायलग वाला पेपर उठा कर दे दो खालिद मिस्री ने ये काम इस तरह किया जैसे रोबोट ने किया हो कागस लेते वक्त मोहमद इक्राम के दिमात में अंधर चल रहे थे समझ नहीं पा रहा था क्या करे एक तरफ जान थी दोसरी तरफ जानता था पूरा भारत सुलग उठेगा डायलोग जियात कर लो अबु सलेम ने कहा ज्यादा रीटेक हुए तो तुम्हे दिक्कत हो जाएगी सेमे हुए मोहमद इक्राम की नसरे कागस पर दोड़ने लगी उसकी नसरे भले ही कागस पर दोड़ रही थी बगर दिमात कागस पर लिखे अक्षरों पर नहीं था एक ही बात सोच रहा था वो अबु सलेम की बात मान लूँ या नहीं अब उस अलेम उसकी वर्थ मान मान से कवस्था को अच्छी तरह समझ रहा था इसलिए आराम से उनके सामने वाले सोफे पर बैठता हुआ बोला मिस्टर एक्राम कुछ तेर पहले संगीता के संबन में बात करते वक्त मैंने तुम्हें समझाया था आज लोग एक दूसरे से फाइदा उठा रहे हैं ये दुनिया यूँ ही चल रही है हाला कि तुम जानते हो कि तुम्हारे साथ इस ट्रेटमेंट से हमें क्या फाइदा होग मगर तुम्हें इसके बारे में नहीं सोचना चाहिए तुम्हें ये सोचना चाहिए तुम्हें क्या फाइदा होगा नहीं सोच पा रहे तो मैं बता देता हूँ तुम्हें ये फाइदा होगा कि तुम जिन्दा रहोगे जान है जब तुम रहोगे ही नहीं तो तुम पर क्य का फर्पड़ेगा इस बात से कि भारत में क्या हो रहा है महम्मद एक्राम का जहन अब साइं साइं कर रहा था दोसरी अंतिम और सबसे बड़ी बात अबु सलेम ने अपने एक एक शब्द पर जोर दिया हमारा काम तुम्हारे ना रहने पर भी नहीं रुकेगा तुम जानते ह बॉलिवुड में ऐसे ऐसे मेक अप मैं भी है जो अपनी मेहनत से इक्राम भी बना देंगे बाकी काम कैमरा मैं कर देगा ऐसे एंगल से शूटिंग की जाएगी कि देखने वाले बिलकुल नहीं तार पाएंगे बोलने वाला इक्राम नहीं है इसी दुनिया से जुड़े हो करने के ना थे तुम्हें मालू है कि टेक्नीश्यल्स ऐसा कर देंगे बोलो वो ऐसा कर देंगे या नहीं कर देंगे ये शब्ध महमद इक्राम के मुण से बड़ी मुश्किल से निकले फिर क्यों मुट में जान गवाने पर आमादा हो मुहम्मद इक्राम पर कुछ कहते नहीं बन पड़ा किसी और बात ने मुहम्मद इक्राम पर असर किया हो या ना किया हो मगर अंतिम बात ने जरूर किया था ये बात छटके से उसके समझ में आ गई थी कि अपने कुर्बानी दे कर भी वो इन लोगों को अपने मनसूबे पूरे करने से नहीं रोक सकेगा फैसरा करने के लिए केवल दस मिनट देता हूँ तुम्हें कहने के साथ अबू सलेम ने एक सिगरेट सुलगाई मैं कई बार देख चुका हूँ मेरी एक सिगरेट दस मिनट में खत्म होती है तुम इसके अंतिम सिरे को मेरे जूते से कुचलने को मौका ना ही दो तो बैतर होगा इसके बाद कमरे में खामोशी चाई अबू सलेम आराम से सिगरेट पीता रहा उसके सिगरेट पर नजर गड़ाई मौहमद इकराम के चहरे पर पसीने की बूंदे उभरने लगी खालिद मिस्तुर सहित कमरे में मौचूद अन्य लोगों को जैसे इस सब से कोई मतलब ही नहीं था वो सब अपने काम में जुटे रहे थे सिगरेट तब तक आधी ही हुई थी जब इकराम ने टूटे स्वर में कहा मैं तैयार हूँ गुड अबु सलेम ने कहा अपने फैसले के लिए मैं तुम्हें बढ़ाई देता हूँ मम मुझे ये सब याद करना पड़ेगा क्या महमद इकराम ने कागस की तरफ इशारा किया आराम से करो कोई जल्दी नहीं है मैं यहीं बैठा हूँ वो शब्द याद करने में इकराम ने आधा गंटा लिया उसके बाद शूटिंग शुरू हुई मगर दो घंटे की कोशिश के बावजूद ओके शॉट नहीं लिया जा सका बार बार री टेक होते रहे कभी मोहमद इकराम डायलोग ठीक से नहीं बोल पाता था कभी खालित मिस्त्री उसके फेस एक्स्प्रेशन से संतुष नहीं था तो कभी कैमरामेन को भरपूर लाइट नहीं मिल पाती थी वो बीस्वार री टेक था जो लगबग ठीक ही चल रहा था कि अचानक अबू सलेम का मोबाईल एक बार फिर बज उठा अबू सलेम ने आन करने के साथ कहा येस जैक बोल रहा हूँ भाई जी दोसरी तरफ से आवास आई काम हो गया अबू सलेम ने पूछा हाँ भाई जी उसके साथ एक ऐसा काम भी कर दिया है जिसके बाद में सुनकर शायद आपको अच्छा लगेगा ऐसा क्या काम कर दिया विजे विकास इस वक्त मेरे कबसे में है ककक्या सच मुच उचल पड़ा अबू सलेम क्या तुम उन्ही विजे विकास की बात कर रहे हो जो हाँ भाई जी उन्ही की बात कर रहा हूँ मैं इस वक्त वो पूरी तरह मेरे कबसे में है अबू सलेम ने बूरी तरह उद्वेगन स्वर में पूछा हो कहा तुम दूसरे तरफ से आवास आई और मैं वही आ रहा हूँ कहकर अबू सलेम भागता सा कमरे से बाहर निकल गया मान गया मिस नस्मा पॉँची हुई चीज हो तुम हेरोईन की आवास के खुब हो नकल की विजे कहता चला किया जरा भी शक नहीं हुआ सला इसे खुशी में चहक उठा था कि उसकी संगी डार्लिंग स्विजर लेंड से शूटिंग छोड़ कर पाकिस्तान में आधम की है नस्मा के गुलाबी होंटों पर बड़ी मोहत मुसकान उपरी एक जटके से गाल पर लटक आई लटको सिर पर फैंकती हुई बोली फैन रही हूँ संगीता की उसकी खुब फिल में देखती हूँ आवास ही की नहीं उसके चलने फिलने उटने बैटने यहां तक की उसकी हर अदा की एक्टिंग कर सकती हूँ अब तो गुरु बस आपका कमाल देखना है की प्यारो जिस कमरे में इस वक्त वो थे उसमें नस्मा के फोटो थे हर दिवार पर एक एक दिवार पर कई कई अलग अलग पोजों में होते भी क्यों नहीं वो फ्लेट ही संगीता का था इस फ्लेट तक उन्हें अलफांसे ने पहुँचाया जिस अबू सलेम का मुबाइल नंबर मालूम करना गदे के सिर पर सिंग खोजने के समान था उसका संगीता की टेलिफोन डाइरी का एक कॉलम खोलते ही यूँ मिल गया जैसे सिंग गाएं के सिर पर खोजे जा रहे थे उसके बाद नस्मा ने संगीता बन कर अबू सलेम से बात की अब हमें जल्दी करनी चाहिए गुरू विकास ने कहा जैक किसे भी समय यहां पहुँच सकता है विजे के कंदे पर हाथ रखती हुई नस्मा बोली मैं समझ गई आप मेरे बालों के बारे में कह रहे हैं संगीता के ये फोटो बता रहे हैं उसके बाल मेरे बालों से काफी छोटे हैं तयार हो नकटवानी को विजे ने उसकी तरफ पलट कर पूछा मुल्क के लिए मैं गंजी होने के लिए तयार हूँ आओ कहने के बाद विजे नस्मा का हाथ पकड़ कर बेटरूम के दर्वाजे की तरफ बढ़ता विकास और अलफांसे से कह किया हमारे वापिस आने तक तुम्हें यही कबड़ी खेलनी है उन में से कोई कुछ नहीं बोला बोलने की जरूरत भी नहीं थी धम से एक सोफे पर गिरते हुए विकास ने कहा बाएं हाथ से दाया और दाएं हाथ से बाया कान पकड़ने की विजे पॉलिसी मेरी समझ में कभी नहीं आई अब भला ये भी कोई बात हुई कि सबसे पहले आप हमें लेकर उस इमारत पर पहुँचे जहां असलम एकराम को छोड़ कर आया था माना इमारत के चारों तरफ कड़ा पहरा था पहरा चाहे जितना कड़ा था मगर मेरा दावा तब भी था अब भी है हम वह मौँचूद सारे सुरक्षा कर्मियों की लाशे बिचाते इमारत में दाकिल हो सकते थे मगर ना गुरू ने खोद ऐसा किया ना मुझे करने दिया और बोले अब हमें इसके अंदर घुसने के लिए तिगड़म भिडानी पड़ेगी तब ही तुम बोल पड़े मैंने कहा अलफान से बोला जितनी आसानी से इसमें संगीता घुस सकती है उतनी आसानी से और कोई नहीं गुस सकता विजे ने पूछा कौन संगीता मैं हैरान रह किया जो बात सारी दुन्या को मालूम है वो विजे को मालूम नहीं थी अबु सलेम और संगीता के बारे में रोज किसी ना किसी मैकसिन में चपता है उनका इश्क जोरो पर चल रहा है अगर प्रेमी का प्रेमी की इमारत में आराम से नहीं गुसेगी तो और कौन गुसेगा सारी बाते बताई जाने के बात विजे ने कहा अब प्यारी संगीता को कहां से लाई मैं फॉरण बोला उसका पाकिस्तान वाला फ्लैट तो मैंने देखा है मगर दावे के साथ नहीं कह सकता वो वहां होगी यही पूछना चाहता था मैं आप से विकास ने एक कोहनी सोफे के कुशन पर ठोस दी आपको पहले से कैसे मालूम था संगीता इस फ्लैट में रहती है मुझे क्या यह तो बहुत से लोगों को पता है कोई दबी छुपी बात तो है नहीं यह संगीता फेमस है सब जानते है जब भी वो अबु सलेम से मिलने पाकिस्तान आती है यही रहती है और विजे गुरु हम सब को साथ लिये लपक आये यहां विकास बोला फ्लैट की तलाशी ली संगीता की टेलिफोन ढायरी खोश निकाली उफ इतना लंबा चक्कर केवल उस इमारत में गुसने के लिए मेरे तरीके से चलते तो अब तक अबु सलेम की गर्दन मेरे हाथों में होती तुम्हारे तरीके से चलने पर हम सब की गर्दन अबु सलेम के हाथों में भी हो सकती थी दिल जले एका एक वहां विजे की आवास गुंजी दोनों चौके विकास तो सोफे से उचल ही पड़ा मुसे निकला गुरु आप आपके बाप दोनों कमरों के बीच वाले दर्वाजे पर खड़ी विजे ने कहा आपकी वापसी इतनी जल्दी काम हो गया हम केवल चुटकी बजाते हैं पीसी सरकार की तरह अलाई बलाई गाते हैं और काम जल्दी हो जाता है कहने के साथ विजे सच मुझ ऐसी अदा के साथ दर्वाजे के बीच से हटा जसे स्टेज पर जादूगर अपना नया आटी आइटम पेश करते वक्त थटता है अगले पल जो हस्ती नमूदार हुई जिसने बेड्रूम की चौकट पार करके ड्रॉइंग रूम में कदम रखा उसे देखकर विकास और अलफांसे के अलग से चीखे निकल गई आश्र से सरा बोड थी वो चीखे कारण वो अपने सामने संगीता को देख रहे थे नजमा कहीं थी ही नहीं विकास जैसे शक्स की आँखे मारे हैरत के फटी की फटी रह गई थी मार्वलस ये शब अलफांसे के मुझ से निकल सके जब वो खुद आश्र के सागर से बाहर निकल आया मार्वलस विजे मुझे लग ही नहीं रहा ये वो लड़की है जो कुछ देर पहले हमारे साथ थी सर नजमा ने कहा मुझे भी तो देखने दीजिये खुद को क्यों क्या तुम खुद को इन थोब्र इन दोनों के थोब्रे के आईने में नहीं देख रही सर प्लीज उसने सिर जटका ये जटके अब भी बन नहीं हुए तुम्हारे सॉरी सर अपनी आवास भी भूल जाओ समझे भूल गई ये शब्द उसने संगीता की आवास में कहे थे विकास ने पूछा क्या तुमने अभी तक कुद को आईने में नहीं देखा सर ने देखने ही नहीं दिया अलफान से जपट कर बात रूम में पहुँचा वाश बेसिन के उपर टंगा बड़ा सा आईना उतारा और उससे साथ लेकर वापिस ड्राइंग रूम में वापिस आ किया वहां आकर भी उसने सांस नहीं ली सांस तभी ली जब आईना लेकर नजमा के ठीक सामने जाख खड़ा हुआ खुद को देख कर नजमा के हलक से चीक निकल गई उसके दोनों हाथ अपने चेहरे पर जा लगे थे अपने कहां संगीता के चेहरे पर उसे लग ही नहीं रहा था कि वो उसका अपना चेहरा है बहुत हो लिया लूमर प्यारे आईना हटा लो वरना वो हो जाएगा जो आग से पहले कभी नहीं हुआ क्या नहीं हुआ अपनी नजर खुदी नहीं लगी कभी उसकी बात का मतलब समझ में आया तो तीनों के मुझ से ठहा के फूट पड़े नजमा अभ़स भी रही थी तो संगीता के अंदास में अलफांसे ने कही दिया विजे ऐसा जादो तो पीसी सरकार भी नहीं कर सकता लेकिन गुरू विकास ने पूछा नजमा अभी तक नाइट गाउं में क्यों है जैक आता ही होगा इसलिए क्या मतलब ये तयार होने के बहाने जैक को कुछ देर यहां बिठाईगी क्यूं? ताकि उस बेच हम अपना काम कर सके कैसा काम? विजे के जवाब देने से पहले कॉल बेल बजी चारो सतर्क हो गए अलफांसे फुस फुसाया शायद वो आ गिया है तुम उसे संभाल लोगी ना? विजे ने धीमी आवास में नस्मा से पूछा उसने कहा आप फिक्र न करें आओ प्यारो कहने के साथ विजे ने बेडरूम की तरफ जम्प लगाई विकास और अलफांसे उसके पीछे थे जब तक कॉल बेल दूसरी बार बजी तब तक एक खिड़की के जरिये वो तीनों फ्लैट से बाहर निकल चुके थे नस्मा दर्वासा खोलने के लिए आगे बढ़ी संगीता के फ्लैट के ठीक सामने एक सफारी खड़ी थी चम चमाती हुई टाटा सफारी दो वर्दिधारी गन मैन उसके नस्दीक खड़े नजर आ रहे थे एक ड्राइविंग डोर पर था दूसरा सफारी के उस तरफ जिसका डर था बेदर्दी वही बात हो गई एक पिलर की बैक से निकल कर विकास सिधा सिफारी की तरफ बढ़ गया जबकि विजे बॉकला कर उसके पेचे लपकता हुआ बोला अभे अभे क्या कर रहा है दिल जले यो सरया मार पेट करना हमारे फेवर में नहीं होगा विकास रुका नहीं उसने आगे बढ़ते हुए कहा जानता हूँ गुरू आप फिक्र ना करे अब विजे के पास अगला वाक्य तक कहने को मौका नहीं था सफारी के काफी नस्दीक पहुँच चुका था विकास विजे इस तरह एक तरफ को टहल लिया जैसे विकास से उसका कोई मतलब ही ना हो अलफान से पिलर के पीछे ही खड़ा रह किया था उसके होंटो पर मुस्कान थी विकास ने एक गन मैन के नस्दीक पहांच कर पूछा क्या मिस्चर जैक के साथ आपी आई है हाँ उसका लहजा भी अकड़ था और अंदास भी क्यों वो आपको वहीं बुला रही है कहा संगीता के फ्लैट पर हमें वहां उसे हैरानी थी क्यों नहीं मालूम विकास ने भी अब अपनी आवाज में वैसा ही अख़ड़पन पैदा कर लिया था चलना है तो मेरे साथ चलो नहीं चलना तो खड़े रहो मैं उनसे कह दूँगा तुमने आने से इंकार कर दिया कहने के बाद विकास मुड़ा और वापिस इमारत की तरफ चल दिया ठेहर गनमैन ने कहा विकास ठीटक गया गनमैन ने दूसरे गनमैन से कहा लगता है टाइम लगने वाला है इसलिए बॉस हमें भी वहीं बुला रहे हैं चाहे जितना टाइम लगे पहले असा कभी नहीं हुआ अब हो रहा है तो क्या करें मुम्किन है उन्हें हम से कोई काम हो दूसरे गनमैन ने कई पल कुछ सोचने में गवाई फिर बोला गाड़ी को लॉक करके चलते हैं ये चीक रहेगा दूसरे ने कहा में डालते गनमैन ने कहा फिर दोनों विकास के साथ फ्लैट की इमारत की तरफ बढ़ गए सफारी से काफी दूर विजे अभी भी चहल कदमी सी कर रहा था गनमैनों से नजर बचा कर विकास ने विजे की तरफ देखा नजर मिलते ही अपने होंटों पर शरारती मुस्कान लिये उसने विजे को आँख मारी विजे बॉकला कर रह किया उने लिए विकास उसी पिलर की तरफ बढ़ रहा था जिसकी बैक में अलफान से था एक शंड केवल एक शंड के लिए पिलर के नस्दीक ठिटका बोला दाया शिकार आपका है अंकल बाया मेरा इनके मुसे आवास ना निकल पाई अच्छानक क्या बढ़ बढ़ाने लगा तू एक गन मैंने चौंक कर पूछा परंतु ना तो जवाब ही मिला उसे और ना अगला लफ्स मुसे निकालने का मौका पिलर के पेचे से जपट कर अलफानसे ने उसका मूँ दबोच लिया था ठीक वैसे ही हालत उसके साथी की भी हुई वो विकास के चंगुल में फसा गूंगूं कर रहा था विजे ने दूर से उस द्रिश्य को देखा तो लपकता हुआ सब उस तरफ पढ़ा जब तक वो पिलर के नस्दीक पहुँचा तब तक दोनों अपने अपने शिकारों को बेहोश कर चुके थे आँख मारते हुए विकास ने पूचा अब इनका करें क्या उठा कर सफारी की तरफ ले चलो उसकी डिक्के में डाल दो चाबी इसकी जेप में है मेरे खयाल सी गुरू उससे पहले हमें इनकी वर्दी पहन लेनी चाहिए एकदम दुरूस थे तुम्हारा खयाल कहने के साथ विजे ने उनमें से एक के कपड़े उतारने शुरू कर दिये थे दूसरे के कपड़े विकास उतारने लगा अलफान से बोला मेरा क्या होगा तुम ऐसे ही ठीक हो विजे ने कहा वैसे तीसरा होता भी तो तुम्हारे साइस का होना मुश्किल था जैक और संगीता के बाहर आने तक दोनों गनमेन के जिस्म सफारी की डिक्की में ठूसे जा चुके थे अलफान से अगली और पिछली सीटों के बीच लेट गया था बहुत आराम से था वो उसके लेटने लायक काफी जगा थी गने संभाल विजे विकास सफारी के बाहर ठीक उसी तरह खड़े थे जैसे उन्होंने पिलर के पीचे से गनमेन्स को खड़े देखा था बस इतना सा परिवर्तन किया था उन्होंने कि अपनी कैप्स के चज़े ललाट पर जुका लिये थे आँखे तक ढख ली थी वे नस्दी काई विजे ने फॉरन बाई तरफ वाला अगला गेट खोल दिया था नजमा संगीता वाली अदा में थोड़ा उचक कर सीट पर जा बैठी उस वक्त जैक गाड़ी के आगे से घूम कर ड्राइविंग गेट की तरफ जा रहा था जब वो विजे की तरफ देख कर हॉले से मुस्कुराई विजे ने उसकी मुस्कान का जवाब देने की कोशिश नहीं की ड्राइविंग गेट उधर खड़े विकास ने खोल दिया था तुम लोग पीछे बैठो कहने के साथ उनकी तरफ कोई ध्यान नहीं देते हुए जैक ने इगनेशन में मौजूद चाबी घुमा थी विजे विकास अपनी अपनी साइट का पिछला गेट खोल कर सफारी में सवार हो गए सफर शुरू हो गया गाड़ी के अंदर खामोशी चाई हुई थी विजे विकास ये देखकर संतुश थे कि सफारी का रुक उसी तरफ था जिदर वो इमारत थी जिसके अंदर जाने के लिए इतने पापड बेले थे उस वद गाड़ी एक सुनसान सडक से गुजर रही थी जब ड्राइविंग करते जैक ने कहा अनवर हम चौंकर विजे विकास एक साथ बोल पड़े अगला वाक्य कहने से पहले जैक एक पल के लिए हिच का मगर सिर्फ एक पल के लिए अगले पल उसने कहा मैं तुम्हें अगले पेट्रोल पंप पर उतार दूँगा वहां से डीजल लेकर राउंड हाउस पहुशना है दोनों चुप रहे शनी खामोशी के बाद जैक ने पूछा अनी प्रॉब्लम नो सर विकास ने अपनी आवास एक गन्मेन की आवास से मिलाने की कोशिश की और बस उसके बाद जैक ने कुछ नहीं कहा खामोशी के साथ गाड़ी ड्राइव करता रहा विजे विकास के दिमाग बड़ी तेजी से काम कर रहे थे उन्हें लग रहा था जैक के अनवर कहते ही एक साथ दोनों के बोल पढ़ने से गडबर हो चुकी है बस यहीं निश्चे नहीं कर पा रहे थे उस गडबर को जैक ने पकड़ लिया है या नहीं यदि पकड़ चुका था तो काफी खूप सूरत एक्टिंग कर रहा था वो कुछ देर बाद दोर दोर पेट्रोल पम का साइन बोट नसर आने लगा विजे के दिमाग ने और तेजी से काम करना शुरू कर दिया जैक ने गडबर को ताड़ा हो या ना ताड़ा हो मगर ये तो पक्का था कि वो उन्हें वहां उतारने वाला था वहां कुछ और लोग भी होंगे कम से कम पेट्रोल पम का स्टाफ तो होगा ही वहां किसी भी किस्म का एक्शन करना मुनासिब नहीं होगा उससे तो बैतर है जो करना है यहीं गाड़ी में ही कर लिया जाए विजे इस नतीजे पर पहुंचा ही था कि कानों में विकास की आवास पड़ी पेट्रोल पम पर गाड़ी रोकने की कोशिश मत करना मिस्टर जैक सीधे चलते रहो मैं जान चुका हूँ तुम अनवर और सलीम नहीं हो जैक के हलक से गुर्राहट से निकली हम भी जान चुके हैं कि तुम जान चुके हो इसलिए गन वक्त से पहले तुम्हारी पसलियों से सटानी पड़ी मैसूस कर रहे होगे इसकी चुभन और अब ये भी जान लो जरा सी गलत थरकत तुम्हे भी वहाँ पहुचा देगी जहां मनजीत और सलीम पहुँच चुके हैं अं अरे ककक क्या कर हो रहा है ये नस्मा ने जबरदस्ट एक्टिंग की ककक कौन हो तुम लोग ज्यादा मत फुद को मैडम कहने के साथ विज़न अपनी गन की नाल उसकी पसलियों से सटा दी ये वो फिल्मी गन नहीं है जो केवल आवास करती है अगर इसने आवास कर दी तो तुम्हारी आवास हमेशा के लिए बंध हो जाएगी अरे मगर बुरी तरह बौकला कर उसने जैक की तरफ देखा जैक का चेहरा पत्थर की तरह सक्त और सपाट नजर आ रहा था उसने कहा आप फिक्र ना करे मैडम ये हमारा कुछ नहीं बिगार सकेंगे चीक कहा तुमने विकास के मुँसे निकलने वाली गुर्राहट अत्यन संसनी खेस थी हमारा कहना मानते रहे तो तुमारा कुछ नहीं बिगड़ेगा पेट्रोल पम पीछे चूट चुका था जबड़े भींचे जैक ने पूछा क्या अन्वर और सलीम को तुमने माट दिया अपनी तो आदत ही ऐसी है विजे ने कहा हो कौन तुम विजे शायद को चौट कहता मगर उससे पहले विकास बोल पड़ा विजे विकास ओ, मुझे ये शब निकलने के साथ जैक का वो चेहरा पीला पड़ गया जो एक पल पूर्फ सक्त नजर आ रहा था सारी सक्ती जाने कहा गायब हो गई थी हवाईया उड़ती नजर आ रही थी उस पर यही तो चाहता था विकास इसलिए तो अपने नाम उसने साफ साफ बताई थे वो जानता था नाम की अपनी देश्यत होती है इस हत्यार को वो अकसर इस्तेमाल कर लेता था जबकि विजए अपने नाम को हत्यार के रोप में कभी इस्तेमाल नहीं करता था मगर अब जब इस्तेमाल हो ही चुका था और उसका असर वो जैक के चेहरे पर साफ साफ देख रहा था तो बोला तुम जानते होंगे इंसानों को हम इस तरह मारते हैं जैसे फुट पाथ पर सोया फकीर मच्छरों को मारता है चाहते क्या हो पहली बार उसके आवास में अकलाहट उभरी बड़ा अच्छा सवाल किया विजे अपनी टोन में आगिया उतना ही अच्छा जवाब भी हासिर है अबु सलेम भाई से मुलाकात की तमन्ना है मुलाकात की नहीं मुक्कालाग की तमन्ना है क्यूं? तुम तो यार संत्रियों वाले सवाल पुछने लगे मेरा खयाल है तुम्हारा मकसद मुहम्मद इक्राम तक पहुँचना है समझदार हो विजे ने कहा उसी तक पहुँचना है हमें क्या तुम बता सकते हो राउंड हाउस में वो कहा मिलेगा? वो वहाँ नहीं है अब तुम जूट बोल रहे हो गुरू? ये सच है विकास ने कहा हमने असलम को उसे वहाँ पहुचाते देखा है जरूर देखा होगा मगर बाद में उसे ट्रांसफर कर दिया किया कहा? नुसरत तुगलक के पास अगर तुम उनका पता बता दो तो हम जिन्दगी बर तुम्हारे चरण धो धो कर पानी पिएंगे उनका हेड़कॉर्टर किसी को नहीं मालुम ना मुझे ना भाई जी को चलते पुर्से हो प्यारे अबु सलेम तक की गैरंटी ले बैठे खेर जो होगा देखा जाएगा अब हम राउंड हाउस पहांचने वाले हैं वहां के सुरक्षा कर्मी तुम्हारी इस टाटा सफारी को देखते ही गेट कोल देंगे अपने होने वाले बच्चों की भलाई चाहते हो तो कोई इशारा मत करना उन्हें इशारा किया तो बच्चे में होने ही कहां दूगा गुरू कहने के साथ विकास ने जैक को गन की नाल का एहसास करा दिया था ये भी ठीक है विजे बोला बलकि ठीक से भी कुछ ज्यादा ही ठीक है जैक चुप रहा अलफांसे ने जान बुश कर खुद को खामोश और छुपाई रखा था उसने सोचा था दुश्मन पर सारे कार्ट एकदम नहीं खुलने चाहिए अगर जैक विजे विकास को चक्मा देने की कोशिश करेगा तो वो उस पर अप्रत्याशिद हमलावर बनकर तोट पड़ेगा अभी दूर होने के बावजूद राउंड हाउस साफ नजर आ रहा था ठीक सामने था वो सरल रेखा की मानित एकदम सीधी चली गई सडक के अंतिम चोड पर यदि यूं कहा जाए तो ज्यादा मुनासिब होगा सडक खत्म ही वहां होती नजर आ रही थी जहां राउंड हाउस का लोहे वाला विशाल गेट था ये सडक केवल उसी इमारत तक जाने के लिए बनाई गई लगती थी क्योंकि दाएबाएँ आगे पिछे कहीं कोई दूसरी इमारत नहीं थी अन्फानसि के साथ आकर उस इमारत को विजे विकास पहले भी देख चुके थे ये बात उसी समय उनके दिमाद में आई थी कि इमारत का नाम राउंड हाउस शायद इसे लिए रखा किया है क्योंकि वो गोल थी देखने से ऐसा लगता था जैसे चार दिवारी से घिरे हजारो हजार गच के भुखन के बीचों बीच कंक्रेट का एक बहुत बड़ा गिलास बना कर खड़ा कर दिया किया हो वो गिलास इतना उंचा था कि मेलो दोर से नजर आने लगता था उसके दिवारों में अनेक खिर्की और दर्वासे थे खिर्की दर्वाजों पर तैनात थे हत्यार बंद गार्ड उनके जिस्मों पर वैसे ही वर्दी थी जैसे इस वक्त विजे विकास ने पहन रखी थी वैसे ही वर्दी वाले लोही के गेट पर भी तैनात थे एक जिपसी भी खड़ी थी वहाँ गेट पर तैनाद गार्ट्स ने दूर से आते सफारी को देखते ही गेट खोलना शुरू कर दिया था जो इतना भारी था कि हातों से नहीं एक लिवर को दबाने से खुलता था गेट खुल चुका था इसके बावजो जैक ने गारी रोग दी आगे चलो प्यारे वरना उपर की तरफ पार्सल कर देंगे विजे के मुझे निकली गुर्राहट सक्त से सक्त व्यक्ती की रेड की हड़ी में मौत के सेहरन दोडाने वाली थी दर्वाजा भले ही खोल दिया हो उन्होंने मगर मुझे भी यहाँ एक रेडिस्टर पर साइन करके आगे बढ़ना होता है जैक ने बढ़ बढ़ाते से स्वर में कहा था साइन किये बगैर मेरे आगे बढ़ जाने से उन्हें शक हो जाएगा एक गाड रेडिस्टर लिए सफारी की तरफ बढ़ता नजर आया मैं सेट के पीछे से तुम्हें देख रहा हूँ इस पार विकास गुर राया अगर तुमने साइन के बहाने रेडिस्टर पर कुछ और लिखने की कोशिश की तो वो तुम्हारे द्वारा इस जीवन में किया किया अंतिम काम होगा जैक कुछ बोला नहीं रेडिस्टर लिए गाड ड्राइविंग डोर पर पहुंच चुका था जैक ने पावर विंडो का स्विच दबा कर कांच उतारा गाड ने बहुत थी आदर के साथ रेडिस्टर ठिटकी के अंदर सरका दिया पैनिक डोरी के मदद से रेडिस्टर के साथ बना हुआ था गाड ने गाडी के अंदर ज्ञांकने की कोई कोशिश नहीं की जैक ने साइन किये और वो रेजिस्टर लेकर वापिस चल दिया इंजन बन नहीं किया था जैक ने गाड़ी गेर में डाल कर आके बढ़ा थी जब वो चार दिवारी के अंदर दूर दूर तक फैले गार्डन के बीच बने सडक पर थे उस सडक पर जो धनुष की तरह घूमती हुई इमारत के पोर्च की तरफ चली गई थी पोर्च भी गोल और दर्शनी था मगर विजे विकास उसे नहीं देख रहे थे वो देख रहे थे वहां की सुरक्षा व्यवस्ता को धनुषा कार सडक दोनों तरफ ही नहीं विवस्ता देखने के बाद विकास को लगा यहां आने के लिए तरकीब वही ठीक थी जो विजे ने अपनाई बगेर किसी प्लैनिंग के धूम धड़ाका करके अपनी जान तो गवाई जा सकती थी मगर इमारत में दाखिल नहीं हुआ जा सकता था जैक ने गाड़ी पोर्च के नीचे रोग दी वहां तैनात अने गाड़्स ने गाड़ी को चारो तरफ से घेर लिया बस एक ही बात दिमाग में रखना प्यारे बले ही हम तुमसे चाहे जितने दूर हो लेकिन किसे भी किस्म की गड़बड होने पर हमारी गनों से निकली गोलियों की पहली खेप तुमारे जिस्म में आग भर देगी जैक ने बगएर कुछ कहे अपनी साइट का दर्वासा खोला तुम भी उत्रो विजय ने गुर्रा कर नस्मा से कहा अपनी साइट का दर्वासा खोल कर विकास भी जैक के लगबग साथ ही बाहर निकल आया था नस्मा केवल जैक को दिखाने के लिए अपने चेहरे पर घपराहट का प्रदर्शन कर रही थी जबकि वास्तव में उसके होटों पर संगीता वाली मुस्कान नाच रही थी बाहर निकलने के लिए उसने भी दर्वासा खोला अपने साइट का दर्वासा खोलते विजे ने अलफांसे के कंधे पर हात रख कर कहा बगएर वर्दी के बाहर नहीं निकला जा सकता तुम्हें यहीं का मोच्चा संभालना है अलफांसे चुप रहा उसके बोलने का इंतिजार किया भी नहीं था विजे ने नस्मा के साथ ही साथ सफारी से बाहर आ किया था अब वो जैक के पीछे उन सेडियों की तरफ बढ़े जो गोल इमारत के मुक्य दर्वासे तक चली गई थी बहुती भव्य सेडियां थी वो करीब पंधरा कुछ वैसी जैसी स्टेडियम में दर्शकों के बैठने के लिए होती है जहां सफारी खड़ी थी मुक्य द्वार उससे करीब 12 फूर टूपर था विजे विकास पीछे थे अन्या गार्ड्स उन्हें जैक के परसनल गार्ड सी समझ रहे थे जबकि जैक जानता था वाके उसके कोई भी हरकत उसे हमेशा के लिए सुला देकी कुछ देर बाद वे मुक्य द्वार पार कर गए अनेक गैलरियों से गुजरते हुए एक लिफ्ट में पहुँचे लिफ्ट में उनका सफर उपर के लिए नहीं था बलकि नीचे के लिए था विजे विकास को समझते देर नहीं लगी कंक्रेट का ये गिलास जितना जमीन के उपर नजर आता है अगर उतना नहीं तो कम से कम आधा जमीन के अंदर जरूर है लिफ्ट में सफर करते वक्त विजे ने पूछा चले तो हम जा रहे हैं प्यारे लेकिन पता तो लगे हम जा कहा रहे हैं भाई जी के बेडरूम में वहीं क्यूं मेरी ड्यूटी मैडम को वहां पहुँचाना है और उसके बाद वापिस चले जाना है चाहे हम ना चाहें जैक चुप रहा लिफ्ट रुख चुकी थी उसके खुलते ही वो बाहर निकले सामने गैलरी थी एक बार फिर वो कई गैलरीयां पार करके एक कमरे में पहुँचे उन्होंने नोट किया बेस्मेंट में गार्ट्स काफी कम थे जस कमरे में जैक उन्हें ले आया था उसे कमरा ना कहकर किसी शेक का हरम कहा जाए तो ज्यादा मुनासिब होका दिवारों पर नंगी लड़कियों की लड़कियों की नहीं बल्कि अपने अपने जमाने की टॉप हिरोईनों की फोटो लगी हुई थी वो सब शायद वो थी जो इस हरम में आ चुकी थी जैक इसी के स्विच बोट की तरफ बढ़ा उसे आन किया और पलक जपकते ही विजे विकास के पैरो तले से जमीन की सकई वे उस कमरे के नीचे माजूद दूसरे कमरे के फर्ष पर जा किरे जैक ने केवल क्षण भर के लिए स्विच को आउन करके वापिस आफ कर दिया था फर्ष का वो हिस्सा जहां से विजे विकास नीचे गिरे थे दो किवाडों की तरफ जूलता हुआ पुने फर्ष नजर आने लगा नजमा के चेहरे पर आश्र के भाफ थिरक रहे थे बेवकुफ उसके तरफ पलटते हुए जैक के होटो पर मुसकान थी समझ रहे थे मैं मरने के डर से इन्हें अपने साथ यहां तक ले आया हूँ तो क्या तुमने पहले ही सोच लिया था इन्हें यहां लाकर सोच नहीं लिया होता तो इतने आराम से यहां तक नहीं लिया था इन्हें क्या पता अगर भाई जी को यह पता लग जाए कि उनका कोई सीपर सलार केवल अपनी जान बचाने के लिए दुश्मन को हेड कौर्टर में गुसा लाया है तो वो ऐसी मौत देते हैं जिसे देख कर मौत भी थर्रा उड़ती है मैंने तो सफारी में इनका नाम सुनते ही सोच लिया था जितने खुशी भाई जी को इन्हें अपने कैद खाने में पाकर होगी उतनी खुशी उन्हें शायद पहले कभी नहीं मिली होगी नजमा चुप रही हाँ विजे विकास बड़ा नाम सुना था इनका कामियाभी के नशे में चूर जैक कहता चला क्या सुना था सारे संसार के मुझरिम इनसे कामते हैं मैंने तो सोचा भी नहीं था ये इतने मूर्ख होंगे कम से कम सोचा तो हो था गदो ने भाई जी का खास सीपे सलार इतनी सुरक्षा व्यवस्थाओं के बावचूद बगैर कोई विरोत किये क्यों अंदर गुजा चला जा रहा है मान गई जैक काफी होश्यारी से काम लिया तुमने बस ये बात इसी ढंक से भाई जी के सामने कह देना क्या मतलब उन्हें बता देना दुनिया की मानी हुई हस्तियों को मैंने कितनी समझदारी और धैर्य के साथ लाकर उनके कैद काने में फसाया है आपके मुँ से ये सुनते ही वो मेरी तरक्की कर देंगे जरूर कहूंगी बहरहाल तुमने काम ही तरक्की के लायक किया है मगर वो है कहां अभी बुलाता हूँ कहने के साथ उसने अपनी जेप से मुबाईल निकाला और एक केवल एक बटन पुश करके कान से लगा लिया नसमा समझ सकती थी वो अबु सलेम से बात करना चाता है करने दे या नहीं नसमा फैसला नहीं कर पा रही थी चकर गिनने की तरफ घूम रहा था उसका दिमाग चाहती तो जेप पर ततकाल हमला करके उसे अपने काबू में कर सकती थी रिवॉल्वर भी था उसके पास कबर कर सकती थी एकी बार में बेहोश तक कर सकती थी क्योंकि उसके तरफ से जेक पूरी तरह ला परवा था बला सोच भी कैसे सकता था वो संगीता उस पर हमला कर सकती है परंटु वो निश्शे नहीं कर पा रही थी कि वर्ट्मान हालात का ज्यादे से ज्यादा फाइदा कैसे उठा सकती है जैक और अबु सलेम का संपर्क स्थापित हो गया उन में बाते होने लगी नजमा ने वो सभी बाते सुनी अंध में मुबाइल का स्विच आफ करते वक जैक बेहिंतियाख खुश था बोला वही बात हुई विजे विकास के बारे में सुन कर भाई जी की बांचे खेल गई मुझे लगता है मेरे इस कार नामे से खुश यो कर अब वो मुझे नमबर टू बना देंगे मैडम आपको लाने का ये काम मेरे लिए बहुत ही मुबारक साबित हुआ बस यूँ कहा जा सकता है कि अचानक मेरे हाथ इतनी बड़ी सफलता लग गई नजमा ने अपने मतलब का सवाल पूछा क्या वो आ रही है हाँ कहा है मैंने पूछा नहीं क्या पता इतनी बड़ी इमारत में कहा होंगे इसलिए बस इसलिए जैक को अबु सलेम से बात करने दी उसने उसके दिमाद में यही समस्या थी कि इतनी बड़ी इमारत में अबु सलेम को कहां ढूणते फिरेंगे बैतर है वो खुदी यहां आ जाए और जैक जैक बता रहा था कि वो आ रहा है अपना अगला स्टेप निर्धारित करने है तो यह जानना जरूरी था उसे यहां पहुँचने में देर कितनी लगेगी वही पूछा उसने मेरा मतलब था वो कितनी देर में यहां पहुँच जाएंगे एक मिनट से दस मिनट के बीच मारे खुशी के जैक जूम रहा था वो इमारत में कहीं भी हो यहां पहुँचने में दस मिनट से ज्यादा नहीं लगेंगे जैक कभी भी उसकी तरफ से पूरी तरह लापरवा था चाहती तो इस वक्त उसे अपने काबू में कर सकती थी मगर नहीं दिमाग ने कहा ये ठीक नहीं होगा अबुसलेम जल्दी आ गया तो सारे पासे एक के जटके में उलट जाएंगे वही हुआ एक मिनट से भी कुछ पहले ही ये कहता हुआ अबुसलेम कमरे में दाखिल हुआ कहा है वो तहकाने में जैक बोला वेरी गुड मारे खुशी के उसका बुरा हाल था नस्मा दोड़ कर उससे लिपट गई और यू थर-थर कांपने लगी जैसे बुरी तरह डर गई हो अबुसलेम ने पहली बार उस पर ध्यान दिया उसके जस्म को अपनी बाईं भुजा में लपेट कर सीने से लगाया और जैक से पूछा ये हो कैसे गया लेने तो तुम इसे गई थे जैक ने बताना शुरू किया तो बताता ही चला किया नमक मिर्च भी लगाया थोड़ा नस्मा ने भी बेच बेच में जैक की तारीफ की मगर सुनने के बाद अबु सलेम के चहरे पर वो खुशी नजर नहीं आई जो आनी चाहिए थी खुशी की तरह गंभीरता काबिस हो गई थी उसके चहरे पर नस्मा को खुद से अलग किया एक सिगरेट सुलगाई चहल कदमी से करता बोला जैक, मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ ज, जी एक बहुत बड़ा सेट था एक दिन उसे किसी बिजनस डिल के लिए शेहर से बाहर जाना था सुबह सुबह तयार हो रहा था कि उसका चौकीदार आया बोला, सेट जी आज आज आप बाहर मत जाओ सेट ने चौकर पूछा क्यूँ चौकीदार ने कहा मैंने सपने में देखा आज वो प्लेन क्रैश होने वाला है जिससे आप जा रही है सेट भड़क उठा दिमाग खराब हो गया है क्या तेरा तुने सपना देखा और मैं ना जाओ जानता भी है अगर मैं ना गया तो लाखो का नुकसान हो जाएगा चौकीदार गिड़ गिड़ाया मान जाएए सेट जी मेरे सपने अकसर सच हो जाते हैं लाखो क्या करोडो रुपए भी आपकी जान से ज्यादा कीमती नहीं हो सकते सेट गुर राया बक्वास बंद कर मैं इन अंध विश्वासों को नहीं मानता सच मुझ वो अंध विश्वासी नहीं था पर अंतु चौकीदार भी पूरा मालिक भक्त था वो सेट के कदमों में गिर गया बार बार ना जाने के लिए कहता रहा तकरार लंबी हो गई सेटानी भी वहां आप आँची तकरार का कारण पता लगा तो चेहरा पीला पढ़ गया उसका सेट से बोली आप ना जाए यदि इसने प्लेन क्रेश होने का सपना देखा है तो जरूर होगा अपने सपनों के बारे में इसने मुझे पहले भी अनेक बार बताया है हमेशा हर सपना सच हुआ सेट तब भी अड़ा रहा मगर अप चौकीदार और सेठानी मिलकर एक और एक ग्यारा हो चुके थे चौकीदार को तो डान डपटकर चुब भी कर सकता था मगर सेठानी पर एक नहीं चली अन्तते जा नहीं सका उस वक्त अपने कमने में पड़ा लाखों रुपए के नुकसान पर कलप रहा था जब खबर आई वो प्लेन क्रेश हो गया और जहास के सारे यात्री मारे कए सेठ हैरान सेठानी ने कहा देख लीजिए मैंने कहा था न चौकिदार के सारे सपने सच होते हैं सेठ ने चौकिदार को बुलाया अपनी जान बचाने के बदले में उसे दस लाक रुपए दिये और नौकरी से निकाल दिया क क क क्यूं ये सवाल नस्मा और जैक के मुँ से एक साथ स्वते फूट पड़ा यही सवाल सेठ से चौकिदार उस सेठानी ने भी पूछा अबुसलेम शानदार बैट के नस्दीक पहांच कर बोला कहने लगे ये क्या अजीब बात कर रहे हैं आप एक तरफ दस लाक रुपए दे रहे हैं दूसरी तरफ रोजी रोटी चीन रहे हैं बैचारे की नौकरी से निकाल रहे हैं क्यूं इस क्यूं का जवाब तुम्हें देना है जैक बताओ सेठ ने चौकिदार को नौकरी से क्यों निकाल दिया बैचारा जैक क्या जवाब देता उसकी तो समझ में ही कुछ नहीं आया था समझ में तो तब कुछ आता जब दिमाग में साइं साइं की आवास के साथ चल रहा अंधर कुछ समझने देता उसकी समझ में तो ये भी नहीं आया कि अबू सेलेम ने इस वक्त ये कहानी आखिर सुनाई क्यूं है जवाब तो जैक, अबू सलेम के लहजे में खराश पैदा हो गई थी सेट ने चौकिदार को नौकरी से क्यों निकाला ममा मैं नहीं समझ सका भाई जी जैक बड़ी मुश्किल से कह पाया अबू सलेम बोला, सेट ने चौकिदार से कहा मैंने तुम्हें जाकने के लिए नौकरी पर रखा था सोने के लिए नहीं अपने पत्नी से बोला अगर तुम मुझे पहले बता देती ये सपने देखता है तो मैं इसे बहुत पहले ही हटा चुका होता क्योंकि चौकिदार का काम है सारी राथ जाक कर पहरा देना ना कि सपने देखते रहना जो शक्स अपने काम में ला परवाही करे बला उसे मैं नौकरी पर कैसे रख सकता हूँ बल्कुर ठीक कहा सेट ने जैक के मुझे निकला अबुसलेम ने उसकी आँखों में जाकते हुए पुने पूछा ठीक कहा ना ज़ जी कुछ वैसे ही गलती तुम भी कर बैठे हो जैसे चौकिदार ने की थी जैक के होश फाक्ता हो गए मुसे निकला ममा मैं कुछ समझा नहीं भाई जी विजे विकास तैकाने में है ये अच्छी बात है मगर है इत्ते फाक जो बेवकूफी तुमने की उसके परिणाम सुरूप इस वक्त वो हमारे सीरों पर भी सवार हो सकते थे यकीन मानो जैक जरा भी समझदारी का काम नहीं किया तुमने बलकि हर दर्जे की बेवकूफी का परिचे दिया है ऐसी बेवकूफी की उम्मीद कम से कम तुमसे नहीं थी मुझे तुम्हें अपनी जान की परवा ना करके उनसे रास्ते में ही कहीं भिड़ जाना चाहिए था इन्हें मार गिराते तो इनाम के हगदार होते खुद मर जाते तब भी इनाम के हगदार होते क्योंकि मैं समझ जाता तुमने जान देती उन्हें हेटकौटर तक नहीं पहाँचने दिया मगर तुम तो ठीक उल्टा ही कर बैठे खुद घुसा लाई अंदर मेरे बैटरूम तक सोचो अगर जरा भी चोक हो जाती तो ये शक्स जिन से अमेरिका और चीन तक थर्राते हैं क्या हमारे इस हेटकौटर के परखचे नहीं उड़ा देते ऐसा नहीं हुआ तो शायद केवल इस लिए क्योंकि हमारी किस्मत अच्छी थी वरना अपनी बेवकूफी से मौत का सामान तो ले ही आई थे तुम अपने साथ नहीं अंजाम ठीक निकल आने से किसी आदमे की बेवकूफी भरे कदम को समझतारी नहीं कहा जा सकता तुमने चौकीदार की तरह अपने काम में ला परवाही बढ़ती इसकी सजा जरूर मिलेगी जैक के चेहरे की सारी रंगतीयों उड़ गई जैसे जिस्म से आत्मा के निकलते ही उड़ जाती है जैक वो जैक जो अपने कार नामे पर बल्लियों उचल रहा था मारे खुशी के जो पागल हुआ जा रहा था जो तरक्की की बल्कि और्गनाइजेशन में नमबर टू की हैसियत पाचाने की उमीद कर रहा था उस जैक के उसी कार नामे को जब हद दरजे की बेवकुफी करार दे दिया किया बल्कि साबित कर दिया किया तो जैसे जिस्म में दौड रहा सारा लहू निचोड लिया गया मारे खौफ के दिल धार धार करके बच रहा था बोलने की लाग चेश्टाओं के बावजूद वो अपने मुँ से कोई आवास नहीं निकाल सका इधर नस्मा के दिमाग में भी आंधियां चल रही थी खुद उसने भी स्वप्न में तरने ही सोचा था कि यूँ जैक की इतनी बड़ी कामियाबी बेवकोफी साबित हो जाएगी जैक अबु सलेम ने कहा मैं काफी देर से तुम्हारे बोलने का इंतिजार कर रहा हूँ भाव भाई जी जैसे मुर्दा बोला भाई जी तो सही ही कहा होगा मगर मगर क्या कम से कम मैंने जो किया यही सोच कर किया था कि इनाम के लायक काम है अब उसमें भी कोई खोट निकल आई तो तो भाई जी मैंने सोचा नहीं था इसमें भी कोई खोट निकाल सकता है तुम्हारे स्थिती ठीक मेरी कहानी के चौकीदार जैसी है जज़ जी उसे भी नहीं पता था मालिक की जान बचाने की धुन में कहां गलती कर रहा है एक बार फिर जैक कोशिश के बावजूत मुसे आवास नहीं निकाल सका इसलिए मैंने तुम्हारे साथ वही सिलुक करने का फैसला किया है जो सेट ने चौकीदार के साथ किया था कहने के साथ वो एसी के स्विच के नस्दीक पहुँचा उसे आन करने के साथ बोला बोलो तुम्हें मन्जूर है या नहीं फर्ष का वो हिस्सा पुने दो किवार बन कर खुल गया था जहां से विजे विकास नीचे गिर गर थे अभे ओ भाईरे नीचे से विजे की आवास आ रही थी ये कहां फसा दिया तुने हमें यहां से निकाल यार विजे और भी जाने क्या-क्या बक रहा था अभू सलेम ने उसके शब्दों पर ध्यान ना दे कर जैक से कहा तुमने मेरे सवाल का जवाब नहीं दिया जैक जानता था उसके मनजूर या ना मनजूर कहने से कोई फर्ट पढ़ने वाला नहीं था करना वही था अबु सलेम को जो उसके दिमाग में आ चुका था सो बहुत सोच समझ कर कहा उसने ना आपने पहले कभी कोई गलती की है भाई जी और ना ही आगे करेंगे मुझे इस बात पर पूरा विश्वास है सेट ने चौकिदार को दस लाक रुपे दिये थे मैं तुम्हारे परिवार को पूरे एक करोड दूँगा ये एक करोड विजे विकास को मेरे चंगुल में फसाने का इनाम होगा जजजी सजा के तौर पर सेट ने चौकिदार को नौकरी से निकाल दिया था मगर तुम जानते हो हमारे और्गनाइजेशन में नौकरी से निकालने की कोई विवस्ता नहीं है जो बोच बन जाए उसके लिए एक ही विवस्ता है ननन नहीं नहीं भाई जी उसके जिस्म में दौटता खून मानो जहां का तहार रुख गया था अबुसलेम ने जेब से रिवॉल्वर निकाल लिया जैक गिडगिड़ा उठा भाई जी प्लीज मुझे दुख हुआ जैक सच मानना तुमारी वर्थमान हालत को देख कर मुझे बहुत दुख हो रहा है जानते हो क्यों केवल इसलिए कि मैं पहले नहीं तार सका तुम मौत से इतने डड़ते हो तुम जिसे मैंने अपना पर्सनल सुरक्षा गाड़ बनाया था मेरी कल्पनाओं के मुताबिक तो ये सजा तुमें हस्ते हस्ते गले लगानी चाहिए थी तुमें लेकर जो उमीदे में बांदा करता था आज तुम ही ने वो सारी ध्वस कर दी अब तो लग रहा है वासव में तुम विजविकास को यहां तक अपने किसी पूर्फ सोच के कारण नहीं बलकि अपनी जान बचाने की खातिर लाई थे यहां आकर उन्हें तैखाने में डालने का मौका मिला और वो काम पूरा होते ही तुमने कहानी गड़ दी की नन नहीं नहीं भाई जी यह जोट है वो कहता चला क्या और यह भी जोट है कि मैं मौत से डरता हूँ वो तो चेहरा बता रहा है तुम्हारा म, मैं मौत से नहीं डर रहा भाई जी और किस बात का खौफ है ये ककेवल इस बात का कि अगे थोड़ी बहुत गल्ती मुझसे भी हुई भी है तो सजा इतनी संगीन इस बार अबू सलेम उसका वाक्य काट कर के उठा इसका मतलब अब तुम्हें मेरे फैसलों पर भी एत्वार नहीं रहा ऐसी बात नहीं है भाई जी मैं तो नहीं जैक अब तुम जिन्दा रहने के काबिल नहीं रहे कहने के साथ अबू सलेम ने वो सिगरेट फर्ष पर डाली जो अभी आधी ही पी गई थी उसे जूते से कुचलता बोला मुझ में तो आस्था भी खत्म हो चुकी है तुम्हारी और जिसकी आस्था अबू सलेम में खत्म हो जाए वो आर्गनाइजेशन में नहीं रह सकता म, मेरी आप में पूरी धाए अभू सलेम के रिवॉल्वर से एक शोला निकला जैक की खोपड़ी के चीथड़े उड़ा गया वो उसका जिस्म सारे जहां की शराब पी गए शराबी की तरह लड़ खड़ाया अभी लड़ खड़ा ही रहा था कि अभू सलेम ने आगे बढ़कर अपने बूर्ट की जोरदार ठोकर मारी जैक कंतिम चीक के साथ तैकाने में जा किरा अभे मुझे ये शब निकालने के साथ विजे बड़ी फुर्ती से कोट कर दो कदम पीछे हटा जैक का जिस्म धार से इस चेल के फर्ष पर आकर गिरा था केवल जिस्म ही था वो आत्मा तो कभी की उड़न्चू हो चुकी थी विजे उसे आंके फारे देख रहा था उसे जिस्से अभी तक भल भल करके खोन बह रहा था नजर विकास के भी उसी पर थी ये बात दोनों में से किसी की समझ में नहीं आ रही थी उसे क्यूं मार दिया किया उसे जिस्सने उन्हें बेहत सफाई के साथ यह लाकर कैट में फसाद दिया था अभी उनमें से कोई आपस में कुछ बोल भी नहीं पाया था कि उपर से आवास आई कैसा लगा मिस्टर विजे दोनों ने एक साथ पलट कर उपर देखा अबु सलीम मोकले के नस्दीक खड़ा नीचे जांक रहा था उस पर नजर पढ़ते ही विजे चेहका ये तो कोई बात नहीं हुई अबु भी या अपना कच्रा साला तुमने निचली मंजिल वालों के सिर पर फैंक दिया देखो सारा फ़र्ष गंदा हो गया है अब अब पॉंचा लगाने वाली भी तुमें ही बुलानी होगी मुझे यकीन नहीं आ रहा तुम वही विजे विकास हो कौन से विजे विकास जिनसे सिंगही और जैक्सन जैसे मुश्रिम पना मांगते है अजी मांगते हैं तो मांगते रहें हम पना देते कहां है सालों को पना आखिर पना है कोई ऐसी चीज तो है नहीं कि जेब से चवर्नी की तरह निकाली और रग दे फुट पात पर बैठे बिखारी के हाथ पर वाकई अबुसले मुस्कुराया बात सुनकर लगता है तुम वही हो आप बाते बहुत मज़ेदार करते हैं अजी यों ओंड की तरह गर्दन उठाकर बाते करने में खुद हमें ही मज़ा नहीं आ रहा फिर तुम्हें कहां से आएगा उपर खिंचवाओ हमें सामने बैठ कर बात करो फिर देखो कितना मज़ा आएगा होगा वैसा भी बहुत जल्दी होगा कहने के साथ हस्ता हुआ अबुसलेम मोकले के नस्दीक से हट गया कहां जा रहे हो अबुसलेम भाईया विजे जोर से चीखा तुम्हारा तो यार हमें यहां से खिंचने का कोई मोड ही नजल नहीं आ रहा सड़ा सड़ा कर ही मार डालने का इरादा है क्या दोनों के वार पुने बंद हो गए अब छट भी सॉलिट स्चेल की बनी नजर आ रही थी कमरे के फर्ष से करीब पंद्रा फुट उबर थी जहां वो थे वो कमरत दस बाई दस से बड़ा नहीं था चट फर्ष दिवारे सब कुछ स्चेल का कहीं कोई दर्वासा कोई खिर्की नहीं सामान के नाम पर सुई तक नहीं थी वहां केवल वो थे और संदोग जैसा कमरा आराम से बैठ जाओ गुरू हमारे की अब कुछ नहीं हो सकता विकास ने एक दिवार के सहारी बैठते हुए कहा विजे घुट ने मोड़ कर इस तरह जैक की लाश के नस्दीक बैठ किया जैसे इंडियन सीट पर बैठा हो अफसोस सा करता बोला बात भेजे में नहीं गुस रही दिल चले अबू भाया ने इसे पटक ने क्यूं खिला दी इसके चिंता छोड़ो गुरू अपनी फिक्र करो चबे जी बनने आई थे दूबे जी बनकर रह गए हम क्यूं करे अपनी फिक्र उपर वाला करेगा हमारी फिक्र सौरी वाला नहीं वाली अरे तुम अभी तक वहीं खड़ी हो एसी का स्विच आफ करने के तुरन बात अबू सलेम ने एक कोने में सिम्टी खड़ी नजमा की तरफ देखते हुए कहा और इतनी हवाया क्यों उड़ रही है चेहरे पर नहीं संगी डार्लिंग तुम्हारा चेहरा इतना फिका अच्छा नहीं लगता ये तो दमकता हुआ अच्छा लगता है नजमा खामोशी के साथ डरी सेहमी संगीता की एक्टिंग करती रही अच्छा भाई सौरी हसकर वो नजमा की तरफ बढ़ता बोला मुझे ये सब तुम्हारे सामने नहीं करना चाहिए था मगर क्या करता मजबूर हो गया गुनेगार को हातो हात सजा देने की आदत जो पड़ गई है नजमा अब भी कुछ नहीं बोली अब उसलेम ने नजदीक आकर उसे बाहों में भर लिया बोला अरे तुम तो काम रही हो स, सलेम वो यूं बोली जैसे बड़ी मेहनत के बाद बोल पा रही हो क्या वाकिए जैक का कसूर इतना बड़ा था म, मेरे खयाल से तो हाँ हाँ, बोलो तुम्हारे खयाल से उसका कोई कसूर ही नहीं था ठहाका लगाकर हस पड़ा अबु सलेम, बोला छोड़ो, ये सब तुम्हारे सोचने के लिए नहीं है डार्लिंग भूल जाओ, ये सब तुम्हारे जल्दी नहीं भूल सकती बात तो ठीक है और जब तक इस मांसिक अवस्था में रहेगी तब तक प्यार करने में भी मज़ा नहीं आएका तो आओ, mood change करने के लिए मैं तुमें shooting दिखाता हूँ shooting? येस, तुम क्या समझती हो shooting के वो studio's में होती है अपने यहां भी मैं कभी कभी set लगा लिया करता हूँ और हाँ, hero भी बड़ा famous है तुम्हारी line ना सही politics के line का है मगर है famous ये सोचकर नस्मा का दिल जोर जोर से धड़कने लगा कि शायद वो मुहमद इक्राम तक पहुँचने वाली है बोली, ऐसा कौन सा नेता है जोसे तुम hero बना रहे हो मुहमद इक्राम ए, इक्राम वो सूचना एवं प्रसारन मंत्री स्विजर लेंड में सुना था उन्हें kidnap ओ, तो उन्हें तुम ही ने हाँ, ऐसा ही समझो म, मगर क्यों तुम्हें उन्हें kidnap करने की क्या जरूरत पड़ गई संगी डार्लिंग थोड़ा बोर से होते अबु सिलेम ने कहा हो क्या गया है तुम्हें अचानक सवाल बहुत करने लगी हो म, मेरा मतलब था थोड़ा गड़ बढ़ाने के बाद नजमा ने खुद को संभाल लिया तुम्हें उसे kidnap करने की क्या जरूरत थी politics के दुन्या में ऐसा कौन है जिसे तुम message बेजो और वो खुद चल कर तुम्हारे पास ना आ जाए हालात ऐसे थे कि वो अपनी मर्जी से कहीं आ जा नहीं सकता था मैं समझी नहीं ऐसे क्या हालात थे अगर उसे kidnap की खबर Switzerland पहुँच गई तो उस interview की खबर भी जरूर पहुँची होगी जिसने भारत को दंगो की आग में जोंक रखा है हाँ ये खबर भी थी वहाँ उसी के कारण Indian government ने उसी अपने सुरक्षा घेरे में ले रखा था अपनी मर्जी से कहीं नहीं आ जा सकता था इसलिए मैसेज भेशने की जगा उठवाना पड़ा मगर ऐसी जरूरत क्या पढ़ गई उसकी बताया तो था यहां शूटिंग कराने का मोर था आओ तुम्हें भी दिखाता हूँ कहने के साथ लगभग जबरदस्ती उसने नस्मा को दर्वासे की तरफ खींचा उसके साथ खिंशती चली जाने के इलावा फिलहाल कोई चारा भी नहीं था वैसे भी वो देखना चाहती थी इतनी बड़ी इमारत में चकर घिन्नी की तरह घूम रहा था जिस जनजाल में विजे विकास फस गए थे उन्हें वहां से निकालने की जिम्मेदारी अब उसी की थी ये काम कोई खास मुश्किल भी नहीं लग रहा था उसे कारण अबु सलेम भी जैक की तरह उसकी तरफ से पूरी तरह लापरवा था और लापरवा दुश्मन को मौका लगते ही बड़ी आसानी से दबोचा जा सकता था जरूरत थी तो केवल एक ऐसे लम्हे की जब अबु सलेम पर ऐसा प्रहार कर सके जिसके परिणाम सुरूब वो कुछ भी समचने से पहले बेदम हो जाए नजमा जानती थी यदि एक बार उसके द्वारा अचानक किया गया प्रहार खाली चला किया या इतना कमजोर हुआ जिससे सलेम बेदम ना हो सका तो सारे हालात पलक जपकते ही उसके मुठी से फिसल जाएंगे और हालात मुठी से फिसल जाने का अंजाम यकीनन उन तीनों की मौत होगा इसलिए उसने फैसला किया था थोड़ी देर भले ही हो जाए लेकिन प्रहार में कोई चूक ना हो और अब अब तो महम्मद इक्राम की पोजीशन जानना भी उसका लक्षे बन चुका था सो उसके साथ कमरे से बाहर खिंचती चली गई गैलरी में पहुँचकर अबु सलीम ने जेप से रिमोट निकाला उसका एक बटन दबाया बेडरूम का मस्बूत दर्वासा बंध हो किया अब वो अबु सलीम के साथ गैलरी में बढ़ रही थी करीब एक मिनट बाद वो वहाँ पहुचे जहां महांमद एक्राम और शूटिंग टीम मौजूद थी लाइटे आफ थी रिफलेक्टर समेटे जा रहे थे कैमरे को स्टैंड से उतारा जा रहा था यानि माहौल पैकप का था कमरे में कदम रखते अबु सलीम ने पूचा काम खत्म हो गया लगता है हाँ भाई जी मेरे हिसाब से तो काम ठीकी हो गया है खालिद मिस्त्री ने कहा अच्छा हुआ जो आप आ गए आप भी देख ले तो बैतर होगा दिखाओ कहने के साथ अबु सलीम एक सोफे पर बैठ गया खालिद मिस्त्री शूट हुई कैसे ट्वेसियार में लगा रहा था कुछ देर बात सामने रखे टीवी के परदे पर फिल्म चलने लगी वो वही फिल्म थी जो खालिद मिस्त्री ने अपनी टीम के साथ कुछ देर पहले शूट की थी अबु सलीम एक एक शौट को ध्यान से देखने लगा ठीक सामने इकराम बैठा नजर आ रहा था कैमरे के पेछे से एक आवाज उपरी क्या आप जम्मू कश्मीर में कहे गए अपने शब्दों को ठीक मानते है महम्मद इकराम मस्बूती के साथ जवाब देता नजर आया जी हाँ मैं आज भी जम्मू में कहे गए अपने शब्दों पर कायम हूँ कैमरे के पेछे से अगला सवाल पूछा गया क्या आपको मालुम है आपके उस भाषन के कारण भारत में काफी हंगामा मचा हुआ है महम्मद इकराम थोड़ा रोश में नजर आया फिर बोला बेवज़ा हंगामा मचा रखा है कटर पंथियों ने आखिर क्या गलत कह दिया मैंने जम्मू में मुसल्मानों को बसाने की बात ही तो कही है इसमें क्या गलत कह दिया कैमरे के पेचे से पुने कहा गया लेकिन आपके स्टेटमेंट के कारण जम्मू में बसे हिंदू संकट में पढ़ गए है इकराम कुछ और रोश में नजर आया गुस्से में कहा उसने मुसल्मानों पर हिंसा करके ये मेरी ही बात सच साबित कर रहे है जम्मू कश्मीर समस्या का केवल एक हल है और बस स्क्रेन पर जिल में नजर आने लगी खालिद के असिस्टेंट ने टीवी आफ कर दिया गुड अबु सलेम ने कहा अच्छी बनी है बस एक छोटी से कमी है अंतिम सवाल का जवाब देते वक मुहम्मद इक्राम के लेचे में द्रिटा कुछ कम है थोड़ी और होती तो ज्यादा बेहतर होता एनिवे चलेगी आप तो जानते ही है भाई जी खालिद मिस्टरी ने कहा इतनी परफॉर्मेंस में मिस्टर इक्राम हमारी कितनी मेहनत के बाद दे पाई है फिर भी अगर आपको कमी लगती है तो डबिंग में सुधार किया जा सकता है नहीं जरूरत नहीं है कहने के बाद सलेम ने संगीता से पूछा तुम्हें कैसी लगी संगी डार्लिंग उसे जो ये सोच रही थी केवल दो मिनट की ये फिल्म नेफा में कितना खून खराबा करा देगी उसे कहना पड़ा अच्छी है, पॉफेक्ट है मंतरी जी ने जो कहा ठीक ही कहा ना जो ठीक ही कहा है क्यों न एक बार तुम भी कैमरे के सामने आकर यही सब कह दो म, मै, छक्य छूट गए नस्मा के, ये सोच कर पलक जपकते ही चेहरा पसीने से भर भरा उठा कि संगीता को भी जब लोग यही सब कहते देखेंगे तो क्या हाल होगा भारत का मुसे निकला मम, मुझे इस चमेले में मत फसाओ सलिम और सलिम अबु सलिम बहुत जोड़ से ठहाका लगा कर हसा बोला, तुम्हारे तो होशुड गए संगी रिलेक्स डार्लिंग, रिलेक्स मैं तो मजाग कर रहा था नजमा के उसान लोटने शुरू हुए अबु सलिम अभी भी कहे चला जा रहा था ये सब कहने के लिए मंत्री जी ही काफी है तुमसे तो अगर कैमरे के सामने कभी कुछ कहलवाने की जरूरत भी पड़ी तो रोमैंटिक बाते कहलवाएंगे इन शब्दों के साथ उसने नजमा की कलाई पकड़ कर एक जटके से अपनी तरफ खींचा था नजमा उसकी गोत में जा किरी अबु सलिम ने सब के सामने बेहिचक उसके होन चूमे नजमा विरोत करना चाकर भी नहीं कर सकती थी केवल यही कहकर खुद को अलग किया सब के सामने क्या कर रहे हो अबु प्लीज अबु सलेम हस्ता रहा फिल्म देखने के बाद वो कुछ ज्यादा ही मस्त नजर आ रहा था नजमा ने उसका दिमाग डाइवर्ट करने के लिए पूछा यह इंटर्व्यू कौन से चैनल पर आएगा मुझे निकालो डार्लिंग तुम जो से चैनल पर कहोगी आ जाएगा सारे चैनल अपने है उफ तब तुम मुझे किसी और ही मूर में लग रहे हो चलो यहां से चलूँगा मगर एक शर्ट पर शर्ट तुमें भी उसी मूर में आना पड़ेगा जिसमें मैं हूँ नजमा फैसला कर चुकी थी अब उसे काबू में करना होगा ये काम केवल बेडरूम में हो सकता था सो उसका हाथ पकड़ कर सोफे से उठाती बोली चलो तो हस्ता हुआ वो उठकर खड़ा हो गया बाई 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 नजमा के कंधे पर डाल ली नजमा को उसे इस तरह दर्वासे की तरफ ले जाना पड़ रहा था जैसे लोग ज्यादा पी गए शराबी को ले जाते है पिछे से मुहमद इकराम की आवास आई अब मेरा क्या होगा भाई जी अबुसलिम ठिटका नजमा को भी ठिटक जाना पड़ा नजमा से अलग होकर वो मुहमद इकराम की तरफ मुड़ा बहुती मस्ती वाले मूर में बोला घबराते क्यों हो वादा कर चुका हूँ वो नहीं होगा जो शोले वाले कालिया का हुआ था मम मेरा मतलब है मुझे छोड़ा कब जाएगा छोड़ा जाएगा ये वादा तुमसे कब किस ने कर लिया कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा नहीं ये वादा मैंने नहीं किया और मेरे इलावा किसी और का वादा यहाँ चलता नहीं मैंने केवल इतना कहा था तुम्हारा वो नहीं होगा जो कालिया का हुआ था सो नहीं होगा और सुनो कहने के बाद वो मुहम्मद इक्राम की तरफ बढ़ा बेहद नस्दीक पहुँच कर उसके चहरे पर जुकते हुए बोला खोपड़ी में भेजा रखते हो तो सोचना विमत यहां से निकलने के बारे में भारत के सडकों पर देख लिए गए तो पबलिक वो हालत बना देगी कि जनम देने वाली मा तक लाश को नहीं पहचान सकेगी वहां पहुँच गए तो वही हो जाएगा जो कालिया का हुआ था अपने उस अंजाम से बचना चाहते हो तो यहीं पड़े रहो दुनिया में अब तुम्हारे लिए ये और केवल यही एक जगा महफूस है शुक्र म मैं तुम्हें कभी खलास ना करने का वादा कर चुका हूँ महामद इकराम उसकी तरफ देखता रह किया सिर्फ देखता कुछ बोल नहीं सका वो ना मूं से ना आँखों से उनमें भी विरानी चाही हुई थी बोलता भी क्या था ही क्या बोलने के लिए उसके जहन के हर कोने को मानना पड़ा चीकी कह रहा है अबुसलेम नाम का ये आदमी दुन्या में अब कहीं भी उसके लिए कोई जगा नहीं है लोग उसे देखते ही इस तरह जिनजोड डालेंगे जैसे शेर हिरन को जिनजोडा करता है और यहां यहां कब तक रहेगा वो कब तक रह सकता है यह जिन्दगी तो मौत से भी बत्तर हुई उस मौत से भी बत्तर जिससे डर कर वो कैमरे के सामने वो कह बैठा जिससे कभी कहना नहीं चाहता था उफ यह क्या किया उसने इससे तो बैतर था मर ही जाता जहन बार बार एक ही बात चीकने लगा इससे तो बैतर था तो मर ही जाता मोहम्मद इक्राम अपने अंदर मच रहे शोर से परिशान हो गया वो शायद इसी कारण एक जटके से अबु सलेम के कोट की जेप में हाथ डाला पलक जबगते ही उसके हाथ में रिवालवर था कमरे में मौचूद कोई व्यक्ती अभी कुछ समझ भी नहीं पाया था कि धाई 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 अबु सलेम को निशाने पर लेकर इक्राम ट्रिगर दबाता चला किया कमरे में अफ्रा तफ्री मच गई नस्मा सहित सभी ने दौड कर खुद को किसी ना किसी वस्तू की आर में चुपा लिया सबने यही कलपना की थी कि ये पलक जपकते ही मारा गया जिसे मौत का प्राई वाची माना जाता था मगर नहीं सच ये नहीं था सच ये था कि वो अब भी ठीक सामने खड़ा चेहरे पर ज्वाला मुखी और आँखों में अंगारे लिये इक्राम को घूर रहा था तीनों गोलियां उसके जिस्म से टक्रा कर बगेर अपना करिश्मा दिखाए शहीद हो गई थी उस द्रिश्य को देख कर मुहमद इक्राम के चेहरे पर परमाश्र के भाव थे यू लग रहा था जैसे सामने जिन खड़ा हो वोक्षन इतने तनाफ पौंट थे जिनके कारण इक्राम जैसे पड़े लिखे लड़के के दिमाग को ये मैसेश नहीं मिल सका अबुसलेम बुलेट प्रोफ जैकेट पहने हुए है जो हुआ था उसके लिए तो वो जमतकार जैसा था एक ऐसा जमतकार जिसे एक्राम आँखे फाड़े देखता रह किया उसने एक शक्स पर गोलियां चलाई थी एक नहीं तीन और फिर भी वो शक्स सामने खड़ा उसे खुंकार नसरों से घोर रहा था तीनों गोलियां उसके जिसम से टकरा कर यूँ छितरा गई थी अगर उस शन उसे बुलेट प्रूफ जैकेट का खयाल आ जाता तो अगला फायर उसके चहरे पर करता क्योंकि वहाँ इस किसम का कोई आवरण नहीं हो सकता था पर अन्तु तनाव पूंट शनों में डरे हुए आदमी का दिमाग इतना काम कहां करता है वो तो बस हक बताया सा उस चमतकार को देखता रह किया था जबकि चमतकारी पुरुश के हलक से गुर्राहट सी निकली पकड़ लोई से उसके हुकम के बाद किसे मरना था जो अपनी जान की परवा करता सु एक साथ कई तरफ से शूटिंग टीम के लोग इक्राम पर जपट पड़े मगर काम्याप नहीं हो सके थे उससे पहले ही मुहमद इक्राम ने रिवॉल्वर अपनी कनपटी पर रखा और धाए केवल एक गोली उसके प्रान पखेडू उड़ा ले गई जहां एक पल पहले वो अपने समस्तिंद्रियों के साथ जीता जाकता बैठा था वहां निर्जेव जिस्म पड़ा रह किया कनपटी से भल भल करता गाड़ा और गरम लहू यू बै रहा था जैसे आत्मा के अभाफ में अब वो भी शरीर में ना रहना चाहता हो रिवॉल्वर अभी भी उसके एक तरफ लुड के हाथ में फसा हुआ था सन्नाटा चाग या चारो तरफ गहरा सन्नाटा अबु सलेम सहित जो जहां था वही का वही खड़ा रह गया था सबकी नसरे सिर्फ और सिर्फ खून उगलती लाश पर स्थिर्ट थी कुछ पलों के लिए मानो समय भी रुक गया था मगर नहीं दो ही तो चीजे हैं जो कभी नहीं रुक सकती समय और हवा हवा आत्मी को जीवन देती है पर हमेशा गतिमान रहने वाला समय आत्मी को बड़े से बड़े सदमे से उबार लाता है सबसे पहले अबु सलेम उबरा बोला समझदार था जो इज़त की मौत मर किया कोई और आवास कमरे में नहीं उबरी अबु सलेम खालिद मिस्त्री की तरफ बढ़ा कैसे जो इस वक्त खालिद के हाथ में थी उसे अपने कबसे में लेता बोला बेवकुफ भी था ना होता तो इस शूटिंग से पहले मरता कमरे में अभी भी सननाटा चाया रहा आव डार्लिंग कहने के साथ वो एक बार फिर नजमा के कंधे पर बार रख कर दर्वासे की तरफ बढ़ गया सौरी संगी डार्लिंग रियली आई अम वेरी सौरी बेड्रों में कदम रखते अभु सलेम ने कहा अब देखो ना मैं तुमारा मूट दुरुस करने वहां लेग गया और वहां भी पता नहीं क्या सूजा कंबक को कहने के साथ उसने कैसेट ला परवाही के साथ बैट की दरास के उपर डाल दी प्रत्यक्ष में नजमा सद्मा खाई संगीता का अभीने कर रही थी मगर वास्तव में जरा भी सद्मे में नहीं थी जिस पेशे में वो थी उस पेशे के तो श्रिंगार थे ऐसे खून खराबे परन्तो मुहमद इक्राम की मौत का अफसोस जरूर था ऐसे अफसोस भी उसे लक्षय से नहीं भटका सकते थे और लक्षय था एक ही प्रहार में अबू सलेम को बेबस कर देना वो खुश थी क्योंकि वो कैसेट भी यहीं थी जिसे भारत की जड़ों में मठा डालने के इरादे से बनाया किया था बस एक बार अबू सलेम को बेबस करना था उसके बाद कितना आसान था सब कुछ इसके साथ क्या सलूप करना है उस वक्त तो उसे और ज्यादा खुशी हुई बलकि ये कहा जाए तो ज्यादा उप्युक्त होगा कि उस वक्त तो मारी खुशी के नस्मा की बाचे ही खिल गई जब उसने अबू सलेम को रिमोट की मदद से दर्वासा अंदर से लॉक करते देखा बेवकुफ मेरे काम को और आसान बना रहा है अब उसकी मदद के लिए बाहर से यहां कोई आभी नहीं सकता रिमोट को लापरवाही के साथ एक तरफ डालते सलेम ने कहा वैसे मेरे हैट कौर्टर में इतने कम समय में इतना कौन खराबा पहले कभी नहीं हुआ साली किस्मत ही खराब थी जो तुम्हारा मूट चौपट करने वाली घटनाई एक के बाद एक होती चली गई पहले जैक उसके बाद मोहमद इक्राम नजमा अब भी चुप रही तभी सलेम की जेब में पड़े मुबाइल की घंटी बजी सलेम जुझला उठा जेब से मुबाइल निकाल कर आउन करता बनाई हुए स्वन में बोला कौन कमीना है क्या बात है सलेम डार्लिंग इतने गुसे में क्यों हो मैं स्विजरलेंड से बोल रही हूँ संगीता स संगीता सलेम भयंकर तरीके से चौंका परंतु अगली प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं कर पाया वो हलक से चीक निकली हाथ से मुबाइल निकल कर फर्ष पर जा किरा वही हाल शराब के गिलास का हुआ नजमा के हाथ में मौजूद शराब से भड़ा क्रिस्चल का गिलास धार से उसके सिर पर पड़ा था गिलास चोट गया शराब विकर गई सलेम की आँखों के सामने रंग बिरंगे तारे ना चुठे फिर भी उसने संभल कर पलटने की कोशिश की मगर जिस नजमा को ये मालूम था अगर ये संभल गया तो सारे पासे पलट जाएंगे वो उसे संभलने कहां दे सकती थी पलटने की कोशिश अभी वो कर ही रहा था कि नजमा ने जूडों की दक्ष खिलाडी की मानिंद एक नभी तुलिक कर राट उसकी कनपटी पर ठीक वहां मारी जहां मारने के परिनाम सुरूब अबु सलेम बे हिंतेहा पी गई शराबी की मानिंद लड़ खड़ाया और फिर नजमा के कदमों के नस्दीग गिर गया नजमा ने तब भी उससे इतना मौका नहीं दिया कि अगर उसमें कोई जान हो तो उसके पैर पकड़ कर खीन सके इधर वो फर्श पर गिरा उधर नजमा ने एक जोरदार ठोकर उसके जिस्म में जमाई नर्जेव सा जिस्म कई पल्टियां खा किया तब जाकर नजमा ने माना कि वो काम्याब हो गई है मुबाइल पर अभी भी संगीता की आवास निकल रही थी हलो, हलो सलेम डार्लिंग क्या हुआ तेरा सलेम डार्लिंग मर चुका है आँखों में ही नहीं पूरे चेहरे पर घ्रिना के भाव लिए नजमा के हलक से गुर्राहट से निकली ककक क्या मतलब लहजे से जाहिर था कि वो स्विजलेंड से बोलने वाली संगीता बुरी तरह से हडबढ़ा गई तत तुम कौन हो रूप एले परदे की चमक दमक और पैसे की हवस से गिरी तो जैसी कमीनी लड़कियां लड़कियों के नाम पर कलंक है मुकमल घ्रिणा के साथ नजमा कहती चली गई मैं सब जान चुकी हूँ कि राउन हाउस के बेटरूम में तो अबु सलेम के साथ क्या क्या करती रही है हो कौन तुम दूसरी तरफ से कहा गया और ये क्या कर कह रही हो मेरे समझ में कुछ गो टू हेल दान भींच कर कहने के बाद नजमा ने संगीता के संदे के पूरा होने के पहले मुबाईल आफ कर दिया गुसे और घ्रिणा के कारण उसका चहरा अभी भबक रहा था खुद को सामान्य करने में उसे आधा मिनट लगा सामान्य होने पर उसने मुबाईल बैट पर फैंका वो कैसे तुठा कर अपनी जेब में ठूसी जिसमें इकराम का इंटेवियू था फिर एसी के स्विच की तरफ लबकी उसे आन किया एक बार फिर कमरे के वो दो पत्थर के वाड़ों की तरह जूल गए जिससे शायद अब नीचे वाले कमरे का दरवासा कहना मुनासिब है लगबक दोड़ती से वो दरवासे के नस्देख पहुँची इस बीच अबु सलेम पर उसने एक नजर तक डालने की जहमत नहीं उठाई नीचे वाले कमरे से उपर देख रहा विजे कह रहा था क्या कर रहे हो अबु भाईया कभी पट खोलते हैं कभी बंद कर देते हैं अबु सलेम अब दुनिया का कोई पट खोलने या बंद करने की स्थिति में नहीं है कहते वक्त नजमा के होंटों पर बहुती जीवन्त मुसकान थी वो बेहोश हुआ मेरे कदमों में पड़ा है यानि फते विज़ चिलाया पूरी फते नजमा के हलक से निकलने वाले शब्द बिगड़ते चले गए और अंतते एक लंबी चीक में तब्दील हो गए उस चीक के साथ हवा में लहराता हुआ उसका जिस्म तहकाने में आगिरा विज़ अगर एन वक्त पर मोकले के नीचे से हट नहीं जाता तो नजमा को उसके उपर गिरना था उसके हट जाने के कारण वो तहकाने के फर्ष पर आगिरी और सारा कमाल था उसके नितंबुर पर पढ़ने वाली एक मात्र जोरदार ठोकर का हट बढ़ाकर विज़े ने एक बार फिर उपर देखा वहाँ अबू सलेम का चेहरा नसर आ रहा था उमीद के विपरीत उसके चेहरे पर उतेशना का कोई भाव नहीं था बहुत ही आकरशक मुस्कान के साथ उसने कहा चाल अच्छी थी सही समय संगीता का फोन नहीं आता तो वाके तो मेरे हेट कौर्टर में फटह के जंडे गाट चुके होते और इससे साबित हो गया जैक का खात्मा करके मैंने कोई गलती नहीं की वो बेवकुफ मेरी मौत का सामान उठा कर यहां ले आया था पर अबु भाईया ये सब कैसे हो गया विज़े ने पूछा ये मौतर्मा तो फटह अपने खाते में बता रही थी इसी से पूछ लो मुझे अपनी काम्याबी की सूचना नुसरत तुगलक को देनी है उनसे तो हमें भी मिलना है अबु भाईया कहना बहुत दिन हो गए कम से कम चिठी पत्री लिख कर अपनी क्यारियों तो देते रहा करें मगर तुम जा कहां रहे हो अबु भाईया सुनो तो मिया मगर अबु सले मोकले के सामने से गायब हो चुका था कुछ देर बाद दोनों फिर पत्थर से अपनी जगा पर फिक्स हो गए धद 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 जमाने तेरे की कहते वक्त अपने माते पर तीन बार हाथ मारने के बाद वो जहां खड़ा था वही बैट किया तब पहली बार उसने अपने आसपास यानि कमरे के स्थिती पर ध्यान दिया उपर से गिरने के कारण नजमा के सिर में चोट लगी थी जख्म से खून बह रहा था विकास अपनी कमीज से फाड़े कर टुकडे की पट्टी उसके ज़त्म पर भांदने की कोशिश कर रहा था नजमा का संपूर्ण जिस्म जैक के खून से लटपत था क्यूंकि वो जैक की लाश के नस्दी फैले उसके खून के ऊपर आके गिरी थी उसके होंटों से अभी तक कराहे निकल रही थी विज़े ने पूचा पलक जपकते ही फते शिकस में कैसे बदल गई नस्मा डार्लिंग मैंने समझा मैं उसे बेहोश कर चुकी हूँ मगर नहीं वो मेरा धोका था नस्मा ने कराहों के बीच कहा तुम्हारे धोके के चक्कर में हम बुरी तरफ फस गई है डार्लिंग हमारी सारी उमीद तुम्ही पटी की थी आप क्राइमर अंकल को भूर गए लगते हैं गुरू पटी की गांट नस्मा के सिर के पिछले हिस्से में जोर से कस्ते हुए विज़े ने कहा उमीद की एक किरन अभी बाकी है रोज के भाव थे मैंने उनसे कहा था मारकेश से मुझे भी अपना हिसाब चुपता करना है वर्ल्ट्रेट सेंटर की दबाही को मैं भूल नहीं सकता समझने की कोशिश करो हैरी ब्लैक बॉई ने कहा वो तुमें जक्मी होने के कारण चोड़ गई है ऐसी हालत में तुम्हारा पाकिस्तान जाना ठीक नहीं था वहां विकास जानता है और विजे अंकल को भी समझना चाहिए हैरी ने ऐसे जक्मों की ना पहले कभी चिंता की है ना अब करता है लड़के का चेहरा भबकने लगा था दुनिया की कोई ताकत मुझे उस शक्स के जिस्म में आग भरने से नहीं रोक सकती जो उसका खास सीपे सलार है जिसने हजारों निर्दोश अमेरिकियों की हत्या की है तुम समझ क्यों नहीं रहे हैरी अभी तुम पूरी तरह स्वस्थ नहीं हो ब्लैक बॉई वो ब्लैक बॉई हैरी को काफी देर से समझाने की कोशिश कर रहा था जो विजे के चचेरे भाई अजे की हैसियत से उससे मिलने आर्मी हॉस्पिटल आया था हैरी का खयाल रखने और उसे पाकिस्तान रवाना ना होने देने की जिम्मेदारी विजे उसे सौंब गया था वही प्रयास जारी रखे अजे कहता चला किया विजे भईया मुझसे कहकर गए है तुम्हें स्वस्थ होते ही लाहौर के लिए रवाना कर दूँ वो तुम्हें मार्केश से बदला लेने का पूरा मौका देंगे हैरी कभी किसी के रह्मो करम का मौताश नहीं रहा मुझे जो करना होता है खुद सेंटेस्ट अधूरा रह किया ब्लैक बॉई के गले में पड़ा छोटा सा लॉकेट अचानक पिंग पिंग करने लगा उस पिंग पिंग ने दोनों का ध्यान अपनी तरफ खेंच लिया फिर ब हम बोल रहे हैं प्यारे काले लड़के दूसरी तरफ से विजे की बहुती महीन परंतु स्पष्ट आवाज उपरी मैं इस वक्त आर्मी हॉस्पिटल में हैरी के पास हूँ विजे भईया ब्लैक बॉई ने अपने पहले ही वाक्य में इसलिए अपने स्थिति स्पष्ट की क विजे कहीं विजे ऐसी बात न कहते जिससे हैरी पर उसके चीफ होने का भेत खुल चाए बोला आप कहां से किस सिट्वेशन में हैं हमारी मत पूछो अजे मिया घोर संकट में फस गए हैं हम इसलिए तुम्हें खट-कटाने की जरूरत पड़ी विजे कहता चला क्या हमारी हालत वो हो गई है जो 26 जी बनने चले 24 जी की होती है दूबे जी बनकर रह गई है ऐसा क्या हो गया है लाहोर में है राउंड हाउस नाम की एक फेमस इमारत है इसकी लोकेशन से लाहोर के लगभग सभी बाशिन दे अच्छी तरह से परीचित है इस वक्त हम उसी इमारत के तैकाने से बोल रहे हैं तो तैकाने से समझतार हो समझ सकते हो इस वक्त हम यहां कैद है इंडियन माफिया अबु सलेम यहां का मालिक है वो आजकल नमूनों के लिए काम कर रहा है विकास और नजमा कहा है वो भी हमारे साथ यहीं आराम फर्मा रहे हैं ओ ब्लैक बॉई के पेशानी पर चिंदा की लकीरे उभर आई आप सब एक साथ कैद में कैसे जाफसे मुहमद इकराम के फेर में पढ़कर आई थे यहां अबु सलेम के ही चार्च में था वो हमारे थास से समझ कई होगे अब वो नहीं है अबु सलेम के हाथों मारा जा चुका है वैसे तो उमी पल फांसे की बात कर रहे हैं ना हाँ प्यारे उसी की बात कर रहे हैं मगर वो वहां क्या कर रहा था और आपको कहां मिल गया इस वक्त हम तुमें सत्य नरायन की कता सुनाने के मूर में नहीं है प्यारे विजे के लेचे में थोड़ी चलाहट पैदा हो गई थी बस इतना सम कि वो हमें जहां और जैसे भी मिला मिल गया मुहम्मद इक्राम के इस बिल्डिंग में होने की जानकारी हमें उसी ने दी फिलहाल वो आसाथ है मगर जीवन में पहली बार वो हमारे सामने सौदेबास बन कर पेश हुआ है इसलिए उसकी तरफ से ज्यादा उमीद नहीं कि जहमत ये कहने के लिए उठानी पड़ी कि अगर पाकिस्तान में नस्मा जैसा तुम्हारा कोई और दोस्त है तो उसे हमारी सिच्वेशन बता कर मदद की गुहार करो बगैर बाहरी मदद के शायद हम इस कैट से नहीं निकल सकते अब चिंता न करे भईया जैसे भी होगा मैं बाहरी मदद का इंतिजाम करता हूँ अगर कभी तुम्हारे बच्चे हुए तो तुम्हारे इंतकाल के बात मैं उन्हें अपने ही बच्चे समझ कर पालूंगा इन शब्दों के साथ दूसरी तरफ से संबंद विच्चेत कर दिया गया लॉकेट रूपे ट्रांस्मीट भी देख रहा था और उसके और विजे के बीच होने वाली एक एक बात भी उसने ध्यान पूर्वक सुनी थी अभी उसने कुछ कहने के लिए मुख खोला था कि ब्लैक बॉई ने कहा तुम समझ ही गए होगे दूसरी तरफ विजे भईया थे ये भी समझ गया हूँ और ये से की तरफ बढ़ा ठेहरो अंकल हैरी ने कहा ब्लैक बॉई ठिटका गूमा बोला तुम समझ सकते हो हैरी इस वक्त मेरे पास टाइम नहीं है फिर आउंगा मैं आपके समस्या सौर्व करने के बारे में ही कुछ कहना चाहता हूँ क्या मतलब मैं आपके ट्रांस्मेटर से ला विजे अंकल का बाहरी मददकार बन सकता है ओ ब्लैक बॉई सोचने लगा उसे हैरी की मदद लेनी चाहिए या नहीं सोचने में टाइम जाया मत करो अंकल पता नहीं विजे अंकल के पास कितना टाइम है जिससे मैं बात करूँगा वो लाहौर में काफी पावरफुल है जै प sek बात करने में एक दम माहिर और परफिक्ट जल्दी से दर्वासा बं करके मेरे पास वापिस आईए दर्वासा बं करके क्यों क्या ऐसी बातें दर्वासा खुला रक्कर करनी चाहिए ओ सारी विजे भाया के कैय्त में फस जाने कि खबर के कारण शायद मेरे दिमाग ने काम करना बंद कर दिया है कहने के बाद उसने दर्वासा बंद किया और लपक कर वापिस उसके पास आकर कहा अमेरिकन सेक्रेट सर्विस का एजेंट लाहॉर में कहा और किस पुजिशन में है हैरी है उसका नाम हैरी आमस्ट्रॉंग ककक क्या मतलब ब्लैक बॉई चौका बला मुझसे बैतर भारी मदद उन्हें कहा मिलेगा क्या कहना चाहते हो कहना नहीं अब मैं वो करना चाहता हूँ अंकल जो करना चाहिए कहने के साथ लड़का हैरत तंगे जन्दास में बैट से उचला खत्रे का आभास होते ही ब्लैक बॉई ने बहुत फूर्ती के साथ खुद को अपने स्थान से हटाया था इसका उसे बहुत ज्यादा तो नहीं मगर इतना फाइदा तो जरूर मिला कि हैरी के दाए हाथ की जो कराट उसकी कंड़पटी पर लगनी चाहिए थी वो उसके कंड़े पर लगी ब्लैक बॉई को लगा जैसे कंड़े पर लोहे का हथोड़ा मारा किया हो अगर कराट कंड़पटी पर लगी होती तो निश्चे रूप से वो अब तक बेहोश हो चुका होता अभी वो हैरी के पहले ही वार से नहीं उबर पाया था कि जबडे पर जोरदार घुंसा पड़ा इस बार वो मूँ से चीक निकालता हुआ फर्च पर जा किरा था संभल कर उटने की कोशिश करता हुआ बोला हैरी ये तुम क्या बेवकुफी कर रहे हो मगर अब भला हैरी कुछ सुनने के मूर में कहा था ब्लैक बॉय संभल भी नहीं पाया था कि हैरी का एक हाथ मूँ पर कुकर का ढखन बन कर छिपक किया दूसरे हाथ की करराट कनपटी की उस नस पर पड़ी जिसे वो हैरी के पहले वार से बचा किया था परिनाम वही हुआ जो उस नस पर चोट पड़ने के बाद अकसर होता है ब्लैक बॉय की आँखों के सामने दिवाली की राद जवान हो उठी मूँ से निकलने वाली चीक होंटों पर जमे हैरी के हाथ के कारण हलकी में घुट कर रह गई और फिर आँखों के समक्ष ऐसा अंधेरा चा किया जैसा चका चौंद लाइटों के अचानक गुल होने पर चा जाता है नर्जेव सा जिस्म हैरी की बाहों में जूलता रह किया लड़के ने जरा भी देर किये बगैर ब्लैक बॉय के जिस्म को उस बैट पर लिटाया जिस पर कुछ देर पहले खुद लिटा था अपने गले से लौकेट रूपी ट्रांस्मीटर निकाल कर उसने अपने गले में डाला और पलट कर ठीक इस तरह बगैर जरा भी लंगडाई दर्वासे की तरफ बढ़ किया जैसे कहीं जरा से भी खरोंच ना हो खुशी की ज्यादिती के कारण अब उस अले मानो पागल हुआ जा रहा था वो घड़ी की चोथाई में अपने कार नामे की जानकारी नुसरत तुगलक को देना चाहता था परन्तो उनका कोई कॉंटेक्ट नंबर उसके पास नहीं था एसी का स्विच आफ करने के फॉरण बाद उसने बेट पर पड़े अपने मोबाईल पर जंप लगाई थी मोबाईल हाथ में आते ही उंगलियों ने तेजी से एक नंबर डाइल किया दूसरी तरफ रिंग जाने लगी आधी ही बजी थी कि दूसरी तरफ से फोन अटेंड कर लिया गया हेलो की आवाज सुनते ही सलेम ने कहा अबु सलेम बोल रहा हूँ हाँ बोलो दूसरी तरफ से एक दम रोखे और सपार्ट स्वर में कहा क्या मुझे इसी तरफ वक्त नुसरत तुगलक से बात करनी है क्यूं एक ऐसी सूषना है जो फोरण उन्हें मिलनी बेहत जरूरी है सूषना बताओ सॉरी मैं उस बारे में आपको कुछ नहीं बता सकता अबू सलेम पर अपनी बिच्यानी चुपाई नहीं चुप रही थी उनसे कहो वो अभी मुझसे संपर्ख स्थापित करें ठीक है उसी सपार्ट अंदास में कहा क्या मैं तुम्हारा मैसेज उन तक पहुँचा देता हूँ उनसे कहना मैं ट्रांस्मीटर पर उनका इंतिजार कर रहा हूँ मैं कह देता हूँ बात करना ना करना उनकी मरसी पर है इन शब्दों के बाद अबू सलेम को कुछ भी कहने का मौका दिये बगैर दूसरी तरफ से संबंध विच्चेत कर दिया गया अबू सलेम ने अपने मुबाईल को आफ करने तक की जहमत नहीं उठाई जुझ लाकर उसे बैट पर फैंका कुछ देर तक अपने स्थान पर यूँ खड़ा रहा जैसे फैसला ना कर पा रहा हो कि क्या करे फिर एक सिगरेट सुलगाई उस सलमारी की तरफ बढ़ा जिसमें छोटा सा बाट था अग्रिम सेरे पर रखी बोतलों को हटाया बोतलों के पीछे एक छोटा सा ट्रांस्मीटर रखा था पूरी तरह शान था वो कुछ देर तक उसकी तरफ यूँ देखता रहा जैसे उसके बोलने का इंतिसार कर रहा हो मुश्किल से अभी एक ही मिनट गुजरा था कि अबू सलेम के चेहरे पर निराशा के भाफ फैलने लगे अपनी बेचैनी छुपाने के लिए उसने एक बोतल उठाई एक गिलास बोतल खोली दो पैक के बराबर विसकी गिलास में डाली और बगेर कुछ मिलाई उसे एक ही सांस में पी गिया यही क्षर्ण था जब सारे कमरे में पिंग पिंग की आवास गुंचने लगी पिंग पिंग की आवास के साथ क्रांस्मीटर में लगा एक बल्ब स्पार्ट करने लगा अबुसलेम की आँखे भी उसी बल्ब की मानिंद चमकने लगी थी ट्रांस्मीटर पर वो यूँ चपटा जैसे डर हो कि कहीं वो बंद ना हो जाए पांच सेकेंड बात कानों पर हैटफोन था हाथ में माइक ट्रांस्मीटर का ओन वाला स्विच दबाने के साथ कहा अबुसलेम बोल रहा हूँ खूब बोलो बोलने में क्या है जुबान गिसने वाली चीज नहीं है आवास नुसरत की थी अबुसलेम ने पूचा आप नुसरत मिया है बगल में तुगलक बेहन खड़ी है मेरे पास एक ऐसी खबर है सर जिससे सुनकर आप जूम उठेंगे जुमाओ अबुसलेम ने बगेर किसी भूमिका के एक जटके से कह दिया विजे विकास पाकिस्तान में अपने सैयोगी नस्मा सहीत इस वक्त मेरी कैद में है जानते है नुसरत ने एक ही जटके में उसके सारे उत्सा की फूक निकाल दी जजजज जानते हैं अबुसलेम के मुझे निकला अप इस वात को कैसे जान गए सर हमारे स्रोत का पता लगाने में अपनी खोपड़ी को खपाना चोड़ो और कान लगाकर वो सुनो जो हम कह रहे हैं थोड़ा गैब देकर नुसरत ने पुने कहा हम वो भी जानते हैं जो अभी तक तुम भी नहीं जानते ये ठीक है कि जोकर और चटंगी नंबर वन को पकड़ कर तुमने एक बड़ा काम किया है मगर उस वक्त उस वक्त तक इस बड़े काम के छोटा होने का पूरा खत्रा है जब तक अंतर राश्ट्रिय केंचुआ बाहर है खोपड़ी घोम गई अबू सलेम की मुझसे निकला ककक कौन अंतर राश्ट्रिय केंचुआ नाम ही सुनना चाहते हो तो बता देते हैं मगर उससे पहले तुमें एक वचन देना होगा वचन मैं समझा नहीं सर कैसा वचन ये कि तुम उसका नाम सुनने पर गश खाकर गिन नहीं पड़ोगे दुनिया में ऐसा कोई काम नाम नहीं है सर जिसे सुनकर अबू सलेम को गश आ जाए बलकि उल्टे अबू सलेम का नाम सुनकर ही लोगों के होश उड़ जाते हैं अलफानसे है उसका नाम अलफानसे सच मुझ अबू सलेम के जिस्म में जुर जुरी सी दौड गई थी क्यूं हो गई ना सिट्टी पिट्टी गुम ये आवास तुगलक की थी मगर ज्यादा हर बनानी की जरूरत नहीं है अभी उसे ये मालूम नहीं है कि जोकर और छटंकी फस चुके हैं उस वक्त तक वो कोई एक्शन करेगा भी नहीं जब तक ये बात पता ना लग जाए है कहां वो राउंड हाउस के पोर्च में खड़ी तुम्हारी टाटा सफारी के अंदर ममा मेरी गाड़ी में उसी में जिसमें जैक तुम्हारी संगीता और विजे विकास को या ये लोग जैक को लेकर आई थे ओ अभू सलेम के मूँ से केवल यही एक शब निकल सका जोकर ने उसकी ड्यूटी वहीं लगाई थी ताकि किसी किस्म की गड़बर होने पर वो वहाँ का मोचा संभाग सके कम से कम अभी तक उसे किसी किस्म के खत्रे का इल्म नहीं हुआ है तुम्हें चाहिए अपने पूरी शक्ति के साथ टाटा सफारी को घेर कर उसे अपने कबसे में ले लो कौरम उसकी गिरफतारी के बाद ही पूरा होगा मैं अभी ये काम करता हूँ सर इस काम को तुम सिलवटे पर चटनी पेसने के बराबर आसान मत समझो अंतराश्रिय केंचुआ वो चीज़ है जिसे अगर जरा भी मौका मिल गया तो अकेला ही तुम्हारा और तुम्हारे सारे गैंग का बैंट ठीक उसी तरह बजा देगा जैसे रामायन के मुताबिक हनुमार ने लंका में घुस कर रावन का बजाया था मम मैं समझ गया सर क्या समझ गये कि मुझे पूरी साफधानी के साथ उसे गिरफ़तार करना है केवल साफधानी के साथ ही नहीं अपनी पूरी शमता जोंग देनी है तुम्हें इस काम में वो फिसल गया तो हाथ में आई पूरी की पूरी बाजी फिसल जाएगी जी सर इस काम से निपट लो उसके बाद तुम्हें हमसे बात करने की जरूरत नहीं है अंजाम की जानकारी हमें अपने स्रोथ से खुद बखुद मिल जाएगी अगर अंजाम वही हुआ जो होना चाहिए यानि अंतराश्टिय केंचुआ भी तुम्हारी चंगुल में फस गया तो हम दोनों भाई बेहन खुद तुम्हारे दौलत खाने पर बढ़ारें के जाने क्यों अबुसलेम की इच्छा ये पूछने की हुई कि यदि वो पहले से विजे विकास और नस्मा के वहां आखमन के बारे में जानते थे तो उसे बताया क्यों नहीं इस तरह तो खामला उल्टा भी हो सकता है मगर ये सब कहने की उसकी हिम्मत नहीं हुई जब बोला तो केवल यही कह सका मैं आपको जल्दी ही यहां आने का मौका दूंगा सर हमने भी नए कपड़े सिल्वाने भेश दिये हैं सलेम प्यारे इन शब्दों के साथ संबंद विच्चेत कर दिया किया सफारी में चुपे अलफांसे के दाए हाथ की तरजनी में मौजूद मोटे नगवाली अंगूठी से एक ननी सी सुई उसकी उंगली में चुबने लगी अगली पिछली सीटों के बीच लेटे ही लेटे उसने एक नजर अंगूठी की तरफ देखा फिर थोड़ा उचका नजर सफारी के बंद कांच के पार चारों तरफ डाली हर तरफ खास वर्दी धारी हत्यार बंद पहरेदार नसर आ रहे थे वो सबी अपनी ड्यूटी पर मुस्तैद थे किसी में नहीं थी जांकते तो तब जब उन्हें उसके अंदर किसी के होने का शख होता दूसरा वो जांकते भी तो कांच काले होने की वज़ा से कुछ नजर नहीं आता हाँ ये बिचैनी उसके मन में जरूर थी कि विजे विकास और नजमा को अंदर गए इतनी देर हो गई है अभी तक कुछ हुआ नहीं हंगामा दोनों ही हालत में होना चाहिए था उनके काम्याबी की सूरत में भी और नाकाम्याबी की सूरत में भी दिमाग में एक ही सवाल था इमारत के अंदर हो क्या रहा है जब अंगोठी के सुई न पाने जितना छोटा स्विच दबाया मोटा नग छोटी से डिबी के धकन की मानित खुल गया अब अंगोठी एक छोटे से ट्रांस्मिटर में तब्दील हो चुकी थी अलफांसे ने अंगोठी को अपने मुग के नस्दीक लाकर धीमे स्वर में कहा मारकेश बोल रहा हूं निकला यानि विजे विकास और नस्मा उसके चंगुल में फस चुके हैं अलफांसे के मुझ से निकलने वाली आवाज पूरी तरह बदली हुई थी कर्रेक्ट इन हालात में मेरे लिए निर्देश हमने तुम लोगों के वहां प्रवेश की अबू सलेम को कोई जानकारी नह देका मगर अब कामयाब अबू सलेम हो गया है यकिनन उसने एक बड़े कार नामे को अन्जाम दिया है साबित कर दिया है उसने कि वो काम का आत्मी है भविश्य में भी काम आईका ऐसे आत्मी को गवा देना समझदारी नहीं होगी इसलिए हमने फैसला किया है मिशन पूरा होने तक वो लोग वहीं रहे अबू सलेम की कैद में मगर आपने कहा था वो किसे भी किस्म की कैद से भाग निकलने में सक्षम है ऐसे किनी भी हालात से निपटने के लिए तुम उनके साथ रहोगे क्या मतलब हमने अबू सलेम को निर्देश दे दिये हैं कुछ देर बाद वो टाटा सफारी को घेर कर तुमें गिरफतार कर लेगा मिशन पूरा होने तक तुम उनके साथ ही बन कर उन्हीं के साथ कैद रहोगे अगर वो फरार होते हैं तब भी तुम्हारे साथ रहने पर हमें उनके हर कदम की जानकारी रहेगी इस तरह किसी भी मौके पर उन्हें दबोश लेना मुश्किल नहीं होगा मैं समझ किया केवल यही बताने के लिए कांटेक्ट किया था कि गिरफतार होते वक्त तुम्हें ज्यादा उचल कोट नहीं मचानी है कहने के बाद उसके जवाब की प्रतिक्षा किये बगैर दूसरी तरफ से संबंद विच्छेत कर दिया किया अंगोठी रूपी ट्रांस्मीटर आफ करते वक्त उसने महसूस किया कि चारो तरफ मौजूद सशस्र गाड सफारी के नस्दीक सरकने लगे हैं एक खास किस्म की सतरकता भी थी उनके चेहरों पर और उस वक्त तो उसके होंटों पर बहुत ही जानदार मुस्कान उभी जब अबु सलेम को राउंड हाउस की विशाद सीड़िया तैक करके पोर्च की तरफ आती देखा वेलकम वेलकम लूमर प्यारी आखिर तुम भी आमिले संग हमारी मारकेश ने फर्ष पर फैले जैक के खून से बचने की काफी कोशिश की थी मगर बच नहीं सका फिर भी उसने खुद को गिरने से बचा लिया था वरना जिस तरह से उसे उपर से धकेला गया था सिर के बल भी गिर सकता था खुद को संतुलित करने के साथ उपर देखा उसे अबु सलेम के बेटरूम से नीचे टपकाने के बाद विचितर दर्वासा अभी अभी बंध हुआ था अब उसने एक एक नसर विजे विकास और नस्मा पर डाली अपने होंटों पर हर फांसे वाली मुस्कान पैदा की और बोला तुम मैंसे किसी को इतना कमजोर तो नहीं समझता था मैं कितना कमजोर लुमर्मिया कि तुम मैंसे कोई मेरे सफारी में छुपे होने का रहस्य अबु सलेम को बता दे कसम से लुमर्मिया हम मेंसे किसी ने सलेम भईया को इस बारे में कुछ नहीं बताया बताते तो तब जब किसी ने पूछा होता मगर अब तुम बताओ ये गलत फहमी तुमें हो कैसे गई अगर तुम मेंसे किसी ने नहीं बताया तो उन्हें मेरे सफारी में होने का पता कैसे लगा क्या मतलब विकास ने पूछा उन्होंने अचानक जिस confidence के साथ सफारी को घेरा और जितनी तयारी के साथ मुझे सरेंडर करने के लिए कहा उससे जाहिर है उन लोगों को मेरे सफारी में होने की पूरी जानकारी थी हाला थी ऐसे थे कि किसे किस्म का संगर्ष अत्वा विरोत तो मैं कर ही नहीं सकता सरेंडर करने के इलावा कोई चारा नहीं था और फिरोनोंने बगैर मेरी शकल देखे मुझे अलफान से कहकर पुकारा कहा हम जानते हैं मिस्चर अलफान से तुम गाड़ी के अंदर हो हवा में हाथ उठाए बाहर आ जाओ वरना एक ही धमाके में तुम्हारे साथ साथ सफारी के भी परकच्चे उड़ा दिये जाएंगे और तुम शरीफ बच्चे की तरह हाथ उठा कर गाड़ी से बाहर आ गए और क्या कर सकता था गल्ती की विजे ने कहा क्या मतलब? हम दावे के साथ कह सकते हैं सूखी भैर वी दे रहे थे साले तुम्हारी जान इतनी कीमती नहीं है कि उसके फेर में सफारी की बली दे देते और दे भी देते तो तुम्हारे साथ कम से कम एक सफारी तो पहुँच दी अल्लामिया के दरबार में रिकॉर्ड तो तूड़ता ये कि इस दुनिया से कोई अपने साथ कुछ नहीं ले जाता मारकेश ने अल्फांसे वाले अंदास में बुरा सा मू बना कर कहा मौका हो या ना हो मगर तुम्हें हमेशा बक्वास करते रहने के इलावा और कुछ नहीं आता और तुमने हमेशा बक्वास ना करने का ठेका ले रखा है सोचने वाली बात ये है कि वो इतने कन्फर्म कैसे थे कि मैं सफारी में हूँ इसका जवाब भी हम ही दे सकते हैं तो दो ना आकाशवानी हुई होगी उफ तुमसे तो बात करना एवरेस पर चड़ने के बराबर है वो अलफानसे की तरह जल लाया विकास की तरफ पलट कर बोला तुम बताओ विकास क्या तुमसे किसी ने अबु सिलेम को मेरे सफारी में होने के जानकारी दी थी नहीं फिर कैसे पता लगा उसे कुछ कहा नहीं जा सकता इस बार मारकेश कुछ नहीं बोला अलफानसे के चेहरे पर ऐसे भाव उत्पन किये रहा जैसे कुछ सोच रहा हो कुछ देर उसे अवस्ता में रहने के बाद बोला तुम लोग यहां कैसे फस गए और एक बार फिर विजे बेच में टपका अगर तुम यहां फसे हो तो उसमें जैक का योगदान जरूर होगा वही जैक यहां इस अवस्ता में कैसे पड़ा है इसे किस ने और क्यों मार ढाला इसे अबुसलेम के तरफ से हम सब को यहां लाने का इनाम मिला है इनाम जवाब में नजमा ने सब कुछ बता दिया सुनने के बाद कुछ कहने के लिए मारकेश ने मुँख खोला ही था कि कमरे में सरसराहट की आवास गुझी जाहिर है सब की नजरे उसी तरफ उट गई नजरे ही क्यों वो पूरे के पूरे उस दिशा में घूम गई थे छोटे से कमरे की पूरी एक दिवार शट्रिंग वाले दरवासी की तरह एक तरफ फटती चली जा रही थी शुक्र है खुदा का विजे बड़ बड़ा उठा इस काल कोट्री जैसी जगा का गेट नंबर टू तो पता लगा दिवार पूरी तरह हट चुकी थी मगर दिवार की जगा अब कांच नजर आ रहा था दिवार जितना ही बड़ा था वो पूरी तरह पार दर्शी कांच के पार अब उन्हें काफी बड़ा हॉल नजर आ रहा था हॉल में अनेक किस्म की मशीने लगी थी एक तरह शांदार सोफे पड़े हुए थे और सामने की तरफ एक परदा था ठीक मेने थेटर के परदे जैसा उसकी लंबाई करीब दस फुट और चोड़ाई आठ फुट थी बेजान वस्तूओं के इलावा हॉल में और कुछ नहीं था मगर जल्दी ही परदे पर चित्र उभरने लगे और चित्र में नजर आने लगे नुसरत तुगलग वो अगल बगल पड़ी उन्जी पुष्ट वाली दो कुर्सियों पर पसरे पड़े थे पैर अपने सामने पड़ी सेंटर टेबल पर फैला रखे थे हॉंडो पर मुस्कान लिए उनी की तरफ देखते प्रतीत हो रहे थे वो नुसरत भाईया परदे पर तुगलग कहता नसर आया नुसरत की आवाज वो साफ सुन रहे थे हाँ तुगलग बेहन कैसी रही? क्या कैसी रही? देख नहीं रहे बड़े बड़े सूर्मा हमारी कैद में है तो इसमें उतना खुश होने की क्या बात है? इतने लोग तब होते हैं जब घर में भाईया पैदा हुआ हो ये घर में भाईया पैदा होने से भी ज्यादा खुशी की बात है मिया वो जोकर और छटंग की नाक है हिंदुस्तान की जब नाक ही यहाँ कैद होकर रह गई है तो हिंदुस्तान सुंगेगा कैसे और वो, वो अंतराश्टिय केंच हुआ, सुना है, उसे उसकी इच्छा के विरुत कोई कैद नहीं रख सकता, पिछली बार जोकर तक की कैद को धता बता गया गया था, उसे हमने कैद कर लिया है, कोई बड़ी बात ही नहीं हुए ये, क्या रमायन का, विले नहीं, किरदार बोल, रमायन एक पावरफुल किरदार, कुछ लोग उसे हीरो मानते हैं, वो इतना पावरफुल था, कि नो के नो ग्रहों को कैद कर रखा था, अपनी खाट के पाई से बान कर रखा था उन्हें उसने, शुक्र शनिश्चर और राहु तक उन्हीं में थे, तो, तो क्या, बावजुद इसके, अकेले हनुमान उसकी लंका में आग लगा गए, राम ने तो बैखुंटी पहुंचा दिया उसे, बात भेजे में नहीं घुसी, यहां तु कथा क्यूं बाचने लगा, कोशिश कर रहा हूं तुझे समझाने की, ये बताने की, कि इन लोगों को कैद करके इतना इतराने की जरूरत नहीं है, अब भी कोई हनुमान तेरी लंका में आग लगा सकता है, राम बैखुंट पहुंचा सकता है, हमारा जो होगा देखा जाएगा, मगर ये तै है, उससे पहले हमारा मारकेश, इनके प्रधान मंत्री क बैखुंट पहुंचा देगा, खामोश, विकास दहार उठा, मुझे एक भी लव्ज और निकाला, तो जुबान खेंच लूँगा, अकल से पैदल तू है, सच्छी मुच्छी थोड़ी कह रहे हैं, चटन की मिया, तुगलक ने कहा, मजाग कर रहे हैं, मगर तू ठहरा चाकर भी, उनका कुछ नहीं बिगार सकता था, पहली बात, वो कैद में था, दूसरी बात, नुसरत तुगलक उसके सामने नहीं थे, परदे पर केवल उनकी तस्वीरे थी, काफी देर से खामोश विजे ने कहा, प्यारे नुसरत भाईया, और तुगलक बेहना, क्या चाहत मतलब क्या हुआ बेहन? मतलब ये हुआ कि पिछली बार तुमने कसम खाई थी, कि जैसे ही मैं या दिल जला, तुम्हारे सामने पढ़ेंगे, तुम फॉरन से पहले हमें गोली मारतों के, ताकि किसी किस्म की बाजी पलटने का मौका ही ना मिले, फिर कैद क्यों किया हुआ ह हमें, पूरी क्यों नहीं करते अपनी कसम, इस वक्त तुम्हें हमें गोली मारने से कोई नहीं रोक सकता, माकूल, एक दम माकूल बात की है बड़े मिया ने, तुगलक ने नुसरत से कहा, मैंने तुम से कहा ही था, कैदवयत करने की जरूरत नहीं है इन्हें, सीधी सीधी ग गोली मार, खत्म करो किस्सा, ना बास रहेगा, ना बास रही बचेगी, वैसे भी वो बेचारिक खुद गोली खाने के लिए फड़ फड़ा रही है, पता नहीं तुझे ही क्या बीमारी लग गई है, ये बात तो तुम मानता है ना, कि शोहरत का असर जरूर जरूर पढ़त है, बिल्कुल मानता हूँ, वही हुआ है मेरे साथ, तो जानता ही है, पिछले दिनों हम उस पेले चेहरे वाले मरियल से मुरते सिंगी के साथ रहे थे, बच्पन से उसे एक ही मीनिया है, दुनिया जीतनी है, और विजे के जीते जी ही जीतनी है, उसके उसे मीनिया ने इने भी ये मेरे सामने है क्या केवल भुनगे एक एक गोली खाएंगे और चित हो जाएंगे एक बात पता है न तुझे पता है या नहीं ये तो बाद ही में बताऊंगा पहले बात तो पूछ वो मुर्दा साला आज तक केवल अपने मेनिया के कारण ही विश्व समराथ नहीं आणंगी मार दी मेनिया ना होता तो अब तक कई बार विश्व समराथ बन बिगड़ चुका होता कहना क्या चाहता है कहीं वही अहश्र ना हो तेरा ना राम मिले ना रहीम तेरे मन में ये डर इसलिए है क्योंकि तुम मेरी तरह मर्द नहीं है बेहन ठहरा मेरी मुझ में औ इनकी आँखों के सामने इनके प्रधान मंत्री को मारूंगा तो कितना नाम होगा मेरा चल एक बार को इनके जीवित रहते वाली बात तो मेरे समझ में आती है मगर इनकी आँखों के सामने वाली बात बिलकुल पल्ले नहीं पड़ रही प्रधान मंत्री मोहध्य को मारना स् पिर बला तो उनकी हत्या इनकी आंकों के सामने कैसे करेगा क्या देखना चाता है दिखा ये देख कहने के साथ नुसरत तुगलक पर्दे से गायब हो गए अब पर्दे पर स्टेडियम नजर आने लगा था वहां जोर शोर से सभी की तयारियां चल रही थी पर्दे पर स्टे ये है वो स्टेडियम जहां हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री और हमारे मुल्क के राश्रपती संयूक रूप से जन्ता को संबोधित करेंगे ये स्टेडियम उस वक्त भी इन्हें इसी तरह पर्दे पर दिखाया जाएगा जिस वक्त ये भेट से खचा-कच भरा होगा उस वक्त ये सब कुछ अपनी आँखों से देख रहे होंगे या नहीं रहेगा तु धीवट का धीवट ही अब पर्दे पर तुगलक बोलता हुआ नसर आया चोटी सी बात इसको लंबी करके समझाने की क्या सरूरत थी एक सेंटेस में बता देता कि तुने इनके लिए लाइफ बता दे तेरा मारकेश उसे मारे का कैसी ये जो अभी अभी तुने मारकेश को मेरा मारकेश कहा इस पर मुझे सक तैतरास है दुनिया को कभी किसी कीमत पर ये पता नहीं लगेगा कि मारकेश से हमारा कोई मतलब है या हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री की हत्या के पीछी प जो होगा ऐसे ट्रिक से होगा कि हमारे पास मुल्क के तरफ से कोई उंगली नहीं उठा सकेगा उस ट्रिक के बारे में बता सवाल मत कर कान लगा कर वो सुनता रहे जो मैं बता रहा हूँ और बता मैं ये रहा हूँ कि इतना तो तो जानता ही होगा कि मारकेश को सारी दुनिया जानती है ये भी जानती है कि वो उसामा बिन लादेन का दाया बाया है जानता हूँ और मानता भी हूँ दुनिया ये भी जानती है कि उसामा बिन लादेन हमारे राश्रपती से आजकल उतना ही कफा है जितना एक प्रेमी अपनी प्रेमी का को दूसरे की बाहों में देख कर हो भी क्यों नहीं उनकी नजर में वो इसलाम के खिलाफ अमेरिका का साथ चो दे रही हैं। इसलिए मारकेश शमला पाकिस्तानी राश्रपती पर करता नजर आएगा। क्या मतलब? मगर मारे जाएंगे हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री। ऐसा क्या? कहानी ये बनेगी। राश्रपती से खफा उसामा बिन लादेन ने मारकेश को उनकी हत्या करने भेचा। मगर नसीब भारत के प्रधान मंत्री का खराब था। वो बेचारे तो बेयाई में लपेटे आ गई। मारकेश खुद कबूल करेगा। उन्हें मारने का उसका कोई इरादा नहीं था। वो तो दुरगटना वश मारे कई। अच्छा है, तुगलक क्या उठा। प्रेक अच्छी है तुगलक बेहन, मगर… मगर क्या? ये सब होगा कैसे? जब होगा तब देखियो। क्लाइमेक्स पोच कर सारी पिक्चर का मज़ा खराब मत कर। वैसे भी हमारे महमानों को नींद आने लगी है। उन्हें ज्यादा बोर करना ठीक नहीं होगा। चलते हैं। इन शब्दों के बाद वो दोनों पर्दे से गायब हो गई। विजे विकास मार के शड़ नस्मा उनके सामने कुछ नहीं बोल पाई थे। बोलते भी कैसे। अपने सामने वो किसी और को बोलने का मौका ही कहां देते थे। विजे की समझ में अब तक ये बात आकर नहीं दे रही थी। कि वो सब बाते नुसरत तुगलक ने उन्हें क्यों सुनाई। कोई न कोई उदेश्य तो उनका जरूर था। मगर वो उदेश्य क्या था। ये कम से कम फिलहाल विजे की समझ में नहीं आ रहा था। अबु सलेम के जीवन में खुशी के ऐसे अनेक मौके आई थे। मगर जितना खुश आश था उतना पहले कभी नहीं हुआ था। बात थी भी स्वभाविक। आज उसकी प्रशनसा नुसरत तुगलक ने की थी। जिस देश ने उसे पना दे रखी थी उस देश के सबसे बड़े जासूसों ने और प्रशनसा वो करते भी क्यों नहीं उसने काम ही इतना बड़ा किया था। जो लोग सिंगही और जैकसन जैसे विश्व प्रसिद मुश्रिमों के कबजे में कभी नहीं आई। उसने उन्हें कैट कर लिया था। उसने उसे तो यकीन ही नहीं आ रहा था कि ये काम उसी ने किया है। सब कुछ स्वपन सालग रहा था। ये भी कि इस वक्त वो ठीक उस कमरे के ऊपर अपने बैट पर मौचूद हैं जिस कमरे में विजे विकास और अलफांसी जैसी हस्तिया मौचूद हैं। हाथ में जाम था उसके। डेक फूर वॉल्यूम पर बच रहा था। और उसे निकलने वाले संगीत पर जो लड़की कैबरे कर रही थी। वो पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री की नंबर वन हिरोईन थी। हिना। बस यही तो खास शौक था अबू सलेम को लड़कियों को अपने सामने नचाना और लड़कियां भी वो जिनके लाखो करोडो दिवाने हो। शाम होते ही उसने हीना को बुलवा लिया था। हिरोईन इंडियन फिल्म इंडस्ट्री की हो या पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री की भला किसमें हिम्मत थी जो अबू के हुकम को नजर अंदास कर सकती। वो ठीक उसी समय हासिर हो गई थी जिस समय बुलाई गई थी। अबू सलेम ने डेक पर उसी के फिल्म का गाना लगाया और उसने ठीक उसी तरह से थिरकना शुरू कर दिया था। जो असल में छोटा सा बार था। हीना को उसकी गतिविधियों से कोई मतलब ही नहीं था। वो तो बस नाचे जा रही थी। क्योंकि जानती थी। अबू सलेम को नाचने वाली का गाने के बेच में रुख जाना कतई पसंद नहीं है। पूरी तरह मस्त थिरकता सा अबू सलेम अलमारी के नस्दीक पहुंचा। इरादा एक और पैक बनाने का था। मगर अलमारी के खुलते ही चौंक जाना पड़ा। विस्की की बोतलों के पीछे मौजूद ट्रांस्मीटर का बल्ब बार बार स्पाक करता साफ नजर आ रहा था। पलक जपकते ही मस्ती जड़ गई। गड़ी के चौथाई में उसकी समझ में ये बात आ गई। कि नुस्रत तुगलक उससे संपर्ख स्थापित करने की कोशिश कर रहे हैं। ये बात समझ में आते ही वो डेक पर जपता। एक जटके से उसकी पावर कट गई। संगीत पंध होते ही ट्रांस्मीटर से निकल कर कमरे में गुझने वारी पिंग पिंग की आवास साफ सुनाई देने लगी। हिना का जिस्म रुक गया। मुझ से निकला क्या हुआ। मगर अबु सलेम को भला जवाब देने का होश कहा। अगली जंप उसने अलमारी की तरफ लगाई थी। हेड़फोन कानों पर चढ़ाया, माईखात में लिया और ट्रांस्मीटर आउन किया ही था कि दूसरी तरफ से आवाज उपरी। सलेम मिया। नंगे नाच कभी कभी देखने वालों को भी नंगा कर देते हैं। हर एक को चौकस देखना चाते हैं। जबके फिलहाल हमने तुम्हें चौकस नहीं पाया। हमारी जिंदगी के पांच केमते मिनट तुम से संपर्ख स्थापित करने के ना मुराद काम के भेंट चड़ गए। भविश्य में ऐसा कभी नहीं होगा सर। चलो माफ किया, इसलिए माफ किया कि ये तुम्हारी पहली गलती है और आज दिन में तुमने एक बड़ा काम किया है। तुगलक उसे बोलने का मौका दिये बगैर कहता चला किया, तुम्हें खट-खटानी की जहमत इसलिए उठानी पड़ी, क्योंकि हमारा चीफ इसी वक्त तुमारे हेट क्वार्टर पर आना चाहता है। अ, आपका चीफ? यानि पाकिस्तानी सेक्रेट सर्विस के चीफ? कैद खाने में रखना चाहते थे, हमने तुम्हारी तारीफ की, कहा, तुमने उन्हें माकोल सुरक्षा व्यवस्ता में रखा है, ऐसी कोई घटना नहीं हो सकती, जैसी आईएसाई के चीफ की कैद में रखे गए, कैदी ने कर डाली थी, आईएसाई के चीफ के अंजा, अन् जी, उनके अन्जाम से भला कौन वाकिफ नहीं है, पूरा पाकिस्तान जानता है, उन्हें न केवल उनके पद से हटा दिया किया, बलकि आपने उनकी नाग भी काट ली, बिल्कुल दुरुस्त, ऐसी मिसाले तुम जैसे लोगों को हमेशा याद रखनी चाहिए, कहने के बा वो खुद कैदियों की सुरक्षा विवस्ता से रोबरो होने वहाँ आ रहे हैं, यदि उन्हें कोई कमी लगी, तो कैदियों को सेक्रेट सर्विस के खास कैद खाने में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, ममा, मैं पूरी कोशिश करूँगा सर, कि ऐसी नौबत ना आए, तुम उंचा मुकाम पा जाओके, आप यकीन रखे सर, मैं अपने प्रमोशन के इस मौके को गवाओंगा नहीं, वो कब आ रहे हैं, उसके सर्च लाइट के दाएरे में आते ही, अबू सलेम ने नंबर पढ़ा, सब सतर खो जाएं, अबू सलेम के मुझ से निकला, वही हैं, देख अबू सलेम ने लबक कर ड्राइविंग दोर खोला, दोर खोलने के साथ अंदर के लाइट आन हो गई, गाड़ी में केवल एक ही शक्स था, वो जो उसे ड्राइव करके वहां तक लाया था, पके हुए सेब जैसे रंग का शक्स था, वो चोड़ा मस्तक, आँखों पर चश् अच्छे फुट लंबा था वो, काले चमकदार जूतों और काले ही सूट में वो बेहत आकर्शक लग रहा था, आकर्शक अबू सलेम भी कम नहीं था, मगर अपना व्यक्तित्व उसके सामने बहुत बोना लगा, वेलकम सर, वेलकम, केवल इतना कहने में अबू सलेम का हलक स जोग गया, चीफ ने उसकी तरफ हाथ बढ़ाते हुए कहा, उमीद है, नुसरत दुगलक ने फोन कर दिया होगा, जज़, जी, जी हाँ, हड़ बढ़ा कर हाथ मिलाने के साथ, अबू सलेम बड़ी मुश्किल से कह सका, उसने महसूस किया था, चीफ का हाथ उससे भी कहीं ज्यादा मस्बूत है, और तुमने तयारिया भी पूरी कर ली होगी, तयालिया? अबू सलेम बूकला गया, ममा, मैं समझा नहीं सर, आप कैसी तयारियों की बात? उसने अबू सलेम की बात काट कर कहा जैसी तैयारियों की बू तुमारे मूँ में आ रही है जज जी ये शब्द अबू सलेम के मूँ से चीक के शकल में निकला था तुमारे मूँ से मौथ फ्रेशनर की खुश्बू आ रही है मिस्टर सलेम रात के वक्त फ्रश्णर का इस्तिमाल केवल विस्की की दुरगन को दबाने के लिए किया जाता है इस एसास ने अबु सलेम के संपूर्ण जिस्म में संसनाहट से फैला दी कि चेफ ने उसके चोरी पकड़ ली है बॉकलाहट में उसके मुँसे केवल इतना ही निकला कहता चला किया बुरी बात है पीकर बहग जाना अपने काम से अपने ड्यूटी से विमुक हो जाना और मैं देख रहा हूँ अपने ड्यूटी के प्रतितुम पूरी तरह सजग भी हो मुस्तैद भी ऐसा नहीं होता तो तुम्हें विस्की की बद्बू को हमसे चुपाने के लिए माथ फ्रेशनर के इस्तेमाल तक का खोश नहीं होता तुमारे मुँसे आने वाली खुश्बू इस बात का सुबूत है कि तुम पूरी तरह होश में ही नहीं बलकि पूरी तरह चुस दुरुस भी हो जजजजी चीफ के शब्दों ने उसे जबर्दस राहत दी थी मस्तक पर उभर आया पसीना सुखता चला किया था यहां की सुरक्षा विवस्ता तो हमने देख ली आओ अब आगे चले यह यह सर हडबड़ी में कहने के साथ वो उसके अगवानी करता बोला आईए चीफ चारों तरफ निगा दोड़ाता हुआ आगे बढ़ा इंचार्ज दुविदा में फस किया उसने अबु सलेम के साथ यह तैह ही नहीं किया था कि उसे यही रह जाना है या उसके साथ चलना है इस वक्त अपने विवेक का इस्तिमाल करने के इलावा उसके पास कोई चारा नहीं था सो उसका इस्तिमाल करके उनके साथ ही आगे बढ़ किया तुम यहीं रहो एका एक चीफ ने ठिटक कर कहा जजजजी इनचार जहां का तहां चिपक कर रह किया चीफ ने अबू सलेम से कहा क्या तुमने इससे यही पहरा देने के लिए नहीं कहा था कग कहा था सर इसकी ड्यूटी यहीं रहती है फिर अपनी ड्यूटी छोड़कर यह हमारे साथ क्यों चल दिया अबू सलेम को जवाब नहीं सूच रहा था जबकि इनचार्श ने जल्दी से कहा ससर मैंने सोचा शायद आपको यही अच्छा लगे कोई भी आए तुम्हें अपनी ड्यूटी पर मुस्तैद रहना है यह परवा नहीं करनी जी मुस्तैद नहीं रहेगा तो दूसरों को मुस्तैद क्या रखेगा ज जी चलो मिस्टर सलेम कहने के साथ वो आके बढ़ गया अबू सलेम ने राहत की सांस ली इनचार्श ने बात संभाल ली थी हकीकत यह थी कि उसकी ड्यूटी गेट पर नहीं रहती थी उसका काम था सारी इमारत में घूमते रहकर समूची सुरक्षा विवस्ता की दुरुस्तगी चेक करते रहना मगर उसने ये भाब कर कि चीफ क्या चाहता है उसका पसंदीदा जवाब दे दिया था अर्थात चीफ दौरा सुरक्षा विवस्ता की एक कमी चीफ दौरा पकड़ी जाने से बाल-बाल बची थी सर्च लाइटों के जरिये राउंड हाउस के समूचे लॉन को रोशन रखा गया था हर तरफ का निरिक्षन करता चीफ धनुशा का ड्राइवे पर आगे बढ़ता रहा उसके साथ साथ चल रहे अबू सलेम ने कहा जैसा लॉन आप इस तरफ देख रहे हैं वैसा ही लॉन इमारत के चारों तरफ है जिस तरह यहाँ चप्पे चप्पे पर गार्ट्स तैनात है उसी तरह हर तरफ है लॉन में तैनात कौल गार्ट्स की संख्या कितनी है चीफ ने पूछा अबू सलेम को संख्या ठीक से पता नहीं थी मगर जवाब पूरे कॉन्फिडेंस के साथ दिया 105 गुड अपनी हाजिर जवाबी पर खुद ही मुगदसा होता अबू सलेम बोला आप देख रहे हैं बिल्डिंग किसी गिलास की तरह गोल है दिवारे सपार्ट उचाई 120 फूट रेन वाटर पाई पादी सब दिवारों के अंदर लगाए गए हैं यानि किसी भी तरह दिवार पर नहीं चड़ा चा सकता बिल्डिंग की आप अनेक खिड़कियां देख रहे हैं हर खिड़की पर 24 गंटे सर्शस्र गार्ट तैनाथ रहता है आप समझ सकते हैं टॉप फ्लोर पर तैनाथ गार्ट्स इमारत के चारों तरफ दोर दोर तक देख सकते हैं इतनी बड़ी इमारत का दर्वाजा केवल एक ही है वो जिसकी तरफ इस वक्त हम बढ़ रहे हैं अर्थार कोई भी शक्स उस दर्वाजे से गुजरे बगेर इमारत में दाखिल नहीं हो सकता दर्वाजे पर मेटल डिटेक्टर्स लगे हुए हैं दर्वाजे से गुजरने वाली किसी भी शक्स एपास अगर कोई अवैद हत्यार है तो मेटल डिटेक्टर्स फॉरण उसकी सूशना कंट्रोल रूम को दे देंगी कंट्रोल रूम में तैनाद गार्ड्स तुरंट सक्रिये हो जाएंगे इमारत के पीछे की तरफ क्या है दूर दूर तक वैसा ही खुला मैदान है जैसा सामने की तरफ है पूरे आत्म विश्वास के साथ जवाब देता अबु सलेम चीफ को साथ लिए आगे बढ़ता रहा चीफ ने हाला की तारीफ तो नहीं की परंतो अबु सलेम ने उसकी भाव भंकीमा से अनुमान लगा लिया था कि वो इमारत के अंदर की सुरक्षा विवस्ता से पूरी तरह संतुष्ट है लिफ्ट के जरीए नीचे जाते वक्त उसने बताया राउन हाउस की बेस मन्जिल वो है जो बाहर से नजर आती है मगर पांच मन्जिल जमीन के अंदर है जो बाहर से नजर नहीं आती अर्थात असल में इमारत 25 मन्जिल है जबकि बाहर से नजर आने वाले को केवल बेस मन्जिली लगती है और इस वक्त हम इमारत के सेकंड फ्लोर पर है लिफ्ट के रुखते ही चीफ ने कहा जी अबू सलेम ने लिफ्ट का दरवाजा खोलने के लिए स्विच दबाते हुए कहा इसके नीचे दो फ्लोर है फर्स फ्लोर और ग्राउंड फ्लोर अच्छा इंतिजाम है गैलेरी में मौझूद गार्ट के बेच से गुजरते चीफ ने कहा अबू सलेम उसे विभेन गैलेरियों से गुजारने के बाद कंट्रोल रोम में ले गया वहां अनेक टीवी स्क्रेंस के सामने बैठे गार्ट की तरफ इशारा करके बोला इन स्क्रेंस के जरिये 24 गंटे इमारत के भीतरी हिस्से के चपे चपे को देखा जाता रहता है कहीं भी किसे भी स्थान पर होने वाली कोई भी गतिवी थी यहां मौजूद लोगों की आंकों से नहीं चुप सकती तुम्हारे बेडरूम को कौन से स्क्रेंड पर देखा जा सकता है स, सॉरी अबु सलेम को एक बार फिर हट बड़ा जाना पड़ा उसे नहीं देखा जा सकता चीफ के गुलाबी होंट पर मुस्कान उभर आई बोला अभी तो तुमने कहा था यहां से इमारत के सर, ऐसा मैंने अपनी प्राइव़सी बनाए रखने के लिए कहा किया है ऐसे ही उमेद थी हमें कि तुमने अपनी प्राइवसी बनाए रखने के लिए जरूर कुछ न कुछ किया होगा इसलिए कहीं और के बारे में न पोच कर केवल तुमारे बेडरूम के बारे में पूछा ये बात जरूरी भी है पर स्वभाविक भी इसमें कोई बुराई नहीं है कम से कम अपनी प्राइवेसी तो आदमी को बना कर रखने ही पड़ती है काफी कोशिश के बावजूद अबु सलिम समझ नहीं सका कि वो सब चीफ ने व्यंगे से कहा है या उसके दिल में भी वही बात है जो जुबान कह रही है इसलिए चुप ही रहा खेर चीफ बोला क्या मैं कैदियों को देख सकता हूँ इधर आईए कहने के साथ अबु सलिम उसे कंट्रोल रोम के बाई कोने में रखी स्क्रेन के नस्दीक ले आया उस स्क्रेन के सामने एक नहीं बलकि पूरी तरह मुस्तैद नजर आ रहे दो गाट बैठे थे चीफ ने स्क्रेन पर नजर डाली विजे, अलफानसे, विकास और नस्मा एक दूसरे से काफी अलग-अलग दिवारों के नस्दीक सोई पड़े थे बीच में पड़ी थी जैप की लाश उसके चारों तरफ खोन बिकरा हुआ था यहां से हर पर उनकी एक हे खरकत देखी जाती रहती है अबुसलेम ने कहा होंटो पर मुस्कार लिये चीफ बोला कितने आराम से सो रहे हैं चंद कोशिशें की थी उन्होंने जैसे कांच की दिवार को तोड़ने का प्रत्न किया था चत में मौजूद उस रास्ते को कोलने का प्रयास किया था जिसके जरीए उन्हें वहां पहुँचाया किया था मगर वो रास्ता कहां खुलता है मेरे बेटरूम में उसके फर्ष ही से वो सीधे इस कमरे में पहुँची है गुड जब ये बात उन लोगों की समझ में आ गई कि सारी कोशिश व्यर्थ है तो ठक खार कर लेट गए और करते भी क्या बेचारी खेर क्या यहां उनकी आवाजे सुनने का भी कोई प्रबंद है सौरी सर ऐसा इंतिजाम नहीं किया किया है अपने जहन के कम्प्यूटर में नोट करो कमी नमबर वन उनकी आवाजे सुनने का प्रबंद भी करो उस प्रबंद की भनक उन्हें नहीं लगनी चाहिए इससे ये भी पता लगता रहेगा कि वो क्या सोच रहे है जी कहते वक्त मारे खुशी के अबू सलेम मन ही मन बलियों उचल रहा था कारण चीफ ने कमी जरूर पकड़ी थी मगर उसे पकड़ कर जो उसने कहा था उससे जग जाहिर था वो कैदियों को यही रखने के पक्ष में है अर्थात सुरक्षा प्रबंदों से संतोष्ट है अब अबू सलेम को अपनी तरक्की ही तरक्की नजर आ रही थी हम उनसे बाते करना चाहते हैं चीफ ने इच्चा व्यक की जरूर मेरे साथ आईए कहता हुआ अबू सलेम उसे कंट्रोल रूम से जुड़े एक कन्य कमरे में ले गया वहां मौजूद उन्ची पुष्ट वाली दो चियर्स और उनके सामने पड़ी सेंटर टेबल की तरफ इशारा करता बोला आप उनमें से किसी चियर पर बैठ चाहिए मैं कैमरा आउन कर देता हूँ इससे वो ना केवल कमरे की कांश की दिवार के पार हॉल में लगे परदे पर आपको देख सकेंगे बल्कि आपकी आवाज भी सुन सकेंगे ठीक उसी तरह आप भी उनकी आवाजे सुन सकेंगे नुसरत और तगलक सहब भी उन से इसे तरह बात करके गई है नहीं मैं उनसे रूब रूबात करनी चाहता हूँ ओके मैं आपको उस हॉल में लिए चलता हूँ जहां परदा लगा है फिर हॉल के सुरक्षा विवस्ता में देख चुका हूँ काफी पुकता है वो नहीं निकल सकते अब उस कोठी के गेट नमबर वन यानि जिसके जर्ये उन्हें वहां पहुंचाया गया उसको चेक करना बाकी है तुमने अभी अभी बताया वो तुम्हारा बेडरूम है वहां चले क्या वह वहां केवल दो अक्षरों का वो शब्द जब अबु सलेम के मुझे निकला तो दोनों अक्षर अलग-अलग होकर तीतर बीतर नसर आए मस्तक पर पसीना उभर आया था रोकने की लाग चेश्टाउं के बावचूत वो अपने चेहरे पर उभरने वाली हवाईयों को नहीं रोक पाया था चीफ ने उसे ध्यान से देखते हुए पूछा अनि प्रॉब्लम? न, नो, नो सर, नो प्रॉब्लम प्रॉब्लम है तो कुछ तुमारे चेहरे पर साफ नसर आ रही है चीफ ने कहा एसी चल रहा है यहाँ अच्छी कासी ठंड है मगर तुमारे मस्तक पर अचानक पसीना जिल मिला उठा है वो सुर्खी वो रौनक भी अचानक गायब हो गई है जो कुछ देर पहले तुमारे चेहरे की आभा थी अबुसलेम की आँखों के सामने हिना का नंगा जिस्म तैर रहा था उसने कहा ऐसी कोई बात नहीं है सर बात केवल यह है कि पहली बात जिस कमरे में ये लोग कैथ हैं उस कमरे की तरफ से मेरे बेटरूम की तरफ खुलने वाले दरवाजे को खोलने का कोई प्रबंध ही नहीं है मैं आपको बता ही चुका हूँ वो कोशिश करके हार मान चुके हैं उस दरवाजे को केवल मेरे बेटरूम की तरफ से खोला जा सकता है यदि इस असंभव बात को संभव मान भी ले कि वो यहां से किसी तरह मेरे बेटरूम में पहन सकते हैं तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ वो मेरे बेडरूम से बाहर नहीं निकल सकेंगे दावी की वज़ा क्या है? ये रिमोट उसने चीफ को कन्वेंस करने के लिए जेब से रिमोट निकाल कर दिखाया मेरे बेडरूम से बाहर निकलने वाला एक मात्र दर्वासा एक रिमोट के कंट्रोल से खुलता है यानि इसी से लॉक होता है और इसी से खुलता है ये हमेशा मेरी जेब में रहता है और यदि किसी भी तरफ से उसके साथ किसी ने जबरदस्ती करने की कोशिश की तो सारे राउन हाउस में खत्रे का साइरन बच उठे का अपनी आँखे अबू सलेम के चेहरे पर गड़ाई रख कर चीफ ने कहा अगर वो सब सच है जो तुमने बताया तो इंतिजाम तो वाके पुखता है मगर… मगर क्या सर? तुमारी हर बात का मतलब केवल एक ही है ये कि मैं तुमारी बातों से ही संतुष्ट हो जाऊं बेडरूम में जाने की बात ना करूं जी? जी ऐसी तो बात नहीं है कोई तो चलो, मैं उसके फर्ष में बने मोकले को खोल कर उनसे बाते करना चाहता हूं कहने के बात चीफ एक पल के लिए भी वहां रुका नहीं था बलकि तेज कदमों के साथ दर्वासे की तरफ बढ़ किया हड़ बढ़ाई हुए अबु सलेम को उसके पीछे लपकना पड़ा अब पसीना उसके चेहरे ही पर नहीं बलकि सारे जिस्म पर भरबरा उठा था उसके चिप चिपाहट वो साफ महसूस कर रहा था लग रहा था जैसे नसों में दोड़ता उसका अपना खून नन्नी नन्नी चेंटियों में तबदिल हो गया है और वो चेंटियां उसे काट रही है आँखों के समक्ष रह रहकर अंधेरा चा रहा था ये विचार उसके होश उड़ाई हुए था कि हिना को देख कर चीफ पर क्या प्रतिक्रिया होगी गनीमत थी तो केवल ये कि वो अपनी कामती टांगों पर चल पा रहा था गर्श खाकर गिर नहीं पड़ा था खून के सप्लाई बंध हो गई चीफ ने कहा मुझे रास्ता मालूम नहीं है इसलिए तुम आगे चलो चीफ का हुकम था हुकम पाकिस्तानी सेक्रेट सर्विस के चीफ का था इसलिए उसे वैसा ही करना पड़ा जबकि उसे लग रहा था अपने टांगों पर वो ज्यादा तेर तक नहीं चल सकेगा और तब जब ये बात उसकी समझ में आ गई कि अब वो चाहिद जितने जतन कर ले चीफ उसके बेटरूम में जाकर ही माने का तो उसने अपने बिक्रे हुए खौसले को समेटा सोचा अब दुनिया की कोई ताकत जिफ को हकीकत से रूबरू होने से नहीं रोक सकती सो जो कुछ देर बाद उसे अपनी आँखों से देखना है वो बता ही दिया जाए तो बेहतर है बात बताने से थोड़ी हलकी तो हो ही जाएगी ऐसा सोच कर वो अपने बेडरूम के बंद दर्वासे के बाहर ठिटका बोला मैं कुछ कहना चाता हूँ सर बोलो आपने ठीक समझा था मुझे आपके इस कमरे में पहुँचने पर प्राब्लम होगी कैसी प्राब्लम? मुझे लड़कियों का शौख है और आज तो मैं वैसे भी ज्यादा ही खुश था इसलिए शाम होते ही उसे बुला लिया जिस वक्त तुगलक साहब का मैसेश मिला उस वक्त मैं अपने बेडरूम में उसी के साथ था और इस वक्त भी वो अंदर है क्या? जी अब रिमोट का इस्तिमाल करने के इलावा अबू सलेम के पास कोई चारा नहीं था ये तो अबू सलेम को लग गया कि चीफ फुखड चुका है मगर उसके लेचे से ये अनुमान वो अब भी नहीं लगा पा रहा था कि लड़की को कमरे में बुलाने को वो कितना गैर वाजिब माने का एक उमीद थी जिस तरह उसने उसके शराब पीने को हलका लिया था उसी तरह लड़की की मौजूदगी को भी हलका ले सकता था दर्वाजा खुला ही था कि अंदर से हिना ने दौर कर दर्वाजे की तरफ आते हुए कहना चाहा सलेम डार्लिंग तो मुझे यहां यूँ अकेली चोड़कर बस इतना ही कह सकी वो आगे के शब्द खुद उसी के हलक में घुटकर रह गई ऐसा अबु सलेम के साथ एक अचनभी को देखकर हुआ था इसलिए हुआ था क्योंकि वो अभी तक आदमजात नंगी थी मुझ खुला का खुला रह गया कुछ सूजा ही नहीं उसे यूँ खड़ी रह गई जैसे अचानक शेर के सामने पढ़ने पर हिरने खड़ी रह गई ना उसे अपना तन धकने का खोश था ना मुझ से कोई आवास निकल सकी अबु सलेम को ही चीकना पड़ा तू अभी तक किसी पोजिशन में है कमीनी कपड़े पहन और वो चेहरा ढाम कर वापिस भागी फर्श पर बिक्रे अपने कपड़े उठा कर बातरों में समा गई जलालत और गुस्से की ज्यादती के कारण अबु सलेम का चेहरा भबक रहा था चीफ ने कहा ये तो हिना है पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री के हेरोई नमबर वन जह जी बात समझ में आ गई शौंक को भी टॉपर पर जाकर पूरा करते हो सलेम चुप ही रहा बोलता भी तो क्या बोलता कुछ सूजा ही नहीं कुछ तेर बाद हीना कपड़े पहन कर बातरूम से बाहर आ गई गर्दन जुकाए हुए थी वो उनसे नजरे नहीं मिला पर रही थी सलेम के हलक से गुराहट से निकली जा यहां से मेरे आदमी तुझे बाहर छोड़ देंगे हीना दोड़ती हुई कमरे से बाहर चली गई अबू सलेम ने रिमोट के इस्तिमाज से दर्वासा वापिस बंद करते हुए कहा यहां कोई भी आई सर मगर उसकी हैसियत बाजारू लड़की से ज्यादा नहीं होती फर्श में मौजूद दर्वासा खुलो चीफ ने उसकी बात पर ध्यान दिये बगैर हुकम दिया अबू सलेम ने आगे बढ़कर इसी का स्विच चान कर दिया दोनों पत्थर के वाड़ों की तरह नीचे की तरफ जूल गए चीफ मोकले के नजदीक पहुँचा नीचे जहांका चारों जियों के त्यों सोई पड़े थे कुछ देर तक उन्हें देखता रहने के बाद चीफ घुमा बोला बंद कर दो अबू सलेम ने एसी का स्विच आफ कर दिया मोकला बंद होते ही चीफ ने कहा चारों को मेरी मरसेडिस में पहुचाने का इंतिजाम करो ज़ जी अबू सलेम के हलक से चीक से निकल गई तुम्हारी सुरक्षा विवस्ता से मुझे कोई खास शिकायत नहीं है चीफ बहुत ही शांत स्वर में कहता चला जा रहा था बलकि कहना चाहिए गोमने के बाद मुझे पूरा यकीन हो गया कि ये लोग चाहे जितनी कोशिश करते यहां से फरार नहीं हो सकते थे मगर लड़की कहकर वो खुद ही रुका चहल कदमे से करता बोला ये शौक कितना घातक है मिस्टर सलिम कि दुनिया के बड़े बड़े सूर्मा अगर मात खाए तो बस यहीं खाए ममा मैं इस शौक को छोड़ दूगा सर भर माने की कोशिश मत करो मुझे ये वो शौक है जो आदमी के बच्चे को अगर एक बार लग चाए तो खुद उसके चाहने के बावजूद नहीं चूड़ता ठीक वैसे ही जैसे मासाहारी शेर शाकाहारी नहीं हो सकता मैं आपसे कोई बहस नहीं करना चाहता सर आपकी बात बड़ी करता हूँ मगर ये वादा जरूर कर सकता हूँ कि जब तक ये लोग मेरी कैट में है तब तक कोई राउंड हाऊस का लोहे वाला घेट पाट करके अंदर नहीं आ सकता ऐसा कोई वादा करने की तुमें जरूरत ही नहीं है किके क्यों सर क्योंकि मैं इन्हें सीक्रेट सर्विस के हेड क्वाटर में ले जाने का फैसला कर चुका हूँ सर, सर मिस्टर सलीम चीफ ने उसे कुछ भी कहने का मौका दिये बगैर बहुती पैने लेचे में कहा सीक्रेट सर्विस का चीफ एक बार जो फैसला ले लेता है वो बदला नहीं करता फैसले को बदलवाने की कोशिश के तहट तुम जो भी कहोगे मेरा वक्त जाया करना माना जाएगा और तुम्हारी जानकारी के लिए बता तू यहां लड़की लाना शायद उतना बड़ा जुर्म नहीं जितना मेरा टाइम जाया करना है उस जोन की सजा से बचना चाहते हो तो जो कह रहा हूँ उसका पालन करने के इलावा ना और कुछ करो न कहो मैंने कहा है इन्हे मेरे मर्सेडिस में भिजवाने का प्रबंद करो सर क्या आप इन्हें यहां से अकेले ले जाएंगे ये पूशने के इलावा अबु सलेम और कुछ कहने का साहसी नहीं जुटा सका बेहोश लोग चाहे जितने हो किसी का कुछ नहीं बिगाड सकते यह यानी मर्सेडिस में पहुँचाने से पहले इन्हें किसी भी तरह बेहोश करना होगा विकास को लगा उसकी चेतना लोट रही है उसी समय चपाक से उसके चेरे पर धेर सारा पानी आकर गिरा मस्तिश्क कुछ और सक्रिये हुआ बेहोश होने से पूर्व का द्रिश्य दिमाग के परदे पर उभरने लगा वो सब अबुसलेम की कैद में थे कोई सो रहा था कोई उंग रहा था अचानक सभी ने बेचैनी सी महसूस की खुद उसे सांस लेने में कठिनाई सी हो रही थी उचल कर खड़ा हो गया था वो देखा कमरे में अजीब सी दुरगंध वाला सफेद धुआ भरा हुआ था और उस धुए के बीच छट पटाने वाला वो अकेला नहीं था विजे का तो वाक्य भी अभी उसके कानों में पड़ा था पता नहीं इन नमूनों के पैदा होने से पहले कितने हरामी मरे थे साले अराम से सोने भी नहीं दे रहे जवाब में अलफानसे की आवाज गुंजी थी वो हमें बेहोश करने की कोशिश कर रहे है कुछ कहने के लिए मुव विकास ने भी खोला था मगर काम्याब नहीं हो सका उस से पहले ही आँखों के सामने अंधेरा चाने लगा था और फिर उसने खुद को धम से कमरे के फर्श पर गिरता महसूस किया और फिर उसके बाद क्या हुआ वो खुद नहीं जानता तब के बाद अभी उसकी चेतना लाट रही थी महसूस किया उसकी पुतलियां काम प्रही है इच्छा शक्ती का प्रियोग करके आँखे खोली सामने हैरी को देखते ही उस सोफे से उचल कर खड़ा हो गया जिस पर अब तक बैठा था हैरी के हाथ में प्लास्ची की एक बाल्टी थी वो बाल्टी जिसमें बरा पानी उसने विकास के जिसम पर खास तोर पर चहरे पर डाला था सामने खड़ा लड़का बहुत थी मोहक अंदास में मुस्कुरा रहा था विकास के मुझ से निकला ततत तू यहाँ येस हैरी ने बाल्टी एक तरफ फैंक दी मैं यहाँ विकास ने चारों तरफ देखा काफी बड़ा कमरा था वो विजे अलफान से और नस्मा अलग-अलग सोफों पर लेटे हुए थे विकास समझ किया वो अभी तक बेहोश है केवल उसी को होश आया है और ऐसा इसलिए हुआ है क्योंकि हैरी ने पानी केवल उसके जिस्म पर डाला था सारी सिच्वेशन देखने के बाद विकास ने हैरी से अगला सवाल किया क्या हम पाकिस्तान में हैं यखीनन म, मगर तू यहाँ कैसे पहुँच किया क्यों? विजे अंकल के साथ साथ क्या तूने भी यह सोचा था कि हैरी को अगर तुम धोका देकर आर्मी होस्पिटल में छोड़ आओके तो वो पूरी जिंदगी उसी बैट से बंधा रहेगा तू जखमी था यार मुझे दुख है हैरी ने कहा दुख इस बात का नहीं है कि विजे अंकल मुझे वहाँ छोड़ आए मुझसे बड़े होने के नाते शायद उने मेरे हित में यही लगा मगर तूने दुख मुझे इस बात का है विकास कि तूने भी मुझे उन्हें के अंदास में सोचा तो क्यों छोड़ कर आया मुझे वहाँ क्या तूने ही जानता था कि गोलियों के वो जख्म मेरे लिए कुछ भी नहीं थे उसके नाराज़की पर विकास मुस्कुरा उठा बोला रुका तो तो फिर भी नहीं क्या तूने ये सोचा था कि मैं वहाँ बंदा पड़ा रहूंगा नहीं ऐसा नहीं सोचा था मैंने विकास की समझ में सारी सिच्वेशन आ चुकी थी इसलिए कहता चला किया मगर ऐसा भी नहीं सोचा था कि तुम इतनी जल्दी हमें नुसरत तुगलक की कैट से निकाल लाओगे कैसे कर सके ये चमतकार मैं वो बारी मददकार हूँ जिसकी डिमांड विजे अंकल ने ट्रांस्मीटर पर अपने भाई अजे से की थी ओ उस वक्त अजे अंकल आर्मी होस्पिटल में मेरे पास ही थे मुझे लगा अगर मैं इस वक्त चुक गया तो हमेशा चूका ही रहूँगा सो अजे अंकल पर हमला किया और उनका लॉकेट लेकर फरार हो गया भारत से पाकिस्तान आने के इतने रास्ते हैं कि मुझ जैसे आत्मी को बॉर्डर क्रॉस करने में कोई खास दिकत नहीं आई विजे अंकल बता ही चुके थे कि तुम सब लोहौर स्थित राउंड हाउस नामक इमारत में कैत हो मैंने अपने हिसाब से राउंड के बारे में जानकारियां जुटाई दिन के समय उसके आसपास भटक कर बोगॉलिक स्थिती का भी अध्यायन किया नतीजा एक ही निकला धूम धड़ाके का प्रदर्शन करके तुम लोगों को वहां से नहीं निकाला जा सकता तब में एक सीक्रिट सर्विस के चीफ का वहां पहुँचने का सवाल ही नहीं उड़ता है तुम दुश्मन के जाल में फस गए मिस्टर कुडम गज अपने हाथों से उन चार कैदियों को दुश्मन के हवाले कर दिया जिनके मैदान में पहुँच जाने का मतलब है हमारे सारे मनसूब़ पर पानी फिर जाना हमारा तो मिशन ही मटिया मेट कर दिया तुमने नहीं सलेम मिया ये गलती माफी के योग्य नहीं है वैसे उस काली मरसेडिस का नंबर किया था बस कुछ देर इंतजार करो कहने के बाद उसके जवाब का इंतजार किये बगैर दूसरे तरफ से संबंद विच्छेद कर दिया किया सिर पर हेड़ फोन रखे हाथ में माइक लिए अबुसलेम जहां का तहां खड़ा रह किया अब उसके कानों में बलकि जहन तक में केवल और केवल साइं साइं की आवास गुंच रही थी इसके इलावा उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि पिछली रात वो धोका खा चुका है और उसकी सजा देने के लिए नुसरत तुगलक यहां आ रही है क्या सजा देंगे वो से उनके द्वारा आईसाई के चीफ को दे गई सजा याद आ गई आईसाई के चीफ से वो मिला तो नहीं था मगर सुना था नुसरत तुगलक ने उसकी नाक काट ली ओफ क्या वो उसके साथ भी वैसा ही कुछ करेंगे उससे उसके अपने जहन ने कहा शायद उससे ज्यादा बल की पक्के तोर पर उससे कई गुना ज्यादा तुगलक ने तो खुद ही कहा मेरा अपराद ISI के चीफ से कहीं ज्यादा बड़ा है अबु सलेम के संपूर्ण जिस्म में जुर जुरी दाड़ गई माइक और हैटफोन अलमारी में पटका ट्रांस्मिटर आफ किया कामता हाथ जेब में डाला सिगरेट का पैकेट और लाइटर निकाला सिगरेट सुलगाते वक्त वो जुडी के मरीज की मानिंद काप रहा था चेहरा पीला पड़ चुका था आँखों में विनानियों ने डेरा डाल दिया अपनी दुरगती उसे साफ साफ नजर आ रही थी नुसरत तुगलत ने अगर वैसा ही कुछ कर दिया विभत्स चेहरा दिखाई का जिनके बीच आश तक शान से जिया है किस काम की वो जिन्दगी ऐसी जिन्दगी से तो मौत भली मर ही जाना चाहिए उसे सिगरेट फैंकर अबु सलीम मेज की दरास की तरफ बढ़ा दरास खोली उसमें मौजूद रिवॉल्वर उठाया तभी नजर एक डाइरी पर पड़ी पैन भी उसके बगल में ही पड़ा था दूसरे हाथ से उसने उन्हें भी उठा लिया था अब उसके चेहरे पर खौफ के नहीं बलकि अजीब किस्म के दृटता के भाफ थे उसने डाइरी उठा कर खोली पैन से एक कोरे कागस पर लिखा Mercedes नंबर PYQ 7280 है अपनी जिन्दगी की पारी मैंने शान से खेली है और आउट भी शान से ही हो रहा हूँ बस इतना लिखकर डाइरी उसने दरास के टॉप पर रख दी जूते उतारे बैट पर चड़ा और गदेदार विस्तर पर आराम से लेट गया सिर्थ तक्ये पर था आँखे कमरे के लेटर पर दाए हाथ में मौझूत रिवॉल्वर की नाल उसने कंड़ पड़ी पर रखी धाए साउंड प्रोफ कमरे में वो आवास घुटकर रह गई मारके शियर फुस्फुसा कर कहे गई ये शब जैसे ही विकास के कानों में पड़े उसके कदम जहां के तहां जाम होकर रह गई जिस्म का रोया रोया खड़ा हो गया था जपटकर उसने कान बात्रूम के की होल में सटा दिया आवास वहीं से आई थी और वो आवास एक बार फिर आई हैरी ने किया है ये काम सीक्रेट सर्विस का चीफ बनकर वही वहां पांचा था इस वक्त तुम लोग कहा हो इस बार दूसरी तरफ से बहुत महीन सी आवास भी विकास के कानों से टकराई लाहॉर सिटी से दस किलो मीटर बाहर पूर्व की तरफ ये एक फार्म हाउस है जिस वक्त ये सब बताया जा रहा था उस वक्त विकास ने अपने कान की जगा आंख की होल से सटा दी ये देखकर विकास रोमांची थो उठा कि वो अलफान से था जो अंगोठी रूपी ट्रांस्मीटर पर कह रहा था हैरी के मताबिक ये फार्म हाउस फशले 20 साल से लाहॉर में रह रहे C.I.A. के एज़न का है इन लोगों का प्लैन क्या है विकास ने साफ देखा बारी का आवास अंगोठी से निकल रही थी आगे की योजना पर अभी कोई कास डिसकर्शन नहीं हुआ है अलफान से के मुँ से विकास साफ साफ दूसरी आवास निकलते देख रहा था मगर आप चिंता न करें ये लोग जो भी रणनिती बनाएंगे उसका तोड में पैदा कर लूँगा मारकिश ना पहले कभी ना काम्याब हुआ है ना आगे होगा हिंदुस्तानी प्रदान मंत्री को जिस तरह मारा जाना है उसी तरह मारा जाएगा हमें तुम पर पूरा यकीन है मगर समय समय पर हमें भी रिपोर्ट देते रहना आवास की टोन से विकास समझ किया कि दूसरी तरफ नुसरत है आप फिक्र न करें मैं अपना काम बखू भी निप्टाऊंगा ओके दूसरी तरफ से कहा किया बेस्च ओफ लग थैंक यू कहने के साथ अलफान से ने संबन्द विच्चेत कर दिया उस वक्त वो अंगोठी के नक को दुरुस कर रहा था जब विकास ने आँख अटा कर खुद को बहुत तेजी से सीधा किया मारे गुसे के इस वक्त उसका बुरा हाल था जिस्म का रोया रोया तना हुआ चेहरा चेहरा नहीं लोहार की भटी नसर आ रहा था जहन में मानो आग लगी हुई थी उसी समय बातरूम के अंदर चिटकनी गिरने की आवास उबरी दर्वाजा खुला अलफान से ने बाहर कदम रखा और विकास पर नजर पढ़ते ही जैसे उस पर बिजली गिर पड़ी जैसे मारकेश शियर सुनकर विकास जहां का तहां खड़ा रह किया था वैसे ही विकास को सामने देखकर वो जमीन पर चिपका रह किया दोनों की आँखे एक दोसरे की आँखों में गड़ी जा रही थी अभी तक दोनों में से किसी ने एक दोसरे से एक भी लफ्स नहीं कहा था परंतो विकास की अवस्था देखकर मारकेश के जहन में बहुत तेजी से ये खयाल कौन था विकास सब को जान चुका है फिर भी शायद एक चांस लेने के लिए उसने अलफांसे की आवास में पूछा क्या बात है विकास तुम कमीने विकास उसका वाक्य पूरा होने से पहले ही दान्त भींच कर गुर्राता हुआ उस पर जपट पड़ा मारकेश को शायद उससे इतने फुर्तिले आक्शन की उमीद नहीं थी इसलिए बच नहीं सका विकास का फौलादी घुसा उसके चेहरे पर पड़ा था एक चीक के साथ वो गैलरी के फर्ष पर जा कि रा विकास उसके उठने और खुद पर किये जाने वाले हमले का जवाब देने के लिए पूरी तरह तयार था मगर मारकेश ने जो हरकत की उसकी उसे बिलकुल उमेद नहीं थी इसलिए पल भर के लिए वो बौकला कर रह किया फर्ष से उड़ते ही मारकेश ने विकास की विप्रेद दिशा में जंप लगाई फिर दोड़ता चला किया ये समझ में आते ही विकास ने जेब से रिवालवर निकाल लिया कि वो टक्रानी की जगा भागने की कोशिश कर रहा है भागते हुए मारकेश पर रिवालवर तान कर वो चीखा रुख जाओ वन्हें मैं गोली मार दूँगा मगर मारकेश ने रुखने की कोई कोशिश नहीं की उस वक्त वो गैलरी से फार्म हाउस के फ्रंट लॉन में खुलने वाली खिड़की से बाहर जम्प लगा रहा था जब विकास ने ट्रिगर दबा दिया धाए गोली चलने की आवास दूर दूर तक गूँच गई गोली की आवास सुनते ही फार्म हाउस के लॉन के धूप सनान कर रहे विजे हैरी और नस्मा उचल पड़े वो गास पर प्लासची की एक गोल टेबल डाले उसके तेन तरफ पड़ी कुरसियों पर बैठे थे अभी ठीक से कुछ समझ भी नहीं पाई थे कि इमारत की तरफ से दौड़ता हाफ था अलफान से आता नसर आया वो लंगडा रहा था दाई टांग की पिंडली से बैता खून किसी की नसरों से चुप नहीं सका ममा मुझे बचा लो मुझे बचा लो जख जख ये चीक के साथ वो लोहे वाले गेट की तरफ भागा विजे ने पूछा पर हुआ क्या लूमर ये क्राइमर अंकल नहीं गुरू मारकेश है मारकेश चीकता हुआ विकास सामने आया उसी समय मारकेश ने पलटकर विकास पर गुली चलाई विकास ने चलावे की तरफ खुद को हवा में उचाल कर गुली से बचाया विकास के रहस्योद गाटन ने एक पल के लिए तो जैसे विजे हैरी और नस्मा को अवाक ही कर दिया था लंगडाता हुआ मारकेश उस वक्त तेजी से लोहे वाले गेट की तरफ बढ़ रहा था जब हैरी ने अपनी जेप से रिवॉल्वर निकाल कर फायर जोंग दिया वो गोली मारकेश के दूसरे टांग में लगी एक चेक के साथ वो त्योरा कर गिरा दांतों पर दांत चमाई हैरी मारकेश पर गोलियों की बोचार करने ही वाला था कि विज़ चीक पड़ा नहीं हैरी उसे मारना मत ऐसे ही कमीनों ने वर्ल्ट ट्रेट सेंटर को धराशाई किया है इसी के कुत्ते साथियों ने पेंटागन को नुकसान पहुंचाया है इनी के कारण हजारों अमेरिकी मारी कए है मैं इसे जिन्दा नहीं छोड़ूँगा अंकल छोड़ दो मुझे बेवकुफी मत करो लड़के विज़ उसके हाथ से रिवाल्वर चीनता हुआ बोला अभी हमें उससे बहुत से सवालों के जवाब चाहिए उदर दोनों टांगे जख्मी होने के बावजूद मारकेश ने एक बार फिर उठकर भागने की कोशिश की मगर धा आए विकास के रिवाल्वर से निकला शोला उसकी पेट में धस किया इस बार की आग गुगलती आँखे अभी भी घास पर पड़े करार रहे मारकेश पर स्थित थी बड़ी मुश्किल से उसने खुद को सीधा किया उसके दाए हाथ में अभी भी रिवाल्वर था विज़ने हैरी से छीना गया रिवाल्वर उस पर तानते हुए कहा रिवाल्वर फैंक दो मारकेश प्यारे अब वो तुम्हारी कोई मदद नहीं कर पाएगा मेरे दोनों लड़के खाल में भूसा भर देंगे तुम्हारी कमीने, कुट्ते जरा सा मौका मिलते ही हैरी मारकेश पर यू झपट पड़ा जैसे नाग अपनी नागिन के हत्यारे पर झपटा हो इस बात की उसने जरा भी तो परवा नहीं की कि वो निहत्ता है और मारकेश के हाथ में रिवाल्वर है मगर अभी वो उसके नजदीक नहीं पहुंच पाया था कि मारकेश ने अपना रिवाल्वर अपने मस्तक के बीचों बीच रखा और धाएंग उसके मरने की आवास मुकमल फार्म हाउस में गुश्टी चली गई और फिर ऐसा सन्नाटा पसर गिया जैसे शम्शान में किसी शव के अंतिम संसकार के वक्त होता है वैसे भी अब वो जगाश शम्शान के इलावा और रह भी क्या गई थी विजे विकास हैरी और नस्मा सन्नाई से अपने अपने स्थान पर खड़े मारकेश की फटी हुई खोपडी और गोली से बने सुराक से भलबल करके बह रहे गरम लहु को देखते रह गए थे उस माहौल से उबर कर सबसे पहला सवाल विजे ने ही किया दिल जले तुझे पता कैसे लगा कि ये लूमर नहीं मारकेश है मगर न विकास ने जवाब दिया न जवाब देने की जरूरत लगी बुरी तरह भनना रहा था वो उसी भननाई हुई अवस्ता में आगे बढ़ा मारकेश के लाश के नस्दीक पहुँचा मस्तक में गोली लगने के कारण फेस मास्क के सिरे चुड मुडा कर उपर उठ गए थे उसने उनी में से एक सिरा पकड़ा और जटके से फेस मास्क नोच लिया विकास ने यही बस नहीं कर दी उसने मारकेश के उंगली से मोटे नग वाली अंगुठी निकाली नग अलग कर रीड आयल वाला स्विच दबा दिया कुछ देर बाद दूसरी तरफ से आवास उपरी येस विकास पहचान किया आवास तुगलक की थी खुद पर काबू नहीं रख सका वो गुर्राया मैं बोल रहा हूँ पाकिस्तानी कुत्तो तुम सब का बाप ले नुसरत भाईया तुही बात कर तुगलक की आवास उपरी तुझे भी बच्पन से तलाश है अपने बाप की अनाच्चो ठहरा खुश होने का वक्त आ गया है तेरे लिए बैठे बिढ़ाई बाप जो मिल गया अगले पर ट्रास्मेटर पर नुसरत की आवास उपरी अस्सलाम वालेकुम अबाजान विकास बोल रहा हूँ कुटे तुमारा मारकेश नामक प्यादा मारा गया है ककक्या इस खबर ने नुसरत परमानो बिशली गिरा दी थी विकास ने कुछ कहने के लिए मूँ खोला ही था कि विज़े ने लपक कर अंगुठी उसके हाथ से लेते हुए कहा मैं बात करता हूँ दिलजले उनसे बात ठंडे दिमाग से की जानी चाहिए दूसरी तरफ अब भी सननाटा चाया हुआ था विज़े ने कहा दिलजले ने तुम्हें शुप समाचार सुनाया है नुसरत मिया सांप से नहीं सुंगाया ओ नुसरत की आवाज यानि कमान अब बड़े मिया ने संभाल ली है मगर मिया ये चोटे मिया फर्मा क्या रहे है हमारी समझ में कुछ नहीं आया मारकेश कौन था जो मारा किया विज़े के होंटो पर मुसकान दौट कई बोला तो तो मारकेश को नहीं जानते कसम से बड़े मिया ये नामुराद नाम हमने कभी नहीं सुना हम तो सोच भी नहीं सकते कि कोई समझदार माबाप अपने आुलाद का ऐसा नामुराद नाम रख सकते है नुसरत मारकेश की मौत के सदमे से उबर चुका था वैसे ये था कौन जिसकी मौत पर छोटे मिया बलियों उचल रहे हैं इतने ज्यादा खुश हैं कि ट्रांस्मेटर पर हम से संबन सापित करके उसकी मौत की खबर दें यही विजे उसकी बात काट कर कै उठा तुमें यही कहना चाहिए तभी तो कह रहे हैं हम हमेशा वही कहते हैं और करते भी हैं जो हमें कहना और करना चाहिए मारकेश वो था जिसके बूते पर तुमने हमारे प्रधान मंत्री की हत्या का शड्यंत्र रचा था ये तो आप हम पर तौमत लगा रहे हैं बड़ी मियां, सरसर तौमत है, बला हम क्यों हिंदुस्तानी प्रधान मंत्री की हत्या का शड्यंत्र रचेंगे, वो भी उनकी पाकिस्तानी यात्रा के दर्मियान, इससे तो विश्व समुदाई के सामने पाकिस्तान के आंग, कान, नाक सब कर जाएंग बलकि पाकिस्तान यात्रा के दर्मियान तो उनकी हिफाज़त करना हमारी ड्यूटी है, चौबिस घंटे हम उसी ड्यूटी में लगे हैं नहीं नुस्रत्मियान, तुम्हारी आवाज इदर टेप नहीं की जा रही है, जिस खौफ से तुम ये भाशा बोल रहे हो, उसे हम खूब समझ रहे हैं घबराओ मत, हम इतने कमजोर नहीं हैं, कि तुम्हारी आवाज के टेप के बेस पर, हम विश्व समुदाय के सामने ये साबित करने की कोशिश करें, कि तुम मारकेश के जरिये हमारे प्रदान मंत्री की हत्या कराना चाहते थे अपने लड़ाई हम खुद लड़ते हैं, और वो लड़नी हमें अच्छी तरह आती है, हम जानते हैं, कम से कम इस वार्ता में तुम, अपने मुझ से कोई कच्ची बात नहीं निकालोगे मगर सच्चाई तुम भी जानते हो, और हम भी, तुमने मारकेश के कंदे पर बंदूख रख कर साजिश रची, हमने वो कंदा ही दुनिया से गायब कर दिया हमारी समझ में कुछ नहीं आ रहा बड़े मिया, आप क्या कह रहे हैं? समझने की कोशिश मत करो प्यारे, केवल वो सुनो जो मैं फर्मा रहा हूँ, विजे का लहजा तलक होता चला किया, मैं अपने चीफ से कहकर आया था, जब तक मेरी तरफ से ग्रीन सिगनल ना मिले, तब तक प्रधान मंत्री को पाकिस्तान ना भीजा जाए, आखरी मौके प पाकिस्तान आकमन खत्रों से भरा होगा, खास तोर पर इन हालात में कि तुम जैसे पाकिस्तानी जासूस साजिश में शामिल थे, मगर अब हालात बदल गए हैं, हमने वो काम्याबी हासिल कर ली है, जो चाहते थे, जिसके लिए तुम्हारे इस नामुराद देश में आये और अब मैं तुम्हें चुनोती दे रहा हूँ, तुमसे वार्था के तुरंद बाद मैं अपने चीफ को ग्रेन सिगनल दूँगा, हमारे प्रधान मंत्री तुम्हारी देश में आएंगे, अपना दौरा पूरा करेंगे, और हम तुम्हारी साजिशों को चीरते हुए उन् नीचे, क्रांस्मेटर ओफ करते नुसरत ने कहा, तुगलक बोला, मगर उन्ट को अभी पता नहीं लगा, कि वो पहाड के नीचे आ चुका है, लग जाएगा, पता भी लग जाएगा, तब पता लगेगा जब पहाड उसके उपर गिर पड़ेगा, उसके नीचे दबने के चांचांग करता रह जाए का बेचारा, मेरे समझ में कुछ नहीं आ रहा, कि आप बाते क्या कर रहे हैं, उस शक्स ने कहा, जिसके जस्म पर पुलिस कप्तान की वर्दी थी, लाहोर पुलिस का कप्तान था वो, जो कहता चला किया, उन्होंने मारकेश को मार डाला, उसे जो में हिटर था और आप खुश हो रहे हैं, बात ही खुश होने की है कप्तान सहब, कदम कदम पर वही हुआ है जो हमने चाहा, क्या मतलब, वो शक्स जिसका नाम विजे है, सारी दुनिया विजे दर ग्रेट यूही नहीं कहती उसे, वो किसी छोटी मोटी साजिश के जांसे मे नहीं आ सकता था, इसलिए साजिश काफी लंबी रशनी पड़ी, ऐसी जिसके कदम कदम पर वो केवल और केवल वही सोचे, जो हम सुचवाना चाहते हैं, मेरे समझ में कुछ नहीं आ रहा, आप क्या कह रहे हैं, बस यों समझो कि मारकेश अभी मरा नहीं है, ककक क्या, कप् यों उचल पड़ा, जैसे कुरसी अचानक गरम तवे में बदल गई हो, बैठे रहो मिया, आराम से कुरसी पर बैठे रहो, तो गलत ने कहा, फुदकने से कुछ नहीं होगा, म, मगर, कप्तान की हैरत थी, कि कम होकर नहीं दे रही थी, आपने खुदी तो बताया था, कि मार हम जो कह रहे हैं ठीक कह रहे हैं, बल्कि हम जो कहते हैं, हमेशा ठीक ही कहते हैं, नुस्रत कहता चला किया, वो शक्स जो अलफान से बन कर उनके बेच गुशा, मारकिश नहीं, बल्कि आत्म गाती दस्टे का एक member था, उसे काम ही खुद को मारकिश साबित करते हुए, अप उसने जान बुछ कर हमसे ट्रांस्मीटर पर की गई अपनी वार्ता विकास को सुनाई ताकि उन्हें पता लग जाए कि वो मारकेश है और अंतते उनके हाथों मारा जाए या आत्म हत्या कर ले मगर यू आत्म घाती दस्ते के एक शख्स को गवाने का फाइदा क्या हुआ उसने कहा वो अपने चीफ से कहकर आया था कि उसका ग्रेन सिगनल ना मिले तो प्रदान मंत्री का पाकिस्तान दौरा रत कर दिया जाए जब प्रदान मंत्री यहां आते ही नहीं तो हम किसकी पूंच उखाड थे अते मारकेश के आत्म घाती दस्ते के एक मेंबर की बली अत्यान तावश्यक हो गई थी ताकि विजेद अग्रेट इस खुश्षवैमी के शिकार हो जाए कि उनने मारकेश को लुड़का दिया है तब ही तो वो अपने चेफ को ग्रेन सिगनल दे थे वही हुआ नुसरत बोला आपने सुना उनने फरमाया अब वो अपने चेफ को ग्रेन सिगनल देंगे हैरान कप्तान के मुझे निकला खमाल के ट्रिक इस्तेमाल की आपने हम समझ गए बात अब जाकर तुम्हारी समझ में आई है मगर अब सवाल ये उठता है असली मार्केश कहा है कम से कम तुरन दोनों में से किसी ने जवाब नहीं दिया एक पल एक दूसरे की तरफ देखने में गवाया फिर नुसरत ने तुगलक से पूछा बता दू इन्हें तो बताना ही पड़ेगा कप्तान चेहरे लाहॉर पुलिस के स्ट्रेडियम में जहां गुल गपाड़ा होना है कमान इन्हें ही संबालनी है इन्हें ही पता नहीं लगेगा कि गुल गपाड़ा हो क्या रहा है तो भला अपने हिस्से का एक्शन कैसे ठीक से कर पाएंगे मेरे खयास से इन्हें बताया ना चाए बलकि दुनिया का सबसे बहतरे नजारा दिखा ही दिया चाए मेरा खयाल भी कुछ ऐसा ही है तो चलो कुर्सी से उड़ते ही तुगलक ने कहा आईए कप्तान सहा कहां कहता हुआ वो खड़ा हो गया ज्यादा दूर नहीं पाताल तक चलना है कहने के बाद वो जिस कक्ष में बैठे थे उसके बात्रूम में पहुँच गए उस वक्त कप्तान के चहरे पर हैरानी के भाव थे जब उन्होंने बात्रूम का दर्वासा अंदर से बंद किया और उस वक्त तो उसके मुँ से अरे ही निकल पड़ा जब नुस्रत ने एक बटन दबाया और समुचा बात्रूम लिफ्ट के मानिन जमीन में धसने लगा करीब दस मिनट के सफर के बाद लिफ्ट रुकी दर्वाजा खुला कई गैलरियां पार करने के बाद वो पारदर्शी कांच के बने एक कमरे के नस्दीक पहुँचे दस बाय दस के कमरे की चारो दिवारे ही नहीं चत और फर्श भी कांच के थे एक शक्स का जिस्म गैस के गुबारे की तरह उस कांच के कमरे की हवा में भटकता सा उड़ रहा था कभी वो कमरे की चत से जा टकरा था तो कभी दिवार से टकरा कर गद्दा सा खाने के बाद पुने हवा में उड़ने लगता कप्तान साहब तुगलक ने कहा आपने जरूर सुना होगा प्रित्वी की गुरत्वा कर्शन शक्ती जहां खत्म होती है वहां के बाद के हिस्से को स्पेस कहा जाता है अगर कोई शक्स वहां फज जाई तो अपने जिस्म के किसे भी अंग पर उसका कोई अंकुष नहीं रह जाता वातावरण में उड़ते रूई के छोटे से जर्रे से भी कम वजन नहीं रह जाता उसमें न भूग लगती है न प्यास बस योहीं गैस के गुबारे की तरह स्पेस में उड़ता फिरता रहता है हमारे वेक्यानिकों ने कांच के इस कमरे में स्पेस जैसा वातावरण तयार करतिया है नुसरत ने बात आगे बढ़ाई हमारे आला दिमाग में खयाल आया अगर किसी शक्स को इसमें डाल दिया जाए तो पूरे जीवन गैस का गुबार बन कर बिचारा भटकता ही रहे जब अपनी मर्जी से हाथ पैर हिला ही नहीं सकता तो निकलेगा कैसे तुगलक ने कहा हमने सोचा किसी शक्स के लिए इससे बैतर कैद नहीं हो सकती नुसरत बोला ना किसी पहरेदार की जरूरत ना किसी किस्म की निकरानी की आवश्यकता यानि ना हिंग लगे ना फिट करी रंग चोखा ही चोखा तो क्या मारकेश को आपने यहां कैद कर रखा है रहोगे तो धीवट के धीवट ही कप्तान सहब बला मारकेश को हम कैद में क्यों लखने लगे तो फिर कौन है ये दिखाते हैं कहने के साथ नुसरत ने अपनी जेब से एक रिमोट निकाला उसका एक बटन दबाते ही कांच के कमरे की इस तरफ वाली दिवार में चार बाए चार का एक मोकला खुल गया मोकले का खुलना था कि कांच के कमरे में तैर रही शक्स का जिस्म सीधा होकर तीर की तरह मोकले की तरफ लपका तुगलग चीखा आफ कर आफ कर वरना वो फुटबाल की तरह यहां आगिरेगा नुसरत ने तेजी से रिमोट का दूसरा बटन दबाया पलक जपकते ही मोखला बंथ हो गया और उसकी तरफ बढ़ रहा जिस्म कांच से टकराया टकराने के बाद वो पुणे फूर्फ की भांथी कांच के कमरे की हवा में तैरने लगा था मगर इस बेच कपतान उसका जिस्म सीधा हो जाने के कारण उसकी शकल देख चुका था शकल देखकर उसके चहरे पर चौंकने के भाव उपरे थे इससे पहले वो कुछ बोल पाता नुसरत ने कहा मोकला खुलते हैं प्रित्वे के गुरुत्वा कर्शन स्थिती ने अपना काम शुरू कर दिया था इसलिए वो मोकले के तरफ खिंचा चला आया म, मगर कपतान ने कहा वो, वो तो हैरी है हमारा सबसे बड़ा बैरी है यदि हैरी यहाँ है, तो वो उनके बीच कौन है मारकेश, तुगलक बोला नुसरत ने कहा, शुद्ध मारकेश लग, लेकिन, वो तो आयसाई के चार्च में आजाद, कश्मीर में कह था और उसके वहाँ से निकल जाने के, दंड सुरूप आपने आयसाई के चीफ की नाक तक काट ली थी करना पढ़ता है मिया, कभी-कभी ऐसा भी करना पढ़ता है तुगलक ने कहा, नुसरत बोला कभी-कभी नहीं, बलकि शत्रंच के खेल में ऐसा, अकसर करना पढ़ता है सामने वाले को मात देने के लिए, अपने मोहरे खुद पिटवाने पढ़ते हैं इस खेल में फता ही उसकी होती है, जिसमें अपने मोहरे पिटवाने की कुवत हो आई-स-ाई का चेफ रहा हो, या अबु-सलेम हमारे लिए उनकी हैसियत, शत्रंच की विसात पर प्यादों से ज्यादा नहीं थी दुश्मन को मात देने के लिए हमने उन्हें खुद पिटवाया एक बार फिर मेरे समझ में आपकी बाते नहीं आ रही हैं, कप्तान ने कहा याद रखो, पहले भी कैचुका हूँ विजे को, विजे दक ग्रेट, यूही नहीं कहा जाता है उसको चक्मा देने के लिए पापड नहीं, बल्कि हल्वे वाला परांठा बेलने की जरूरत थी वही हमने बोला, तुगलक ने नुसरत के सुर में सुर मिलाया असली हैरी मिया को न्यू योक से उठा कर, इस कमरे में डाला मारकेश को हैरी बना कर, ISI के चीफ के हवाले कर दिया प्लैन के मताबिक उसे वहां से फरार होकर, भारत, विजे विकास के पास पहुँचना था और उनका विश्वास जीतने के लिए, वही सब कहना और करना था, जो उसने कहा और किया हमने उससे काफी कहा, हम तुम्हारे लिए ऐसे प्लैन क्रियेट करेंगे ताकि तुम आराम से, ISI की कैट से फरार होकर, भारत पहुँचो मगर मानना पड़ेगा, मारकेश एक जीवट किस्म का शक्स है उसने कहा, नहीं, इस काम में आप मेरी मदद बिल्कुल नहीं करेंगे इतनी कुवत मुझ में है, कि अपने बूते पर चाहे जैसी कैट से, फरार होकर लक्षे तक पहुँच सकूँ हैरी का उन तक पहुँचना स्वाभाविक भी तभी लगेगा इस प्लैन के तहट, ISI के चीफ को बिल्कुल नहीं बताया जाएगा कि उसकी कैट में नकली हैरी है, मारकेश सच मुझ अपने बूते पर वहाँ से आर्मी हॉस्पिटल तक पहुँचा म, मगर आप तो जानते थे कि वो मारकेश है, हैरी नहीं फिर बिचारी ISI के चीफ की नाक, विज़ दग्रेट को पूरी तरफ असानी के लिए वैसा करना पड़ा क्या मतलब? बता चुके हैं, ISI के चीफ की हैसियत हमारे लिए प्यादे से ज्यादा नहीं थी प्यादे की नाक काटने का प्रचार हमने इतने जोर शोर से किया कि खबर विज़ विकास के कानों तक पहुंच जाए लक्षे एक ही था, अपने पास पहुंचे हैरी पर उन्हें थोड़ा बहुत शक्क हो भी तो उस पर धूल पड़ जाए सोचे हैरी में अगर कोई खोट होता तो उसके फरार होने के जुर में ISI के चीफ को अपनी नाक क्यों गवानी पड़ती दुर्भाग्या से आर्मी हॉस्पिटल तक पहुंचते पहुंचते मारकेश को दो गोलियां लग गई थी जसकी वज़ा से विजे विकास उसे भारत में ही छोड़ कर पाकिस्तान आ गए थे यहां से वो विजे के भाई का ट्रांसमेटर चीन कर फरार हुआ फरार होते ही उसने हम से संपर्ट किया फिर हमारी मदद से ही उसने विजे विकास नज़मा और अलफानसे को अबुसलेम की कैट से निकाला मदद हमने उसकी केवल इतनी की थी कि ट्रांसमेटर पर अबुसलेम से हमने कहा हमारे चीफ सुरक्षा विवस्ता का जायजा लेने आ रहे है बाद में जब अबुसलेम ने हमसे कहा प्रांस्मीटर पर हमी ने उससे बात की थी तो हम साफ मुकर गए बिचारा नाक कटने के डर से खुदी अपनी इहलिला समाप्त कर बैठा अब कहो कैसा रहा हमारा चकरदार चकर चकर तो आपका वाके चकरदार था था नहीं कप्तान साहथ है कहो है नुसरत कहता चला क्या दुनिया के तुम पहले आद्मी हो जिसे हमने अपना पूरा चकर बताया है बताया भी इसलिए है क्योंकि अब आगे के चकर में तुमारी ही भूमी का सबसे एहम है स्टेडियम तो स्टेडियम हम तो वहां से मीलो मेल दोर तक नहीं होंगे वहां की कमान तुम्हें संभालनी है अब तुम जानते हो हैरी असल में मारकेश है वो विजे विकास के साथ बारतिय प्रधान मंत्री के सुरक्षा घेरे का प्रमुखंग होगा छीक 3.45 पर वो पाकिस्तानी यराश्ट्र पती पर हमला करेगा उन पर हमला करता वो केवल नसर आएगा असल में निशाना होंगे भारतिय प्रधान मंत्री जैसे ही वो अपना काम करके चुके तुम्हारा काम होगा उसका काम तमाम कर देना मम मारकेश का? करेक्ट उसका क्यूँ? खोपड़ी के कपाट खोल कर रखा करो कप्तान साहब हम ऐसा कोई रिस्क नहीं लेना चाहते कि मारकेश पकड़ा जाए और कल विकास के टॉर्चर से तूट कर शड्यंद्र में पाकिस्तानी भूमी का बयान कर सके क्या मारकेश को मालूम है कि उसका काम खत्म होने के बाद मैं उसे उसे ये मालूम है कि जब वो अपना काम कर चुकेगा तो तुम उसे स्ट्रेडियम से फरार होने में मदद करोगी उसकी इस सोच के कारण तुम्हारे लिए उसे ठिकाने लगाना और भी आसान हो जाएगा सुना तो था कि पाकिस्तानी किसी के नहीं होते अपने बाप तक की स्वभाविक मौत तक का इंतजार नहीं करते उसे कतल करके गदी पर जा बैठते है मगर देखा पहली बार तुम उस मारकेश तक के नहीं हो जो तुम्हारे लिए इतने खत्रे उठा कर भारतिय प्रधान मंत्री की हत्या पर आमादा है नुसरत चौंका मिया ये कौन सी जुबान बोलने लगे तुम वही जुबान बोल रहा हूँ जो अब मुझे बोल ही देनी चाहिए कप्तान का लहजा तो पहले ही बदल चुका था इस बार आवास भी बदल गई साथी एक जटके से उसने अपनी जेब से रिवालवर निकाल कर उस पर तान दिया था दूसरे हाथ से अपने चेहरे पर से फेस मास्क नोश्ता हुआ बोला और बोल इसलिए रहा हूँ क्योंकि तुमारी समझ में जुबान ही ये आती है उचल पड़े दोनों तुगलक के मुँसे निकला जजजज जैकी पूरा नाम जैकी आमस्ट्रॉंग बाप हो उसका उसने कांच के कमरे में तैर रहे हैरी की तरफ इशारा किया यही कहूँगा एक नंबर के गधे हो तुम जो मुझे भुलाई बैठे हो तुमने सोच कैसे लिया कि हैरी का अपरण हो जाएगा और उसका बाप नियू योक में निश्क के ये बैठा होगा नुस्रत तुगलक की हवा शंट चैरे पर हवाईयां उड रही थी अब अपने दिमाग के कपाट खोलने के लिए कुछ और बाते सुनो जैकी ने कहा ये तो तुम जानते ही होगे कि मुझे जासूसों का देवता कहा जाता है और वो जिसका नाम विजे है मेरा सबसे काबिल शिश्य है इतना काबिल कि वो एक सेकिंड के लिए भी कभी तुम्हारे चकरदार चकर में नहीं फसा तुम्हारे हैरी को आमी होस्पिटल में वो देखते ही तार किया कि वो हैरी नहीं है उसने फौरण मुझसे संबन स्थापित किया बताया हैरी को नुसरत तुगलक ने किड्नैप किया है मैं तुम्हारे पीछे लग गया मेरे और विज़े के बेश तैह हो गया था कि जब तक मैं हैरी तक ना पहांच जाओ वो वही करता रहेगा जो तुम चाहते हो सुना तुमने वो तुम्हारे चकरदार चकर में फसा होने का नाटक कर रहा था केवल इस लिए ताकि हैरी को तुम्हारे चंगुल से सुरक्षित निकाला जा सके उसके द्वारा तुम्हारे हैरी पर हाथ डालने का मतलब था असली हैरी की जान को खत्रा इसे कहते हैं तक अपने चीफ को ग्रेन सिगनल दिया नहीं होगा अब देगा तब देगा जब उसे पता लग जाएगा कि मैं हैरी को तुम्हारी कैट से निकालने में काम्याब हो गया हूँ काम्याब तो तब होगे प्यारे जासूसों के देवता जब हम होने देंगे कहते हुए तुगलत ने गजब की फुर्ती के साथ जैकी के रिवॉल्वर वाले हाथ में ठोकर मारी कदाचित जैकी को उससे ऐसी उमीद नहीं थी रिवॉल्वर उसके हाथ से निकल कर कांज की दिवार पर जाट टकराया मगर उनका अगला आक्रमन काम्याब नहीं होने दिया जैकी ने उसके हा बलकि वो कलाई पकड़ कर उमेड थी जिसमें रिमोट था अगले पल रिमोट जैकी के हाथ में था और हलके फुलके नुसरत को उठा कर उसने तुगलक पर फैंक दिया तुगलक जो खुद भी उस पर जंप लगाने की तयारी कर रहा था उस पर नुसरत आकर गिरा तो दोनों एक दूसरे से उलशते पुलश थे फर्श पर जा किरे संबलकर नुसरत बहना गिरते पड़ते तुगलक ने कहा वो साला एक बार हावी हो गया तो कच्चा दवक चबा जाए का हमें देवता ठहरा जासू सुंका उलश तो तू रहा है यार मुझ से नुसरत ने कहा इधर ज सुन रखा था वो दोनों मिलकर दुनिया के सबसे बड़े शैतान है वो अकसर सामने वाले पर हावी हो जाते हैं और एक बार अगर वो हावी हो गए तो फिर दुनिया की कोई ताकत उन पर काबू नहीं पास सकती इसलिए उसने उन्हें कोई भी मौका ना देने का निश्च ली थी इसलिए रबड के बबूए की तरह फर्ट से उचल कर चिखा अमा क्या कर रही हो जैकी मिया इस तरह तो उसका वाक्य अधूरा रह गया मोखला पार करके हैरी का जिस्म धार्ट से उसके जिस्म से टकराया इस बार वो हैरी के साथ उलचता हुआ फर्श पर गिरा अकेला नुसरत जैकी के लिए कुछ भी नहीं था ठीक उसी तरह अकेले तुगलक के लिए हैरी काफी था जैकी और हैरी ने दोनों को एक साथ मिला कर कोई भी हमला करने का मौका नहीं दिया जैकी नुसरत को अपने में उलचाए रहा हैरी तुगलक को बोलते वो फाइटिं अगर ये कहा जाए तो गलत नहीं होगा कि तुगलक उस पर एक वार भी नहीं कर पाया था जबकि उसने उसे घूंसो ठोकरों पर रख दिया था लहु लुहान हो गया था तुगलक अंतते बेहोश हो कर फर्श पर पड़ा रह गया खुंकार शेर की तरह वो जैकी और नुसरत की तरफ घूमा हाला कि जैकी नुसरत पर हावी था मगर जैकी से अभी तक जूश तो रहा ही था वहां तुगलक की तरह कम से कम बेहोश तो नहीं हुआ था ऐसा देखकर हैरी तुगलक पर जपट पड़ा और उसके बाद उसने तुगलक की ऐसी धुनाई की कि जैकी के पास करने के लिए कुछ रही नहीं गया था पहले ही निढाल हो चुका तुगलक पांच साथ हाथ भी नहीं जिल सका और बेहोश हो गया मगर हैरी तो मानो उसके बेहोश जिस्म पर ठोकर बरसाता चला जा रहा था अंततेर जैकी को ही जपट कर उसे पकड़ना पड़ा उसे तुगलक के बेहोश जिस्म से दूर करता हुआ बोला क्या कर रहा है बेटे अब क्या जान से ही मार डालेगा उसे हाँ डेडी हाँ वो जैकी के बंधनों से निकलने के लिए फड़फडाता हुआ चीखा मैं इन्हें जान से मार डालूँगा मुझ पर हाथ डालने की इनकी हिमत कैसे हुई नहीं बेटे जैकी ने शांत स्वर में कहा जासूसों को एक दूसरे से ऐसा सलुक नहीं करना चाहिए क्या मतलब जासूसी के मैदान का पहला सिधान थे प्रतिद्वंदी जासूस की जान तब तक मतलो जब तक तक तुम्हारा काम उसकी जान लिए बगैर निकल सकता है हाँ अगर काम जान लिए बगैर नहीं निकल रहा तो बात अधूरी है अब उन सिधानतों का जमाना नहीं रहा डैडी जिन सिधानतों के तहत आप नए नए लड़कों को जादू के पैंतरे सिखाते हैं अब तो सिधानत ये है कि दुश्मन को सामने पड़ते ही मार डालो क्यों मार डालो इस बार जैकी भी उंची आवास में बोला क्या गुना किया है उसने जो गुना उसका है वही गुना तुम भी हर रोज हर कदम पर करते हो तुम अपने देश के हित में करते हो सामने वाला अपने देश के हित के लिए अगर वो जीने का अधिकारी नहीं है तो तुम्हें में मर जाना चाहिए हैरी अपने डैडी के भबकते चेहरे को देखता रह गिया जैकी ने आगे कहा और कौन कहता है कि आज का सिधान दुश्मन देश के जासूसों को देखते ही गोली मार डालने का है ऐसा था तो इन लोगों ने तुम्हें यहां कैद क्यों रखकर रखा था मार क्यों नहीं डाला हैरी पर जवाब देते नहीं बना कुछ भी हो नुसरत तुगलग भी जासूसी के सिधान से वाकिफ थे इन्होंने सिर्फ तुमें कैद किया मारा नहीं इसलिए जिन्दा रहने का हक इन्हें भी है आओ इन्हें कांच के कमरे में फैंकने में मेरी मदद करो हैरी को वही करना पड़ा जो जैकी ने कहा था कुछ देर बाद नुसरत तुगलग पर ठीक उसी तरह कांच के कमरे में धक्के लाते पड़ रहे थे जिस तरह कुछ देर पहले हैरी लड़ रहा था जैकी ने मोकला बंद करके रिमोट अपनी जेप में डाला और हैदी का हाथ पकड़ कर कांच की दिवार की तरफ बढ़ता चला गया बोला आओ अब अंतिम काम विजे को ग्रेन सिगनल देना है ये लो प्यारे गुप्त भवन में पहुंचते ही विजे ने मारकेश को ब्लैक बॉई की तरफ धकेलते हुए कहा संभालो दुनिया के एक कैसे खुंखार हत्यारी को जिसका निशाना कभी नहीं चूकता मारकेश के चेहरे पर इस वक्त कोई मेकप नहीं था वो एक सक्त चेहरे वाला गोरा चिट्टा लड़का था जब से वो पकड़ा गया था तब से एक भी लफ्स नहीं बोला था पाकिस्तान से यहां तक के रास्ते में जबडे सक्ती के साथ कस रखे थे उसने नस्मा कहा है ब्लैक बॉई ने पूछा उसे भी हम अपने साथ भारत ले आई हैं अब उसका पाकिस्तान में रहना चीक नहीं था यानि अब मैं ग्रे सचिफ को ग्रेन सिगनल दे सकता हूँ कि वो प्रधान मंतरी महाद्य के पाकिस्तान दौरे का प्रोग्राम जियों का तियों रखे उसमें कोई परिवर्तन ना करें बस इतना परिवर्तन करें कि उनकी सुरक्षा टीम में मेरा और दिल जले का नाम लिखवा दे ब्लैक बॉई ने एक नजर मारकेश पर डालने के साथ पूछा क्या पाकिस्तान में उन्हें अब भी कोई खत्रा है खत्रा बाल बराबर भी नहीं है काले लड़के मगर सतरकता जरूरी है समझ गया ब्लैक बॉई ने मारकेश की तरफ इशारा किया इसका क्या करें कैद में डाल दो और कर भी क्या ताकि फिर कोई इंडियन विमान अपरन करके कांधार ना ले जाया जाए बहुत दिर से खामोश विकास जो अला मुखी की मानित फट पड़ा ताकि फिर निर्दोश यात्रियों की जान के बदले में इसे रहा करने की शर्ट रखे और ताकि फिर राशनिते निर्दोश यात्रियों को बचाने के नाम पर इसे रहा कर सके केवल ये कहना चाता हूँ कि ऐसी बेवकोफी हम करते ही क्यों है कि कल कोई इनके रिहाई की मांग कर सके जेलों में क्यों डालते हैं इन्हें गोलियों से क्यों नहीं मार देते मारकेश जैसे लोग पागल कुत्ते हैं गुरू और पागल कुत्तों को गोली मार देनी चाहिए ये पठा तभी से इस बात पर आमादा है जब से हैरी के मारकेश होने का रहस्य खुला है विजे ने ब्लैक बॉई से कहा बड़ी मुश्किल से पजामे में लख पा रहा हूँ इसे उधर ये उसने मारकेश की तरफ इशारा किया ये भी मरने पर आमादा है जरा भी धील दे दी होती तो अब तक आत्म हत्या कर चुका होता वही तो कह रहा हूँ मैं जब ये खुद मरना चाहता है तो क्यूं रोका जा रहा है मुझे विकास गुर्रा उठा क्यूं हम भविश्य में किसी आतंकवादी को इतना मौका दें कि कल वो इनके रिहाई की बात कर सके क्या आप भूल गए जिसे कांधार में चोड़ा गया था उसने कश्मीर विधान सबा के बाहर क्या किया समझने की कोशिश कर धिलजले दुनिया में सिध्धान्त नाम की भी एक चिड़िया होती है भाड में जाए गुरू, भाड में जाए आपके सिध्धान, कहने के साथ सोचने का किसी को मौका दिये बगैर, उसने जेब से रिवालवर निकाला, और धाए, सीक्रेट सर्विस का आफिस मारकेश की चीक से गुन्ज उठा, धत तेरी की, विजने अपने माते पर हाथ मारा, क दोस्तो इसी के साथ ये कहानी यहीं कम्प्लीट होती है, आपको कहानी कैसी लगी, कॉमेंट में जरूर बताईएगा, दोस्तो एक कम्प्लीट आडियो बुक बनाने में बहुत महनत लगती है, ऐसे में आपका वीडियो पर एक लाइक और कॉमेंट बहुत मैटर करता है, मि